में बहुत समय लग जाता है इससे इंस सुसैटियों का बहुत सारा पैसा कमिन्टी के पास काभी समय तक पढ़ा रहता है मैं गोशना करता हूँ कि एक अप्रेल दो जार चोबिस से दुखद उतपादन सुसैटियों से एपी एमसी द्वारा ली जाना वाली फीज माफ की जाएगी इस से इंस सुसैटियों को तुरूरों उपेका लाग पहुंची गाँ मेरा लक्षा किसानों और पश्यू पालकों को ना केबल दूद उतपाद को कोस्ट बेस प्राइस मिले बलकि क्वालिटी बॉनस इसी लक्षे की प्राप्ति के लिए मेरी सरकार निश्चित समय अब्दी को ध्यान में रख कारया कर रही है यह सरकार एवन पश्यू पालकों के सुख परियास से संबब हो पाएगा परदेश के युवाओं में पश्यू पालन से संबंदित कोशल के विकास से उदिश्य के उदिश्य से हमाचर परदेश कोशल विकास निगम के माद्यम से ने कोशल परशिक्षन कारेकरम शुरू किये जाएंगे हिम गंगा योजना के अंतरकत मैं बर्श दोजार चोविस परचिस के दुरान कांगणा के धगवार में 1.5 लाख लीटर परड़े की शमता वाले फुली ओटोमेटिड मिलक और मिलक प्रोडक्स प्लांट की स्तापना की गोशना करता हूँ इस प्लांट के लिए इस प्लांट के लिए भूमी उपलब्त करवा दी गई है तता इसकी शमता को बाद में बढ़ा कर तीन लाख लीटर पर डे कर दिया जाएगा इस प्लांट में अधिक दूद का पॉडर बनाया जाएगा जिसकी मांग से अधिक दूद को लंबे समय तक प्रिजर्व करके रखा जा सके इसके अतरिक धाई, खोया, भी, आइस्क्रीम, फ्लेवर्ड मिल्क, प्रोसेस्ट मिल्क चीज तता अन्यात बाद त्यार किया जाएंगे इसके साथ ही यहां UHT, अल्टरा हीट टेकनोलजी से पैकिंग की सुविदा भी उपलब्त होगी दत नगर मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट में 50,000 LPD की शमता का एक अत्रिक सेंतर चालू कर दिया जाएगा तदा बरतमान में, भविन जिलों में काम कर रहे, दूद सेंतरों के निमिनी करण को प्राथमिक्ता दी जाएगी उनना तदा हमीरपुर में भी आदुनिक तक्नीक से मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट स्ताविट किये जाएगे जिन पर लगबग पचास क्रोड पे व्याय किये जाएगे स्तानी वुआओं को, किसानों को, कॉलेक्शन सेंटर से मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट तक दूद ले जाने के लिए पचास प्रतिशत उप्दान पर 200 रेफ्रिजेटर मिल्क बैंस उप्लाब्द करवाई जाएगी यहीं कि जब दूद की पैदाबार बढ़ेगी तो किसान कहां छोड़ेगा उसके लिए उन्हें जो रेफ्रिजेटर बैंस होती है मिल्क प्रोसेसिंग के लिए पचास प्रतिशत पर उप्लब्द करवाई जाएगी पशू पालकों को उत्तम नसल के पशू उप्लब्द करवाने के देश्य से मैं सोलन जिले के दार्ला घाड में कृत्रिम गर्माधान पर शिक्षन के इंदर की स्तापना करने की गोशना करता हूँ जिसकी सहता से कृत्रिम गर्माधान पर शिक्षन की सुविदा उपलब्द करवाई जाएगी विशेशग्या 25 किसकाओं दोरा गंबीर पशू रोगों की सुविदा उपलब्द करवाने के लिए 44 मोवाईल बेटनरी बेंस कराये पर ली गई है या सेवा वर्ष 2024 में पूरन रूप से अरम कर दी जाएगी परतेग बेंस में एक बेटनरी डॉक्टर तथा एक फार्मसिस्ट तनात होगा पशू पालब्द परदेश में कहीं से कहीं से भी टॉल फ्री फोन नंबर 1962 पर कॉल करके पशू के उपचार की सुविदा या पशू पालब्द से संबंदित अन्या जानकारी राप्त कर सके गे राष्टिया गोकूल मुशन के तैथ उन्ना जिला के बसाल में डेनमार्ट के तकनीकी सेहोग से 44 क्रोड की लागत से एक उत्कृष्टता के अंदर स्ताफित किया जाएगा इसके लिए अवश्यक भूमी पशुपालन विवाग के नाम पर हस्तांतरित का हो चुकी है बदलते समय में पशुपालन विवाग के संगाठनात्मक धांचे के पुनर गठन एवं पुनर सरचना की भी अवश्यक्ता है अता विवागे योजनाओं के युक्ति करण इवं विवागे ढ़ंचे के पुनर गठन के लिए एक विस्तित योजना बनाई जाएगी जिसके लिए एक विशेश क्या समीती बनाई जाएगी मिलक फेडरेशन के माद्यम से नैशनल डैरी प्लान टू के अंतरगर परदेश में दूद की उत्पादक्ता को बढ़ाने के लिए एक बिस्तित कारिया योजना त्यार करके उसको इंप्लीमेंट किया जाएगा हमाचल परदेश बेड़ बकरी पालकों का भी परदेश है परदेश में आठ लाग भेडे तथा ग्यारा लाग बकरियां है बेड़ बकरियों के लिए FMD वैक्सिन डिवार्मिंग द्वाईयां तथा अन्या द्वाईयों के लिए अलग से कोई प्राबदान नहीं है इसके परदेश में बेड़ बकरियों के लिए FMD वैक्सिनेशन शुरू करने तदा उन की अन्या समस्यों के लिए एक नई यूजना बेड़ बकरी पालक प्रोसान यूजना अरम करने की घोशना करता हूं इस यूजना पर दस करोड रुपे की अत्रिक धंड़ाशी दी जाएगी जनकी जीनियाज परदेश में बढ़ते हुए बेसारा पश्यों की समस्या के निदान के लिए एक स्टेट लेवल टाक्स पोर्स का गठन किया जाएगा जो कि तीन महा के भीतर इन पश्यों को किसानों तथा स्थाने समुदाओं से परामर्श के बाद समीब के अभ्यारनों तथा गोशालों में रखने के लिए दिशा अंदर्देश दिये जाएगे इसी के साथ गोवहरनों और तथा गोशालों के निर्माण तथा रख्रख्वाव से संबंदित सुझा भी दिये जाएगे मैं निजी गोशंदों में अश्रित गोवश के लिए दिये जाने वाले अनुदान 700 रुपे प्रती गोवश प्रती महां से बढ़ा कर एक हजार दो सुर रुपेया करने की साहर्श गोशना करता है जो निजी संस्तान गोशाला चलाते हैं उनके लिए हमने बारह सुर रुपेया पर गाह या कोई सी पश्चुका कर लिया है क्रिशी शेक्तर के लिए कुल पांसो ब्यासी क्रोड रुपे पस्तावित है अद्यक्ष मोदे मैं हमाचल परदेश की आर्थकी में परदेश के बागवानों का एक बड़ा योगदान रहा है बागवानों की आए में वरिद्धी हमारी सरकार की प्रात्मिक्ताउं से में से एक है मैं दो जार चोबिस पच्चिस के दौरान बागवानी शेतर में तिन सो क्रोड रुपे की लागए से निमन विकास कारिया पूरे करने की गोजना करता हूँ 75 लगू संचाई योजनाओ का निर्मान लगवग 1200 हेक्टेर शेतर में सब ट्रोपिकल फोलों के हाई डेंसिटी विक्षों का रोपन कारिया किया जाएगा जिससे 80,000 किशक स्मोह में के लगवग 6,500 किसान परिवार लावानी बीत होंगे 12 क्रोड की लागत से एक बागवानी उत्करिष्टरता के अंदर की स्तापना की की जाएगी जो कि गुनवत्ता, कोशल, परियाटन तता बिजार संबंदित सभी अविश्कताओं के लिए वन स्टॉप रिसोर्स सेंटर के रूम में कारिया करेगा राज्जा के सब ट्रोपिकल शित्रों में दो अत्याधुनिक फ्रूट प्रोसेसिंग यूनिर्स तावित किये जाएगे पांस क्रोड क्रोड की लागत से अमरूद, निम्बू तथा अन्या सब ट्रोपिकल फुलों की बढ़ावा देने के लिए मडलेटरीज, बड़ वूड बैंक्स के लिए कोरडेंशन ब्लॉक की स्थापना की जाएगी भागवान बाईयों के साथ चर्चा के बाद मैं घुजना करता हूँ 2024 के सेफ सीजन से, जो अगला सेफ सीजन होगा, यूनिवर्सल कार्टन का परियोग अरहम कर दिया जाएगा इस दिशा में अवशक दिशा नर्देश त्यार करने है तो, सचिव क्रिशी के दिख्षता में दिसंबर 2013 में एक कमेटी का कठन किया जा चुका है परदेश में हाई रिटन फूर्ट जैसे की ड्रेगन फूर्ट, अवशक दिशा नर्देश त्यार किये जाएंगे इससे परदेश के किसानों की आए में शिगर एवं निश्चित अब विरिद्धी होगी अदेक्स मोदे, परदेश में प्रेटकों के बढ़ते हुए रुजान को देखते हुए हौटी कल्चर टूरिजम को बढ़ावा देने की अवशकता है परदेश में स्तित बड़े बाग तदा बागों के सुमो को गरामिन प्रेटन की दृष्टी से विक्सित करने के लिए गरामिन विकास विवाग, उद्यान विवाग तदा प्रेटन विवाग के माद्यम से मैं एक ठोस नीती का निधारन किया जाएगा इस नीती के अंतरगत इच्छिक बागवानों को अवशक ट्रेनिंग तथा अन्य सहता अपलोद करवाई जाएगी, बागवानी के कुल 530 क्रूर रपे पस्तावीत है अदेक्ष मोदें, परदेश के लगवग 13,000 मच्छवारों की आए बढ़ाने के उदेशे से मैं निमन गुशना करता हूँ 20 हेक्टर शेतर में ने मतस्य पालन तलावों के निर्मान के लिए मच्छवारों को 80% उबदान पर आर्थिक साहता दी जाएगी यनि कि सौरबे में से असीर पे सरकार खच करेंगी जीला हमिरपूर में सेन्टर ओफ एक्सलेंस के रूम में एक ने कारफिश पारम की स्ताफना की जाएगी नाला गर्ड स्तित फिश सीड फारम में 5 क्रोड की लाग़ से ब्रौड बेक्ट की स्ताफना की जाएगी परदेश के मच्छवारों को मोटर सैकल, थ्री विलर तता आई बॉक्सिस उबदान पर उपलब्द करवाए जाएंगे दस ने बायो फ्लॉक फिश प्रोडक्शन तलाबों तता दस नहीं लगू बायो फ्लॉक फिश प्रोडक्शन काईयों के स्थापना की जाएगे तीन नई फिर्ड मिल्स की स्थापना की जाएगी, दो बरफ सेंतरों की स्थापना की जाएगी इसके अतरिक परदेश के ठंडे शित्रों में, निजी शित्रों में ट्रॉट मच्ली उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए एक सो पचास नई ट्रॉट मचली उत्पादने काईयां तदा दो नौई ट्रॉट हैच्छिस की स्तापना की जाएगी अदर्श मोदे ये सब जो चीजें हैं ये किसान की आए बढ़ाने के लिए हैं चाहे प्रकृतिक खेती है चाहे दूद के मुल्या बढ़ाने की बात है च किसान और बागवान की आए बढ़े उस दिरिश्टी से सब को जोड़ा गया है इसके अत्रिक्त परदेश के ठंडे शित्र अदेक्ष मोदे गर्तबश भारी वर्षा के कारण अन्या संपत्यों के साथ साथ लारजी पावर होस को लगवग 658 क्रोड पे का नुक्सान हुआ लारजी पावर होस के यूनिट नंबर वन को पूरी तरह से रिस्टोर कर दिया गया है तथा अन्या दो यूनिटों को भी शिगर ही रिस्टोर कर दिया जाएगा लगवग 2000 क्रोड पे की लागश से कारेणमेंट होने वाली हमाचल परदेश पावर सेक्टर ड्वालमेंट के लिए विश्टोर बेंक के साथ लौन एग्रिमेंट साइन कर लिया गया है इसके माध्यम से स्मार्ट ग्रीट टेक्नोलजी की सहता से परदेश के तेरा सेरों तेरा शेहरों में 24 इंटू 7 पावर सप्लाई सुनिश्चित करने का कार्या शिगर अरम किया जाएगा मैं हमाचल परदेश को 2026 तक देश का पहला हरित उर्जा राज्या बनाने के अनुकरम में तदा परदेश में सोर उर्जा को बढ़ावा देने के लिए निमलिक्त गोशनाई करता हूँ पेखु वाला स्थित 32 मेगावार्ट शम्ता वाले हमाचल के सबसे बड़े सोलर पावर प्रोजेक्ट का शिला नियास 2 दिसंबर 2023 में किया गया था मैं से मार्च 2024 तक के अन तक कमिशन करने की घोशना करता हूँ उन्ना में अगलोर स्थित 10 मेगावार्ट शम्ता वाले सोलर पावर प्रोजेक्ट जून 2024 तक बन कर त्यार कर दिया जाएगा उन्ना के बंजाल में 5 मेगावार्ट शम्ता वाले सोलर पावर प्रोजेक्ट का स्थम्बर 2024 तक लोका आरपन कर दिया जाएगा राजीव गांधी स्टार्ट अप यूजना के अंतरगत निजी भूमी पर 45 प्रतिशत उपदान पर 100-500 किलो वार्ट तक के सोलर पैनल नगाने के कारे में गती लाई जाएगी इस यूजना के अंतरगत प्रतम चर्ण में कुल 100 मेगाबाड सोलर शमता का ध्वन स्नुचित किया जाएगा निजी भूमी पर स्तापित होने वाले सोर उर्जा प्रियुजना का पंजी करन पूरे वर्ष के लिए खुला रखा जाएगा जिससे 100 मेगाबाड सोर शमता का ध्वन शिगर संपन हो पाएगा परदेश के बाल एवं बालिका आश्रम तता प्रिद आश्रम और राजीव गांधी मोडल डे बोर्डिंग स्कूल में ग्रेड से जुड़े रूप टॉप सोलर प्लांट और वाटर हीटिंग सिस्टम स्तापिक किये जाएगे सबी सरकारी भमलों के कनेक्टिंग लोड के कम से कम बीस प्रतिशीत की अपूर्ती ग्रेड से जुड़े रूप टॉप सोलर प्लांट के माद्यम से चरणबात तरीके से करना अनुवारिया किया जाएगा सोलन, पालंपूर धर और धरमशाला, नगर निगमों में सबी ग्रेलूप वोकताओं को एनलसुप राप्त करने के लिए ने भहुन में सोलर वाटर हीटिंग सिस्टम लगाना अनुवारिया किया जाएगा इन निगमों में स्तिज सरकारी भमनों की च्छतों पर चरणबत तरीके से सोलर प्रांट लगाने होंगे उन्ना, कांगडा, सोलन, सिमोर, मंडी और शिम्ला जिला में 501 मेगाबाट की शमतावाले 500 पारक और 2,012 मेगाबाट की शमतावाली 100 उरजा पर युजनाय स्तापित करने का कार्या अरंब किया जाएगा लगब एक 1885 क्रोड की लागत से परदेश में रिवैंप्ड डिस्टिबिशन सेक्टर स्कीम्स के माद्यम से एग्रिगेट टेकनिकल एंड कमर्शिल लॉसिस को कम करने के लिए एक विस्तरित कार्या युजना का कार्यावैन किया जाएगा इससे बिजली पूर्ती की गुनवर्ता के साथ साथ डिस्टिबिशन सेक्टर की फानेशल सस्टेनेविल्टी भी बढ़ेगी बिजली उतबादन के साथ साथ एक efficient transmission and distribution network होना समय के अविश्कता है ताकि नाकेवल परदेश की जनता की बिजली को मांग को पूरा किया जा सके बलकि सर प्लस उतबादन को उची समय पर अन्या राजियों को भी पंचाया जा सके इसको और सद्रिड करने के लिए 2024 के लिए 96 करोड रुपे की लागत से 4 transmission lines तथा 290 करोड की लागत से 6 extra high voltage पूरे सबस्टेशन पूरे किये जाएंगे परदेश में स्तित transmission assets को national grid से central transmission utility system के माद्यम से जोड़ा जाएगा इसकी नियंतरन monitoring के लिए कुन्यार में बनरे joint control center तथा कांगडा के धेन में सबस्टेशन के लिए के निर्मान का कारिया 2024 में पूरा कर लिया जाएगा इससे transmission lines के शिगर रख रखाव की में भी सुविदा होगे अदक्ष मोदे कांगडा जिलो को प्रदेश की प्रेटन राजधानी बनाने की घुशना पिछले बजट में की गई थी इसी करम में साथ जिलाई दोज और 23 को कांगडा के गगल होई अड़े के विस्तार के लिए सेक्षन 11 के अंतरगत अधिसुचना जारी कर दी गई है इसके लिए रिहेविलिटेशन और रिस सेटिल्मेंट प्लान को शिगर ही अंती रूम दे दिया जाएगा और भू अधि गिरिण कारया अरम कर दिया जाएगा इसके अतरिक बेबकोस लिम्टीड द्वारा त्यार कीगी मंडी हवाई अड़े की डी पी आर का प्रिक्शन किया जा रहा है परदेश में कुल, सोला प्रस्ताबित हली पोर्ट में हली पालंपूर, चमबा में सुल्तानपूर, कुलू में अलू ग्राउंड, मनाली, गिनौर में शार्वो, तदा लौस्पिती में जिस्पा, सिसू और अंग्रित में विक्सित के जाएंगे इन नो हली पोर्ट की फिजिविल्टी स्टडी रिपोर्ट प्राप्थ हो चुकी है, रक्कड सुल्तानपूर और पालंपूर का अबस्टेकल लिमिटेशन सर्वे हो चुका है, और इनकी डी पी आर शिगर ही बनकर त्यार हो जाएगी रक्कड और पालंपूर का अर्किटेक्चियल डिजाइन प्राप्थ हो चुका है, तेरा क्रोड पे प्रती हलिपोर्ट की लागत से रक्कड पालंपूर रिकांपियो चंबा में हलिपोर्ट का निर्मान कार्या अरहम किया जाएगा दूसरे चरण में चंबा के पांगी, होली, ब्लासपुर के और सिर्मार के धारा क्रयाई, धार क्यारी, शिमला के शांशल धार, उन्ना के जनकर, तता सोलन के गला नाग में हलिपोर्ट निर्मित के जाएगे इसके लिए बार सरकार के मादम से 25 लिम्टेड से अवश्यक सहता ली जाएगी प्रेटन विकास के लिए प्रतिवत्ता की दिशा में बढ़ते वे स्वधेश दर्शन दो के अंतरगर, पौंग डैम के विकास और प्रबंदन के लिए एक मास्टर प्लान त्यार किया गया है इसके साथ ही निमन पांच टूरिस्ट डेस्टिनेशन को प्रेटन के दिश्टिस से विक्सित किया जाएगा लॉल स्पिती में चंदरताल, काज़ा और तांदी, किनौर में रक्षम और नाको, चांगो, खाब बैक कुपरी के नजदीक हसन गाटी के मशूर प्रेटक स्कल पर स्काइवाक बीज़ के निर्मान करने की सहर्श कोशना करता हूं प्रेटकों को परदेश में परवास के दोरान बहतर सुविदाएं, परदान करने के दिश्टिस से परदेश में स्थी सभी होमस्टेज, यूनिट को हमाचल परदेश टूरिजम डॉल्मेंट एंड रेजिस्टेशन एक्ट के अधिन लाया जाएगा जिससे इसके संचाले में सुधार और गुनवत्ता लाई जा सके अध्यक्ष मौदे, परदेश में कैंसर के बढ़तेवे मरीजों की संख्या चिंता का विशे है, परदेश में कैंसर की रोग थाम तता अवचार के लिए अवश्यक सुविधाओं की विवस्ता करनी होगी, मैं डॉक्टर रादा क्रिशन मेडिकल का रॉलेज हमिरपुर में परदेश में बढ़ते कैंसर के रोगियों के कारणों का पता भी लगाया जाएगा, कैंसर पीडित मरीजों को परदेश में ही कीमो थेफी तदा पैलेटीब केर की सुविधा परदान करने के लिए जिलाप, हस्पितालों तदा चाइनी अदस वस्ते के अंदरों पर कैंसर डे केर सेंटर्स की स्ताफना की जाएगी, इनके अंदरों में कीमो थेफी ले रहे हैं सभी मरीजों के लिए बैट्स का परदान करत होगा, तता कीमो थेफी दवाओं को राज्या वश्क दवा सुची में समलित किया जाएगा, ताकि मरीजों को कीमो थेफी के लिए अधिक क्रोड की लागत से एक linear accelerator मशीन स्ताफीद की जाएगी पिछले बजट में गोशित 69 अदर्स वरस्ता के अंदरों पर कार्या बिवीन चर्णों में हैं तता इनमें से अधिकाश का कार्या 2425 में पूरा कर लिया जाएगा इसी बर्ष मेंशीनियर्य और एक्यूमेंट की विस्ता करने के लिए एक क्रोड पर प्रती के अंदर पुलब्द करवाए जाएगे पिछले कई बर्षों से पीजी आई सेटलाइट सेंटर उन्ना में चल रहे सभी कार्यों को गती देने के लिए हमारी सरकार द्वारा प्रयास किये जा रहे है हमारी सरकार दोरा किये गे प्रयासों से पिछले कई वर्षों से लंबित अन्वायर्मेंटल क्लिरंस दिलवाईगी इसमें शुरू किये गे सभी कालों को प्रात्मिक्ता पर पूरा किया जाएगा प्रात्म चरण में मैं परदेश के 53 स्वस्ते संस्तानों में आस्पिटल मनेजमेंट इन्फॉमेशन सर्विस की स्ताफना की जाएगी इस से मरीजों को उनके डिजिटल रिकॉर्ड के अधार पर बेतर सुविदाय प्राप्त हो पाएगी इस करम में लगवक 57 लाग प्रदेश वासियों का हेल्थ कार्ड आईडी बनाया जा चुका है भारत हेल्थ का अकॉंट आईडी बनाया जा चुका है तता शिकर इस सभी प्रदेश वासियों को आभा आईडी बना दिया जाएगा यानि कि सभी जो प्रदेश वासी है 75 लाग के वादी में हमारे 57 लाग के जो अवादी के लोग हैं उनका डिजिटल रिकॉर्ड बनाया जा चुका है और जल्दी ही इसको 75 लाग के वादी को बना दिया जाएगा डाक्टर रजिंदर परशाद में मेडिकल कॉलिज टांडा और कमला नहरू हास्पिटर शिमला में नबजाश शिशूम में इस्तन पान को प्रोसाइब करने के लिए शिक्षा तथा जचा के लिए लोकेशन मरेजमेंट सेंटर स्काफित किये जाएंगे परदेश के जिस स्वस्तनों में एक्सरे की सुविदा नहीं हुआ के निवासियों की सुविदा के लिए प्राइविट ट्रैक्टिशनर के माद्यम से या सुविदा परदान की जाएगी शेर इस वार कम नहीं आपी सुना दो दोजार चब्विस के अंतक परदेश जिले में सुविदाओं से एक इंटेग्रेटिड पब्लिक हैल्प लैब की स्ताफना की जाएगी पिछले बजट में घोशित, नहान, चमबा और हमीरपुर में नेक नर्सिंग कॉलेजों में निर्मान कारिया अरहम किया जाएगा इसके साथ ही डर्ग्टर रजिंदर परशाद मेडिकल कॉलेज टांडा में जनर्रल नर्सिंग एंड मीडवाइब स्कूल को नर्सिंग कॉलेज में स्तानुंतरत किया जाएगा बद्दी ब्रोटी वाला नालागड परमानू पॉंटा और उन्ना द्योगिक शेत्रों में कारियर प्रवासी कामगारों की हेल्थ सक्रीनिंग के लिए एक गेस्ट वर्कर सक्रीनिंग प्रोजेक्ट आरम किया जाएगा पिछली सबी सरकारों ने परदेश वासियों के कल्यान के लिए बहुत सी योजनाएं आरम की है ऐसी योजनाओं में से हिमकेर तता सारा 2019 में शुरू की गई और इनका लाब भी जन सादन तक पहुँचा है किन्तु इन से संबंदित अमपेरिकल डेटा के अनलिसिस के अधार के बाद इनके कारेवन में कुछ स्ट्रक्चल तता अप्रेशनल समस्या हैं उजाकर हुई है इन में से प्रमुक्स मस्या है कि कन्वरजन्स और टेक्नॉलजी की अप्लिकेशन के अबाब में कुछ योजनाओं में डुप्लिकेशन हो रही है मैं राष्टे स्टर के डोमेन एक्सपर्ट की सहता से इन कम्यों को दूर करके कुछ अबश्चक सुधार करने की गोशना करता हूँ ताकि जुरूरत बन लंगों को उची समय पर इन यूजनों का लाब मिल सके तब तक इन दोनों यूजनों का करेमें यतावत होता रहेगा स्वच्टे शेत्र में कुल 3,415 क्रोड पे पस्तावी थै अध्यक्ष मोदे भारत के प्रतम परदान मंत्री पंड़े जवाला नहरू का मानना था कि आज के बच्चे कल का भारत बनाएंगे जिस तरह से हम उनका पालन पोशन करेंगे वही देश का वविश्या तै करेगा या कथन आज के समय मैं और भी महत्तपुर्ण हो गया है क्योंकि आज पूरी दुनिया में तकनीक के कान जो परिवत्तन आ रहे हैं उनकी गती और उनका प्रवाव जीवन के हर शेत्तर पर पढ़ रहा है तेजी से बतिलती इस नई दुनिया में एक अनिश्यत विविश्या के लिए बच्चों को त्यार करने में शिक्षा विवस्ता का अंत्यंत मत्तपुर्ण योगदान रहेगा यह वश्यक है कि हमारी शिक्षा विवस्ता समावेशी समानता पूरण फ्यूचर ओरिंटिड नई तकनीक के प्रतिस सजग और भारतिया जीवन मुल्यों के प्रतिस स्वेधन शीलो हमें प्रात्मिक स्थर्पस से लेकर विश्यवद्यले स्थर्थ के सवेधनिक मुल्यों के आतम साथ करने के लिए एक अनुकूल वातववन का निर्मान करना होगा भारत के सवेधन में हम भारत के लोगों ने अपने लिए एक संपूरन प्रवद्ध संपन समाजबादी पत्मिर पेड़िप्ष लोगतांतरमिक गंड्राज्या का अधिश्या तैय किया है हमारी शिक्षा विवस्ता का अदेश्या इस पावन भावना के अनुप विविंता में एक्ता एवं भोरंगी भारत के निर्माण के लिए बच्चों को त्यार करना है मेरी सरकार चाहती है कि हमार्चल परदेश के बच्चे सविदान की मूल भावना के अनुप एक स्वस्त जीवन दिष्टी विक्सित करें तता मूल भूश शाक्षरता तता संख्या ग्यान से लेकर कृतिम आर्टिविजल इंटेलिजेंस के प्रयोग तक हर ठोशल में सर्वश इस लक्षा की प्राप्ति के लिए हमने शिक्षा के शेत्र में ब्यापक सुधार अरंब किये हैं आरंबिक प्रात्मिक आरंबिक तता उस शिक्षा संस्तानों में उपलब संसाधनों का सांजा प्रयोग आज की अविश्कता है इस दिरिष्टी से प्रदेश में कलस्टर प नाम आ रहे हैं तता इसे और अधिक सद्रिट किया जाएगा है इन सस्तानों में उचित गुनवत्ता और साइज के क्लासरूम, स्मार्ट क्लासरूम, डिज स्मार्ट बोर्ड्स, ओडियो विजल, टीचिंग एड्स, लर्निंग सौप्ट्वेर, प्रॉपर सिटिंग अरेजमे कि गरामिंट शेतरों के बच्चे भी विश्यव की नमीनतम तक्नीक से घर बैठे जुड़े, जुड़ सके, तता आने वाले समय में, दुनिया में कहीं भी अपनी शमता के दार पर रोजगार एवं स्वारोजगार प्राफ्ट कर सके, इसलिए हमने पहली कक्षा से ही अंग करेजी मादियां का विकल्ब समय की मांग है, इससे इंडिया से परदेश के सभी बच्चों को और विशेश रूप से गौं के बच्चों को लाब होगा, रास्ट्या शिक्षा निति के अनुरूप परदेश में स्कूल इस तर पर पांक्श प्लस थ्री प्लस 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 प प्रात्मिक पाठ्चालों में प्री स्कूल चलाए जा रहे हैं, इस विवस्ता को सद्रिड करने के लिए अगामी बितिया वर्ष में छे हजार नरस्री टीचर निप्त किये जाएंगे, पात्तर अंगनवारी कारेकरताओं को भी नरस्री धैवक बनने का अफसर दिया जाए और इसके लिए उन्हें ब्रिज कोर्ष भी करवाया जाएगा, इस विवस्ता को सचारू रूप से लागू करने के लिए पहली कक्षा में परवेश के लिए राष्ट्या शिक्षा नितिक नुसर कम से कम छे वर्ष की आयू तै की गई है, और प्री प्रेहमरी की तीन कक्ष संस्तानों को चारनवत त्रीके से पूरों निर्धारित मावडंडों के नुसर इस्टिशूशन ओव एक्सिलेंस के रूम में विक्सित किया जाएगा, बर्ष दोजार चोबिस पच्चिस में आर्सो पचास शिक्षा संस्तानों को आई ओई बनाए जाने का लक्षा जिन में इस से प्राया 500 प्रैमरी स्कूल, 100 हाई स्कूल, 200 सीने स्कंडी स्कूल और 50 डिगरी कॉलिज शामिल रहे, इन संस्तानों में अध्यापकों के सभी स्कूलिट पदों को भरने के सासा स्मार्ट क्लासरूम तथा अन्या सुविधाएं उबलत करवाई जाएगी, निर तर्तब परदान कर सके, इसके लिए स्कूल, अबलिक कॉलिज लीडर्शिप पर्शिक्षन शुरू किया जाएगा, स्कूल और समार्ट के बहतर त्याल में के लिए तता समुदायक भागेदारी बढ़ाने के लिए अपना बदैल्या, मेरा बदैल्या, मेरा समान, यूजना अरम करने का निर्णा लिया गया है, इसमें जहां एक और मुक्या मंत्री से लेकर, खंड स्तरिया, अधिकारी तक, सभी बदैयक ततक, सभी एक एक शिक्षा सिल्टान को गोद लेंगे, वहीं दूसरी हो समदायकों स्कूलों से जोड़ा जाएगा, इसमें पातर एम बदैयक है, वह एक स्कूल को गोल ले सकता है, और अधिकारी है, परतेक अबमंडल में, अबमंडल अधिकारियों को सभी प्रैमरी स्कूलों का महीने में एक दिन बारी बारी से निवारे रूप से रिव्यू मीटिंग का अयोजन करना होगा, इस बैटक में उस स्कूल में ना कैबल बदैरती, बलक् Cape को की परफॉर्वर्मेंस का भी रिव्यू किया जाएगा, अभी भाबकों के साथ भी इस बैटक में संबाद किया जाएगा, इस ही बैटक में स्कूल के रख रखाब के बारे में भी फुषिर निन्याल लिया जाएगा, इसके लिए अवशक दि आनलाइन पोर्टल के माद्यम से विक्सित किया जाएगा तता इसे आम जनता तता अभी भाबकों से भी साजा किया जाएगा इसके लिए एक वेब सेट बनाई जाएगी शिक्षा शेत्र में व्याफ़क सुधार करते हुए गुनात्मक शिक्षा पर विशेश ध्यान किंदित किया जा रहा है अभी तक लिएगे निर्डों में वर्ष में कुल अध्यापंद बस बढ़ाना खेल एमन सांस्कृति गतिवीद्यों का निश्चित समय तैय करना शिश्कों के गैर शिक्षन कारियों में निरंतर कभी करना मिड़े मील में रिकॉर्ड की उपचारिकारताओ को पुरा करना शामिल है अध्यापकों को विद्याले में बहुंद निर्मान कारें से अलग रखने के निर्देश जारी कर दिये गए है एक ही सूचना को बार बार मगाए जाने की प्रतना प्रता पर लोक रोक लगा दी गई है यहा भी देखा गया है कि आम तोर पर हर नियमित रूप से डाक लेकर स्कूल से अनपस्तिक रहता था इस विवस्ता पर भी पूरन तयार रोक लगा दी गई है अध्यापकों और बच्चों में अपने विद्याले के प्रति सम्मान का भाव उत्मनों इसके लिए विद्याले को अभी वावकों के साथ मिलकर बदलाप और विवस्ता परिवरतर दिया जाएगा शेयर है इस पोड़ने ने इस मेरे मुमब तो कि आज ने आज फालस करैंडा है कि आज बाद़ कि आज ए कि आज परकार ने बादक नूर के लिए अभी तो अपनी मंजिल पाना बाकी है अभी तो इरादों का इंत्यान बाकी है अभी तो तोली है मुठी भर जमीर जमीन अभी तोलना आस्मान बाकी है यह अभी तो अभी तो चोदा आपकी नीद हराभ हो गई है नीद हराभ हो गई है पढ़ने पढ़ने की संस्कृती के विकास के लिए यह जो बजट है यह आतम निर्वर्प हमाचल और युवा जो पीड़ी है उनके भविश्य की शिक्षा पढ़नाने में मत्तपुन बद्राव है इसको आप अराम से समझीया पढ़िया और आप भी महसूस करेंगे यह मत्तपुन बद्राव आज के चाली साल की विवस्ता परिवर्प्त में जरूरी है पढ़ने पढ़ने की संस्कृति के विकास के लिए परदेश में बर्ष दोजार चोबिस में पढ़ो हमाचल के नाम से एक व्यापक जन अभियान अरंप किया जाएगा इन अभियानों में विद्यलाओं के साथ साथ गरामिन एवं शेरी जन सुमूदाए को भी जोड़ा जाएगा इस अभियान के तहित परदेश के पांसो शिक्षा संस्तानों में समान्या पाठकों और विशेच रूप से युवाओं के लिए रेडिन रूम बनाए जाएगे तथा इनी सिक्षा संस्तानों के पुस्तकाल्या के चलाने में आम जन्की वहागी दारी को सुनिश्चित किया जाएगा मैं परतेग जिला वे उबमंडल मुख्याल्या और पंचैस्तर पर एक आदुनिक्तम सुविदा सहीद पुस्तकाल्या तथा वाचनाल्या बनाने की गोज़ना करता हूँ पंचैस्तर पर या कार्या चर्णबत तरीके से पूरा किया जाएगा प्रथम चर्ण में 25 स्तर पर 493 पुस्तकाल्यां का निर्मान करके इन में पुस्तके तथा अन्या सुविदाये पर दान की जाएगी जिस पर 88 क्रोड पे बियाए किये जाएंगे शिक्षा स्तर में सुधार लाने में परशिक्षित अध्यापकों का मुक्षा युगदाने अता अध्यापकों के प्रिक्षिक्षिन को और अधिक रिजल्ट औरेंटेड बनाने के लिए जिस्टिक इस्टिचूट ओफ एजूकेशन ट्रेनिंग डाइट तथा State Council of Educational Research के नियमों में बदलाव लाकर इन्हें और अधिक प्रवावी बनाया जाएगा इसी तरह से परदेश में State Institute of Educational Management and Training का पुना गठन करके इसे क्रियाशिल किया जाएगा जिन स्थानों पर छात्रों और छात्रों के लिए अलग अलग स्कूल अत्वा महावधियालया चल रहे हैं स्थानिय निवासियों की मांग पर अविश्कता अनुसार उन दोनों को मिलाकर एक को एजूकेशनल सेष्णिक संस्तान चलाने की शुरुआत की जाएगी इससे चात्र वैचात्रों के शेष्णिक विकास के साथ साथ उनका मनोविग्यानिक विकास होगा तता व्यक्तितब उबरेगा इसके साथ ही जिन शेत्रों में तीन से पांच किलो मिटर के दारे में कोई प्रात्मिक शिक्षा विद्यालया ना हो वहां के बच्चों को नद्दी के स्कूल तक लाने और वापिस घर छोड़ने की विवस्ता सरकार द्वारा की जाएगी अधैक्ष मोदे एक अर्मान के अनुसार जल रहीत रोगों से प्रतिवश भारत को 49 अरब 70 क्रोड़ रुपे का नुकसान उठाना पड़ता है भारत के दो त्याई जिले पानी की कमी से जुज रहे हैं बच्चों को पीने के लिए साप पानी मिले इसके लिए परदेश में अपी अवियान चलाया जाएगा तता सरकारी स्कूलों के आठ लाग पचास हजार से अधिक बच्चों के लिए मैं एक सुरक्षित एवन स्वच पानी की बोतल उपलब्द करवाने की घुशना करता हूँ परदेश में पढ़ाय जारे पाठ्यक्रम का सवधैनिक मुल्यों के परिपेक्षय में कुना मुल्यांकन किया जाएगा इससे परदेश की समरिद सांस्कृतिक विरासत का समावेश भी किया जाएगा इसके लिए पाठ्वी कक्षा से हमाचल के इतिहास एवं संस्कृति भारतियस सवधान सुरस्त्या बेसिक हाईजिन तता अन्या समान्या ग्यान के विशों पर अनिवारिया रूप से पाठ्यक्रम अरंब किया जाएगा सबी विद्यालों में खेलों तता ब्याम के लिए प्रति दिन कम से कम एक फिरेड अनिवारिया किया जाएगा अवश्क्ता अनुसार फिजिकल एजुकेशन टीचर की नुक्ति को परात्मिक्ता दी जाएगी पांसो बच्चों से अधिक वाले स्कूलों में स्वेश सहता समो को मिड़े मिल के अमतरगत भोजर बनाने और प्रोसने में भागी दारी के लिए प्रोसाहित किया जाएगा नैशनल असेस्मेंट एंड एक्रीडेशन कौंसिल नैक उस शिक्षा में परदेश की स्थिति को जांचने एवं इस से किये जारे प्रयासों को आंकने का एक अच्छा माद्यम है 2024-25 में नैक एक्रीडेशन के लिए परदेश के सभी पात्तर कौलेजों दोरा अपनी दावेदारी प्रस्तुत की जाएगी 2024-25 के लिए परदेश सरकार दोरा बाहर सरकार को बित पोशन के लिए समगर शिक्षा भियान के तैट एक हजार बावन करोड रुपे तदा स्टार प्रोजेक्ट के तहट 400 करोड रुपे का पस्ताव भिजवाया गया है इसके अत्रिक पियम उश्या के तहट एक जार क्रोड रुड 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 परकार इन्हें पूरा करने के लिए ना केवल आवश्यक धंदाशी अप्लब्द करवाएगी बलकि इन्हें क्रियाशील भी करेगी राजी गांदी मोडल डे बोर्डिंग स्कूल तथा एक अटल अदर्श विद्यालों के लिए करमचारियों का एक विशेश कैडर बनाया जा रहेगा मैं प्रथम चरण में परदेश में दस राजीव गांदी डे बोर्डिंग स्कूल करमचा लाडू नगरोटा बगवा कांगडा अमलैड भोरंज संगनाई फतेपूर पांच और का निर्मान अरम करने की गोशना करता हूं पांच और के नाम नहीं लिखे है शिक्ष करने के लिए करने के उदेशा से मार्केट डिमांड के रूप पर शिक्षन दिया जाना वशक है मैं इसी उपकरम में निवन गोशना करता हूं राजी गांदी राजिया राजकिय इंजिनिरिंग कॉली नगरोटा बगवा में कंप्यूटर साइंस और इंजिनिरिंग आइजिनिरिंग आर्टिि विशव इंटेजन्स और आड में अनन्ट मिशिन रर्निंग में डिप्लोओं पोस्ष चूरू किया जाएगा राज्किय बहुत तकनिकी हमिरपूर तभ sophomore में कंप्यूोटर कंप्यूटर इंजिनिरिंग आर्ँआर डिप्लोमा कोर्स शूरू किय अरम कर दी जाएगी जो बेसी कोर्स होंगे अच्छे जो आप बूलेंगे शिराम विवा की डवन एमाइस माइस पोर्टल पर अभी इंप्लायर्स को जोड़ा जाएगा तदा इसके माध्यम से 2024 में 180 सी केंपस इंटिव्यू यूजित किये जाएंगे संगेटी शेतर के कामगारों को हितों को ध्यान में रखते वे 2024 के अंत तक इस शेतर के 20,87,000 कामगारों को पंजी गरित करने का लक्षा रखा गया है इसके अतरिक श्रम में रोजगार विवा की रोजगार पंजी करन पोर्टल को कॉमन सर्विस सेंटर के साथ भी लिंक किया जाएगा ताकि प्रदेश के युवा इन किंद्रों के माध्यम से पंजी करन करवा सकेगा यानि कि एप्लाइमेंट एक्चेंज के लावा लोगमित्र के इंदर है वहां भी एप्लाइमेंट कोई व्यक्ति अपना नाम रिजिस्टर करवा सकेगा तक्निकी शिक्षा शित्र में कुल 330 क्रोड रुपे परस्तावीत है अधक्ष मोदे बरतमान में प्रिद्धावस्ता बिद्वा एकलनारी दिव्यांग कुष्ट रोगी तथा ट्रांसजेंडर पैंशन के 7,84,000 लावार्थियों के लिए लगवग 1,260 क्रोड रुपे व्य इस योजना में समलित किया जाएगा जिस पर लगवग 70 क्रोड रुपे अत्रिक व्याय किये जाएंगे अधक्ष मोदे परदेश में अभी तक दिव्यांग जनों की उस शिक्षा के लिए कोई भी शिक्षा संस्तान उपलब नहीं है मैं परदेश में दिव्यांग जनों की उस शिक्षा के लिए कंडा घाट में एक सेंटर ओफ एक्सलेंस फॉर एक्जूकेशन फॉर ओफ दिव्यांग जनों की स्तावना करने की घुशना करता हूँ इस के इंदर में इस के इंदर में जिरों से 27 बरश की आईउ के दिव्यांग बच्चों के लिए अवासिये सुविधाएं खेल मैदान तता सभी अन्या सुविधाएं पर दान की जाएगी जिन पातर दिव्यांग बच्चों के लिए रहने की सुविधाओ प्लब नहीं होगी उन्हें रहने के लिए कराय के लिए आर्थिक सहता दी जाएगी परदेश के युवाओं को रास्टर निर्मान की और ले जाने के उदेश्य से राज्यस्तर पर सभी सुविधाओं से कंड़ागाट में एक अदर्ष नशा निवारन के इंदर की स्ताफना की जाएगी इसके अंदर में पुस्तकालिया, जिम, इंडोर तथा आउडोर खेलो त्यादी की सुविधा देने के साथ साथ यहाँ भी सुनिशित किया जाएगा कि यहाँ के इंदर सड़क से जुड़ा हो तथा कोई समुदाएक सुष्टे के अंदर अथवा सिवल हॉस्पिटल इसके विहान चलाया जाएगा, उम अंडल स्तर से लेकर राज्या स्तर तक की अधिकारियों की भागेदारी से एक अफेक्टिव मॉनिटरिंग एंड रिपोर्टिंग सिस्टम की स्ताफना की जाएगी, अभी नशा निवारन के अंदर तो बहुत है, लेकिन वो मकानों में, बंद के अंदर है, अदनिक सुविदाओं से लेस, इसको हम यहां हमाचर परदेश में मिनाने जा रहे हैं, अदेक्ष मोदे हमाचर परदेश में स्वास्ते सेवाओं का व्यापक विस्तार हुआ है, तथा इसके मादिन जपरदेश के सभी बर्गों को समय पर उची सुविदा प इसके अंतरगत परदेश में सतर वर्ष से आधीक आयू के सभी एवं असे क्रिशकों एवं ब्रिद्धों जो की आय करना दे रहे हूं, अत्वा कोई पैंचन ना ले रहे हूं, को मुफ्त चिकिस्सा सुविदा दी जाएगी इसके साथ ही मैं मुफ्त मैं इसके साथ ही मैं एक नहीं योजना मुख्या मंतरी सुख सुख्षा योजना अरम करने की भी गोशना करता हूं, इसके साथ, इसके अंतरगत परदेश में सभी विद्धों परदेश में ऐसी सभी विद्धों के 27 साल तक की आयूवाले बच्चे जिनकी सभी स्रोतों से बार्शी काए, जितनी वी विद्धों हैं, एक नहीं इसके अंतरगत परदेश में ऐसी सभी विद्धों के 27 साल तक की आयूवाले बच्चे, जिनकी सभी स्रोतों से बार्शी क एक लाख रपे से कम हो कि शिक्षा पर होने वाले सबी बाला भ्याय परदेश सरकार बहान करेगी। माता पीता के सभी पातर बच्चों के आड़ी घाते में ठारा वर्ष की आयू तक एक हजार प्रतिमा दिया जाएगा। फ्री एजूकेशन देगी और ठारा वर्ष कम बच्चों वालों को एक हजार प्रतिमा उनकी आड़ी में जमा कराये जाएगे। दुनिया में कुछी लोग बदलाव लाते हैं। बाकी सब तो जिंदगी गुजार कर चले जाते हैं। सुमाजिक शुरुक्षा हित्तु चलाई जारी बवीन योजरों को लावर्थियों तक समय तक पहुंचने के लिए हमारी सरकार प्रितसंग कलप है। मैं यहां भी गोशना करता हूँ कि जिला विकास समीती की बैटक समय पर ना आने। बुठ्यमक्राइदी यह रियक्षन कोई नहीं हुआ आपकर नुरोद पर ठाईय जिला विकास समीती की बैरजुक्ष Chemey udah अब तो आगया काफी जिला विकास समीती की बैडक समयपर ना होने पर ना होने की फिटी में संबंदित जिलां के उपयोड़ को इन योजनाओं के अंतरगत बविन लाव अर्थियों को दिये जाने वाले लावों को स्वक्रिप करने की शक्तियां दी जाएगी ऐसी परस्तिती में दी कि इस सुक्रितियों पर जिला कलियान स्मिती की होने वाली अगामी बैठक में अनिवारिया रूप से अनुमोदन प्राप्त करना होगा अनुसुची जाती जन जाती तथा अन्या पिछडे भर्गों से संबंदित लाव अर्थियों के लिए चलाए जारे पोस्ट ग्रेज़ोट डिप्लोमा इन कंप्यूटर अप्लिकेशन कोर्सिस में बजार मांके अनुरूप जी एस्टी टेली आर्टी टेली आर्टी विशल इंटेलिजन्ट डेटा मिनेज्मेंट मशीन लर्निंग साइबर स्क्यूटी ओटो कैड इतियारी ने कुर्सिस को सम्निट किया जाएगा ताकि इस कारेकरम के अंतरकर परशिक्षित लाव अर्थियों को उचित रोजगार प्राप थो सके समाजिक स्रुक्षा महिला पाल एवं अन्या पिछले वर्गों के कल्यान के लिए कुल दो हजार चास्टो स्टावन क्रोड रुपे पर स्तावित है अदक्ष्मोदे अत्यदिक बर्शा से आई आपदा के चलते हमारी सरकार ने द्वारा आपदा परभावित परिवारों के लिए तुरूंत परभाव से राशन एलपी जी गैस कुनेक्षन तदा स्लिंडर बिना किसी दाम के उपलब्द करवाएगे हमारी सरकार द्वारा की गई या छोटी से सहता पिडित परिवारों के लिए संकट के समय एक बड़ा सारा बनी राशन डिपों के माद्यम से Food Safety and Standard Authority of India के मान डंडों के नुसाथ बिटामीन A और D से 40 वाइट सरसों का तेल और रिफाइन तेल दिया जा रहा है अभी तक या तेल उप बोगताओं को राशन डिपों से सिमित मात्रा में ही उपलब्द होता है शादी विवात यहार बैने समारों में उप बोगताओं को या तेल खुले बजार से उचे दामों पर खिरना पड़ता है मैं घोशना करता हूं कि 1 अपरेल 2024 से सभी उप बोगता अपने अवश्कता के नुसार राशन डिपों से या तेल प्राप्त कर सकेंगे इससे राज्यक की महलाओं को लगवग सो करोड रुपे का लाब मिलेगा पबलिक डिस्टिविशन सिस्टम को और सदृट बनाने के लिए इंटेगरेटिड मिरेज्मेंट और पबलिक डिस्टिविशन सिस्टम को अफग्रेड किया जाएगा तथा वन नेशन वन राशन कार्ड के अंतरकत नैशनल पोर्टविल्टी को और सद्रिट किया जाएगा इससे नैशनल फूर्ट स्क्योर्टी एक्ट के प्रावधानों के नुसार राशन वित्रन को पारदाशी बनाने में सहता मिलेंगे इसी के अंतरकत बैपदारित के वाईसी का प्रावधान किया जाएगा जिससे इंटरस्टेट पोर्टविल्टी के तहत लावर्थियों को इस योजना से लाव किसी भी राज्या में मिल सकेंगे मिलों से अवंटित आटे की गोदाम वार निगराने में सुनिचित की जाएगी खाद्या उपदान के लिए पुल दो सो क्रोड रुपे से अधिक व्याय किया जाएगे अध्यक्ष मोदे पिछले वर्ष परते एक व्लॉग में निर्मित किये जारे प्लास्टिक बेस मिनेजमेंट यूनिट्स को दो जार चोबिस पच्चिस में उपरेशनलाइज कर दिया जाएगा इसके उपरेशन्स में बैकवर्ड और फॉर्वर्ड लिंके सुनिचित की जागी ताकि इनका लाब और अन्या शेतरों ततसमिदाय को भी मिल सके सबी जिलों में एक मॉडल पंचायत के लक्षय को पूरा करने के बाद इस मॉडल को कन्वर्जन्स के माद्यम से अन्या पंचायतों में चन्मद धंग से रेप्लिकेट किया जाएगा परदेश के ग्रामिन शेतरों को स्वच बनाने के उदेशा से दो जार चोविस पच्चिस में पांच हजार अत्रिक गों को ओडी एफ प्लस ओपन डिफेक्शन फ्री प्लस डिकलेर करने का लक्षय रखा गया है इसके अत्रिक्त गोमी उप्लुपता के अधार पर कम से कम चार साइट पर फेकल स्लज मेंजमेंट प्लांट स्तावित किये जाएंगे 2014-25 में गरामनी शित्रों में एकजार स्वाय स्वाय स्वायता स्मूओ बनाने का लक्षा रख्या रख्या गया है इन स्मूओ को लगव 32 क्रोड रुपे की अदाशी के रूम में रिवाल्विंग फंड तथा कॉम्मिनिटी इंवेस्मेंट फंड के रूम में देने के सासरे लगवक पचास क्रोड रुपे का रिंड देने का भी लक्षा रख्या रख्या गया है। स्वेश सहता समूब पर लगवक सो क्रोड रुपे ब्याय करे जाएंगे। सभी पंचायतों के अकाउंट्स इग्राम सुवराज सोफ़ वेस्ट एप्लिकेशन से जोड दिये जाएंगे इसके माद्यां से सभी पंचायतों के संसादन तथा ब्याय की मौनिटरिंग के लिए इस पनाली को और सद्रिट किया जाएगा। दोजार चोबिस पच्चिस में पंचायती राज संस्तानों के लिए 352 क्रोड पे 15 में बित्योग की स्पार्शों के अनुरूब तथा 448 क्रोड पे छटे राज्य बित्योग की स्पार्शों के अधार पर व्याय के जाएंगे। पूर्व की यूपिय सरकार दोरा रहम किया गया मात्मा गांदी ग्रामिन रोजगार ग्रंटी एक मन्रेगा ग्रामिन रोजगारों के लिए एक बरदान साविक हुआ है। मन्रेगा कामकार इसके मात्यम से ग्रामिन रोजगार प्राब करने के साथ पबलिक एसेट्स बनाने का कारया भी कर रही है। इस परकार सरकार मंड़ेगा कामगरों को छत्तर पर पर प्रती दिन अपने संदांगों देगी अब शेर सुन्देश पर रुकना हो अगर तो सो भाने जाना हो तो रस्ते बड़े है मना अगर रुकना है तो भाने को योजना लागू करनी ना हो तो भाने बहुत है हमने तिन सो रुपया हमाचल पर देश में या एक इहत्यासिक बरिदी है जो कि आज से जो से आज से पहले नहीं की गी है इस बरिदी से गरामिन अर्थ विवस्ता को अभी समझाता हूँ हमाचल पर देश में या एक इत्यासिक बरिदी है जो कि आज से पहले नहीं की गी इस बरिदी से गरामिन अर्थ विवस्ता को आतम निर्वर्ता की और ले जाने में गती मिली गी इसी के साथ जो मंडरेगा में काम करने वाली महिलाई होती है इसी के साथ ऐसी बिदवा एकल बे सारा दिव्यांग महिला मंडरेगा कामगार जिनकी बारशिक आए ढाई लाग रुपे से कम हो तता बश में सो दिन की मजदूरी पूरी कर चुकी हो को मकान बनाने के लिए तीन लाख रुपे तक की सहयता दी जाएगी वह शर्त है या सहयता किसी और कारे करम के अंतरकर प्राप्त नो हो यानि कि साथ रुपे भी बढ़ाए जो होगी ढाई लाख से कम विद्वा या उसको तीन लाख रुपे सहयता दी जाएगी मैं परचाती रास रस्ताओं के प्रतिनिजियों का मान दे बढ़ाने की सहर निमन गोशनाएं करता हूँ अद्यक्ष जिला परिशद को चार अजार ब्रोत्री के साथ चौबिस हजार पे प्रतिमा मान दे मिलेगा उपाद्यक्ष जिला परिशद को तीन लाजार ब्रोत्री के साथ अठारा हजार पे प्रतिमा मान दे मिलेगा सदस्या जिला परिशद को तेरा हजार ब्रोत्री के साथ तेरा सो रुपे ब्रोत्री के साथ थत्तर सो रुपे प्रतिमा दे मिलेगा अद्यक्ष 1955 स्मीटी को 1 either like regel orkaa ग्यारा अजार 400 rupiah प्रतिमह आ लाओंदे मिलें गडेगा सदस्य पन्चायर समीटी को 1200 रपिया प्रतिमह मानदे मिलें लेगा ग्रामिन विकास इवन पंचैती राज के लिए कुल दो हजार तिन सो चपन करोड रुपे पस्तावित है हदैक्ष मोरे दो जार चौबी पच्चिस से घर बनाने के लिए नक्षों के सुत्रिती ओटो डी सी आर के माद्यम से एक सिंगल पोर्टल पर पर परदान की जाएगी यदि घर का नक्षा इस पोर्टल पर अपलोड करने के बाद कोई भी कमी पा जाती है तो अवेदक उसे ओन लाइन दे कर ही अवश्यक दस्तावे जमा करवा पाएंगे इसी पोर्टल के माद्यम से प्राइबेट प्रोफिशनल्स पांसो बरंग मीटर तक के आवासे नक्षे की अनुमती भी दे पाएंगे मैं स्तानिया मैं स्तानिया नगर लिकाओं के प्रतिनी डियों को प्रतिमा दिये जाने वाले मान दे को निवन परकार से बढ़ाने के सहर्श घुशना करता हूँ पानी की लेता हूँ ना बोकल कोड़ सुख जाती है तो थोड़ा महापोर नगर निगम को चार हजार प्रतिमा मान दे मिलेगा उप महापोर नगर निगम को तीन हजार प्रतिमा मान दे मिलेगा कांसलर नगर निगम को चोड़ा सो रपे प्रतिमा मान दे मिलेगा अद्यक्ष नगर परिशद को चोड़ा सो रपे प्रतिमा मान दे मिलेगा उपाद्याक्ष नगर परिशद को 14 सो रपे बोत्री के साथ 84 सो रपे प्रतिमा मान दे मिलेगा पार्शद नगर परिशद को 700 रपे बोत्री के साथ 42 सो रपे प्रतिमा मान दे मिलेगा परदान नगर पंचाहत को 14 सो रपे बढ़ोती के साथ 84 सो रपे प्रतिमा मान दे मिलेगा परदान नगर पंचाहत को 11 सो रपे बढ़ोती के साथ 66 सो रपे प्रतिमा मान दे मिलेगा सदस्या मेगर पंचाहत को साथ सो रुपे बड़ोतरी के साथ ब्याली सो रुपे अन्पति मांदे मिलेगा शाहरी शेत्रों में हम डेमोक्रेसी के सभी इस्टिट्यूशन को मजबूत करना चाहते हैं हम उसको कमजोर नीकynen शेयरी शेत्रों में नहीं मेलों से तो काट कर देरों को सेयरी शेयरों में कच्रा परबंदन को और सचारू दूब से चलाने के लिए तथा उस पर निगरानी के लिए राज्या बिकास नदेशल्या में एक पर्यावंड सेल की सापना की जाएगी शेरी निकायों के कार्या में सुधार तथा आम जंता की सुविदा के लिए शेरी निकायों की कार्या परनाली को डिजिटालाईज किया जाएगा इसके लिए रज्यस्तर पर एक स्टेट प्रोजेक्ट मोनिटरिंग इनुटिंग की स्ताफना की जाएगी जो कि एक्सपर्ट के माद्यम से शेहरी निकाउंग की कारेपनाली को ओनलाइन प्लानिंग, इंपलीमिटेशन्स, मोनिटरिंग तथा रिपोर्टिंग में सायक सिद्ध होगे इसी पहला के अंतरगाउंग इसी के अंतरगा शेहरी निकाउंग को डिजिटाई़ किया जाएगा AGIES-AIC की सहता से सभी शहरी निकाम में परिसम्परतियों की GIS मैपिंग की जाएगी अदक्ष मोदे, मैं बालमिकी समाज के भाईउं तथा कामगारों के लिए अवास निर्मान में सहता के लिए नई योजना महरेशी बाल मिकी कामगार आवास योजना अरम करने की गोशना करता हूँ रमैंड के रक्षिता महरेशी बाल मिकी जी थे मैं आज उनके नाम से महरेशी बाल मिकी कामगार आवास योजना अरम करने की गोशना कर रहा हूँ अभी अभी राममंद्री भी मुना तो इसके अंतरगत बाल में की समाज के ऐसे स्पाई करमचारी जिनकी वार्शी काए ढ़ाई लाक रुपे से कम हो तता उनके पास अपना घर नाओ को घर बनाने के लिए तीन लाक रुपे की आर्थिक सहिता दी जाएए मैं मुख्यमंत्री विद्वा एवं एकलनारी अवास योजना के अंतरगत ऐसे सभी लावर्थियों जिनकी वार्शी काए ढ़ाई लाक रुपे से कम हो को घर निर्मान के लिए दी जारी डेड़ लाक रुपे की राशी को बढ़ा कर तीन लाक रुपे करने की दोशना कर जित जितने भी विद्वाएं हैं उनको घर बनाने के लिए जो डेल लाक रुपे की राशी मुख्यमंत्री की द्वारा हमने शुरू की है उसमें उनको घर बनाने के लिए तीन लाक रुपे की राशी दी जाएगी और उनकी आयकी सीमा भी हमने तैक ही है कि ढाई लाक से कम होनी सुनो असर है ये हमारी दस्तकों को जहां दिवारती दर हो गया हमारी सरकार ने ने रास्ते बनाए हैं बतलते समय के मताबिक काम शुरू किया बादाओं को खतम कर दिया जहां दिवार नजर आती थी आपको वहां दर्वाजा बन गया बिखरम जी यहां जाओ इसके दर्वाजा बना रहे हैं यह हम अफिछी मेरे तो आप शुब चिंतक क्या है तो किसी चलगते हैं अच्छा सुनो दूगा नहीं नगर निगम धरमशाला सुलन और शिम्ला मेरे तो सुब चंतक सब शब्सचाइब विकरम जी एशाओं अ बीजे भी नागर निगम धरमशाला सुलन और शिम्ला नगर परशन नाला गाड़ और परमाणों में एकनॉमिकली विकर सेक्शन्स से सम्मंदित ऐसे विक्तियों को मकान वर्टित किये जाएंगे जिनकी वार्शी काई तीन लाथ रपे से कमों पातरता मान डंडों को पूरा करने वाले अनुसुची जाती अनुसुची जन जाती ओवीसी वरग तता बिद्वाएं निराशित मह पहलाएं दिवियांगों को प्रात्मिक्ता दी जाएगी अदक्ष मोदे परदेश के गरामिन शेत्रों में जल जीवन मीशन तता एंडीवी और एडीवी के माद्यम से विवीन परियोजनों के अंतरगत पेजल सुविधाय परदान की जा रही है दोजार चोबिस पच्चि चोबिस तता एशियन डिवल्मेंट बैंक के माद्यम से एक सोच्छी पेजल योजना कारेमन के प्रिमिन चर्म पर है तता इने तैस समय सिमय के भीतर ही पूरा कर लिया जाएगा इन दोनों के माद्यम से बीस हजार छेसो त्रेसट परिवार पार्शली कवर्ड स्कीम से ला लावामिन भीत होंगे कोड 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 सुकती है ला शहरी शेत्रों में पेजल योजनावा पूर्ती में सुधार के देश्या से मैं दोजार चोविस पच्चिस के लिए निमन गोशनाय करता हूं चार शहरों क्रमशा जवाली, हमीरपूर, बैजनात, पपरोला तता नेरचोग में 135 लीटर्स पर केपिटा पड़ डे की शमता वाली पेजल योजनावा का काम पूरा कर लिया जाएगा इसी परकार, अंब और भूंतर के लिए 33 क्रोड की लागस से पेजल योजनाओं के कार्यवेन को गती दी जाएगी और प्रयास रहेगा कि 2024 के अंग तक इसका कार्या पूरा कर लिया जाएगा 112 क्रोड की लागस से नहान, अरकी, निर्मंड, पालंपूर, जुगिंदर मेगर के लिए पेजल सुधार योजनाओं का कार्या शीगर अरम कर दिया जाएगा मेरे पिछले बजट में गोशित 24 इंटू 7 पेजल योजनाओं के कार्यवेन की दिशा में, रामपूर में वार नमबर 6 और 7 नालागाड़ चंबा में में पेजल योजनाओं का कार्या अरम कर दिया गया है तदा अन्या नो शेरों में इन कार्यों को शीगर अरम करने के प्रयास किये जा रहे है हमाचन परदेश में पेजर की गुनबता सुधारने की दिशा में मेरे द्वारा कीगी गोशनों को पूरा किया गया है ततस्तानिय महिलाओं की भागेदारी से ग्विलेज बाटर एंड सैनिटेशन कमिटीज का गठन करने के बाद महिलाओं को परशिक्षित किया जा चुका है अब तक 69 टेस्टिक लैब स्तापित की जा चुकी है जिन में से 62 की एक्रिडेशन नैशनल एक्रिडेशन बोर्ड वर्ट टेस्टिंग एंड कैलिवरेशन द्वारा की जा चुकी है 2024 में इस विवस्ता को और सद्रिड किया जाएगा ताकि परदेश की जनता को स्वच एवं किटानू रहे पेजल उपलब्द हो सके पिछले बजट में गोशित S.O.P. के नुसार पेजल यूजनाओं तथा S.T.P. में यूबी सिस्टम लगाने के लिए 37 साइट्स की पेचान की गई है जहां जल सरुतों में या तो कंटेमिनेशन है या इसकी संभावना है इन साइट्स पर शुद पेजल उपलब्द करवाने के उदेशा से यूबी सिस्टम लगाने के लिए वश्यक कदम उठाए जाएंगे गगरे, डेलोजी, च्वाडी, रवालसर, भोटा, संतोगड, बैजनात, पपरोला और नेचुक में सिवरेज पर यूजनों पर चल रहे कारियां को गती दी जाएगी तदा उन्हें 2024 25 में पूरा करने के प्रियास किये जाएंगे राजगर, बञजार, चुपाल, नेर्वाध, तदा शापूर में सिवरेज पर यूजनों के निर्माण का कारिया दो जार चल रहे जाएगा रोपे की लाग Speaking प्रेजनों कें अंतरगत मनाली पान्व नहान कर्सोग तधा भलास्पूर के लिए सिवरे टिर्ट्बंट प्लांट वाटरवे ट्रूट् commonly के लिए इस पेजल युजना सुकृत की इन में से मनाली सिवरिज नेटवर्क का कार्या प्रग्रिती पर है तदाशेश कार्या को शिगर ये रम्ब कर दिया जाएगा शेर बहुत आगे है पर सुनाए कों सा आप सुना लेगा हम आपको परशानी तो करने आए इस तिन सो असी क्रूड़ पे की लागे से चोधा सर्व सर्वेस माइनर इरिगेशन स्कीम का कार्या विविन चर्णों में है इन में फिट नहीं बैठ ना जब फिट बैठेगा तब हो लागे इन योजनों के मादियों से लगवग नोजार साथ सो एक्टेर का सीसी ए उपलब्द करवाया जाएगा परदान मंत्री किशी संचाई योजना के अंतगर सुकृत इन योजनों को बारसर कारद वारा जारी धनराशी के अधार पर गती दी जाएगी परधान मंतरी कीशी संचाई यूजना के अंतरगत सुकृत चार यूजनों में से लावरंग, गार्डन, कुलॉनी तद अपू के लिए सुकृत यूजना को पूरा करने के लिए लगवग 53 राक की राशी ट्राइबल डॉल्मेंट प्रोग्राम से उपलवत करवा दी गई है परधान मंतरी कीशी संचाई यूजना एक्सलेटेड इंटेगरेशन बैनिफिट प्रोग्राम के अंतरगत फंडिंग के लिए अनुशासित किया गया है इसके निर्मान से 4025 सेक्टरियों का सीसीय उपलवद होगा तता इसके साथ ही 8.88 मेगवाट जल विदूत इतपाद नहोंगा इस परियोजना पर राज़ा सरकार दौरा अपने संसादनों से लगवग 290 क्रोड रुपे का ब्याय किया जा चुका है के अंदर दौरा जंधराशी के अधार पर इस परियोजना के कारेमन को गती दी जाएगी जल शक्ती के लिए कुल 3365 रोड पर परस्तावित है अधक्ष मौदे मानसुन आपदा के चलते परदेश में सड़कों ततपूलों के उब्यापक नुक्सान पहुंचा हमारी सरकार दौरा बिना समय गवाए रात और पुनर मिमान कारिया शुरू किया गया तदा बहुत ही कम समय में सभी मुख्या सड़के ट्राफिक के लिए खोल दी गई छोटी सी अब्दी में ठारा वैली वरीज एवं 27 रोबे जुलों की सहता से शती के सड़कों को भाल किया गया मैं इस सदन के माद्यम से ऐसे सभी चुनेवे प्रजन प्रतिन निदियों तदा सरकारी अधिकारियों एवं करमचारियों का जिनोंने दिनराथ परदेश की जनता के साथ खड़े होकर बहाली का काम किया दिल से धन्यावाद करता हूँ रेलवे तदा जल परिमान के अवाम में परदेश को एक मजबूस सड़क नटबक की अवश्कता है पिछले लगवक 53 वर्ष के कारेकार में परदेश में बहुत सी नई सड़के बनी तथा हमके माद्यम से बहुत से गौन जुड़े बरतमान में 40,703 किलो मीटर मोटर योग्या सड़के 34,055 किलो मीटर पकी सड़के तथा 2,478 फूल है कुल 3,615 ग्राम पंचायतों में से 3,578 ग्राम पंचायतों को मोटर योग्या आत्वा जीप योग्या सड़कें से जोड़ा जाच चुका है 6,5 पंचायतों में से 10 और पंचायतों को 2,024 पच्चिस में मोटर योग्या सड़क से जोड़ दिया जाएगा हमारी सरकार द्वारा प्रदानमंत्री ग्रामिट सडक योजना 3 के अंतरगत 2683 किलोमेटर लंबी 254 सडकों के लिए 2630 क्रोड पे की सुकृति प्राप्त की गई है इस योजना के अंतरगत 2425 में निमलित कारे पूरन किये जाएंगे 500 किलोमेटर लंबी सडकों की अपग्रेडिशन होगी 325 किलोमेटर ने सडकों का निर्मान 8 किलों का निर्मान 15 बस्तियों को सडकों से जोड़ा जाएगा इसी परकार परदान मंतरी ग्राम सडक योजना के अंतरगत 825 किलोमेटर लंबी सडके में 8 पूलों का निर्मान किया जाएगा इसके अत्रिक परदानमंत्री ग्रामिल सड़क योजना वन एवन टू के अंतरगत एक सो पचास किलोमेटर लंबी सड़कों में क्रोस ड्रेनेश की सुविदा परदान की जागी है। पर लेंट करने के लिए एक परस्ताफ के अंदर सरकार को बेजा जाएगा। इन में से रास्ट्या उच्छ राजमारिक पर प्रमुक कारया निमलिक्त है। पचास क्रोड की लागत से विविन रास्टे उचमार्गों पर पुलों का निर्मान लगबद दो जाल क्रोड रुपे की लागत से विविन कारिया। अगामी वर्ष के दोरान नवाड के माध्यम से आर आई डी एफ के अंतरगत दो सो पांच किलोमेटर लंबी ने सड़के तिन सो पांच किलोमेटर सड़कों पर क्रोस ड्रेमेज चार सो पच्छिस किलोमेटर लंबी सड़कों की टारिंग तता पच्छिस पुलों का निर्म कारिया दो जार चोबीस पच्चिस में पूरा किया जाएगा जिया मानी करन सड़क पर वर्षा से हुए नुक्सान का मुर्मत कारिया शाहपूर सुन्ता च्वाडी मारका उन्यान व्यास नदी पर टेरेस तता स्थाना को जुडने वाले पूल का निर्मान बागचल मेरे बढ भी सडकों पर प्लास्टिक बेस्ट का इस्तिमाल किया जाएगा इसके अधिक उचाईज वाली सडकों पर कैल्शिय। कोलौराइड और ब्राइन स्लुशनों का प्रियोग किया जाएगा ताकि सर्दियों में इन सडकों पर बरबना जम सके और सम्भाबी तारा जान ना जा सके। दर्द हो तो दवा भी मुमकिन है बैम की क्या दवा करे कोई अब हो बैम में भेले में लोगा है आपको हर चीज का भ्याय मुल आता है अध्याक्ष मौदे परियवान सरेक्षिन अभी एक और ढूंडूगा ना अध्याक्ष मौदे परियवान सरेक्षिन और लागत को कम करने लागत को कम 2024-2025 में महारी सरकारद्वारा निमलित सडकों तथा संबंदित निर्माण कारिये किये जाएंगे 860 किलो मेटर लंबी कुल सडकों का निर्माण 1067 किलो मेटर लंबी सडकों पर क्रॉस द्रेनेज 1075 किलो मेटर लंबी सडकों पर मैटलिंग और टारिंग 57 पूलों का निर्मान 10 पंचेतों के 40 गों को सड़कों से जोड़ा जाना सड़कों पूलों के लिए कुल 4,317 क्रोड पे पस्तावीत है दक्षमोदे बजार की बदलती परस्तित्यों को देखते वे 2019 में अधिसुची द्योगिक नवेशनिती में बद्राब करना आती है बश्चक है जिससे भावी नवेशकों को कम से कम समय में सभी स्कृतिया एक ही बिड़ों के मादियं से मिल जाए इससे नवेशक और अधिक नवेशक करने के लिए प्रसाइट होंगे हमारी सरकार 2024 में बद्राब की पस्तितियों को देखते हुए एक नई अधियोगी पुरसान वेशनिती 2024 लाएगी परदेश के युवाओं के लिए द्योगिक शेत्र में स्वरोजगार की अन्गनित संभाना है युवाओं को इस और प्रसाइट करने के लिए की अवश्कता है इसके लिए मैं 2024 में एक ने इस ट्याटप निती 2024 लाने की गोशना करता हूँ इस निती के अंतरगत इन्वेशन के लिए तता महलाओं को स्टार्टप वेंचर हितु विशेश परोसान का प्रदान किया जाएगा महलाओं द्वारा शुरू किये स्टार्टप को एक वर्ष के लिए अधिक्तम 4 लाक रपेते की साहता दी जाएगी द्योग शेतर राज्जा के विकास में बहुत बड़ा योगदान देता है मेरी सरकार का प्रियास है इस शेतर को सर्वत्तम एकोसिस्टम पर दान करना है पिछले साल की आफ़दा के दोरान मेरी सरकार द्वारा बड़े पेमाने पर भाली करने कार्या करने के लिए अवश्क संसाधन जुटाने के देशा से लेक्टिसिटी ड्यूटी की दर बढ़ाई थी अब जब स्तिती में सुधार हुआ है मैं गोशना करता हूँ कि बड़ी वी लेक्टिसिटी उन वुगतां द्वारा देन नहीं होगी जिने हमाचर पर देश ड्यूगी की निती दोजार उन्नी के परफदानों के नुसाद सुधारिया अबदी की सिम्वापती तक लेक्टिसिटी ड्यूटी का वुगतां करने में छूट दी गी है अदक्ष मौदे मैं पर देश में हो रहे हैं अबद खनन पर अंकुष लगाने के लिए हमारी सरकार द्वारा प्रभावी रूप से कई कदम उठाए है दर्श परस्टों से भी अधिक परानी परदेश की खनन निती में कुछ बदलाब किये जाने है वशक है मैं गोशना करता हूँ कि परदेश में हमाचर परदेश माइन्स ये मिनरल्स पॉल्सी दोजार चौबिस लाए जाए जाएगी जिसके मुख्या देशिया अवैद खनन पर रोग तथा विग्यानिंग खनन के मादियों से परदेश के राजस में बिद्धी करना होगा परदेश के दोगिक शेतरों में वहीन कारनों से आग से होने वाली दलभनाऊ से निपड़ने के लिए अगनी शमन सेवाओं के लिए अलग मांदंट्ट कीजाएं ले इन मानदंडों में द्योगिक शेत्रों में द्योगों की संख्या तता किसम के अधार पर केमिकल्स, बिजली तता अन्या कारणों से लगने वाली आग से निपडने के लिए अलग लग S.O.P. तता केमिकल प्रोटेक्शन सूर, फॉर्म, कंपोर्ट टेंक, ड्राइ केमिकल इस शेत्र में अवश्यक मूलमूत, सुधाय निवेशकों तथा कामगार दोनों के लिए वश्यक है, मैं इस शेत्र में 70 क्रोड रुपे की लागस से शेत्रपुल से जगात खाना तक सड़क बनाने की गोजना करता हूँ, या सड़क मेडिकल डिवाइस पार्ग धेरावाल इस शेत्र लिम्टिड तथराज्या विदिद बोर्ड की साज़ेदारी के साथ, अन्या 13 पट्रोल पंपर पर इवेकल चार्जिंग स्टेशन को पूरन रूप से काराशील्ड किया जाएगा, इसके अतरिक 55 अन्या सरकारी शेत्रों के इवेकल चार्जिंग स्टेशन को कार अलेक्टिकल टेक्सिस हो गई है, इसी प्रती बंता को आगे बढ़ाते हुए, मैं गोशना करता हूँ कि दोजार चोबिस पच्चिस में 327 अतरिक डिजल बसिज को अलेक्टिकल बसिज से बदरा जाएगा, इस पहल में जन सहवैक्ता सुनिश्चित करने के लिए शुराती गांदी स्रोजगार स्टार्ट अप यूजना के अंतरगाद दोजार चोबिस पच्चिस में 40% उगदान पर ईटैक्सि चलाने के लिए 10,000 पर्मिट दिये जाएंगे, 10,000 जो डिजल इजिन पट्रॉल वाली घाडिया हैं, उनको ईटैक्सि चलाने के लिए 40% सब्सिटी प इटैक्सि दिये जाएंगे, मैं गोशना करता हूँ कि 2024 में बन भिवाद, HRTC, HPTDC, GAD के अलिजिवल वहां, ईवीकर में बदल दिये जाएंगे, धार्मिक्स तालों के लिए बसे चलाने हितू, प्रथम दर्शन सेवा का विस्तार किया जाएगा, प्रथम शर्ण में श्री इरुद्याधान के दर्शन के लिए भविन स्तानों से बसे चलाई गई है, 2024 में कुछ अर्थरिक संस्तानों में इस सेवी इस बस सेवा को चलाया जाएगा, बर्श 2024 में बहान, सक्रैप निती के अंतरकत, परदेश में वीकल सक्रैप, सक्रैपिंग सेसलिटी सेंटर्स की स् जिससे परदेश के सभी बाराजिरो को इसकी सुविधा मिल सके, मैं गोशना करता हूँ कि 2024 में आटोमेटिड टेस्टिंग सेंटर के मादंग से सभी भवानों की फिटनेस अनवारिया कर दी जाएगी, ताकि भवानों को फिट टिकलेर करने में मानवे गलती ना हो, परवह पर आटोमेटिक नंबर प्लेट रिकोगिनिशन क्लोज सरकर टेलिविजन कैमरास की सुविधा अप्लाउट करवाए जाएगी, जिससे कर चोरी को समाप्त किया जा सके, और सरकार को अत्रिक संसादन प्राप्त हो सके, इस पनाली की सहता से ट्रैफिक को भी सचारू रूप की मोडल पर एक तीन पॉइंट दो किलोमेटर नंबे रूपए का निर्मान कारिया अरहम किया जाएगा, इस रूपए पर होने वाले लाप का पचास प्रतिस्ट अंश रज्जा सरकार को प्राप्त होगा, लगवग चोवन क्रोड की लागस से निर्मित किये जारे बगला म की रोबिक को हाली में आई आपदा के कान वारी नुक्सान हुआ था, जिसके कान इसकी स्टेबलाइजेशन के लिए पांच करोड रुपे से अधिकी राजी व्याई की गी है, मैं सहर्च गुशना करता हूं कि इसका निर्मान कारिया पूरा करके इसी वार्शी पर्देश क की जनता को समर्पित कर दिया जाएगा, हमारी सरकार पर्देश के लोगों तदब रिटकों की सुविदा के लिए कालका से परमानु तक की ब्रोड गेज डे लैंड बिचाने के लिए बाहर सरकार से अंरोद करेगी, इसके साथ ही जेजो से पूलियो तक की रे लैंड बिच चिसमें इन दोनों रेल रेल लैनों के सर्वे पर लगवक दस क्रोड बे ब्याय होने का अनुमान है, अद्यक्ष मौदे पर्देश में एको टूरिजम को बढ़ावा देने के देशा से तरेन में एको टूरिजम साइट को मिनेजमेंट एंड अपरेशन के लिए चर्मत तर मुर्सोस कर दिया जाएगा, हमारी सरकार दोरा कीगी, पहल के बाद मानवे सर्वेच नियाले दोरा वरकिंग प्लांस के अदार पर खैर की सिल्वी कल्चर फैलिंग की अनुमती परदान की गई है, इससे नाके बस्तानी लोगों की आई में बिलिदी होगी, बलकि उनको ख परदेश के राजस्व में बिलिदी होगी, मानिया नियाले के इस निन्ने से प्रियर्ट होकर हमारी सरकार चील के पेड़ काड़ने की अनुमती के लिए भी याचिका दायर करेगी, इससे अत्रिक राजस्व प्राप्त होने के साथ साथ एको सिस्टम सर्विसिस की नेचर पार्क, लीवर साइड पार्क सतापीत के जाएगे, इन पार्कों को एको फ्रेंडी मिटीर्स के प्योग से डिजाइन और विक्सित किया जाएगा, इस तश्चिप के माद्यम से मक्स साइड को भी भार किया जाएगा, अध्यक्ष मोदे, मैं बनों से संबंदी सभी पूरी अपरेशनों को बीट लैबर पो सुनुचित करने के लिए परदेश की सभी दोजार कासर फोरस्ट बीट में एक एक बन मिक्तिर नुक्त करने की घोजना करता हूँ, इनकी नुक्ति की प्रक्रिया दोजार चौबिस पच्चिस में पूरी कर ली जाएगी, कॉमुनि पूरी जवा के कुल 834 कुल रपेश तावीता है, अधैक्ष मौदे परदेश के ग्रामिट शेतरों के समग्र विकास तता उसे ग्रीन बनाने के लिए मैं मुक्य मंत्री हरित विकास शात्रविती योजना हराम करने की गोजना करता हूँ, इस योजना के अंतरकात अगले च पर अनुसांधान के लिए दो साल तक चाथतर विती दी जाएगी, खाली में आई वारी वर्षा और जलवाईयों में इंद्रेंतर आवे बिदलाव के दिरिश्टी करत, 2024-25 से जिरास तर पर इंचिनोतियों से जुटने के लिए कारया योजना त्यार करने का काम अरम किया 55 तर पर जलवाईयों पर इवर्षा और योजना कारयमंद्ध की जाएगी, 2024-25 में परेयावन बन और जलवाईयों पर बौतन मिंत्रालिया, बाहर성कार तदागिछ के सियोग से, क्रिशी और बागमानी शेतर पर बदलती जलवाईयों के बिप्रित प्रभारों को कम करने के उदेशा से इन शेत्रों में एक नीड असेस्मेंट स्टडी की शुरू की जाएगी जो हमारे आपदा ही उसकी स्टडी के लिए एक प्रोग्राम शुरू किया गया प्रदेश में अवैय तता अंसाइंटिफिक माइनिंग को रोकने के उदेशा से एक जी आईस प्रोड़क्स की जी आई कैगिंग की जाएगी ताकि उतबादकों को रास्टे ततान तरास्टे बजार में अपने उतबादों को उचित मिल्या मिल सके अदक्ष मोदे परदेश में गुवर्नेस को और पारदशी और परभावी बनाने के दिशा में मैं दोजार चोबीस प बना कर इस दिशा में शुरुआत की जाएगी ओन्लाइन सेवा पोर्टल के माद्यम से पहले सेव प्लब्द ओन्लाइन नागरिक सेवाओं को और प्रभावी डंग से परदेश वासियों तक पहुंचने के लिए एक मोवाइल एप अरम किया जाएगा हमाचर परदेश सचिवालिया, निदेशालिया, सबी डिसी, एव्रोंअ एस पी कारेलिया, और दोस्तो त्रेपन weill कारेलों में इई ऑफिस का सबल कारेमिन करने के बाद इसके मादम से सबी आने में इप अस्तरेश की सुभीदा के साथ साथ एडिस्पेच्श की परदान की जाएगी सीम डैश्बूर्ड को और प्रभावी बनाने के लिए विवागों को रिपोर्टिंग मनेजमेंट पोर्टल के साथ जोड़ा जाएगा ताकि विवागों से प्राप्त मिंतन जानकारी के अदार पर उचित समय पर उचित निन्या ले सके मुख्या मंतरी स अदेवा संकालफ हेल्प लाइन में आर्टी विशल इंटेलिजेंस का प्रियोग किया जाएगा ताकि प्राप्त शिक्यातों का कम से कम समय में निवारन हो सके गतवाश्च विक्सित किये गए डीवीटी पोर्टल को नैशनल डीवीटी पोर्टल के साथ जोड़ा जाएग जिससे दोनों पोर्टलों की सुचना को साजा के जाएगा निविशको द्वारा किये गए फाइफ जी क्रेक्टिविटी के लिए ओनलाइन वैदनों के साथ निप्टे आ रहे हे तू राइट और वे पोर्टल को अवशक्सन साधनों से इत अपडेट किया जाएगा स्टेट डेटा सेंटर की अपग्रेडिशन का कार्या अगस 2024 तक पूरा कर लिया जाएगा इससे अप्लाइट डेटा और अन्या सुचनाओं की स्रक्षा के लिए निमिन तम पाए किये जाएगे हिम परिवार रिजिस्टर के सबल कारेवन के बाद वविन नागरिक सेवाओं को इसके साथ एकिकिरित किया जाएगा ताकि परदेश बास्यों को वविन सेवाओं का अलाब कम से कम समय मिल सके कोई भी नागरिक किसी भी समय जमीन से समंदित रिकोर्ड की प्रतियां डाउनलेड कर सकेगा इस पोर्टल पर यूपी आई डेविट कार्ड क्रेडिट कार्ड एदियादी के माद्यम से सुखल सुल्क बुक्तान की सुबदा भी उपलब्द करवाई जाएगी बेग चार्ज के अंतरगात किसान क्रेडिट कार्ड रिन रेने के लिए सभी प्रक्रिया ओनलाइन पूरी करने का प्रफदान किया जाएगा इसके माद्यम से बैंकों अथ्वा वित्या संस्तानों तता तिसील कार्यों ने में बार बार चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे प्रवारों को ऑनलाइन बुक्तान मेग बंजीकर मोडियूल के माद्यम से अरम किया जाएगा इसी तरह मेग म्यूटिशन म्यूटियूल के उप्योग से ऑनलाइन म्यूटिशन की सुगदा भी परदान की जाएगी बहुत से बूल अबलेखों का वर्नंग कठीं शब्दों में अपलबता है इन बूल अबलेखों का अनुबास सविधान के अनुसुची आर्ट में सुची बद्विविनी भाशों में करवाने का कार्या शिगर कुया जाएगा अद्यक्ष मोदे मेरे दवारा पिछले बज़न में अत्रिक गोशित अत्रिक संशादन जुटाने के प बुक्तान के लिए दोजार चोविस पच्चिस में एक मॉबाइल आप की सुरुआत की जाएगी इस आप के मादियों से करदाता ऑनलाइन कर बुक्तान कर संगे परदेश में स्तिक महत्तपुर्न अद्योगिक एवं विपारिक केंद्रों परविन करदातों से फीड़ बैक आने आरे इस मस्यों की जानकारी लेने के देशे से करदाता संबाद अभियान अरम किया जाएगा इससे परदेश की कर एवं आपकारी परनाली को और सर्वल तता पारदर्शी बनाने में सहता मिलेगी अद्यक्ष महदे दोजार चोविस पच्चिस में पचास क्रोड की ला पिछले बहुत समय से पुलिस कर्मियों की डाइट मनी में कोई रिद्धी नहीं की गई है मैं पुलिस कर्मियों की बरतमान में दी जारी 210 रुपे की डाइट मनी को लगवग 5 कुरां बढ़ा कर 1000 रुपया करने की सायश गोशना करता हूँ इस परकार पुलिस कर्मियों को लगवग 9000 से अधिक प्रतिवर्ष लाभ होगा इससे लगवग 13000 पुलिस कर्मिय लावंधी भी तोंगे इससे 16 क्रोड पे प्रतिवर्ष अधिक ब्याय होगा क्योंकि पुलिस वाले हर दिन आते थे कि उन्हें 7 रुपे डाइट मनी मनती ह हमने पांच गुना बढ़ा दी अगले पांच बर्षों में प्रदेश की एक प्रतिशत जनता को सिवल डिफेंस स्कीम के इंतकत लाए जाएगा या पहल प्राकृति आपदा किस्तिती में आपदा राइत कारों में बहुत साइक सिद्ध होगी अगनी शमन से संबंदित N.O.C. देने तता उसे विड्रो करने के परक्रिया में पारदश्ता लाने के अग्देशा से हमाचल परदेश फायर फाइटिंग सर्विस रूल अधिसूचित किये जाएंगे मैं 2024 में कांगडा के चंगर बडो में सब फायर स्टेशन मंडी के कोटली में तदा लट बडोर में फायर पोस्ट कोलने तदा ठ्योक्स्ति फायर पोस्ट को सब फायर स्टेशन में उन्यन करने की गोशना करता हूँ इसके अत्रिक निर्मंड, कुनियार, उबादेश, कोटकाई, छोटा बंगाल तदकांगडा के चुवार गाटी में अगनी शमनिकाईयां कोलने की भी मैं गोशना करता हूँ परदेश के युवाओं को खेलों में बढ़चर कर भाग लेने के लिए प्रोसाइट करने के देशा से दोजार चोविस पच्चिस में एक नई खेल निती लाए जाएगी इसके अंतरगर मैं सहर्ष निमन गोशना करता हूँ अलंपिक खेलों में ब्यक्ति गत्स परदा में स्वन पदक प्राप्द करने पर पुर्सकर राशी को तीन क्रोड रुपे से बढ़ा कर पांच क्रोड रुपेया ग्रजत पदक के लिए दो क्रोड रुपे से बढ़ा कर तीन क्रोड रुपेया तता कांसे पदक के लिए एक करोड से बढ़ा कर 2 करोड रपया किया जाएगा एशिन खेलों में व्यक्तिकास बर्दा में स्वन्ड पदग प्राप्त करने वाले पर कुरस्कार राशी को 50 लाइक रपे से बढ़ा कर जो इसे खेtherों में 50 प्यास्त लाग रुपे से बढ़ा कर चार क्रोड रुपया तज़त पदक के लिए तीस लाग रुपे से बढ़ा कर ढाई क्रोड रुपया करने की कोश्मा करते। कॉमन वेल्थ खेलों में व्यक्तिकस पर्दा में स्वर्ण पदक प्राप्त करने पर पुरुसकार राशी को 50 लाख रुपे से बढ़ा कर 3 करोड रुपेया, रज़त पदक के लिए 30 लाख रुपे से बढ़ा कर 2 करोड रुपेया, तता कांसे पदक के लिए 20 लाख रुपे स टीम्स पर्दाओं में बजेता हमाचली खराडी को प्रपदक के अधार पर उप्रोग पुरुसका राशी में से परतेक खराडी को परती निदीतब के अनुपाद में बराबर राशी दी जाएगी जैसे कि हमारी बेटियां भी ये शिन खेल खेल के आई उसमें तीन बेटिया या चार बेटियां हमारी स्लेक्ट हो कर जाती है तो अनुपाद के इन साथ से दो बेटियां बहर की होती है तो उनको ये राशी जो एशियर खेल की कुष्टी में जित कराएगी उसी अनुपाद के दार पर इसी बर्ष इन खेल के जो हमारे एशन गेम्स में चाए कॉमन व वाले जो गौवर्मेंट स्कूल और हमारे स्कूलों के बच्चे हैं कॉलिज के बच्चे हैं सब बाहर जाते हैं हम जब जाते थे छोटे होते तो हम भी देखते थे तो भाग लेने के लिए खलाडियों को एसी थी टायर कराया दिया जाएगा कता दोसो किलोमेटर से अधिक यानि कि दिल्ली से अधिक दूरी के स्थानों पर जाना है तो दोसो किलोमेटर से अधिक दूरी के स्थानों पर जाने के लिए एर फेर दिया जाएगा सरकारी विवागों में उत्किस्ट खिलाडियों को विविन पदों पर तीन प्रतिशव खेल कोटा के अंतर का सम्नित बर्तमान 43 खेलों की संख्या को बढ़ाया जाएगा मैं जो हमाचर परदेव में स्कूल गेम्स होती है कॉलिज गेम्स होती है, इंटर उनिवस्टी होती है, इंटर कॉलिज होती है इस सब परकार की इंटर गेम्स होती है इस सब परकार की खेलों में डायट मनी बहुत कम बिलती है मैं विंस्तर की प्रतिस्वर्दा के लिए खलाडियों को दी जाने वाली डाइट मनी में बढ़ोतरी करने के बाद निमन की गोशना करता हूँ परांबित शिक्षास्तर के खलाडियों को परदेश में होने वाली खेलों में भाग लेने पर जब वो जोनल में जाते हैं प्रेमेश कूर के डाइसो रुप्या प्रति दिन दिये जाएंगे अन्या सवी खलाडियों को पर्देश में होने वाली खेलों में भाग लेने पर 400 रुप्या प्रती दिन दिया जाएुए सभी खलाडियों को परदेश से होने वाली खेलों में भाग लेने के लिए इंटर यूश्टी नैश्वल गेम से भाग लेने के लिए समान रूप से 500 रुपया प्रती दिन दिये जाएंगे परदेश के खेल होस्टलों में रहने वाले सभी खलाडी को उप्रूगत के अनुसा 2500 रुपया मिलते हैं तथा उनकी डाइट मनी को 400 रुपया की डाइट मनी दी जाएगी अध्यक्ष मोरे मैं 2024 में निमन खेल परिस्रों के निर्मान कारिया अरम करने की गोशना करता हूं हमीरपुर में आधनिक सुविदाओं से युक्त एक इंडोर स्टेडियम का निर्मान उन्ना के पजाओं में इंडोर स्टेडियम का निर्मान मनारी बंदरोन में एक इंडोर स्पोर्ट स्टेडियम का निर्मान रेंग में स्वीमिंग पूल सुविदा के साथ इंडोर स्टेडियम का निर्माण। देरा में स्वीमिंग पूल सुविदा के साथ इंडोर स्टेडियम का निर्माण। क्रेडी नदाउन में इंडोर वहुदिश्या खेल परिसर का निर्माण। कुसुम्टी में इंडोर भाउदिश्या खेल परिसर का निर्माण, जैसिकपूर में इंडोर भाउदिश्या खेल परिसर का निर्माण, डली पाइपास में इंडोर भाउदिश्या खेल परिसर का निर्माण, अद्यक्ष मोदे, हमाचर परदेश को फिलम की शूटिंग के ल माचरपरदेश फिलम पॉलसी दोजर चोविस का कारेमन किया जाएगा इसके तहत रजिस्टर पर एक फिलम डॉल्मेंट कॉंसिल का गठन किया जाएगा तता सुचना एवन जंसर पर विवाग में फिलम फैसिलियेशन सेल्प की स्तापना की जाएगी फिलमों की शुटिंग क न्यूज वेब साइट्स, सोशल मीडिया इंफिलिंस के माद्यम से परसारित एवन परचारित करने के लिए डिजिटल मीडिया पॉलसी दोजर चोविस का कारेमन किया जाएगा सरकारी कारेकरमों तता कारेकरमों से समबती सुचना को हिम सुचना कोष्ट डेटा हैट के माद्यम से संकलित किया जाएगा जिसकी की परकाशन के लिए तता प्रेस में देने ही होगे सुचना को तुरूंती प्राप करके प्रेस नोट अथा लेग प्रिंट किया जा सके वग तीन लाग भूत्बूर्व सैनिकों सेवारत सैनिकों युद्विद्वां एवं शोर्या पुर्सकार बजेतों द्वारा की गई सेवाएं तता उनके बलिदान के लिए उनकी सिदाय बरिनी रहेगी मैं गोशना करता हूँ कि साथ बर्ष से अधिक आयू के ऐसे भूचबूर्व सैनिकों जिनकों और कोई पेंशन नहीं मिलती है को मिलने वाली आर्थिक सहता की राशी को तीन हजार पे से बढ़ाकर पांच हजार पे प्रतिमास कर दिया जाएगा हमारी सरकार दो जार चोबिस पच्चिस में सुनिश्चित करेगी कि विवागों में पूरव सैनिकों के लिए आरक्षिक 15 प्रतिशत पदों को परात्मिकता के अधार पर भरा जाए अधाक्स मोदे मेरे पिछले बजट में गोशित प्रात्मिक क्रिशी सहकारी सिवाओं की किम्प्यूटराइजेशन के अनकुरम में इन यह सरकारी बैंकों सहकारित्या विवाग तता रास्टिया डाटा बेस से जोड़ने का कारिया प्रग्रिती पर है तता इसे 23 समय सिमा दो जास्ताइस तक पूरा कर लिया जाएगा इस दिशा में आगे बढ़ते हुए सभी सहकारी सबाओं का ओनलाइन पंजी करन किया जा रहा है परदेश के ब्रविन विवागों में कारियरत पैरा वरकर्स कई विकास योजनों के कारिया में आहम भूमी का निवारे है इन सभी के मान दे की व्रिदी के लिए मैं निमलित गोशाय करता हूँ अंगनवाडी कारिया करता को पांसर रुपे की ब्रोतरी के साथ अब दस हजार प्या मांसिक मान दे मिलेगा मिन्नी अंगनवाडी कारिया करता को चार सुर रुपे की ब्रोतरी के साथ अब साथ हजार प्या मिलेंगे आंगनवाडी सायका को प्रति मां 300 रुपे की बढ़ोतरी के साथ अब 500 रुपे प्रति मां मांदे मिलेगा आशा वर्कर को 300 रुपे की बढ़ोतरी के साथ 55 रुपे प्रति मां मांदे मिलेगा सितलाई ध्यापकों के मांदन में 500 रुपे बढ़ोतरी की जाएगी मिड़े मील वर्कस को 500 रपे ब्रोत्री के साथ 4500 रपे प्रति मा मिलेंगे वाटर कैरियर शिक्षा विवाग को 600 रपे ब्रोत्री के साथ 5000 रपे प्रति मा मिलेंगे जल रक्षक को 300 रपे ब्रोत्री के साथ 5300 रपे प्रति मा मिलेंगे जल शक्ती व्याग के मल्टी पर वरकर्ष को 600 रपे बरोत्री के साथ 5000 परतिमा मिलेंगे पैरा फीटर तदा पंप अपरेटर को 300 रपे बरोत्री के साथ 300 रपे बरोत्री के साथ 5000 परतिमा मिलेंगे राजस्व चोकिदार को 300 रपे ब्रोत्री के साथ 58 सो रपे प्रतिमा मिलेगा राजस्व लंबरदार को 500 रपे ब्रोत्री के साथ 42 सो रपे प्रतिमा मिलेंगे SMC धापों के मानदेरे में 900 रपे प्रतिमा ब्रोत्री की जाएगी आइटी टीचर को 19 रुपे प्रतिमाम रोती की जाएगी S.P.O.S. को 500 रुपे प्रतिमाम रोती की जाएगी परते एक वर्ष की भांती मानिय बधैकों के साथ हुई बैठकों के दौरान सामने आइस जावों के दार पर मैं निमन गोशनाएं करता हूँ पानी बिदेता हूँ बलानी की मीटिंग ना शेर साथनी बैठरे स्मिस्पीच में ना तुम्हारा क्या है तुम्हे तो सिर्फ ग्यान देना है हमारी सोचों हमें हिम्तान देना है प्रदेख वर्ष की भांती मानने विधायकों के साथ भी बैठकों के दरा सामने आइस जावों के दार पर मैं निमन गोशनाएं करता हूँ शिम्रा विधांसवा चुनावी शेतर शहरी शेतर होने के कारण नवाड के आराई डीव के अंतरगत विधायक प्रात्मिक्ता योजनाओं की सुक्रीति होईतु पातर नहीं है यही समस्या धरमशाला मंडी सोलन तथा पालंपूर नगर निगोओं में पढ़ने वाले विधांसवा चुनाव शेतरों में भी आने वाली है मैं इन पाल्चो शेहरी विधांसवा चुनाव शेतरों के लिए नैशनल हाॉसिंग बैंक के माद्यम से अर्बन इंफरस्ट्रक्टर ड्वल्मन फंड के अंतरगत इन शेहरी शेतरों की विधायक प्रात्मिक्ता योजनाओं को सुक्रीत करने की गोशना करता हूँ के दैरे में नहीं आते थे तो हम उनकी जो इनफरस्ट्र जो होए नवाड के दाद मिलता हूँ हम अपने उससे सुमला शाहर को विद्वाई हमारी सरकार के विवस्ता परिवत्न के संकल के अनुक्रम में में वित्य वर्ष दो जार चोविस पच्चिस से विधायक प्रात्मिक्ताओं के स्वरूब में भी परिवर्तन करने की घूशना करता है अब मान्य विधायकों द्वारा सडकों पुलों पेजल योजनाएं अथ्वा लगवी संचाई योजनाओं की तीन वास्त्मिक नई स्किमों की प्रात्मिक्ताओं दी जाएगी पांचवी प्रात्मिक्ता एचाटीसी के बत्मान रूट पर लक्टिकल वस चलाने तथा वर्षक चार्जिंग स्टेशन से संबंदित होगी ओवरहड बिजली की तारों तथा अधूरे मुख्यमंत्री लोग ववनों का निर्मान कार्या पूर्य करने के लिए विधायक शेत्तर विकास निदी योजना के अंतरकर प्रवधान कर दिया गया है इसके अत्रिक्त मुक्यमंत्री आवास यजना के दिशान निद्देश के अनुरू यदि मानिय अभधायक किसी भी श्रेडी के लावार्थी के आवास बुनाने के लिए अनुशंशा करना चाहे तो वो इस निदी से कर पाएंगे इसी के साथ वधायक प्राग मिक्ता के वितिया पोशन के बर्तमान सीमा को बीस करोड रुपे बढ़ाकर एक सो पज़तर करोड रुपे से एक सो पजानमे करोड रुपे करने की नहीं गुशना चाहे परदेश को हरित विकास के रास्ते पर आगे बढ़ाने के लिए बीस करोड रुपे की बड़ी विराशी में से प्राथ मिक्ताएं अलेक्टिकल बसी चलाने तता चार्जिंग स्टेशन से संबंदित होगी बड़ायक इच्छा निदी को तेरा लाग रुपे से कम करकर खतम करने की गुशना कर बड़ायक इच्छा निदी को तेरा लाग रुपे से बढ़ा कर जो औरों को दिया वो इसी से काटके तो दिया विद्वाओं को दिया वच्छा निदी को तेरा लाग रुपे से बढ़ा कर चोदा लाग पर प्रति विधान सवा शेत्तर कर दिया जाएगा बुद्याइक शेत्र विकास निदी के अंतरगत प्रति विदान सवा शेत्र राशी को दो क्रोड से गठा कर अच्छा नहीं गलत पड़ रहा है दो क्रोड दस लाख रुपे से बढ़ा कर दो क्रोड बीस लाख रुपे कर दिया जाएगा अधैक्ष मोदे पुझिगत कारे को शुरू करने के लिए जन प्रतिनीदियों के पास बहुत अधिक मांग रहती है जो कि उपलब वितिया संसादनों से कहीं अधिक है इस परक्रिया में हर साल नए कारे शुरू होते है जबकि पहले से है चल रहे कारे संसादनों की कमी के कान डुक जाते है सभी निर्वाचित प्रतिन दिदियों से मेरी इस बात से सहमत होंगे कि चल रहे दूरे कारे को प्रात्मिक्ता देने की जूरत है मैं गुशना कर रहा हूं कि चल रहे कारे को पूरा करने के लिए दोजाट चौबिस पच्चिस में कम से कम एक हजार क्रोड रुपया खर्च किया जाएगा और उन कारे पर जोड़ दिया जाएगा जो पूरा होने के करीब है राज्या के इतियास में या पहली बार हो हुआ है कि चल रहे कारे को पूरा करने को मत्तव दिया जाएगा कोई एक क्रोड के रुपे जिए कोई पचास लाँ करशा है चार-चार साथ से बिल्डिंगें वनिए है कोई दो क्रोड पांच क्रोड रुपे के सर्थ से पसा है अदेक्ष मोदे हमारी सरकार परदेश के विकास में सरकारी करमचारी और पेंशनर्स की मत्तपून योगदान को समस्ती है उनके बड़े वेतन के एरियर्स के बुक्तान के लिए हमारी सरकार स्वेधन शील है करमचारी वे पेंशनर्स बहनों और भाईयों को भी बर्तमान सरकार को पराणी सरकार से मिली विकट विक्तिय स्थितिकी जानकारी जितने भी सरकारी करमचारी है रोज रहते हैं अधिकारी है पेंशन भोगी है माचल के आर्थिक स्थितिकी उनको जानकारी है दश्कों से माचल सरकार पंजाब सरकार के बेतनमानों का अनुसरन करती आई है अभी तक पंजाब सरकार दोरा अपने करमचारी और पैंशनर्स के एरियर का बुक्तान नहीं किया गया है कटिन भितियस सित्तिती के बावजूद मैं निमलित गोशना करता हूँ सभी करमचारी और पैंशनर्स के बेतन तदा पैंशनर्स से संबंदित एरियर्यस का बुक्तान चरण बर धंग से एक मार्च दो जार चोविश से शुरू कर दिया जाएगा एक जनबरी दो जार सोला से कतिस दिसंबर दो जार इकी के बीच रिटैल हुए करमचारीों की लीव एनकैश्मेंट और ग्रेचुटी से संबंदित एरियर्यस का बुक्तान चरण बर धंग से एक मार्च जो दस दिन बाद खतम हो रहा है दो जार चोविश से शुरू कर दि कि एक अपरेल दो जार चोविस से चार प्रतिशत के दग की दर से महांगाई बत्ते की किष्ट जारी कर दी जाएगी इस पर लगवर पांसो असी क्रोड पे प्रतिवर्ष ब्याय किये जाएंगे पुर्देश के करमचारी अभी तक अपने सेवाकाल के अंत में केवल एक व बार एल्टी सी की सुविदा मिलती थी मुझे यह गोशना करते हुए परसंता हो रही है कि एक अपरेल दो जार चोविस के बाद परदेश के करमचारी अपने सेवाकाल में कम से कम दो बार एल्टी सी की सुविदा ले पाएंगे द्याडी जारों को 25 रपे बढ़ोतरी के साथ 400 रुपया प्रती दिन द्याडी मिलेगी आउट्सोर्स करमचारीयों को अब नियूंतम 12,000 प्रती मा मिलेंगे पंचायत बैटनरी एस्टेंट को मिलने वाले 7,000 प्रती मा को बढ़ाकर 7,500 रुपया किया जाएगा हमारी सरकार का दिर्ट बिश्वास है कि करमचारीयों के सेहोग से परदेश की वित्यस्तिती में शिगर ही सुधार लाय जाएगा ये हमारे जो हमने राजस्व प्राप्त किया है उसको बांटा है एक साल में जो विवस्ता परिवर्तन किया उसके इसाब से हम ये जो हमें अधिक राजस्वाया वो हम करमचारी प्रदेश की किसाद महलाओं युवाओं सब को बांट रहे हैं अब मैं दो जार तैस चोबिस के सजोधित अनुमानों पर आता हूं बश दो जार तैस चोबिस के सजोधित अनुमानों के इनुसाह कुल राजस्वा परातियां 40,440 क्रोड रुपे हैं 2023-2024 सन्षोधित अन्मानों के अनुसाद कुल राजसव ब्यावWow4946 करोड़ रोपय हमने का अनुमाने 2023-2024 के अन्मानों के अनुसाद 5486 करोड़ रोपय का राजसव डेफिसित अनुमानित है अदक्ष मोदे मैं वर्ष दोजार चोविस पच्चिस के लिए 58,444 क्रोड रुपे का बजट प्रस्तुत कर रहा हूं वर्ष दोजार चोविस पच्चिस में राजस्व पराप्तियं 42,153 क्रोड रहने का अनुमान है तदक कुल राजस्व ब्याए 40,667 क्रोड रुपे अनुमानित है इस पर कल कुल राजस्व घटा गाटा 4,514 क्रोड रुपे अनुमानित है राजकी कोशिय घटा 10,774 क्रोड रुपे अनुमानित है जो कि परदेश के सकल ग्रेलूत बाद का 4.75 प्रतिशत है दोजार 24,25 के बजट के नुसार प्रतिश सो रुपे ब्याए में से बेतन पर 25 रुपे, पैंचन पर 17 रुपे, ब्याज अदाइगी पर 11 रुपे, रिन अदाइगी पर 9 रुपे 12 संस्तानों के लिए ग्रांट पर 10 रुपे, जबकि 26 रुपे पुंजी गत का रहे हैं, अन्य गती बियुदियों पर प्याए किये जाएंगे अगले वर्श के बजट का पुरण विवरन इस मानिय सदन में प्रस्तित किये जा रहे हैं बिस्तित बजट प्रदस्ता में दस्तावेजों में उपलब्द है, इसके लावा एफरम बीम स्टेट्मेंट भी बजट के साथ प्रस्तित की जा रही है अदक्ष मौदे इस बजट अदिवाशन के मुख्या बिन्दू अनुओंद में दशाए गया है अदक्ष मौदे इसी के साथ मैं यहाँ बजट माने सदन के अनुओंद के लिए प्रस्तित करता हूँ धन्यवाद मुख्या बिन्दू तुक्या भी धन्यवाद जाएंगे जब बिन्दू प्रस्तित करता है झाल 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 जाएगा तता उत्पाद को सरकार दोरा ही ख्री लिया जाएगा हम चर्मबद तरीके से किसान परिवारों को दूसरे एक निश्ची ताय अर्जित करने में शत्षम बनाने के लक्षे की और बढ़ रहे हैं ताकि हम चुनाब से पूरब कियेंगे वादों को पूरा कर सके दोजार चबएस पच्छिस में इस पर लगवग एक सो पचास करोड़ पे की अति प्राशी ब्याय की जाएगी जिस से इस विवस्ता को तियार करने में सायता मिलेंगी हमाचल परदेश मिलक फेडरेशन दूत उतपादन सुसाइटियों द्वारा लीग सुसाइटियों से एग्रिकल्चर प्रोड्यूस मार्किट कुमिट्टी द्वारा लीगी मार्किट फीस रिवर्स करने में बहुत समय लग जाता है इससे इन सुसाइटियों का बहुत सारा पैसा कुमिट्टी के पास काभी समय तक पढ़ा रहता है मैं गोशना करता हूँ कि एक अप्रेल दो जार चौबिस से दुगद उतपादन सुसाइटियों से एपी एमसी द्वारा ली जाना वाली फीस माफ की जाएगी इस से इन सुसाइटियों को कुरूरों उपे का लाग पहुंचेगा मेरा लक्षया किसानों और पशुपालकों को ना केबल दूद उतपाद को कोस्ट बेस प्राइस मिले बलकि क्वालिटी बॉनस भी मिले इसी लक्षय की प्राप्ती के लिए मेरी सरकार निश्चित समय अब्दी को ध्यान में रखकर कार्याद कर रही है यह सरकार एवं पशुपालकों के सुख परियास से संबब हो पाएगा परदेश के युवाओं में पशुपालन से संबंदित कोशल के विकास दिगम के माद्यां से ने कोशल परशिक्षन कारेकरम शुरू किये जाएंगे हिम गंगा योजना के अंतरकत मैं बर्श दो जार चोविस परचिस के दोरान कांगणा के ढगवार में 1.5 लाख लीटर पर दे की शमता वाले फुली ओटोमेटिड मिलक और मिलक प्रोडक्स प्लांट की स्तापना की गोशना करता हूँ इस प्लांट के लिए भूमी उपलोप्त करवा दी गई है तता इसकी शमता को बाद में बढ़ा कर तीन लाख लीटर पर डे कर दिया जाएगा इस प्लांट पे अत्यादिनी तक्नीक से दूद का पॉडर बनाया जाएगा जिसकी की मांग से अधिक दूद को लंबे समय तक प्रिजर्व करके रखा जा सके इसके अत्रिक धाई, खोया, भी, आइस्क्रीम, फ्लेवर्ड मिल्क, प्रोसेस्ट मिल्क चीज तता अन्यात बाद त्यार किया जाएगे इसके साथ ही यहां UHT अल्टरा हीट टेकनोलोजी से पैकिंग की सुविदा भी उबलब्ध होगी दत नगर मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट में पचाज हजार LPD की शमता का एक अत्रिक सेंतर चालू कर दिया जाएगा तता बर्तमान में भविन जिलों में काम कर रहे दूद सेंतरों के निमिनी करण को प्राथमिक्ता दी जाएगे उन्ना तता हमीरपुर में भी आदुनिक तक्नीक से मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट स्ताविट किये जाएगे जिन पर लगबग पचास क्रोड पे व्याय किये जाएगे स्थानी वहाओं को किसानों को कुलेक्शन सेंटर से मिलक प्रोसेसिंग प्लांट तक दूद ले जाने के लिए 50 प्रतिशत उपदान पर 200 रेफ्रिजेटर मिलक बैंस उपलब्द करवाई जाएगी जब दूद की पैदाबार बढ़ेगी तो किसान कहां छोड़ेगा उसके लिए उन्हें जो रेफ्रिजेटर बैं होती है मिलक प्रोसेसिंग के लिए उपचास प्रतिशत पर उपलब्द करवाई जाएगी पशू पालकों को उत्तम नसल के पशू उपलब्द करवाने के देश्य से मैं सोलन जिले के दार्ला घाड में कृत्रिम गर्माधान पर्शिक्षन के इंदर की स्तापना करने की गोशना करता हूँ जिसकी सहता से कृत्रिम गर्माधान पर्शिक्षन की सुविदा उपलब्द करवाई जाएगी विशेशग्या पचुश किसकाओं द्वारा गंबीर पशू रोगों की सुविदा उपलब्द करवाने के लिए 44 मोबाइल बेटनरी बेंस कराए पर ली गई है या सेवा वर्श 2024 में पूरन रूप से अरम कर दी जाएगी परतेग बेन में एक बेटनरी डॉक्टर तथा एक फर्मसिस्ट तनात होगा पशू पालब्देश में कहीं से कहीं से भी टॉल फ्री फोन नंबर 1962 पर कॉल करके पशू के उप्चार की सुविदा या पशू पालन से संबंदित अन्या जानकारी राप्त कर सकेंगे राष्टिया गोकूल मुशन के तहत उन्ना जिला के बसाल में डैनमार्क के तकनीकी सेहोग से 44 क्रोड की लागत से एक उत्कृष्टता के अंदर स्ताफित किया जाएगा इसके लिए अवश्यक भूमी पशुपालन विवाग के नाम पर हस्तांतरित का हो चुकी है बदलते समय में पशुपालन विवाग के संगाठनात्मक धांचे के पुनल गठन एवं पुनल सरचना की भी अवश्यक्ता है अता विवागे योजनाओं के युक्ति करण एवं विवागे धांचे के पुनल गठन के लिए एक विस्तरित योजना बनाई जाएगी जिसके लिए एक विशेशिक्य स्मीती बनाई जाएगी मिलक फेडरेशन के माद्यम से नैशनल डैरी प्लान टू के अंतरगर परदेश में दूद की उत्पादकता को बढ़ाने के लिए एक बिस्त्रित कारिया यूजना त्यार करके उसको इंप्लिमेंट किया जाएगा हमाचल परदेश भेड बकरी पालकों का भी परदेश है परदेश में आठ लाग भेडे तथा ग्यारा लाग बकरियां है भेड बकरियों के लिए FMD वैक्सिन बी वार्मिंग द्वाईयां तथा अन्या द्वाईयों के लिए अलग से कोई प्राबदान नहीं है इसके लिए बाहर सरकार द्वारा भी कोई प्राबदान नहीं किया गया है बेड बाटरी पालकों की अन्या बड़ी समस्चाओं में डिपिंग ड्रेंचिंग की विवस्ता में सुधार उन कुटाय की विवस्ता में सुधार उनके परंपराग्रत चरानों तदा रास्तों का समाब्थ होना बेड बक्री की उनके विपार में अंतर रष्टे विपार में आए बदलाव के कारण उनके ख्रीद मुलिया में भारी ग्राबट आई है मैं परदेश में बेड़ बक्रियों के लिए FMD वेक्सिनेशन शुरू करने तदा उन की अन्य समस्यों के निदान के लिए एक नई योजना बेड़ बक्री पालक प्रोसान योजना अरम करने की घोशना करता हूँ इस योजना पर दस करोड रुपे की अत्रिक धंड़ाशी दी जाएगी जनक जी नियाज परदेश में बढ़ते हुए बेसारा पश्यों की समस्या के निदान के लिए एक स्टेट लेवल टाक्स पोर्स का गठन किया जाएगा जो की तीन माप के भीतर इन पश्यों को किसानों तफास्ताने समुदाओं से परामरश के बाद स्मीब के अबिहरनों तथां गो शालों में रखने के लिए धिशा निर्देश दिया जाएंगे इसी के साथ गोवर्णों और तथा गोशालों के निर्मान तथा रख्रख्वाव से संबंदित सुझा भी दिये जाएंगे मैं निजी गोशंदों में अश्रित गोवर्ष के लिए दिये जाने वाले अनुदान साथ सो रपे प्रती गोवर्ष प्रती महां से बढ़ा कर एक हजार दो सुर रपे करने की सहर्ष गोशना करता है जो निजी संस्तान गोशाला चलाते हैं उनके लिए हमने बारज सुर रपे पर गाह या कोई सी पश्यूका कर दिया क्रिशी शेक्तर के लिए कुल पांसुब्यासी करोड रपे पस्तावित है अध्यक्ष मोदे मैं हमाचल परदेश की आर्थकी में परदेश के बागवानों का एक बड़ा योगदान रहा है बागवानों की आय में वरिद्धी हमारी सरकार की पराथमिक ताउं से में से एक है मैं दो जार चोबिस पच्चिस के दौरान बागवानी शेतर में तिन सो क्रोड रुपे की लागए से निमन विकास कारिया पूरे करने की गोजना करता हूँ 75 लगू संचाई योजना का अंदिर्मान लगवग 1200 हेक्टेर शेतर में सब ट्रोपिकल फोलों के हाई डेंसिटी विक्षों का रूपन कारिया किया जाएगा जिस से 80,000 किशक स्मों में के लगवग 6,500 किसान परिवार लावानी भी तोंगे 12 क्रोड की लागत से एक बागवानी उत्करिष्टरता के अंदर की स्तापना की की जाएगी जो कि गुनवत्ता, कोशल, प्रियाटन तता बिजार संबंदित सभी अविश्कताओं के लिए वन स्टॉप रिसोर्स सेंटर के रूम में कारिया करेगा राज्जा के सब ट्रॉपिकल शित्रों में दो अत्याधुनिक फ्रूट प्रोसेसिंग यूनिर्स तावित किये जाएगे पांस क्रोड क्रूपे की लागत से अमरूद, निम्बू तथा अन्या सब ट्रॉपिकल फोलों की बढ़ावा देने के लिए मडलेटरीज, बड़ वूड बैंक्स के लिए कोरडेंशन व्लॉग की स्थापना की जाएगी भागवान भाईयों के साथ चर्चा के बाद मैं घुजना करता हूँ 2024 के सेफ सीजन से, जो अगला सेफ सीजन होगा, यूनिवर्सल कार्टन का परियोग आरहम कर दिया जाएगा इस दिशा में अवशक दिशा नर्देश त्यार करने है तो, सचिव क्रिशी की दिख्षता में दिसंबर 2013 में एक कमेटी का कठन किया जा चुका है परदेश में हाई रिटन फ्रूट जैसे की ड्रेगन फ्रूट, अवशक दिशा नर्देश त्यार किये जाएंगे इससे परदेश के किसानों की आए में शिगर एवं निश्चित अब विरिद्धी होगी अड़क्स मोदे, परदेश में प्रेटकों के बढ़ते वे रुजान को देखते वे हाटी कल्चर टूरिजम को बढ़ावा देने की अवशकता है परदेश में श्तित बड़े बाग तदा बागों के स्मो को गरामिन प्रेटन की दृष्टी से विक्सित करने के लिए गरामिन विकास विवाग, उद्यान विवाग तदा प्रेटन विवाग के माद्यम से मैं एक ठोस नीती का निधारन किया जाएगा इस नीती के अंतरगत इच्छिक बागोंनों को अवशक ट्रेनिंग तता अन्य सहता अपलोड करवाई जाएगी, बागोंनी के कुल पांसो कतिस प्रूर रपे पस्तावीत है अदेक्ष मोदें, परदेश के लगवग 13,000 मचवारों की आए बढ़ाने के उदेशे से मैं निमन गुशना करता हूँ 20 हेक्टर शेतर में ने मतस्य पालन तलावों के निर्मान के लिए मचवारों को 80% उबदान पर आर्थिक साहता दी जाएगी यनि कि सौरवे में से 80% सरकार करच करेंगे जीला हमीरपुर में सेंटर ओ अउट्स के रों में एक ने कार फिश फ़ारम की स्थापना की जाएगी नौलागवड स्तिथ फिश सीड फ़ारम में 5 क्रोड की लाग़ से बिड़र बेंक की स्थापना की जाएगी परदेश के मच्छवारों को मोटर सैकल, थ्री विलर तथा आई बॉक्सिस उबदान पर उपलब्द करवाए जाएंगे दस ने बायो फ्लॉक फिश प्रोडक्शन तलाबों तथा दस नहीं लगो बायो फ्लॉक फिश प्रोडक्शन काईयों के स्थापना की जाएगे तीन नई फिर्ड मिल्स की स्थापना की जाएगी, दो बरफ सेंतरों की स्थापना की जाएगी इसके अत्रि परदेश के ठंडे शित्रों में निजी शित्रों में ट्रॉट मचली उतबादन को बढ़ावा देने के लिए एक सो पचास नई ट्रॉट मचली उत्पादने काईयां तदा दो नौई ट्रॉट हैच्रिस की स्ताफना की जाएगी अदर्श मौदे ये सब चो चीजें हैं ये किसान की आए बढ़ाने के लिए है चाहे प्रकृतिक खेती है चाहे दूद के मुल्या बढ़ाने की बात है चाहे फिशरी की बात है किसान और बागवान की आए बढ़े उस दिरिश्टी से सब को जोड़ा गया है इसके अतरिक्त परदेश के ठंडे शित्र अदर्श मौदे गर्त बश भारी वर्शा के कारण अन्या संपत्यों के साथ साथ लारजी पावर हॉस को लगवग 658 क्रोड पे का नुकसान हुआ लारजी पावर हॉस के यूनिट नंबर वन को पूरी तरह से रिस्टोर कर दिया गया है तथा अन्या दो यूनिटों को भी शिगर ही रिस्टोर कर दिया जाएगा लगवग 2000 क्रोड पे की लागत से कारेंविंट होने वाली हमाचल परदेश पावर सेक्टर ड्वल्मेंट प्रोग्राम के लिए विश्चर बेंक के साथ लॉन एग्रिमेंट साइन कर लिया गया है इसके माध्यम से स्मार्ट ग्रीट टेकनोलोजी की सहता से परदेश के 13 शहरों में 24 इंटू 7 पावर सप्लाई सुनिश्चित करने का कारिया शिगर अरम किया जाएगा मैं हमाचल परदेश को 2026 तक देश का पहला हरित उर्जा राज्या बनाने के अनुकरम में तदा परदेश में सोर उर्जा को बढ़ावा देने के लिए निमनित गोशनाई करता हूँ पेखु वाला स्तित 32 मेगावार शमता वाले हमाचल के सबसे बड़े सोलर पावर प्रोजेक्ट का शिला नियास दो दिसंबर 2023 में किया गया था मैंसे मार्च 2024 तक के अंतक कमिशन करने की घोशना करता हूँ उन्ना में अग्लोश तित 10 मेगावाट शमता वाले सोलर पावर प्रांट जून 2024 तक बनकर त्यार कर दिया जाएगा उन्ना के बन्जाल में 5 मेगावाट शमता वाले सोलर पावर प्रोजेक्ट का स्तंबर 2024 तक लोका आरपन कर दिया जाएगा राजीव गांधी स्टार्ट अप यूजना के अंतरगत निजी भूमी पर 45 प्रतिशत उपदान पर 100 से 500 किलो वाट तक के सोलर पैनल नगाने के कारे में गती लाई जाएगी इस यूजना के अंतरगत प्रधम चर्ण में कुल सो मेगावाट सोलर शमता का धोन स्नुचित किया जाएगा निजी भूमी पर स्तापित होने वाले सोर उर्जा प्रियुजना का पंजी कर्म पूरे वर्ष के लिए खुला रखा जाएगा जिस सो मेगावाट सोर शमता का धोन शिगर संपन हो पाएगा परदेश के बाल एवं बालिका आश्रम तता प्रिद आश्रम और राजीव गांधी मोडल डे बोर्डिंग स्कूल में ग्रेड से जुड़े रूप टॉप सोलर प्लांट और वाटर हीटिंग सिस्टम स्तापिक किये जाएगे सबी सरकारी भमलों के कनेक्टिंग लोड के कम से कम 20 प्रतिशीत की उपूर्ती ग्रेड से जुड़े रूप टॉप सोलर प्लांट के माद्यम से चरणबात तरीके से करना अनुवारिया किया जाएगा सोलन, पालंपूर धर और धरमशाला नगर निगमों में सबी ग्रेलूप वोकताओं को एनलसुप राप्त करने के लिए ने भमोन में सोलर वाटर हीटिंग सिस्टम लगाना अनुवारिया किया जाएगा तथा इन निगमों में स्तिज सरकारी भमनों की च्छतों पर चरणबत तरीके से सोलर प्रांट लगाने होंगे उन्ना, कांगडा, सोलन, सिमोर, मंडी और शिम्ला जिला में 501 मेगावाट की शम्तावाले 500 पारक और 2,012 मेगावाट की शम्तावाली 100 उर्जा पर युजनाय स्तापित करने का कार्या अरंब किया जाएगा लगब एक 1885 क्रोड की लागत से परदेश में रिवैंट डिस्टिबिशन सेक्टर स्कीम्स के माद्यम से एग्रिगेट टेकनिकल एंड कमर्शल लॉसिस को कम करने के लिए एक विस्तित कार्या युजना का कार्या वैंट किया जाएगा इससे बिजली पूर्ती की गुनवर्ता के साथ साथ डिस्टिबिशन सेक्टर की फानेशल सस्टेनेविल्टी भी बढ़ेगी बिजली उतबादन के साथ साथ एक efficient transmission and distribution network होना समय के अविश्कता है ताकि नाकेवल परदेश की जनता की बिजली को मांग को पूरा किया जा सके बलकि सर प्लस उतबादन को उची समय पर अन्या राजियों को भी पंचाया जा सके इसको और सद्रिड करने के लिए 2024 के लिए 96 करोड रुपे की लागत से 4 transmission lines तथा 290 करोड की लागत से 6 extra high voltage पूरे सब्स्टेशन पूरे किये जाएंगे परदेश मेस्तित transmission assets को national grid से central transmission utility system के माद्यम से जोड़ा जाएगा इसकी नियंतरन monitoring के लिए कुन्यार में बन रहे joint control center तथा कांगडा के धेन में सब station के लिए के निर्मान का कारिया 2024 में पूरा कर लिया जाएगा इससे transmission lines के शिगर रख रखाव की में भी सुविदा होगे अदक्ष मोदे कांगडा जिलो को प्रदेश की प्रेटन राजधानी बनाने की घुशना पिछले बजट में की गई थी इसी करम में साथ जलाई दोज और तेईस को कांगडा के गगल होई अड़े के विस्तार के लिए सेक्षन 11 के अंतरगत अदिसुचना जारी कर दी गई है इसके लिए रिहेविलीटेशन और रिसेटिलमेंट प्लान को शिगरी अंती रून दे दिया जाएगा और भू अधी गिरिन कारया अरम कर दिया जाएगा इसके अतरिक वेबकोस लिम्टीड द्वारा त्यार कीगी मंडी हवाई अड़े की डी पी आर का प्रिक्षन किया जा रहा है परदेश में कुल 16 परस्ताबित हलीपोर्ट में से प्रतम चरण में 9 हलीपोर्ट करमशा हमीरपूर में जसकोट कांगड़ा में रककड और पालंपूर चंबा में सुल्तानपूर कुलू में अलू ग्राउंड मनाली में अलू ग्राउंड मनाली गिनौर में शार्बो तता रॉस्पिती में जिसपास सिसू और अंगरीद में विक्सित किया जाएंगे। इन नो हलिपोर्ट की फिजिविल्टी स्टडी रिपोर्ट प्राप्त हो चुकी है। रक्कड सुल्तानपूर और पालंपूर का अबस्टेकल लिमिटेशन सर्वे हो चुका है और इनकी डीपी आर शिगर ही बनकर त्यार हो जाएगी। रक्कड और पालंपूर का आर्किटेक्चिल डिजाइन प्राप्त हो चुका है। तेरा क्रोड पे प्रती हलिपोर्ट की लागत से रक्कड पालंपूर रिकांपूर चंबां में हलिपोर्ट का निर्मान कारिया अरंप किया जाएगा। दूसरे चर्ड़ में चंबा के पांगी, होली, बलासपूर के और सिर्मार के धारक राई, धारक्यारी, शिमला के शांशलदार, उन्ना के जनकौर, तता सोलन के गला नाग में हैली पोर्ट निर्मित के जाएगे। इसके लिए बाहर सरकार के माद्यम से पवन हंस लिम्टिट से अवश्चक सहता ली जाएगी। प्रटन विकास के लिए प्रतिवत्ता की दिशा में बढ़ते वे स्वदेश दर्शन दो के अंतरकर पौंग डैम के विकास और प्रबंदन के लिए एक मास्टर प्लान त्यार किया गया है। इसके साथी निमन पांच टूरिस्ट जस्टिनेशन को प्रेटन की दिश्टिस से विक्सित किया जाएग लौल स्पिती में चंदरताल, काज़ा और तांदी, किनौर में रक्षम और नाको चांगो खाब, वैक कुपरी के नजदीक हसन गाटी के मशूर प्रेटिक स्काल पर स्काई वाक बीच के निर्मान करने की सहर्श कोशना करता हूँ। प्रेटिकों को प्रवास के दोरान बहतर सुविदाएं परदान करने के देशा से, प्रदेश में सबी हॉमस्टेज, यूनिट को हमाचल प्रदेश टूरिजम डॉल्मेंट एंड रेजिस्टेशन एक्ट के अधिन लाया जाएगा, जिससे इसके संक्चाले में सुधार और अवचार के लिए अवश्यक सुधाओं की विवस्ता करनी होगी, मैं डाक्टर रादा क्रिशन मेडिकल करूलेज हमीरपुर में सो करोड की लागस से स्टेट ऑफ दी आर्ट फेसलिटीज के साथ स्टेट कैंसर इस्टिचूट की स्ताफना करने की गुचना करता हूँ, इंडिया कॉंसिलों मेडिकल रिसर्च की सहता से परदेश में बढ़ते कैंसर के रोग्यों के कारनों का पता भी लगाया जाएगा, कैंसर पीडित मरीजों को परदेश में ही कीमो थेफी तदा पैलेटी केर की सुविदा परदान करने के लिए जिलाफ हस्पितालों तदा चाइनी अदर्स वस्ते के अंदरों पर कैंसर डे केर सेंटर्स की स्ताफना की जाएगी, इन के अंदरों में कीमो थेफी ले रहे सभी मरीजों के लिए बैट्स का परदान करत होगा, तथा कीमो थेफी दवाओं को राज्या वश्क दवा सुची में समलित किया जाएगा, ताकि मरीजों को कीमो थेफी के लिए अधिक पैसे ब्याएना करना पड़े, इंद्रा गांदी मेडिकल कॉली शिमना में कैंसर पीवित रोग्यों के अडवांस रेडियो थेफी तक्नीक से उपचार के लिए 21 क्रोड की लागत से एक लीनियर एक्सिलेटर मिशीन स्ताफित की जाएगी, पिछले बजट में गोशित 69 अदर्स वरस्ता के अंदरों पर कार्या विवीन चर्नों में हैं, तता इनमें से अधिकाश का कार्या 2425 में पूरा कर लिया जाएगा, इसी बर्ष मेंशीनिर्य और एक्यूमेंट की विस्ता करने के लिए एक क्रोड पे प्रती के अंदर बुलब्द करवाए जाएगे, पिछले कई बर्षों से पीजी आई सेटलाइट सेंटर उन्ना में चल रहे सभी कार्यों को गती देने के लिए हमारी सरकार द्वारा प्रयास किये जा रहे हैं, हमारी सरकार द्वारा किये गे प्रयासों से पिछले कई वर्षों से लंबित environmental clearance दिलवाईगी इसमें शुरू किये गे सबी कार्यों को प्राथमिक्ता पर पूरा किया जाएगा प्राथम चरण में मैं परदेश के 53 स्वस्ते संस्तानों में hospital management information service की स्ताफना की जाएगी इससे मरीजों को उनके digital record के अधार पर बेतर सुविदाय प्राप्त हो पाईगी इस करम में लगवग 57 लाग प्रदेश वासियों का health card ID बनाया जा चुका है भारत health का account ID बनाया जा चुका है तता शिगर इस सभी प्रदेश वासियों का आभा ID बना दिया जाएगा यानि कि सभी जो प्रदेश वासियों 75 लाग के वादी में हमारे 57 लाग के जो अभादी के लोग हैं उनका digital record बनाया जा चुका है और जल्दी ही इसको 75 लाग के वादी को बना दिया जाएगा डाक्टर रजिंदर परशाद मेडिकल कॉलिज टांडा और कमला नहरू हास्पिटर शिमला में नबजाश शिशुम में इस्तन पान को प्रोसाइट करने के लिए शिक्षा तथा जचा के लिए लोकेशन मनेजमेंट सेंटर स्थाफित किये जाएंगे परदेश के जिस वस्तनों में एक्सरे की सुविदा नहीं हुआ के निवास्चों की सुविदा के लिए प्राइविट ट्रैक्टिशनर के माद्यम से या सुविदा परदान की जाएगी शेर इस वार कम नहीं आप यू सुना तो दोजार चब्विस के अंतक परदेश जिले में सुविदाओं से एक इंटेग्रेटिड पबलिक हेल्प लैब की स्ताफना की जाएगी पिछले बजट में घोशित, नहान, चमबा और हमीरपुर में नेक नर्सिंग कॉलेजों में निर्मान कारिया अरहम किया जाएगा इसके साथ ही डर्प्टर रिजिंदर परशाद मेडिकल कॉलेज टांडा में जर्नल नर्सिंग एंड मीड़वाइफ स्कूल को नर्सिंग कॉलेज में स्तानों तरुत किया जाएगा बद्दी ब्रोटी वाला नालागड परमानू पॉंटा और उन्ना द्योगिक शेत्रों में कारेलत प्रवासी कामगारों की हेल्थ सक्रीनिंग के लिए एक गेस्ट वर्कर सक्रीनिंग प्रोजेक्ट आरम किया जाएगा पिछली सबी सरकारों ने परदेश बासियों के कल्यान के लिए बहुत सी योजनाएं अरम की है ऐसी योजनाओं में से हिमकेर तता सारा 2019 में शुरू की गई और इनका लाभ भी जन्सादन तक पहुंचा है किन्तु इन से संबंदित एंपिरिकल डेटा के अनलिसिस के अधार के बाद इनके कारेवन में कुछ स्ट्रक्चल तथा उपरेशनल समस्याँ उजाकर हुई है इन में से प्रमुक्स मस्या है कि कन्वरजन्स और टेकनोलजी की अप्लिकेशन के अबाब में कुछ योजनाओं में डुप्लिकेशन हो रही है मैं राष्टे स्टर के डोमेन एक्सपर्ट की सहता से इन कम्यों को दूर करके कुछ अबश्चक सुधार करने की गोशना करता हूँ ताकि जुरूरत्मन लंगों को उची समय पर इन यूजनाओं का लाम मिल सके तब तक इन दोनों यूजनों का करेमिन यतावत होता रहेगा स्वच्टे शेत्र में कुल 3,415 क्रोड पे पस्तावी थै अध्यक्ष मोदे भारत के प्रतम परदान मंत्री पंड़े जवाला नहरू का मानना था कि आज के बच्चे कल का भारत पनाएंगे जिस तरह से हम उनका पालन पोशन करेंगे वही देश का वविश्या तै करेगा या कथन आज के समय मैं और भी महत्तपुर्ण हो गया है क्योंकि आज पूरी दुनिया में तकनीक के कान जो परिवत्तन आ रहे हैं उनकी गती और उनका प्रवाव जीवन के हर शेत्तर पर पढ़ रहा है तेजी से बतलती इस नई दुनिया में एक अनिश्यत विविश्या के लिए बच्चों को त्यार करने में शिक्षा विवस्ता का अंत्यंत मत्तपुर्ण योगदान रहेगा यह वश्यक है कि हमारी शिक्षा विवस्ता समयवेशी समानता पुरण फ्यूचर औरिंटीड नई तकनीक के प्रतिस सजग और भारतिया जीवन मुलों के प्रतिस सवेदन शील हो हमें प्रात्मिक स्थर्पस से लेकर विश्यविद्यला स्थर्थ के सवेधानिक मुल्यों के आतम साथ करने के लिए एक अनुकूल वातावन का निर्मान करना होगा भारत के सभीदान में हम भारत के लोगों ने अपने लिए एक समपूरन प्रवित संपन समाजबादी पत निर्पेक्ष लोगतांतरमिक गंडराज्जा का अधिश्या तै किया है हमारी शिक्षा विवस्ता का अधिश्या इस पावन भावना के अनुप विविन्ता में एक्ता एवं भोरमगी भारत के निर्माड के लिए बच्चों को त्यार करना है मेरी सरकार चाहती है कि हमाचल परदेश के बच्चे सविदान की मूल भावना के अनुप एक स्वस्त जीवन दिश्टी विक्सित करे तता मूर भू शाक्षरता तता संख्या ग्यान से लेकर कृतिम आर्टिविशल इंटेलिजेंस के प्रयोग तक हर कोशल में सर्वशेष्ट बने इस लक्षा की प्राप्ति के लिए हमने शिक्षा के शेत्र में ब्यापक सुधार अरम किये है प्रात्मिक अरम्बिक तता उशिक्षा संस्तानों में उपलब संसाध्णों का सांजा प्रयोग आज की अविश्टा है इस दिरिश्टी से प्रदेश में कलस्टर प्रनाली अरम की गई है इसके साकारत्मक पर नाम आ रहे हैं तता इसे और अधिक सद्रिट किया जाएगा है। इन सस्तानों में उचित गुनवत्ता और साइज के क्लासरूम, स्मार्ट क्लासरूम, डिज स्मार्ट बोर्ड, ओडियो विजल, टीचिंग एड्स, लर्निंग सौप्ट्वेर, प्रॉपर सिटिंग अरेजमेंट्स, फुल स् की नमिनतम तक्नीक से घर बैठे जुड़े, जुड़ सके, तता आने वाले समय में, दुनिया में कहीं भी अपनी शम्ता के दार पर रोजगार एवं स्वारोजगार प्राप्त कर सके, इसलिए हमने पहली कक्षा से ही अंग्रेजी माद्यम का विकल्प दिया है, वहीं प्रदेश के सबी बच्चों को और विशेश लुप से गौंग के बच्चों को लाब होगा, गाउस्टिया शिक्षा निती के अंग्रूप पर्देश में स्कूल इस तर पर प्राप्र प्रोज़ शिक्षा पर नाली लाग्र की जाएगी है, जिससे, जिसमें तीन सारका प् प्रवेश के लिए राष्ट्रा शिक्त्रा नितिक नुसर कम से कम छे वर्ष की आयू टै की गई है और प्री प्रेमरी की तीन कक्षों में परवेश के लिए करमशा तीन, चार और पांच बर्ष की नियूंतम आयू सीमा तै की गई है पूरे प्रदेश में शिक्षा संस्तानों को चारनवत तरीके से पूरों निर्धारित मावडंडो के नुसार इस्टिशूशन ओव एक्सिलेंस के रूम में विक्सित किया जाएगा बर्ष दोजार चोबिस पच्चिस में आर्सो पचास शिक्षा संस्तानों को आई ओई बनाए जाने का लक्षा रखा गया है जिन में से प्राया 500 प्रेमरी स्कूल, 100 हाई स्कूल, 200 सीने स्केंडरी स्कूलों पचास डिगरी कॉलिश शामिल है इन संस्तानों में अध्यापकों के सभी स्कूलों को भरने के सासा स्मार्ट क्लास रूम तथा अन्या सुविधाएं उबलद करवाई जाएगी निर्धारित माप डंडों के अधार पर इन संस्तानों का प्रियोडिक मिल्यांकन किया जाएगा पर्देश के सबी स्कूलों और कालिज के प्रिसीबल ओबलिक हैड मास्टर Śक्षा के शेतर में अबश्चक नेतरतफ पर्दान कर सके इसके लिए स्कूल ओबलिक अबलिक कालिज लीडर्शिप पर शिक्षन शुरुक किया जाएगा स्कूल और समाज के बेतर त्यालमिल के लिए तता समुदायक भागेदारी बढ़ाने के लिए अपना बदैलिया मेरा बदैलिया मेरा समान यूजना अरहम करने का निर्णा लिया गया है इसमें जहां एक और मुख्यमंत्री से लेकर खंड स्तरिया अधिकारी तक सभी बदैयक तक सभी एक एक शिक्षा सिल्थान को गोद लेंगे वहीं दूसरी हो समधाय को स्कूलों से जोड़ा जाएगा इसमें पात्तर एवं इच्छुक व्यक्तियों द्वारा निशुक शिक्षा परदान के जाने की विवस्ता भी की जाएगी यानि कि कोई भी बदैयक है वो एक स्कूल को गोल ले सकता है और अधिकारी भी परतेक उबमंडल में उबमंडल अधिकारियों को सभी प्रैमरी स्कूलों का महीने में एक दिन बारी बारी से निवायर रूप से रिव्यू मीटिंग का आयोजन करना होगा इस बैटक में उसकूल में ना केवल बदैरती बलकि अधियापकों की परफॉर्मेस का भी रिव्यू किया जाएगा अभी भापकों के साथ भी इस बैटक में संबाद किया जाएगा इसी बैटक में स्कूल के रखरकाब के बारे में भी उचिन निन्या लिया जाएगा। इसके लिए अवश्चक दिशा नर्देश जारी कर दिये गए हैं। परदेश के सभी शिक्षा संस्तानों की वाश्चिक रैंकिंग और उनके लिए परफॉर्मेस बेस्ट गरांट की वि रैब सेट बनाई जाएगी। शिक्षा शेत्र में व्याफक सुधार करते हुए गुनात्मक शिक्षा पर विशेश ध्यान किंद्रित किया जा रहा है। अभी तक लिएगे निन्डों में वर्ष में कुल अध्यापंद बस बढ़ाना, खेल एमन सांस्कृतिक गतिवीदिय का निश्चित समय तैय करना, शिष्कों के गैर शिक्षन कारें में निरंतर कभी करना, मिड़े मील में रिकॉर्ड की उपचारिकारताओं को पुरा करना शामिल है। को बार-बार मगाए जाने की प्रता पर लोक रोक लगा दी गई है। यहाँ भी देखा गया है कि आम तोर पर हर स्कूल का एक अध्यापक लगबग नियमित रूप से डाक लेकर स्कूल से अनपस्तिक रहता था, इस विवस्ता पर भी पुरन तैयर रोक लगा दी गई है। अध्यापको और बच्चों में अपने विद्यालिया के प्रति सम्मान का भाव उत्वनों इसके लिए विद्यालियों को अभी भावकों के साथ मिलकर बच्चों के लिए अपनी पसंद की बर्दी चुनने का अधिकार भी दिया गया है। अगामी वर्ष में शिक्ष्या मे बेहत्री के लिए प्रात्मिक स्तर से विश्य वैद्य अल्यास्तर की प्रक्रियां सरचना और नियाववली का पूरन प्रिक्षन करके अवश्चक बदलाप और विवस्ता परिवर्तन किया जाएगा शेर है ये खुदन नहीं मेरे मुँवए ने अर्गे अर्पय मुझक वटतन किया इसा उयाएगा खुदन अबी तो अपनी मंजिल पाना बाकी है अबी तो इरादों का इंतिहान बाकी है अबी तो तोली है मुठी भर जमीर जमीन अबी तोलना आस्मान बाकी है यह अबी चोड़ा आपकी नीद हराम हो गई है पढ़ने पढ़ने के संस्क्रिती के विकास के लिए यह जो बजट है यह आतम निर्वर्व, हमाचल और युवा जो पीड़ी है उनके भविशे की शिक्षा पर ना लिए महत्तपुन बदलाव है इसको आप अराम सिर्व समझीया पढ़ी है आप भी महसूस करेंगे यह अमत्तपुन बदलाव आज के चाली साल की विवस्तप पर नीद जरूरी है पढ़ने पढ़ाने की संस्क्रिति के विकास के लिए परदेश में बर्ष दोजार चोबिस में पढ़ो माचल के नाम से एक व्यापक जन अभियान अरम्द किया जाएगा इन अभियानों में विदैलाओं के सासा ग्रामिन एवं शेरी जन सुनुवदाए को भी जोड़ा जाएगा इस अभियान के तहित परदेश के पांसो शिक्षा संस्तानों में समान्या पाठकों और विशेश रूप से युवाओं के लिए रेडिंग रूम बनाए जाएगे तथा इनी सिक्षा संस्तानों के पुस्तकाल्या के चलाने में आम जनकी वहागी दारी को सुनुश्चित किया जाएगा मैं परतेग जिला वे उबमंडल मुख्याल्या और पंचैस्तर पर एक आधुनिक्तम सुविदा सहित पुस्तकाल्या तथा वाचनाल्या बनाने की गोशना करता हूँ पंचैस्तर पर या कार्या चर्णबत तरीके से पूरा किया जाएगा प्रथम चर्णब में 25 पर 493 पुस्तकाल्या का निर्माण करके इनमें पुस्तके तथा अन्या सुविदाये पर दान की जाएगी जिस पर 88 क्रोड पे बियाए किये जाएगे शिक्षा स्तर में सुधार लाने में परशिक्षित अध्यापकों का मुक्चा यह उगदाने अता अध्यापकों के प्रिक्षिक्षन को और अधिक रिजल्ट औरेंटेड बनाने के लिए जिस्टिक इंस्टिचूट ऑफ एजुकेशन ट्रेनिंग डाइट तथा स्टेट कॉंसिल ऑफ एजुकेशनल रिसर्च के नियमों में बदलाव लाकर इन्हें और अधिक प्रवावी बनाया जाएगा इसी तरह से परदेश में स्टेट इंस्टिचूट ऑफ एजुकेशनल मिनेज्मेंट एंड ट्रेनिंग का पुना गठन करके इसे चात्रों और चात्रों और चात्रों के लिए अलगलग स्कूल अत्वा महावधियल्या चल रहे हैं स्टानिया निवासियों की मांग पर अवश्कता अनुसार उन दोनों को मिलाकर एक को एजुकेशनल शेशनिक संस्तान चलाने की शुरुआत की जाएगी इससे चात्र वे चात्रों के शेशनिक विकास के साथ साथ उनका मनो विज्यानिक विकास होगा तथा व्यक्तितब उबरेगा इसके साथ ही जिन शेतरों में तीन से पांच किलोमीटर के दारें में कोई प्रात्मिक शिक्षा विद्यालया नहों वहां के बच्चों को नद्दी के स्कूल तक लाने और वापिस घर छोड़ने की विवस्ता सरकार द्वारा की जाएगी अधैक्ष मौदे एक अर्मान के अनुसार जल रहीत रोगों से प्रतिवश भारत को 49 अरब 70 क्रोड रुपे का नुपसान उठाना पड़ता है भारत के दो त्याईजिले पानी की कमी से जुज रहे हैं बच्चों को पीने के लिए साप पानी मिले इसके लिए परदेश में अपी अवियान चलाया जाएगा तता सरकारी स्कूलों के 8,50,000 से अधिक बच्चों के लिए मैं एक सुरक्षित एवन स्वच पानी की बोतल उप्रब्द करवाने की घुशना करता हूँ परदेश में पढ़ाय जारे पाठ्यक्रम का सवधैनिक मुल्यों के परिपेक्षय में कुना मुल्यांकन किया जाएगा इससे परदेश की समरिद सांस्कृतिक विरासत का समावेश भी किया जाएगा इसके लिए पाठ्वी कक्षा से हमाचल के इतिहास एवन संस्कृति भारतियस सवधान, सुरस्त्या, बेसिक हाईजिन तता अन्या समान्या ग्यान के विशों पर अनिवारिया रूप से पाठ्यक्रम अरम किया जाएगा सभी विद्यालों में खेलों तता व्याम के लिए प्रति दिन कम से कम एक पिरेड अनुवारिया किया जाएगा और वश्क्ता अनुसार फिजिकल एजुकेशन टीचर की नुक्ति को परात्मिक्ता दी जाएगी पांसो बच्चों से अधिक वाले स्कूलों में स्वैस सहता समो को मिड़े मिल के अंतरगत भोजर बनाने और प्रोसने में भागी दारी के लिए प्रोसाहित किया जाएगा नैशनल असेस्मेंट एंड एक्रीडेशन कौंसिल नैक उस शिक्षा में परदेश की स्थिति को जांचने एवं इस से किये जारे प्रयासों को आंकने का एक अच्छा माध्यम है 2024-25 में नैक एक्रीडेशन के लिए परदेश के सभी पात्तर कौलेजों द्वारा अपनी दावेदारी प्रस्तुत की जाएगी 2024-25 के लिए परदेश सरकार द्वारा बाहर सरकार को बित पोशन के लिए समगर शिक्षा बिहान के तैट 1052 क्रोड रुपे तदा स्टार प्रोजेट के तहट 400 क्रोड रुपे का पस्ताव भिजवाया गया है इसके अत्रिक पियम उश्या के तहत एक जार टोड रुड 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 तीन स्तानों पर अटल अदर्श विद्यालिया बनाने अरम किये थे मेरी सरकार इन्हें पूरा करने के लिए ना केवल अवश्चक धंदाशी अपलब्द करवाएगी बलकि इन्हें क्रियाशील भी करेगी राजीव गांदी मोडल डे बोर्डिंग स्कूल तथा एक अटल अदर्श विद्यालियों के लिए करमचारियों का एक विशेश कैडर बनाये जाएगा तथा इन्हें अंतरास्टिय मानकों पर उतकृष्ट सिक्षा संस्तानों के रूमें विक्षित किया जाएगा मैं प्रथम चरण में परदेश में दस राजीव गांदी डे बोर्डिंग स्कूल करमचा लाडू नगरोटा बगवा कांगडा अमलैड भोरंज संगनाई फतेपूर पांच और का निर्मान अरम करने की गोशना करता हूँ पांच और के नाम नहीं लिखे हैं शिक्षित हित्र में कुल 9560 क्रोड पे पस्तावित है अजक्ष मोदे परदेश के युवाओं को रोजगार एवन सुरोजगार अफसर के लिए तियार करने के लिए करने के अदेश्या से मार्केट डिमांड के रूप पर शिक्षन दिया जाना वशक है मैं इसी उपकरम में निवन गोशना करता हूँ राजीव गांदी राजिया राजकिय इंजिनियरिंग कॉली नगर उटा बगवा में कम्प्यूटर साइंस और इंजिनिरिंग आर्टिविशल इंटेलिजन्स और डेटा साइंस में डीट बी टैक और डिप्लोमा कोर्स शुरू किया जाएंगे राजकिय बहुत तक्निकी सुन्दन नगर में कम्प्यूटर साइंस और इंजिनिरिंग आर्टिविशल इंटेलिजन्स और में डिप्लोमा कोर्स शुरू किया जाएगा राजकिया बहुत तक्निकी हमीरपूर तथा तलवार में Computer Engineering and IOT में डिप्लोमा कोर्स शुरू किया जाएगा अटल भ्यारी बाचपई राजके Engineering College प्रकृति नगर कोटखाई में Civil Engineering के BTEC और डिप्लोमा कोर्स अरम किया जाएगे राजकिया बहुत तक्निकी जुन्डोर में अरमबिक सत्तर दोजार चोबी से कखशाए अरम कर दी जाएगी जो बेसी कोर्स होंगे अच्छे जो आप बूलेंगे श्राम विवा की डवन E.M.I.S. पोर्टल पर अभी तक 448 इंपलायर्स को जोड़ा जा चुका है इसमें नीजी शेत्र के और और इंपलायर्स को जोड़ा जाएगा तदा इसके माद्यम से 2024 में 180 सी कैंपस इंटिव्यू यूजित किये जाएंगे असंगेटी शेत्र के कामगारों को हितों को ध्यान में रखते वे 2024 के अंत तक इस शेत्र के 20,87,000 कामगारों को पंजी गृत करने का लक्षा रखा गया है इसके अत्रिक श्रम में रोजगार विवा की रोजगार पंजी करन पोर्टल को कॉमन सर्विस सेंटर के साथ भी लिंक किया जाएगा ताकि प्रदेश के युवा इन किंद्रों के माद्यम से पंजी गरन करवा सकेगा यानि कि एप्लाइमेंट एक्चेंज के लावा लोग मिश्तर के इंदर है वहां भी एप्लाइमेंट कोई व्यक्ति अपना नाम रिजिस्टर करवा सकेगा तक्निकी शिक्षा शितर में कुल 330 करोड रुपे परस्ताबीत है अधक्ष मोदे बरतमान में प्रिद्धावस्ता बिद्वा एकलनारी दिव्यांग कुष्ट रोगी तथा ट्रांसजेंडर पैंशन के 7,84,000 लावार्थियों के लिए लगवग 1,260 करोड रुपे व्याय क जा रहे हैं दो जार 24 पच्चिस में 40,000 लावार्थियों को इस योजना में समलित किया जाएगा जिस पर लगवग 70 करोड पे अत्रिक व्याय के जाएंगे अधक्ष मोदे परदेश में अभी तक परदेश में अभी तक दिव्यांग जनों की उस शिक्षा के लिए कोई भी शिक्षा संस्तान उपलब्द नहीं हैं मैं परदेश में दिव्यांग जनों की उस शिक्षा के लिए कंडा घाट में एक सेंटर ऑफ एक्सलेंट फॉर एक्जुकेशन फॉर ऑफ दिव्यांग जनों की स्ताबना करने की घुशना करता हूँ Institute of Four Children with Special Disabilities को भी इस के अंदर में स्तानांतरित किया जाएगा इस के अंदर में 0-27 बरश की आई-उ के दिव्यांग बच्चों के लिए अवासिये सुविधाएं, खेल मैदान तता सभी अन्या सुविधाएं परदान की जाएगी जिन पातर दिव्यांग बच्चों के लिए रहने की सुविधाव प्लब नहीं होगी, उन्हें रहने के लिए कराय के लिए आर्थिक सहता दी जाएगी परदेश के युवाओं को रास्टर निर्मान की और ले जाने के उदेश्य से राज्यस्तर पर सभी सुविधाओं से कंडागाट में एक अदर्ष नशा निवारन के इंदर की स्ताफना की जाएगी इस के अंदर में पुस्तकालिया, जिम, इंडोर तथा आउडोर खेलो त्यादी की सुविधा देने के साथ साथ यहाँ भी सुनिशित किया जाएगा कि यहाँ के इंदर सड़क से जुड़ा हो तदा कोई समुधाएक स्विधा के इंदर अथवा सिवल हॉस्पिटल इस के इंदर के आस पास हो जिसमें अन्या सुविधाओं के साथ साथ संबंदित प्रामश की सुविधा भी अफलवद होगी परदेश के युवांग तथा अन्या हित्त हरकों की जागरुपता के लिए एक ब्यापक अभिहान चलाया जाएगा उममंडल स्तर से लेकर राज्या स्तर तक के अधिकारियों की भागेदारी से एक अफेक्टिव मॉनिटरिंग एंड रपोर्टिंग सिस्टम की स्ताफना की जाएगी अभी नशा निवारण के अंदर तो बहुत है लेकिन वो मकानों में बंद कमरों में चल रहे है तो किसी की नशे की अगर कर लट को छुटा चुटाना है तो उसके लिए थोड़ा ओपन स्पेस वीचे खेलने की सुविदा भी हो तो पहला हमाचल परदेश का नशा निर्मा का ब्यापत विस्तार हुआ है ताथा इसके मादन जपरदेश के सभी वर्गों को समय पर उची सुविदा पर पहचाने के लिए हमारी सरकार सदा सी प्रतिंशिल रही है मैं एक नहीं है उजना मुख्या मंति सुख अरोग्या युजना आरम करने की गोजना करता हूं इसके अंतरगत पर देश में सत्तर वर्ग से आधीक आयू के सभी एवं एसे क्रिशकों एवं ब्रिद्धों जो की आय करना दे रहे हूं अत्वा कोई पैंचन ना ले रहे हूं को मुफ्त किस्सा सुविदा दी जाएगी इसके साथ ही मैं मुफ्त मैं इसके साथ ही मैं एक नहीं योजना मुख्या मंतरी सुक्षा योजना अरम करने की भी गोशना करता हूं इसके साथ इसके अंतरगत पर देश में सभी विद्धाओं असी सभी विध्वाओं विध्वाओं के 27 साल तक की आयूँ वाले बच्चे जिनकी सबीस रोतों से बार्षी काए जितनी वी विध्वाएं हैं इसके अंतरगर प्रदेश में ऐसी सभी विद्वाओं के 27 साल तक की आयू वाले बच्चे जिनकी सभी स्रोतों से बार्शी काय एक लाग रपे से कम हो कि शिक्षा पर होने वाले सभी बाला भ्याय प्रदेश सरकार बहान करेगी इन बच्चों को Medical College, Engineering College, NIT, IIM, IIT, Nursing, Graduation, Post-Graduation, पाठ्या क्रमों में परवेश मिलने पर या सुविधा परदान की जाएगी इसके अत्रिक बिद्वा, निराशित, तलाक शुदा और अक्षम, माता पिता के सभी पातर बच्चों के आड़ी घाते में ठारा वर्ष की आईउ तक एक हजार प्या प्रतिमा दिया जाएगा इसके साथ ही सभी पातर महिलाओं के स्वस्तिय अभीमा का वाशिक प्रियों भी राज्या सरकार द्वारा बहन किया जाएगा इस पर लगबग 41 क्रोर प्या त्रिक ब्याय के जाएगे यानि कि जिन विद्वाओं की विविन सुरोतों से एक लाख स्प्रे से कम है उनके सवी बच्चों को हमाचल प्रदेश सरकार फ्री एजूकेशन देगी और ठारा वर्ष से कम बच्चों वालों को एक हजार प्रतिमा उनकी आड़ी में जमा कराए जाएगे दुनिया में कुछ ही लोग बदलाव लाते हैं बाकी सब तो जिन्दगी गुजार कर चले जाते हैं सुमाजिक शुरक्षा हित्तु चलाई जारी बुवीन योज्रों का लावर्थियों तक समय तक पहुंचने के लिए हमारी सरकार्टी तसंग कलप है मैं यहां भी गोशना करता हूँ कि जिला भिकास समीती की बैटक समय पर ना आने जिला भिकास समीती की बैडक समय पर ना होने अब तो आ गए है का जिला भिकास समीती की बैडक समय पर ना होने ना होन पाने की स्थिति में संबंदित जिला के उपयूपत को इन योजनाओं के अंतरकत बविन लाव अर्थियों को दिये जाने वाले लावों को स्वक्रिप करने की शक्तियां दी जाएगी। ऐसी परस्तिती में दी की स्वक्रितियों पर जिला कल्यान स्मीती की होने वाली अगामी वैठक में अनिवार्या रूप से अनुमोधन राप्त करना होगा। बैटा मनेजमेंट, मशीन लर्निंग, साइबर स्क्यूर्टी, ओटो कैट इत्यादी ने कुर्सिस को सम्नित किया जाएगा ताकि इस कारेकरम के अंतरकर परशिक्षित लाव अर्थियों को उचित रोजगार प्राप्त रो सके। समाजीक, स्रुक्षा, महिला, पाल, एवं अन्या पिछले वर्गों के कल्यान के लिए कुल 2457 क्रोड रुपे परस्तावित है। अदक्ष मोदे, अत्यदिक बर्शा से आई आपदा के चलते हमारी सरकार ने द्वारा आपदा परभावित परिवारों के लिए तुरूंत परभाव से राशन, LPG, गैस कुनेक्शन तदा सिलिंडर बिना किसी दाम के उपलब्द करवाएगे। हमारी सरकार द्वारा की गई या छोटी से सहता पिडित परिवारों के लिए संकट के समय एक बड़ा सारा बनी। हुपताओं को या तेल खुले बजार से उचे दामों पर खिरना पड़ता है। मैं घोशना करता हूँ कि 1 अपरेल 2024 से सभी उपहुगता अपने अवश्कता के नुसार राशन डिपो से या तेल प्राप्त कर सकेंगे। इससे राज्यक की महलाओं को लगवग सो करोड रुपे का लाम मिलेगा। पब्लिक डिस्टिविशन सिस्टम को और सद्रिड बनाने के लिए इंटेगरेटिड मिनेज्मेंट ऑफ पब्लिक डिस्टिविशन सिस्टम को अपग्रेड किया जाएगा। तथा वन नेशन वन राशन कार्ड के अंतरकत नैशनल पोर्टविल्टी को और सद्रिड किया जाएगा इससे नैशनल फूर्ट स्क्योटी एक्ट के प्रावदानों के नुसार राशन वित्रन को पारदाशी बनाने में सहता मिलेंगे इसी के अंतरकत बैपदारित के वाईसी का प्रावदान किया जाएगा जिससे इंटरस्टेट पोर्टविल्टी के तहत लावर्थियों को इस योजना से लाव किसी भी राज्या में मिल सकेंगे मिलों से अवंटित आटे की गोदाम वार्थ निगराने में सुनिचित की जाएगी खाद्या उपदान के लिए कुल दो सो क्रोड रुपे से अधिक व्याग किया जाएगे अध्यक्ष मोदे पिछले वर्ष परतेक ब्लॉग में निर्मित किये जारे प्लास्टिक बेस मिलेजमेंट यूनिट्स को दो जार चोबिस पच्चिस में उपरेशनलाइज कर दिया जाएगा इसके उपरेशन्स में बैकवर्ड और फॉर्वर्ड लिंके सुनिचित की जागी ताकि इनका लाब और अन्या शेतरों ततसमधाय को भी मिल सके सभी जिलों में एक मॉडल पंचायत के लक्षय को पूरा करने के बाद इस मॉडल को कन्वर्जन्स के माद्यम से अन्या पंचायतों में चन्बद धंग से रेप्लिकेट किया जाएगा प्रदेश के ग्रामिन शेतरों को स्वच बनाने के उदेशा से दो जार चोबिस पच्चिस में पांच हजार अतरिक गों को ओडी एफ प्लस ओपन डिफेक्शन फ्री प्लस डिकलेर करने का लक्षय रखा गया है इसके अतरिक्त भूमी उप्रुपता के अधार पर कम से कम चार साइट पर फेकल स्लज मेंजमेंट प्लांट स्ताफित किये जाएंगे दो जार चोबिस पच्चिस में गरामिन शेतरों में एक जार स्वाय स्वाय स्वायता स्मूब बनाने का लक्षय रखा गया है इन स्मूब को लगव 32 क्रोड रपे के अधार आशी के रूम में रिवाल्विंग फंड था था कम्मूनिटी इन्वेस्मेंट फंड के रूम में देने के सासरे लगव 50 क्रोड रपे का रिंड देने का भी लक्षय रखा गया है स्मूब स्मूब पर लगव 100 करोड रपे बिया के जाएंगे सबी पंचाइटों के अकॉंट्स ऑी ग्राम सुबराज सोट वेस्ट एप्लिकेशन से जोड दिये जाएंगे इसके माद्यां से सभी पंचायतों के संसादन तथा ब्याय की मोनिटरिंग के लिए इस पनाली को और सद्रिट किया जाएगा दोजार चोबिस पच्चिस में पंचायती राज संस्तानों के लिए 352 क्रोड पे 15-20 वित्योग की स्पार्शों के अनुरूब तथा 448 क्रोड पे छटे राज़्य वित्योग की स्पार्शों के अधार पर व्याय किया जाएंगे पूर्म की यूपिय सरकार दौरा रहम किया गया महात्मा गांदी ग्रामिन रोजगार ग्रंटी एक मंडरेगा ग्रामिन रोजगारों के लिए एक बरदान साविक हुआ है मन्रेगा कामकार इसके माद्यम से गरामिंट शेत्रों में रोजगार प्राप करने के साथ पबलिक एसेट्स बनाने का कारया भी कर रहे है मैं मन्रेगा कामगारों की ध्याड़ी जो गों में मन्रेगा के ध्याड़ी है पिछली वार 16 बढ़ाई थी मैं मंड्रेगा कामगारों की ध्याड़ी बर्तमान में 240 रुपे से बढ़ा कर तिन सु रुपे करने की घोशना करते हूँ पूरे 60 रुपे बढ़ा है इस परकार सरकार मंड्रेगा कामगारों को 60 रुपे प्रती दिन अपने संदांगों देगी अब शेर सुमने इस पर रुपना हो अगर तो सो भाने जाना हो तो रस्ते बढ़े है मनले अगर रुपना है तो भाने को योजना लागू करनी ना हो तो भाने बहुत है हमने तिन सो रुपे आप हमाचन परदेश में या एक एहत्यासिक ब्रिदी है जो कि आज से जो से आज से पहले नहीं की गी है इस बिरिदी से इस बिरिदी से गरामिन अर्थ विवस्ता को अभी समझाता हूँ हमाचल परदेश में यह एक इत्यासिक बिरिदी है जो कि आज से पहले नहीं की गी इस ब्रिदी से ग्रामिन अर्थ विवस्ता को आतम निर्वर्टा की और ले जाने में गती मिलीगी इसी के साथ जो मन्रेगा में काम करने वाली महिलाई होती है इसी के साथ ऐसी बिद्वा एकल बेसारा दिव्यांग महिला मन्रेगा कामगार जिनकी बार्षिक आए डाई लाग रपे से कम हो तता बर्ष में सो दिन की मजदूरी पूरी कर्च की हो को मकान बनाने के लिए तीन लाग रपे तक की सायता दी जाएगी वशर्त है या सायता किसी और कारेकरम के अंतरकर प्राप्त नो हो यानि कि साथ रपे भी बढ़ाए जो होगी डाई लाग से कम विद्वा या उसको तीन लाग रपे सायता दी जाएगी मैं परचाती रास रस्ताओं के प्रतिनीजियों का मान दे बढ़ाने की सहर्ष निमन गोशनाए करता हूँ अद्यक्ष जिला परिशद को चार अजार बढ़ाती के साथ चोबिस हजार पे प्रतिमा मानने मिलेगा उपाद्यक्ष जिला परिशद को तीन हजार बढ़ाती के साथ अठारा हजार पे प्रतिमा मानने मिलेगा सदस्या जिला परिशद को तेरा हजार बढ़ाती के साथ थेरा सो रपे बढ़ाती के साथ थेरा सो रपे प्रतिमानने मिलेगा अद्यक्ष पंचायच समीती को उनीस सो रुपे बढ़ोतरी के साथ ग्यारा हजार चार सो रुपे प्रतिमा मान दे मिलेगा उबाद्यक्ष पंचायच समीती को चोदा सो रुपे बढ़ोतरी के साथ चरासी सो रुपे प्रतिमा मान दे मिलेगा सदस्या पंचायद समीती को बारा सो रुपया ब्रोत्री के साथ बहतर सो रुपया प्रतिमा मांदे मिलेगा ग्रामिन विकास इवन पंचैती राज के लिए कुल 2356 करोड रुपे पस्तावित है हदैक्ष मोरे 2024 पच्चिस से घर बनाने के लिए नक्षों के सुत्रिती ओटो डी सी आर के माद्यम से एक सिंगल पोर्टल पर परदान की जाएगी यदि घर का नक्षा इस पोर्टल पर अपलोड करने के बाद कोई भी कमी पाजाती है तो अवेदक उसे ऑनलाइन देकर ही अवश्चक दस्ता बे जमा करवा पाएंगे इसी कोर्टल के माद्यम से प्राइबेट प्रोफिशनल्स पांसो बरंग मीटर तक के आवासे नक्षे की अन्मती भी दे पाएंगे मैं स्तानिया मैं स्तानिया नगर लकाओं के प्रतिनी दियों को प्रतिमा दिये जाने वाले मान दे को निवल परकार से बढ़ाने के सहर्च घुशना करता हूँ पानी के लेता हूँ ना बोकल कोड सुख जाती है तो थोड़ा एमेलों से तो काड के दे रहा हूँ एमेलों से ही काड के आ रही है क्यों एमेलों की दूब महापौर नगर निगम को चार हजार पे बड़ोत्री के साथ चौबिस हजार पे प्रतिमा मान दे मिलेगा उब महापौर नगर निगम को तीन हजार पे बड़ोत्री के साथ अठारा हजार पे प्रतिमा मान दे मिलेगा कौंसलर नगर निगम को चोदा सो रुपे बड़ोत्री के साथ चुरासी सो रुपे प्रतिमा मान दे मिलेगा अद्यक्ष नगर परिशद को 17,000 रुपे ब्रोत्री के साथ 10,200 रुपे प्रतिमा मान दे मिलेगा उपद्यक्ष नगर परिशद को 14,000 रुपे ब्रोत्री के साथ 84,000 रुपे प्रतिमा मान दे मिलेगा पार्शाद नगर परिशद को 700 रुपे बड़ोत्री के साथ 42 रुपे प्रतिमा मान दे मिलेगा परधान नगर पंचाहद को 14 रुपे बड़ोत्री के साथ 84 रुपे प्रतिमा मान दे मिलेगा कि शारी शेत्रों में हम डेमोक्रेसी के सभी इस्टिशूशन को मजबूत करना चाहते हैं हम इसको कमजोर नहीं करने शारी शेत्रों में नहीं एमलो से तो काट कर दे रहा हूं इनको शेरी शेत्रों में कच्रा पर बंदन को और सचारू टूप से चलाने के लिए तता उस पर निगरानी के लिए राज्या स्भिकास निदेशलय में एक परियावर्ण सहल की स्थाफना की जाएगी शेरी निकायों के कारिया में सुधार तथा आमचंता की सुगिदा के लिए शेरी निकायों की कारिया पर नाली को डीजिट़ईज cookie आ जाएगा इसके लिए रज्यस्तर पर एक स्टेट प्रोजेक्ट मोनिटरिंग इनुटिंग की स्ताफना की जाएगी जो कि एक्सपर्ट्स के माद्यम से शेहरी निकाउंग की कारेपनाली को ओनलाइन प्लानिंग, इंप्लिमेटेशन्स, मोनिटरिंग तथा रिपोर्टिंग में साइक सिद्ध होगे इसी पहल के अंतरगर शेहरी निकाउंग में भिवीन शुलक एवं टेक्स ओनलाइन कठे किये जा सकेंगे तथा बिवीन सेटिफिकेट एवं खनलाइन जारी किया जा सकेंगे इसी के अंतरकर शेहरी निकाउंग के अकाउंट को डिजिटाइज किया जाएगा एजी सैट की सहता से सबी शेहरी निकाउम में परिस्थितियों की जी आएईस मैपिंग की जाएगी अदक्षमोदे मैं बालमिकी समाज के भाईयों तथा कामगारों के लिए अवास निर्मान में सहता के लिए नहीं युजना महरेशी बालमिकी कामगार ये अवास युजना अरम करने की गोशना करता हूँ अरमैंड के रच्षिता महरेशी बालमिकी जीते मैं आज उनके नाम से महरेशी बालमिकी कामगार ये अवास युजना अरम करने की गोशना कर रहा हूँ अभी अभी राममंद्री भी मुना तो इसके अंतरगत बालमिकी समाज के ऐसे स्पाई करमचारी जिनकी वार्शी काए ढ़ाई लाक रुपे से कम हो तता उनके पास अपना घर नाओ को घर बनाने के लिए तीन लाक रुपे की आर्थिक सहता दी जाए मैं मुख्यमंत्री विद्वा एवं एकलनारी अभास योजना के अंतरगत ऐसे सभी लावर्थियों जिनकी वार्शी काए ढ़ाई लाक रुपे से कम हो को घर नर्मान के लिए दी जारी डेड़ लाक रुपे की राशी को बढ़ा कर तीन लाक रुपे करने की दोशना कर जि जितने भी विद्वाएं हैं उनको घर बनाने के लिए जो डेल लाक रुपे की राशी मुख्यमंत्री की द्वारा हमने शुरू की है उसमें उनको घर बनाने के लिए तीन लाक रुपे की राशी दी जाएगी और उनकी आयकी सिमा भी हमने तैक ही है कि धाई लाक से कम होनी चाहिए किया बादाओं को खतम कर दिया जहां दिवार नजर आती थी आपको वहाद दर्वाजा बन गया अच्छा अच्छा मेरे तो आप शुप चिंतक है अच्छा सुनो थो नगर निकम धरम्शाला सोलन और शिम्ला नगर मेरे तो शुप चंतक सब्चाथा बीपन परभार जी है सत्ती जी है, रंदीर जी है, बिकरम जी है, सब है, बीजे भी तो भी पराणे उनिस्टी के साथी है, नगर निगम शीर, धरमशाला, शिमला, धरमशाला, शोनोर, शिमला, नगर परशन, नाला गाड़ और परमाणू में, से संबंदित ऐसे विक्तियों को मकानों वर्टित किये जाएंगे, जिनकी वार्शिक आए, तीन लाथ रपे से कमों, पातरता मान नंडों को पूरा करने वाले अनुसुची जाती, अनुसुची जन जाती, ओविसी वरग, तथा बिद्वाएं, निराशित महिलाएं, दिविय पेजल सुविधाय परदान की जा रही है, दोजार चोविस पच्चिस में, किनौर, चंबा और लॉल वेस्पीती में, उनतिस क्रोड की लागत से, चार एंटी फ्रीज पेजल पर योजनों को पूरा करने का लक्षा रखा गया है, न्यू डवल्मेंट बैंक के माद्यम से, चोविस तता इस्चन डवल्मेंट बैंक के माद्यम से, एक सोच्छी पेजल योजना कारेमन के पुमिन चरना पर है, तता इन्हें तैस समय सिमय के बीतर ही पूरा कर लिया जाएगा, इन देवनों के माद्यम से, बीस हजार छेस्ट परिवार पार्शली कवर्ड स्कीम से ल लावमिन भीत होंगे, बोकल कोड सुपती है, शहरी शेत्रों में पेजल योजनावापूर्ती में सुधार के देश्या से, मैं दोजार चोविस पच्चिस के लिए निमन गोशनाय करता हूं, चार शहरों क्रमशा, जवाली, हमीरपूर, बैजनात, पपरोला तता नेरचोग में, 135 लीटर्स पर केपिटा पर डे की शम्ता वाली पेजल योजनाओं का काम पूरा कर लिया जाएगा, इसी परकार, हम्ब और भूंतर के लिए 33 क्रोड की लागत से पेजल योजनाओं के क कार्यवेन को गती दी जाएगी, और प्रियास रहेगा कि 2024 के अंग तक इसका कार्या पूरा कर लिया जाए, 112 क्रोड की लागत से नहान, अरकी, निर्मन, पालंपूर, जुगिंदर मेगर के लिए पेजल सुधार योजनाओं का कार्या शीगर अरम कर दिया जाएगा, मेरे पिछले बज़ड में गोशित 24 इन्टु 7 पेजल योजनाओं के कार्यवेन की दिशा में, रामपूर में बार नमबर 6 और 7 नाला गाड़ चंबा में में पेजल योजनाओं का कार्या अरम कर दिया गया है, तता अन्या नो शैरों में इन कार्यों को शिगर अरम करने के प्र इसका गठन करने के बाद महिनों को परशिक्षित किया जा चुका है, अब तक 69 टेस्टिक लैब स्तापित की जा सुकी है, जिन में से 62 की एक्रिडेशन, नैशनल एक्रिडेशन बोर्ड बोर्ड टेस्टिंग एंड कैलिविरेशन द्वारा की जा चुकी है, दो जार 24 बच् सोपी के नुसार पेजल यूजनाओं तथा स्टिपी में यूबी सिस्टम लगाने के लिए 37 साइट्स की पेचान की गई है, जहां जल सरुतों में या तो कंटेमिनेशन है या इसकी संभावना है, इन साइट्स पर शुद पेजल उपलब्द करवाने के उदेशा से यूब साइनाद पपरोला और ने चुक में सिवरेज पर यूजनाओं पर चल रहे कारियां को गती दी जाएगी, तदा उन्हें दोजार चोवीस पच्चिस में पूरा करने के प्रयास किये जाएंगे, राजगर बंजार, चुपाल, नेरबा, तदा शापूर में सिवरेज पर पी द्वारा 817 क्रोड रुपे की लागत से सिक्रित परेज़नों के अंतरकत मनाली पालनपूर नहान करसोग तदा बलासपूर के लिए सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांट वाटर वेज ट्रीटमेंट प्लांट और मनाली के लिए इस पेजल यूजना सिक्रित की गई है, इन पर समादे गई है, और अभाब को पर्शानी तो करनेया हैं, इस तिन सो असी क्रोड़ पे की लागे से चोधा सर्वेस माइनर इरिगेशन स्कीम का कार्या विविन चर्णों में है इन में फिट नहीं बैठ ना जब फिट बैठेगा तब हो जाए इस इन योजनों के मादियों से लगब नो जार साथ सो एक्टेर का सी सी ए उपलब्द करवाय जाएगा परदानमंत्री किशी संचाई योजना के अंतरगर सुकृत इन योजनों को बार सरकार द्वारा जारी धनराशी के अधार पर गती दी जाएगी परदानमंत्री किशी संचाई योजना के अंतरगर सुकृत चार योजनों में से लाबरंग गार्डन को लॉनी तद पूख के लिए सुक्रित युजना को पूरा करने के लिए लगवग 53 राग की राशी ट्राइवल ड्वालमेट प्रोग्राम से उपलवत करवा दी गई है चस 647 क्रोड रपे की लागत से फिना सिंग भाहु देशिया मद्यम सिचाई उपर युजना को सची डिपार्टमेंट पंडिंग के लिए अनुशाशित किया गया है इसके निर्मान से 4025 हेक्टरियों का सीसीय उपलवध होगा तता इसके साथ ही एट पॉइंट 88 मेगवाट जल विदूत उतपाद नहोंगा इस परियोजना पर राज्जा सरकार द्वारा अपने संसादनों से लगवग 290 क्रो प्रोड प्रस्तावित है अधक्ष मोदे मांसुन आपदा के चलते परदेश में सड़कों तता पूलों के उब्यापक नुक्सान पहुंचा हमारी सरकार द्वारा बिना समय गवाए रात और पुनन मिमान कार्या शुरू किया गया तता बहुत ही कम समय में सभी मुख्य सड के ट्राफिक के लिए खोल दी गई छोटी सी अबदी में ठारा वैली वरीज एवं 27 रोबे जुलों की सहता से शती के सड़कों को भाल किया गया मैं इस सदन के माद्यम से ऐसे सभी चुनेवे जन प्रतिन निदियों तता सरकारी अधिकारियों एवं करमचारियों का जिनों को एक मजबूस सड़क नटबक की अवश्कता है पिछले लगवक 53 वर्ष के कारेकाल में परदेश में बहुत सी नई सड़के बनी तता हमके माद्यम से बहुत से गौन जुडे बरतमान में 40,703 किलो मीटर मोटर योग्या सड़के 34,55 किलो मीटर पक्की सड़के तता 2470 का है शेश बची बच्चायतों में से दस और पंचायतों को दोजार 24,25 में मोटर योग्या सड़क से जोड़ दिया जाएगा हमारी सरकार दुवारा परदानमंत्री ग्रामिट सड़क योजना 3 के अंतरगत 2683 किलो मेटर लंबी 254 सड़कों के लिए 2643 क्रोड रपे की सुक की अपग्रेडिशन होगी 350 किलो मेटर ने सड़कों का निर्माण 8 putन का निर्माण 15 बस्तियों को सड़कों से जोड़ा जाएगा इसी परकार परदानमंत्री ग्राम्सकियोजना के अंतरगर 825 किलो मेटर लंबी सड़के बिए 8 पन निर्मान किया जाएगा इसके अत्रिक परदानमंत्री ग्रामिर्ट सडक योजना वन एवन टू के अंतरगत एक सो पचास किलोमेटर लंबी सडकों में क्रोस ड्रेनेश की सुविदा परदान की जागी है। पर लेंट करने के लिए एक परस्ताफ के अंदर सरकार को भीजा जाएगा। इन में से रास्ट्य उच्राज मारिक पर प्रमुक खारया निमलिक थे। पचास क्रोड की लागत से विविन रास्टे उच मार्गों पर पुलों का निर्मान लगबाद दो जाल क्रोड पे की लागत से विविन का रिया। अगामी वर्ष के दोरां नवाड के मद्यम से आर आ इदियाप के अंतर गड्ड 25 किलमेटर नंबी ने सटके 305 किलमेटर सटकों पर क्रोस डेमेंज चार सुपचिस किलमेटर नंबी सटकों की टैरिंग तता 25 पुलों का निर्मान किया जाएगा। सेंटरल रोट्स इंफरस्ट्रेक्शनल फंड के अंतरगत निमल पांच सक्रीज सबकों का निर्मान कारिया दो जार चोबिस पच्चिस में पूरा किया जाएगा जिया मानिकलन सबक पर वर्षा से हुए नुक्सान का मरमत कारिया शापूर सुनता च्वाडी मारका उनियान ब्यास नदी पर टेरेस तता स्थाना को जुड़ने वाले पूल का निर्मान बागचल मेरे बढ़सर सड़का उनियान पुड़ोगा त्यूंडी में स्वान नदी पर पूल का निर्मान अधक्ष मौदे परियावन सरक्षन तदा लाकत को कम करने की दिरिश्टी से 2024 में 230 किलो मेटर लंबी सड़कों पर प्लास्टिक बेस्ट का इस्तेमाल किया जाएगा इसके अधिक उचाई वाली सड़कों पर कैल्शियम कोलोराइड और ब्राइन सिलूशन का प्रियोग किया जाएगा ताकि सर्दियों में इन सड़कों पर बरबना जम सके और संभावी दुर्गड़ना को टैरा जाना जा सके ये आगए आपके लेख से दर्द दर्द हो तो दवावी मुम्किन है दर्द हो तो दवावी मुम्किन है बेम की क्या दवा करे कोई आपको हर चीज का ब्याय मुलता है अदेक्ष मोदे परेवान सरक्षन अभी और डोनूगा ना अदेक्ष मोदे परेवान सरक्षन और लागत को कम करने लागत को कम दोजार चोवीस पच्चीज होए महारी सरकारद्वारा निमलित सडकों तता संबंदित निर्मान कारिये किये जाएंगे 860 किलो मेटर लंबी कुल सडकों का निर्मान 1060 किलो मेटर लंबी सडकों पर क्रॉस द्रेनेज 1075 किलो मेटर लंबी सडकों पर मैटलिंग एंटारिंग 57 पूलों का निर्मान 10 पंचाहतों के 40 गोंकों सडकों से जोड़ा जाना सड़कों पुलों के लिए कुल 4,317 क्रोड पे पस्तावीत है अधक्ष मोदे बजार की बदलती परस्तित्यों को देखते वे 2019 में अधिव सुचित द्योगी नवेश निक्ति में बदलाब करना आती है बश्चक है जिससे भावी निवेशकों को कम से कम समय में सभी सुकृतिया एक ही बिड़ों के मादियं से मिल जाए इससे निवेशक और अधिक निवेश करने के लिए परसाइट होंगे यवाओं को इस और परसाइट करने के लिए की अवशकता है इसके लिए मैं 2024 में एक नई स्ट्याटप निथी 2024 लाने की गोशना करता हूँ इस निती के अंतरगत इनोवेशन के लिए तता महलाओं को स्टार्टप वेंचर हितु विशेश परसान का प्रवदान किया जाएगा महलाओं द्वारा शुरू किये स्टार्टप को एक वर्ष के लिए अधिकतम 4 लाक रपेते की साहता दी जाएगी द्योग शेतर राज्जा के विकास में बहुत बड़ा योगदान देता है मेरी सरकार का प्रियास है इस शेतर को सर्वत्तम एको सिस्टम पर दान करना है पिछले साल की आवदा के दोरान मेरी सरकार द्वारा बड़े पेमाने पर भाली करने कार्या करने के लिए अवशक संसाधन जुटाने के अदेशा से लेक्टिसिटी ड्यूटी की दर बढ़ाई थी अब जब स्तिती में सुधार हुआ है मैं गोशना करता हूँ कि बड़ी वी लेक्टिसिटी उन वुगताँ द्वारा देन नहीं होगी जिने हमाचर पर देश द्योगी की निती दोजार उन्नी के परफदानों के अनुसार सुधारिया अबदी की सिम्वापती तक लेक्टिसिटी ड्यूटी का वुक्ताँ करने में छूट दी गी है अदक्स मौदे मैं पर देश में हो रहे हैं अबद खनन पर अंकुष लगाने के लिए हमारी सरकार द्वारा प्रभावी रूप से कई कदम उठाए है दर्श परस्टों से भी अधिक परानी परदेश की खनन निती में कुछ बदलाब किये जाने हैं वश्क है मैं गोशना करता हूँ कि परदेश में हमाचर परदेश माइन्स ये मिनरल्स पॉल सी दोजार चौबिस लाए जाएगी जिसके मुख्या देशिया अवैद खनन पर रोग तथा विग्यानिंग खनन के मादियों से परदेश के राजस में बिद्धी करना होगा परदेश के दोगिक शेत्रों में विविन कारनों से आग से होने वाली दुरमट्छनां से निप्टने के लिए अगनी शाम सेमाँ के लिए अलग मांदंट्रत्या किये जाने इन मानदंडों में द्योगिक शेत्रों में द्योगों की संख्या तता किसम के अधार पर केमिकल्स, बिजली तता अन्या कारणों से लगने वाली आग से निपडने के लिए अलग लग S.O.P. तता केमिकल प्रोटेक्शन सूर्ट, फॉर्म, कंपोर्ट टेंक, ड्राइ केमिकल पॉर्टर सहित, अन्याब कुर्नों और स्मंगरी का प्रवधान किया जाएगा। बद्दी ब्रोटी वाला नालागड द्योगिक शेत्र का पच्देश के संसादनों तता स्वरोजगार सुर्जन में बहुत बड़ा योगदान है। इस शेत्र में अवश्यक मूलूद, सु अब्दी द्योगिक शेत्र से जोड़ेगी। कि डीजल बसों को लेक्टिकल बसों से चरण बद करम में बदलने की गोशना के बाद अब तक एच्चाटीसी के बेड़े में 110 लेक्टिकल बसीज और 50 अलेक्टिकल टेक्सिज हो गई है। इसी प्रती बंता को आगे बढ़ाते हुए मैं गोशना करता हूँ कि 2024 में 327 अग कि अग्ता सुनिश्चित करने के लिए शुरुआती चरण में मानिय विधायकों को परतेग विधानसावा शेतर में पांच रूटों पर इवेस्ट चलाने के लिए प्राथ्थिमिक्ता मांगी गई है। राजीव गांदी स्रोजगार स्टार्ट अप यूजना के अंतरकाद 2024 में 40% उपदान पर इटैक्सी चलाने के लिए 10,000 पर मिट दिये जाएंगे। 10,000 जो डीजल इजन पट्रॉल वाली गाड़ियां उनको इटैक्सी चलाने के लिए 40% सब्सिडी पर इटैक्सी दिये जाएंगे। मैं गोशना करता हूँ कि 2024 में बन विवाद, HRTC, HPTDC, GAD के अलिजिवल वहान इवीकर में बदल दिये जाएंगे। धार्मिक स्टालों के लिए बसे चलाने हैतु परतम दर्शन स्रेवा का विस्तार किया जाएगा। परतम शर्म में श्री युद्याधान के दर्शन के लिए भविन स्तानों से बसे चलाई गई है। 2024 में कुछ अर्त्रिक संस्तानों में इस से भी इस बस सेवा को चलाया जाएगा। बर्श 2024 में बैंस, बहान, सक्रैप निती के अंतरकत परदेश में विकल सक्रैप, सक्रैपिंग सस्लिटी सेंटर्स की स्तापना की जाएगी जिससे परदेश के सभी 12 जिरो को इसकी सुविदा मिल सके। मैं गोशना करता हूँ कि 2024 में आटोमेटिड टेस्टिंग सेंटर के मादंग से सभी भानों की फिटनेस अनवारिया कर दी जाएगी ताकि भानों को फिट टिकलेर करने में मानवेया गलती ना हो। परवहन निमों की लंगना पाए जाने पर ऑनलाइन चलान के लिए विवागया अधिकारियों को ए चलान एंड ए प्योएस मेशीन उप्लवद करवाई जाएगी। में सहता मिलेगी। 272 क्रोड की लागत से नेचर पार्क मौल तथा बिजली महादब के बीच हाई विलीड अनियूटी मौडल पर एक 3.2 किलोमेटर लंबे रोपए का निर्मान कारिया अरहम किया जाएगा। इस रोपए पर होने वाले लाप का 50% अंच रज्जा सरकार को प्राप्त होगा। लगबग 54 क्रोड की लागत से निर्मित किये जारे बगला मुकी रोपए को हाली में आई आपदा के कान वारी नुक्सान हुआ था जिसके कान इसकी स्टेबलाइजेशन के लिए 5 क्रोड पे से अधिकी राशी व्याई की गीए है। मैं सहर्ष भुशना करता हूँ किसका निर्मान कारिया पूरा करके इसी वार्शी परदेश की जंता को समर्पित कर दिया जाएगा। हमारी सरकार परदेश के लोगों ततब रिटकों की सुविदा के लिए कालका से परमानु तक की ब्रोड गेज रेल लैन बिचाने के लिए बाहर सरकार से अंरोध करेगी। दस क्रोड वे ब्याय होने का अनुमान है। मानिवे सरवच नियाले अद्वारा वरकिंग प्लांस के अधार पर खैर की सिल्वी कल्चर फैलिंग की अनुमती परदान की गई है। इससे ना के बस्तानी लोगों के आए में ब्रिदी होगी बलकि उनको खैर के पेड़ कारने के बाद और अधिक पेड़ लगाने की प्रेड़ना भी मिलेगी। दोजार चोबिस पच्चिस में दस फोरस डिविजनों में लगवक तेरा जार खैर के पेड़ कारने की जो ना तियार की गई है। में ग्रीन हमाचल वायो डैवरस्टी पार्क नेचर पार्क्स लीवर साइड पार्क्स तापित के जाएंगे। इन पार्कों को एको फ्रेंडी मिटीरिस के प्योग से डिजाइन और विक्सित किया जाएगा। इस तश्चित के माद्यम से मक्स एट को भी भार किया जाएगा। अदेक्स मोदे मैं बनों से संबंदी सवी अपरेशनों को बीट लैबल पर सुनुचित करने के लिए परदेश की सवी दो हजार कासट फोरस्ट बीट में एक एक बन मिक्तिर नुक्त करने की घुजना करता हूँ। इसी के साथ मैं बन विवाग में फोरस्ट गार्स के सो रिक पदों को भरने की भी गोजना करता हूँ। बन विवाग के कुल 834 क्रोड रपे पर स्तावीत है। पर अनुसरंधान के लिए दो साल तक 76 बृति दी जाएगी। खाली में आई वारी वर्षा और जलवाईयों में इंद्रंतर आरे बिदलाव के द्रिस्टी करत दोजार चोविस पच्चिस से जिरास तर पर इंचिनोतियों से नुपने के लिए कार्या यूजना त्यार करने का काम अरहम किया जाएगा। पंचाइस तर पर जलवाईयों पर इवर्तन कार्या यूजना कार्यमिन की जाएगी। ये एक प्रोग्राम शुरू किया गया। परदेश में अवैय तता अंसैंटिविक माइनिंग को रोकने के दिश्चे से एक जी आईस बेस्ट आइप अरहम की जाएगी। जिसकी साहता से परदेश में होरी मानिंग गती वीडियों की रियल टाइम निग्रानी की जाएगी। परदेश में जियोग्राफिकल इंडिकेशन को बढ़ावा देने के लिए एक योजना आरम की जाएगी। जिसके माद्यम से कमर्शल प्रोडक्स की जी आई टैगिंग की जाएगी। ताकि उत्वादकों को रास्टे तरास्टे बजार में अपने उत्वादों को उचित मुल्या मिल सके। अधक्ष मोदे परदेश में गोर्नेंस को और पारदर्शी और परभावी बनाने के दिशा में मैं 2024 25 में के दरान निमन कदम उठाने की गोशना करता हूँ। परदेश में Artificial Intelligence के साथ डाटा एनिलिटिक्स की सहता से एविडेंस बेस नितिन दरान के लिए एक वरक फ्लान बनाकर इस दिशा में शुरुआत की जाएगी। और नाइन सेवा पोर्टल के माद्यम से पहले सेव पलब और नागरिक सेवाओं को और प्रभावी डंग से परदेश वासियों तक पहुंचने के लिए एक मोवाइल अप पर हम किया जाएगा। परदेश सक्षिवालया, निदेशालया, सबीडी सी, सबी कारेलया, और 200 त्रेपल फील्ड कारेलों में ई-ई-आफिस का सब्न करने के बाद इसके माद्यम से सबीकारेलों में E-सक्रिक然 की सुभिदा के साथ साथ E-डिस्पैच की सुभिदा भी परदान की जाएगी। CM dashboard को और प्रभावी बनाने के लिए विवागों को reporting management portal के साथ जोड़ा जाएगा ताकि विवागों से प्राप्त मिंतन जानकारी के अदार पर उचित समय पर उचित नीनिया ले सके मुख्या मंत्री सेवा संकलफ help line में artificial intelligence का प्रयोग किया जाएगा ताकि प्राप्त शक्यातों का कम से कम समय में निवारन हो सके गत वर्ष विक्सित कियेगे DBT portal को national DBT portal के साथ चोड़ा जाएगा जिससे दोनों portal की सुचना को साजा के जाए नमेश को द्वारा कियेगे 5G connectivity के लिए online वेदलों के साथ निप्टे आ रहे हैं तू राइट ओवे portal को अवर्ष चक्सन साथनों साइथ अपडेट किया जाएगा State Data Center की अपग्रेडिशन का कार्या गस 2024 तक पूरा कर लिया जाएगा इससे अप्लेट डेटा और अन्या सुचनाओं की स्रक्षा के लिए निमिन्तम पाई किये जाएगे हिम परिवार रिजिस्टर के सबल कारेवन के बाद वविन नागरिक सेवाओं को इसके साथ एकी किरित किया जाएगा ताकि परदेश बास्यों को वविन सेवाओं का लाब कम से कम समय मिल सके एक सुच अधैक्ष मौदे दोजार चोबिस पच्ची से मेग जवामंदी के अंतरकत कोई भी नागरिक किसी भी समय जमीन से समंदित रिकोर्ड की प्रतियां डाउनलेड कर सकेगा इस पोर्टल पर यूपी आई डेविड कार्ड क्रेडिट कार्ड ये दिया दिके माद्यम से सुखल सुल्क भुकतान की सुविदा भी उपलावत करवाई जाएगी बेग चार्ज के अंतरकत किसान क्रेडिट कार्ड रिन रेने के लिए सभी प्रक्रिया ओनलाइन पूरी करने का प्रफदान किया जाएगा इसके माद्यम से बैंको अथवा बितिया संस्तानों तता तिसील कारों ने में बार बार चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे सभी अपचार रिकायता हैं इसी एकिकरित मोडियल के माद्यम से पूरी करके बहुत कंग समय में रिन्स फक्रित किया जाएगा संपत्ती पंजी करन पक्रिया को और सब्स बनाने के देशे से स्टैंप ड्यूटी पंजी करन शुरक तता अन्या परवारों को ऑनलाइन बुक्तान में पंजी करन मोड्यूल के माद्यम से अरम किया जाएगा इसी तरह मेग म्यूटिशन म्यूडूल क्योप्योग से ओनल्यान म्यूटिशन की सुगदा भी परदान की जाएगी बहुत से बूल अबलेखों का वर्णन कथी शब्दों में अपलबता है इन बूल अबलेखों का अनुबाद सविधान के अनुसुची आर्ट में सुची बद्विविनी भाशों में करवाने का कार्या शिगर कुया जाएगा अदक्ष मोदे मेरे द्वारा पिछले बज़न में अत्रिक गोशित अत्रिक संशादन जुटाने के अपाएं के अनुकरम में मैं निमन गोशनाएं करता हूँ करदाताओं की सुच्धाओं के लिए बैठ तता अन्यकरों के भुखतान के लिए दोजार चोविस पच्चिस में एक मॉबाइल आप की सुरुआत की जाएगी इस एप के मादिम से करदाता ऑनलाइन कर भुखतान कर संगे परदेश में स्तीक महत्तपूर नद्योगी एवं विपारिक केंद्रपूर भुमिन करदाताओं से फीड़ बैक लेने तता उन्हें पेश आने आरे इस मस्याँ की जानकारी लेने के अदेश्य से करदाता संबा अभियान अरम किया जाएगा इससे परदेश की कर एवं आपकारी पर नाली को और सर्वल तता पारदर्शी बनाने में सहता मिलेगी अद्यक्ष महदे दोजार चोविस पच्चिस में पचास क्रोड की लागस से शेहरी शेत्र मस्तित पुलिस स्टेशनों के परंगन परंग की नहीं की यह है मैं पुलिस कर्मियों की बरतमान में दी जारी 210 रुपे की डाइट मनी को लगवग 5 कुरां बढ़ा कर एक जार रुपया करने की साष्ट कोशना करता हूँ इस परकार पुलिस कर्मियों को लगवग 9000 से अधिक प्रतिवर्ष लाब होगा इससे लगवग 18000 पुलिस कर्मी लावंधी भी तोंगे इससे 16 क्रोड पे प्रतिवर्ष अधिक ब्याय होगा क्योंकि पुलिस वाले हर दिन आते थे कि उन्हें साथ रफे डाइट बनी मनती है हमने पांच गुना बढ़ा दी अगले पांच वर्षों में प्रदेश की एक प्रतिशत जनता को सिवल डिफेंस स्कीम के इंतकत लाया जाएगा या पहल प्राकृति आपदा किस्तिती में आपदा रायत कारों में बहुत सैक सिद्ध होगी अगनी शमन से संबंदित N.O.C. देने तता उसे विड्रो करने के परकिया में पारदश्टा लाने के अधेशा से हमाचल परदेश फायर फाइटिंग सर्विस रूल अधिसूचित किये जाएंगे मैं दोजार चोविस पच्चिस में कांगडा के चंगर बडो में सब फायर स्टेशन मंडी के कोटली में तदा लट बढ़ोर में फायर फोस्ट खोलने तदा ठ्योकस्ति फायर फोस्ट को सब फायर स्टेशन में उन्यन करने की गोशना करता हूं इसके अत्रिक निर्मंड, कुन्यार, उबादेश, कोटकाई, छोटा बंगाल तदा कांगडा के चुवार गाटी में अगनी शमनिकाईयां कोलने की भी मैं गोशना करता हूं परदेश के युवाओं को खेलों में बढ़चर कर भाग लेने के लिए प्रोसाइट करने के देशा से दोजार चोविस पच्चिस में एक नई खेल निती लाए जाएगी इसके अंतरगत मैं सहर्ष निमन गोशना करता हूं अलंपिक खेलों में व्यक्ति गत्स बर्दा में स्वर्ण पदक प्राप्त करने पर पुर्सकर राशी को तीन क्रोड रुपे से बढ़ा कर पांच क्रोड रुपया रजज़त पदक के लिए दो क्रोड रुपे से बढ़ा कर तीन क्रोड रुपया ततक कांसे पदक के लिए एक क्रोड से बढ़ा कर दो क्रोड रुपया किया जाएगा एशन खेलों में व्यक्ति का स्वर्दा में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाले पर पुर्शकार राशी को 50 लाग रुपे से बढ़ाकर जो इशन खीलों में 50 लाग रुपे से बढ़ाकर 4 रुपया जजएत पदख के लिए 30 लाँ रुपे से बढ़ाकर commercial 500.5 कुरूर रुपया तदक 80 क के लिए 20 लाक रुपे से बढ़ाकर 1.5 करोड रुपया करने की कोश्चना करता है Commonwealth खेलों में व्यक्तिकस परदा में स्मर्ण पदक प्राप्त करने पर पुरुसकार राशी को 50 लाख रुपे से बढ़ा कर 3 करोड रुपया रज़त पदक के लिए 3 लाख रुपे से बढ़ा कर 2 करोड रुपया तता कांसे अपदक के लिए 20 लाग रुपे से बढ़ा कर एक रोड रुपे किया जानेगा टीम्स परदाओं में बचेता हमाचली खराडी को परपदक के अधार पर उप्रोग पुरुसका राशी में से परतेक खराडी को परती निदीतव के अनुपाद में बराबर राशी दी जाएगी जैसे कि हमारी बेटियां भी एशिन खेल के आई उसमें तीन बेटियां या चार बेटियां हमारी स्लैक्टो कर जाती है तो अनुपाद के इन साथ से दो बेटियां बाहर की होती है तो उनको ये राशी जो एशियर खेल की कुष्टी में जित कराएगी उसी अनुपाद के पर इसी बर्ष इन खेड के जो हमारे एशन गेमस में चाहे कॉमने वेल्थ केम में जितका है उनको इसी बर्ष उपलव्द घुरुआ दिजाएगे राज्जा से बाहर हमारे बच्चे कई बार राज्जा से बाहर जाते हैं राज्जा से बाहर 200 किलोमेटर की दूरी तक खेल्स परदाओं में भाग लेने वाले जो गौर्णमेंट स्कूल और हमारे स्कूलों के बच्चे हैं कॉलिज के बच्चे हैं बाहर जाते हैं, हम जब जाते थे, छोटे होते तो हम भी देखते थे, तो भाग लेने के लिए खलाडियों को एसी थी टायर कराया दिया जाएगा, तता 200 किलोमेटर से अधिक, यानि कि दिल्ली से अधिक दूरी के स्तानों पर जाना है, तो 200 किलोमेटर से अधिक दूरी के स् फेर दिया जाएगा सरकारी विवागों में उत्किस्ट खिलाडियों को विविन पदों पर तीन प्रतिशर खेल कोटा के अंतर का सम्नित बर्तमान तरतालीस खेलों की संख्या को बढ़ाया जाएगा मैं जो हमाचल परदेव में स्कूल गेम्स होती है कॉलिज गेम्स होती है इंटर उनिवस्टी होती है इंटर कॉलिज होती है इस सपरकार की इंटर गेम्स होती है इस सपरकार की खेलों में डायट मनी बहुत कम बिलती है मैं विविन स्थान की प्रतिसवर्दा के लिए खिलाडियों को दी जाने वाली डाइट मनी में बडोतरी करने के बाद निमन की गोशना करता हूँ पारांबित शिक्षास्तर के खलाडियों को परदेश में होने वाली खेलों में भाग लेने पर जब वो जोनल में जाते हैं प्रेमिस कुर के डाइसो रुपया प्रती दिन दिये जाएंगे अन्या सभी खलाडियों को परदेश में होने वाली खेलों में भाग लेने पर 400 रुपया प्रती दिन दिये जाएंगे को उप्रूगत के अनुसा 2500 रुपया मिलते हैं तथा उनकी डाइट मनी को 400 रुपया की डाइट मनी दी जाएगी अज्यक्ष मोरे मैं 2024 में निमन खेल परिस्टरों के निर्मान कार्या अरम करने की गोशना करता हूँ हमीरपुर में अधनिक सुविदाओं से युक्त एक इंडोर स्टेडियम का निर्मान उन्ना के पजाओं में इंडोर स्टेडियम का निर्मान रैंग में स्विदिंग पूल सुविदा के साथ इंडोर स्टेडियम का निर्मान देरा में स्विदिंग पूल सुविदा के साथ इंडोर स्टेडियम का निर्मान क्रेडी नदान में इंडोर वहुदिशया खेल परिसर का निर्मान कुसुंटी में इंडोर भाउदिश्या खेल परिसर का निर्माण जैसिकपूर में इंडोर भाउदिश्या खेल परिसर का निर्माण डली पाइपास में इंडोर भाउदिश्या खेल परिसर का निर्माण सब जगा करेंगे अभी तो सभी सभी जगा करेंगे अद्यक्ष मौदे हमाचरपरदेश को फिल्म की शूटिंग के लिए एक फेवरेट डेस्टिनेशन बनाने के अदेश्या से दो जार चोवीस पच्चिस से माचरपरदेश फिल्म पॉलसी दो जार चोवीस का कारेंवन किया जाएगा इसके तहट रजिस्टर पर एक फिल्म डोल्मेंट कॉंसिल का गठन किया जाएगा तता सूचना एवन जनसर्पर विवाग में फिल्म फैसिलियेशन सेल्प की भावी रूप से भविन वेब चैनल्स, न्यूज वेब साइट्स, शोशल मीडिया इंश्मिन्स के माद्यम से परसारित, एवन परचारित करने के लिए डीजिटल मीडिया पॉलसी डो जार चोबिस का कारेमान किया जाएगा। सरकारी कारेकरमों, तता कारेकरमों से समबती सुचना को हिम सुचना कोष्ट डेटा एप के माद्यम से संकलित किया जाएगा जिसकी की परकाशन के लिए तता प्रेस में देने योगे सुचना को तुरूंत ही प्राप करके प्रेस नोटा था लेग प्रिंट किया जा सके अध् सरकार यूद तता शांती के समय में परदेश के लगवग तीन लाग भूतबुर्व सैनिकों सेवा रत सैनिकों यूद विद्वां एवं शोर्या पुर्सकार बजेतों द्वारा की गई सेवा तता उनके बलिदान के लिए उनकी सिदाय वरिनी रहेगी मैं गोशना करता हूँ कि साट बर्ष से अधिक आयू के ऐसे भूचबुर्व सैनिकों जिनकों और कोई पेंशन नहीं मिलती है को मिलने वाली आर्थिक सहता की राशी को तीन हजार पे से बढ़ा कर पांच हजार पे प्रतिमास कर दिया जाएगा हमारी सरकार 2024 में सुनिश्चित करेगी कि विवागों में पूरव सैनिकों के लिए आराक्षिक 15% पदों को परात्मिकता कैदार पर भरा जाए अधाक्ष मोदे मेरे पिछले बजट में गोशित प्रात्मिक क्रिशी सहकारी सेवाओं की किम्प्यूटराइजेशन के अनकुरम में इन यह सरकारी बैंकों सहकारितिया विवाग तता रास्टिया डाटा बेस से जोड़ने का कारिया प्रग्रिति पर है तता इसे 23 समय सीमा दो जास्ताइस तक पूरा कर लिया जाएगा इस दिशा में आगे बढ़ते हुए सभी सहकारी सबाओं का ओन लाइन पंजी करन किया जा रहा है परदेश के भविन विवागों में कारेयरत पैरा वरकर्स कई विकास योजनों के कारेयमन में एहम भूमी का निवारे है इन इनी अंगनवारी कारे करता को चार स्वर रुपे की बढ़तरी के साथ अब सथ हजार पै मिलेंगे आंगनवाडी साइका को प्रति मां 300 रुपे की बढ़ोतरी के साथ अब 500 रुपे प्रति मां मांदे मिलेगा आशा वर्कर को 300 रुपे की बढ़ोतरी के साथ 500 रुपे प्रति मां मांदे मिलेगा सितलाई ध्यापकों के मांदन में 500 रुपे बढ़ोतरी की जाएगी मिडे मील वरकस को 500 रपे ब्रोत्री के साथ 4500 रपे प्रति मा मिलेंगे वाटर कैरियर शिक्षा विवाग को 600 रपे ब्रोत्री के साथ 5000 रपे प्रति मा मिलेंगे जल रक्षक को 300 रपे ब्रोत्री के साथ 500 रपे प्रति मा मिलेंगे जल शक्ती व्याग के मल्टी पर वरकस को 600 रपे बरोत्री के साथ 5000 परतिमा मिलेंगे पैरा फीटर तदा पंप अपरेटर को 300 रपे बरोत्री के साथ 300 रपे बरोत्री के साथ 5000 परतिमा मिलेंगे पंचायच चोकीदार को 1000 रपे की बरोत्री के साथ 8000 परतिमा मिलेंगे राजस्व चोकिदार को 300 रपे ब्रोत्री के साथ 58 सो रपे प्रतिमा मिलेगा राजस्व लंबरदार को 500 रपे ब्रोत्री के साथ 42 सो रपे प्रतिमा मिलेंगे SMC धापों के मान देरे में 1900 पे प्रतिमा ब्रोत्री की जाएगी RT टीचर को 1900 पे प्रतिमा ब्रोत्री की जाएगी S.P.O.S को 500 पे प्रतिमा ब्रोत्री की जाएगी परते एक वर्ष की भांती माननी बधायकों के साथ हुई बैटकों के दौरान सामने आए सुजाबों के दार पर मैं निमन गोशनाएं करता हूँ पानी भी देता हूँ बलानी की मिटिंग नहीं शेयर सैटनी बैटरे इस स्पीश में न तुम्हारा क्या है तुम्हारा क्या है तुम्हे तो सिर्फ ग्यान देना है हमारी सोचों हमें हम्तान देना है प्रदेख वर्ष की भांती मानने हैं विधायकों के साथ हुई बैठकों के दरान सामने हैं सुजाबों के दार पर मैं नीमन गोशनाए करता हूं शिम्हा विधांसवा चुनाबी शेतर शहरी शेतर होने के कारण नवाड के आराई डीव के अंतरगत विधायक प्रात्मिक्ता योजनाओं की सुक्रीति हो तु पातर नहीं है यही समस्या ध्रमशाला मंडी सोलन तथा पालंपूर नगर निगों में पढ़ने वाले विधांसवा चुनाब शेतरों में भी आने वाली है मैं इन पाल्चो शेहरी विधांसवा चुनाब शेतरों के लिए नैशनल हौसिंग बैंक के माद्यम से अर्बन इंफरस्ट्रक्चर ड्वर्लमन फंड के अंतरगत इन शेहरी शेतरों की विधायक प्रात्मिक्ता योजनाओं को सुक्रीत करने की गोशना करता हूँ मालब जो नगर निगम के दारे में शिम्ला में तो काफी सालों से कोई इंफरस्ट्रक्चर के प्रुजर्ट का पैसल नहीं मिलता था पर चार और नगर निगम बनके उनके दारा भी इंफरस्ट्रक्चर के दारे में नहीं आते थे तो हम उनकी जो इंफरस्ट्रक्चर जो ह में मैं वित्या वर्ष दो जार चोविस पच्चिस से बधायक प्रात्मिक्ताओं के स्वरूब में भी परिवर्टन करने की गूशना करता हूँ अब मान्य विधायको द्वारा सडको पुलो पेजल योजनाएं अथ्वा लगवी संचाई योजनाओं की तीन वास्त्मिक नई स्किमों की प्रात्मिक्ताओं दी जाएगी पांचमी परात्मिक्ता HRTC के बत्मान रूट पर लक्टिकल बस चलाने तथा वश्चक चार्जिंग स्टेशन से संबंदित होगी ओवर हेड बीजली की तारों तथा अधूरे मुख्यमंत्री लोक भवनों का निर्मान कार्या पूर्या करने के लिए बिधायक शेत्र विकास निदी योजना के अंतकर पर अवधान कर दिया गया है इसके अतरिक्त मुख्यमंत्री आवास योजना के दिशान निदेश के अनुरू यदि मानने अवधायक किसीवी श्रेडी के लावार्थी के आवास बनाने के लिए अनुशन्शा करना चाहे तो वो इस निदी से कर पाएंगे इसी के साथ वधायक प्राग मिक्ता के वित्या पोशन के बर्तमान सिमा को 20 क्रोड रपे बढ़ा कर 175 क्रोड रपे से 195 क्रोड रपे करने की नहीं गशना चाहिए परदेश को हरित विकास के रास्ते पर आगे बढ़ाने के लिए 20 क्रोड रपे की बड़ी विराशी में से प्राथ मिक्ताएं अलेक्टिकल बसी चलाने तथा चार्जिंग स्टेशन से संबंदित होगी बड़ायक इच्छा निदी को तेरा लाक रपे से कम करकर मैं खतम करने की गोशना करते बड़ायक इच्छा निदी को तेरा लाक रपे से बढ़ा कर चोदा लाक रपे प्रति विधान सवा शेत्र कर दिया जाएगा बड़ायक शेत्र विकास निदी के अंतरगर प्रति विधान सवा शेत्र राशी को दो क्रोड से गठा कर अच्छा नहीं गलत पड़ रहे हैं दो क्रोड दस लाक रपे से बढ़ा कर दो क्रोड बिस लाक रपे कर दिया जाएगा अधैक्ष मोदे पुंजी गत कारे को शुरू करने के लिए जन परतिनीजियों के पास बहुत अधिक मांग रहती है पुंजी गत कारे को शुरू करने के लिए जन परतिनीजियों के पास बहुत अधिक मांग रहते हैं जो कि उपलब बितिया संसादनों से कहीं अधिक है इस परक्रिया में हर साल नए कारे शुरू होते हैं जबकि पहले से हैं चल रहे कारे संसादनों की कमी के कान डुक जाते हैं सभी निर्वाचित परतिन दीदियों से मेरी इस बास से सहमत होंगे कि चल रहे अधुरे कारे को प्रात्मिक्ता देने की जूरत है मैं गुशना कर रहा हूं कि चल रहे कारे को पूरा करने के लिए दोजाट चौविस पच्चिस में कम से कम एक हजार क्रोड रुपया खर्च किया जाएगा और उन कारे पर जोड़ दिया जाएगा जो पूरा होने के करीब है राज्जन के इतियास में यह पहली बार हो हुआ है कि चल रहे कारे को पूरा करने को मतब दिया जाएगा कोई एक रोड कर रुपY के से फसआए को पचास लाक रुपे के से फस लाक यह नहीं को वानिये है कोई दो करोड पांच करोड है fatto है अदेच मोदे हमारी सरकार परदेश के विकास में सरकारी करमचारी और पेंशनर्स की मत्तपून योगदान को समस्ती है उनके बड़े वेतन के एरियस के भुकतान के लिए हमारी सरकार स्वेधन शील है करमचारी वे पैंशनर्स बहनों और भाईों को भी complaint सरकार को पराणी सरकार से मिली विकट वितियस तितिति की जानकारी जितने भी सरकारी करमचारी है रोजग जाते राधिकारी है पैंशन बोगी है 1 आर्थिक स्तिति की उनको जानकारी है दश्कों से माचल सरकार पंजाब सरकार के बेतनमानों का अनुसरन करती आई है अभी तक पंजाब सरकार दोरा अपने करमचारी और पैंशनर्स के एरियर का बुक्तान नहीं किया गया है कटिन भितियस सित्तिती के बावजूद मैं निमलित गोशना करता हूँ सभी करमचारी और पैंशनर्स के बेतन तदा पैंशनर्स से संबंदित एरियर्यस का बुक्तान चरण बर धंग से एक मार्च दो जार चोविश से शुरू कर दिया जाएगा एक जनबरी दो जार सोला से कतिस दिसंबर दो जार इकी के बीच रिटैर हुए करमचारीों की लीव एनकैश्मेंट और ग्रेचुटी से संबंदित एरियर्यस का बुक्तान चरण बर धंग से एक मार्च जो दस दिन बाद खतम हो रहा है 2024 से शुरू कर दिया जाएगा मैं यहाभी घुशना करता हूँ कि एक अपरेल 2024 से चार प्रतिशत के दग की दर से महंगाई बत्ते की किश्च जारी कर दी जाएगी इस पर लगवर 580 करोड पर प्रतिवर्ष ब्याएग किये जाएगे प्रदेश के करमचारी अभी तक अपने सेवाकाल के अंत में केवल एक वार आल इंडिया लीव ट्रेवल कंशेशन ले सकते थे मलब 30 साल नोकरी कर ली 25 साल नोकरी कर ली 40 साल नोकरी कर ली एक यवार लटी सी की सुविदा मिलती थी मिलती थी मुझे यह गोशना करते हुए परसंता हो रही है कि एक एपरेल दो जार 24 के बाद परदेश के करमचारी अपने सेवाकाल में कम से कम दो बार लटी सी की सुविदा ले पाएंगे ध्याडी जारों को 25 रपे बढ़ोतीरी के साथ 400 रुपया प्रती दिन ध्याडी मिलेगे आउट्सोर्स करमचारीयों को अब नियूंतम 12,000 प्रती मा मिलेंगे पंचायत बैटनरी एस्टेंट को मिलने वाले 7,000 प्रती मा को बढ़ा कर 7,500 रुपया किया जाएगा हमारी सरकार का दृड बिश्वास है कि करमचारीयों के सेहोग से परदेश की वित्यस्तिती में सिगर ही सुधार लाय जाएगा ये हमारे जो हमने राजस्सथ प्राप्त किया है उसको बांटा है एक साल में जो विवस्ता परिवर्तन किया उसके इसाब से हम ये जो हमें अधिक राजस्वाया वो हम करमचारी प्रदेश की किसाद महलाओं युवाओं सब को बांट रहे हैं अब मैं 2023 के स्रेशो अनमानों पर आता हूं बRS 2023 के स्रेशो अनमानों के इसाद कुल राजस्वा परातियां 40,440 करोड रपे हैं 5,485 करोड रपे का राजस्व डेफिसित अनमानित है अधक्ष मोदे में वर्ष दोजार चोबिस पच्चिस के लिए अठावण हजार चारसो चुतालीस क्रोड रुपे का बजट प्रस्तुत कर रहा हूँ वर्ष दोजार चोबिस पच्चिस में राजस्व परापतियं 42,153 क्रोड रहने का अनुमान है तता कुल राजस्व व्याए 40,667 क्रोड रुपे अनुमानित है इस परकाल कुल राजस्व घटा गाटा 4,514 क्रोड रुपे अनुमानित है राजकी उकोषिय गाटा 10,7884 क्रोड रुपे अनुमानित है जो कि परदेश के सकल ग्रेलूत बाद का 4.75 प्रतिशत है 2024-25 के बजट के नुसार प्रतिश सो रपे बियाए में से बेतन पर 25 रपे पैंचन पर 17 रपे बियाज अदाइगी पर 11 रपे रिन अदाइगी पर 9 रपे 12 संस्तानों के लिए गरांट पर 10 रपे जबकि 26-26 रपे पुंजी गत कारें उन से अन्य गतिवियों पर प्याई किये जाएंगे अगले वर्ष के बजट का पुरण विवरन इस मानिय सदन में प्रस्तित किये जा रहे हैं बिस्तित बजट प्रदस्तावेजों में उपलवद है इसके लावा एफरम बीम स्टेट्मेंट भी बजट के साथ प्रस्तित की जा रही है अदैक्ष मौदे इस बजट अदिवाशन के मुक्या बिंदू अनुवद में दशाए गया है अदैक्ष मौदे इसी के साथ मैं यहाँ बजट माने सदन के अनुवदन के लिए प्रस्तित करता हूँ धन्यावाद मुक्या बिंदू तु क्या हूँ धन्यावाद जाएंगे तता उत्पाद को सरकार द्वारा ही ख्री लिया जाएगा हम चरनवद तरीके से किसान परिवारों को दूसरे एक निश्ची ताय अरजित करने में सक्षम बनाने के लक्षे की और बढ़ रहे हैं ताकि हम चुनाब से पूरे ताकि हम चुनाब से पूरव कियेगे वादों को पूरा कर सके दोजार चुवईस पच्चिस में इस पर लगवग एक सो पचास क्रोड़ पे की अतिक प्राशी ब्याए की जाएगी जिस से इस विवस्ता को त्यार करने में साहता मिलेगी हमाचल परदेश मिलक फेडरेशन दूत उतपादन सुसाइटियों द्वारा लीग सुसाइटियों से एगरी कल्चर प्रोड्यूस मार्किट कुमिट्टी द्वारा लीगी मार्किट फीस रिवर्स करने में बहुत समय लग जाता है इससे इन सुसाइटियों का बहुत सारा पैसा कमिट्टी के पास काभी समय तक पढ़ा रहता है मैं गोशना करता हूँ कि एक अपरेल दो जार चोबिस से दुगद उतपादन सुसाइटियों से एपी एमसी द्वारा ली जाना वाली फीस माफ की जाएगी इस से इन सुसाइटियों को कुरूरों रुपे का लाग पहुंचेगा मेरा लक्षया किसानों और पशुपालकों को ना केबल दूद उतपाद को कोस्ट बेस प्राइस मिले बलकि क्वालिटी बॉनस भी मिले इसी लक्षय की प्राप्ति के लिए मेरी सरकार निश्चित समय अब्दी को ध्यान में रखकर कार्याद कर रही है यह सरकार एवं पशुपालकों के सुक परियाद से संबब हो पाएगा परदेश के युवाओं में पशुपालन से संबंदित कोशल के विकास निगम के माद्यां से ने कोशल परशिक्षन कारेकरम शुरू किये जाएंगे हिम गंगा योजना के अंतरकत में बर्श दो जार चोविस परचिस के दुरान कांगणा के ढगवार में 1.5 लाक लिटर पर दे की शमता वाले फुली ओटोमेटिड मिलक और मिलक प्रोडक्स प्लांट की स्तापना की घोशना करता हूँ इस प्लांट के लिए इस प्लांट के लिए भुमी उपलॉप्त करवा दी गई है तता इसकी शमता को बाद में बढ़ा कर तीन लाक लीटर पर डे कर दिया जाएगा इस प्लांट पे अत्यादिनीक तक्नीक से दूद का पॉडर बनाया जाएगा जिससे की मांग से अधिक दूद को लंबे समय तक प्रिजर्व करके रखा जा सके इसके अत्रिक धाई, खोया, घी, आइस्क्रीम, फ्लेवर्ड मिल्क, प्रोसेस्ट मिल्क चीज तता अन्यात बाद त्यार किया जाएंगे इसके साथ ही यहां UHT, अल्टरा हीट टेकनोलजी से पैकिंग की सुविदा भी उबलब्द होगी दत नगर मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट में 50,000 LPD की शमता का एक अत्रिक सेंतर चालू कर दिया जाएगा तता बरतमान में, भविन जिलों में काम कर रहे, दूद सेंतरों के निमिनी करण को प्राथमिक्ता दी जाएगे उन्ना तता हमीरपुर में भी आदुनिक तक्नीक से मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट स्ताविक किये जाएगे जिन पर लगबग 50 क्रोड पे व्याय किये जाएगे स्थानिय मुआओं को किसानों को कुलेक्शन सेंटर से मिलक प्रोसेसिंग प्लांट तक दूद ले जाने के लिए 50% उपदान पर 200 रेफ्रिजेटर मिलक बैंस उपलब करवाई जाएगी जब दूद की पैदाबार बढ़ेगी तो किसान कहां छोड़ेगा उसके लिए उन्हें जो रेफ्रिजेटर बैं होती है मिलक प्रोसेसिंग के लिए वो 50% पर उपलब करवाई जाएगी पशू पालकों को उत्तम नसल के पशू उपलब करवाने के देश्य से मैं सोलं जिले के दाड़ना घाड में कृत्रिम गर्माधान पर्शिक्षन के इंदर की स्तापना करने की गोशना करता हूँ जिसकी सहता से कृत्रिम गर्माधान पर्शिक्षन की सुविदा उपलब करवाई जाएगी विशेशग्या 25 किसकाओं द्वारा गंबीर पशू रोगों की सुविदा उपलब करवाने के लिए 44 मोबाइल बेटनरी बेंस कराएपर ली गी है या सेवा वर्श 2024 में पूरन रूप से अरम कर दी जाएगी परतेग बेन में एक बेटनरी डॉक्टर तथा एक फर्मसिस्ट तनात होगा पशू पालब परदेश में कहीं से कहीं से भी टॉल फ्री फोन नंबर 1962 पर कॉल करके पशू के उपचार की सुविधा या पशू पालन से संबंदित अन्या जानकारी राप्ट कर सकेंगे राष्टिया गोकूल मुशन के तहत उन्ना जिला के बसाल में डैनमार्क के तकनीकी सेहोग से 44 क्रोड की लागत से एक उत्कृष्टता के अंदर स्ताफित किया जाएगा इसके लिए अवश्यक भूमी पशुपालन विवाग के नाम पर हस्तांतरित का हो चुकी है बदलते समय में पशुपालन विवाग के संगाठनात्मक धांचे के पुनल गठन एवं पुनल सरचना की भी अवश्यक्ता है अता विवागे योजनाओं के युक्तिकरण एवं विवागे धांचे के पुनल गठन के लिए एक विस्तरित योजना बनाई जाएगी जिसके लिए एक विशेशिक्य स्मीती बनाई जाएगी मिलक फेडरेशन के माद्यम से नैशनल डैरी प्लान टू के अंतरगर परदेश में दूद की उत्पादिक्ता को बढ़ाने के लिए एक बिस्त्रित कारिया यूजना त्यार करके उसको इंप्लिमेंट किया जाएगा हमाचल परदेश बेडबकरी पालकों का भी परदेश है परदेश में आठ लाग भेडे तथा ग्यारा लाग बकरियां है बेडबकरियों के लिए FMD वैक्सिन बी वार्मिंग द्वाईयां तथा अन्या द्वाईयों के लिए अलग से कोई प्राबदान नहीं है इसके लिए बाहर सरकार दोरा भी कोई प्राबदान नहीं किया गया है बेडबकरी पालकों की अन्या बड़ी समस्याओं में डिपिंग ड्रेंचिंग की विवस्ता में सुधार उन कुटाई की विवस्ता में सुधार उनके परंपरागरत चरानों तदा रास्तों का समाब्ध होना बेड़ बकरी की उनके बिपार में अंतर रस्टे बिपार में आए बदलाब के कारण उनके ख्रीद मुल्लिया में भारी ग्राबट आई है मैं परदेश में बेड़ बकरियों के लिए FMD वेक्सिनेशन शुरू करने तदा उन की अन्य समस्यों के निदान के लिए एक नई योजना बेड़ बकरी पालक प्रोसान योजना अरम करने की घोशना करता हूँ इस योजना पर दस करोड़ रुपे की अत्रिक धंड़ाशी दी जाएगी जनक जी नियाज परदेश में बढ़ते हुए बे सारा पश्यों की समस्या के निदान के लिए एक स्टेट लेवल टाक्स पोर्स का गठन किया जाएगा जो के तीन मां के भीतर इन पश्यों को किसानों तथा स्टाने समदाओं से प्रामर्श के बाद समीब के गोवारनों तथा गोशालों में रखने के लिए दिशा निदेश दी जाएगे इसी के साथ गोवेरनों और तथा गोशालों के निर्माण तथा रख्रख्वाव से संबंदित सुझा भी दिये जाएंगे मैं निजी गोवसंदों में अश्रित गोवश के लिए दिये जाने वाले अनुदान साथ सो रपे प्रती गोवश प्रती महां से बढ़ा कर एक हजार दो सुर रपेया करने की साहर शगुसना करता है जो मैं निजी संस्तान गोवशाला चलाते हैं उनके लिए हमने बारस सुर रपेया पर गाह या कोई सी पश्यूका कर दिया है क्रिशी शेक्तर के ले कुल पांसो ब्यासी क्रोड रुपे पस्तावीत है अध्यक्ष मोदे मैं हमाचल परदेश की आर्थकी में परदेश के बागवानों का एक बड़ा योगदान रहा है बागवानों की आय में वरिद्धी हमारी सरकार की प्राथमिक्ताउं से में से एक है मैं दोजार चोबिस पच्चिस के दौरान बागवानी शेतर में तिन सो क्रोड रुपे की लाग़ से निमन विकास कारिया पूरे करने की गोजना करता हूँ 75 लगू संचाई योजनाओं का निर्मान लगवग 1200 हेक्टेर शेतर में सब ट्रोपिकल फोलों के हाई डेंसिटी विक्षों का रोपन कारिया किया जाएगा जिससे 80,000 किशक स्मों में के लगवग 6,500 किसान परिवार लावाननी भी तोंगे 12 क्रोड की लागत से एक बागवानी उत्करिष्टरता के अंदर की स्तापना की की जाएगी जो कि गुनवत्ता, कोशल, परियाटन तथा बिजार संबंदित सभी अविश्कताओं के लिए वन स्टॉप रिसोर्स सेंटर के रोम में कारिया करेगा राज्जा के सब ट्रोपिकल शित्रों में दो अत्याधुनिक फ्रूट प्रोसेसिंग यूनिर्स तावित किये जाएगे पांच क्रोड क्रोड की लागत से अमरूद, निम्बू तथा अन्या सब ट्रोपिकल फुलों की बढ़ावा देने के लिए मडलेटरीज, बड़ वूड बैंक्स के लिए कोरडेंशन ब्लॉक की स्थापना की जाएगी भागवान बाईयों के साथ चर्चा के बाद मैं घुचना करता हूँ 2024 के सेफ सीजन से, जो अगला सेफ सीजन होगा, यूनिवर्सल कार्टन का परियोग आरहम कर दिया जाएगा इस दिशा में अवशक दिशा नर्देश त्यार करने है तूद, सचिव क्रिशी की देख्षता में दिसंबर 2023 में एक कमेटी का कठन किया जा चुका है परदेश में हाई रिटन फ्रूट जैसे की ड्रेगन फ्रूट, अवशक दिशा नर्देश त्यार किये जाएंगे इससे परदेश के किसानों की आए में शिगर एवं निश्चित अब वरिद्धी होगी अड़क्स मोदे परदेश में प्रेटकों के बढ़ते हुए रुजान को देखते हुए होटी कल्चर टूरिजम को बढ़ावा देने की अवशकता है परदेश में स्तित बड़े बाग तदा बागों के सुमो को गरामिन प्रेटन की दृष्टी से विक्सित करने के लिए गरामिन विकास विवाग उद्यान विवाग तदा प्रेटन विवाग के माद्यम से मैं एक ठोस नीती का निधरन किया जाएगा इस नीती के अंतरगत इच्छिक बागोंनों को अवशक ट्रेनिंग तता अन्य सहता अपलोद करवाई जाएगी बागोंनी के कुल पांसो कतिस प्रूर रपे पस्तावीत है अदेक्ष मोदें परदेश के लगवग 13,000 मच्छवारों की आए बढ़ाने के उदेशे से मैं निमन गोशना करता हूँ 20 हेक्टर शेतर में ने मतस्य पालन तलावों के निर्मान के लिए मच्छवारों को 80% उबदान पर आर्थिक सहता दी जाएगी यनिकि सोर में में से असीर पे सरकार खच करेंगे जीला हमिरपुर में सेंटर ऑफ एक्सेल handwriting के रूम में एक ने कार फिश फ्रूर्म की स्तावना की जाएगी नाला कर्ण स्तिप फिश सीड फवारं में 5 करोड की लागत से ब्रॉड बैंक की स्तावना की जाएगी परदेश के मचवारों को मोटर सैकल, थ्री विलर तता आई बॉक्सिस उबदान पर उपलब्द करवाए जाएंगे दस ने बायो फ्लॉक फिश प्रोडक्शन तलाबों तता दस नहीं लगू बायो फ्लॉक फिश प्रोडक्शन काईयों के स्थापना की जाएगे तीन नई फिर्ड मिल्स की स्थापना की जाएगी, दो बरफ सेंतरों की स्थापना की जाएगी इसके अतरिक परदेश के ठंडे शित्रों में, निजी शित्रों में ट्रॉट मचली उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए एक सो पचास नई ट्रॉट मचली उत्पादनिक आईयां तदा दो नौई ट्रॉट हैच्छिस की स्तापना की जाएगी अधर्ष मौदे ये सब चो चीजें हैं ये किसान की आए बढ़ाने के लिए है चाहे प्रकृतिक खेती है चाहे दूद के मुल्या बढ़ाने की बात है चाहे फिश्री की बात है किसान और बागवान की आए बढ़े उस दिरिश्टी से सब को जोड़ा गया है इसके अतरिक्त परदेश के ठंडे शित्र अधर्ष मौदे गर्थ भर्ष भारी वर्षा के कारण अन्या संपत्यों के साथ साथ लारजी पावर होस को लगवग 658 क्रोड पे का नुकसान हुआ लारजी पावर होस के यूनिट नंबर वन को पूरी तरह से रिस्टोर कर दिया गया है तथा अन्या दो यूनिटों को भी शिगर ही रिस्टोर कर दिया जाएगा लगवग 2000 क्रोड पे की लागस से कारेणमेंट होने वाली हमाचल परदेश पावर सेक्टर ड्वालमेंट प्रोग्राम के लिए विश्चव बेंक के साथ लौन एग्रिमेंट साइन कर लिया गया है इसके माद्यम से स्मार्ट ग्रीट टेकनोलोजी की सहता से परदेश के 13 शहरों में 24 इंटू 7 पावर सप्लाई सुनिश्चित करने का कारिया शिगर अरम किया जाएगा मैं हमाचल परदेश को 2026 तक देश का पहला हरित उर्जा राज्या बनाने के अनुकरम में तदा परदेश में सोर उर्जा को बढ़ावा देने के लिए निमनित गोशनाई करता हूँ पेखु वाला स्थित 32 मेगावार्ट शम्ता वाले हमाचल के सबसे बड़े सोलर पावर प्रोजेक्ट का शिला नयास 2 दिसंबर 2023 में किया गया था मैंसे मार्च 2024 तक के अन तक कमिशन करने की घोशना करता हूँ उन्ना में अगलोर स्थित 10 मेगावार्ट शम्ता वाले सोलर पावर प्रोजेक्ट जून 2024 तक बनकर त्यार कर दिया जाएगा उन्ना के बंजाल में 5 मेगाबार्ट शम्ता वाले सोलर पावर प्रोजेक्ट का स्तंबर 2024 तक लोका आरपन कर दिया जाएगा राजीव गांधी स्टार्ट अप यूजना के अंतरगत निजी भूमी पर 45 प्रतिशत उपदान पर 100-500 किलो वार्ट तक के सोलर पैनल नगाने के कारे में गती लाई जाएगी इस यूजना के अंतरगत प्रधम चर्ण में कुल सो मेगाबाड सोलर शम्ता का धोन स्नुचित किया जाएगा निजी भूमी पर स्तापित होने वाले सोर उर्जा प्रियुजना का पंजी करन पुरे वर्ष के लिए खुला रखा जाएगा जिससे सो मेगाबाड सोर शम्ता का धोन शिगर संपन हो पाएगा परदेश के बाल एवं बालिका आश्रम तथा प्रिद आश्रम और राजीव गांधी मोडल डे बोर्डिंग स्कूल में ग्रेड से जुड़े रूप टॉप सोलर प्लांट और वाटर हीटिंग सिस्टम स्तापिक किये जाएगे सबी सरकारी भमलों के कनेक्टिंग लोड के कम से कम 20 प्रतिशीत की अपूर्ती ग्रेड से जुड़े रूप टॉप सोलर प्लांट के माद्यम से चरणबात तरीके से करना अनुवारिया किया जाएगा सोलन, पालंपूर और धरमशाला नगर निगमों में सबी ग्रेलू प्लोप वोकताओं को एनलसुप राप्त करने के लिए ने भमों में सोलर वाटर हीटिंग सिस्टम लगाना अनुवारिया किया जाएगा तथा इन निगमों में स्तिज सरकारी भमनों की च्छतों पर चरणबत तरीके से सोलर प्रांट लगाने होंगे उन्ना, कांगडा, सोलन, सिमोर, मंडी और शिम्ला जिरा में 501 मेगावाट की शमतावाले 500 पारक और 2,012 मेगावाट की शमतावाली 100 उर्जा पर युजनाय स्तापित करने का कार्या अरंब किया जाएगा लगब एक हजार आसो पजासी क्रोड की लागत से परदेश में रिवैंप्ड डिस्टिबिशन सेक्टर स्कीम्स के माद्यम से एग्रिगेट टेकनिकल एंड कमर्शिल लॉसिस को कम करने के लिए एक विस्तरित कार्या युजना का कार्यावैन किया जाएगा इससे बिजली पूर्ती की गुनवर्टा के साथ साथ डिस्टिबिशन सेक्टर की फानेशल सस्टेनेविल्टी भी बढ़ेगी बिजली उतबादन के साथ साथ एक efficient transmission and distribution network होना समय के अविश्कता है ताकि ना केवल परदेश की जंता की बिजली को मांग को पूरा किया जा सके बलकि सर प्लस उतबादन को उची समय पर अन्या राजियों को भी पंचाया जा सके इसको और सद्रिड करने के लिए दोजार चौविस पच्चिस के लिए 96 करोड रुपे की लागत से चार ट्रांस्मिशन लाइन्स तथा 290 करोड की लागत से 6 एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज पूरे सबस्टेशन पूरे किये जाएंगे परदेश मेस्तित ट्रांस्मिशन एसेड्स को दूस्से एक निश्ची ताय अर्जित करने में सब्षम बनाने के लक्षे की और बढ़ रहे हैं ताकि हम चुनाब से पूरे ताकि हम चुनाब से पूरब किये गे वादों को पूरा कर सके दोजार चुनाब पच्चिस में इस पर लगवग एक सो पचास करोड़ पे की अतित प्राशी ब्याए की जाएगी जिस से इस विवस्ता को त्यार करने में सहिता मिलेगी हमाचल परदेश मिलक फेडरेशन दूत उतपादन सुसाइटियों द्वारा लीग सुसाइटियों से एगरिकल्चर प्रोड्यूस मार्किट कुमिटी द्वारा लीगी मार्किट फीस रिवर्स करने में बहुत समय लग जाता है इससे इन सुसाइटियों का बहुत सारा पैसा कुमिटी के पास काभी समय तक पढ़ा रहता है मैं गोशना करता हूँ कि एक अप्रेल दो जार चौबिस से दुगद उतपादन सुसाइटियों से एपी एमसी द्वारा ली जाने वाली फीस माफ की जाएगी इस से इन सुसाइटियों को कुरूरों रुपे का लाग पहुंचेगा मेरा लक्षया किसानों और पशुपालकों को ना केबल दूद उतपाद को कौस्ट बेस प्राइस मिले बलकि क्वालिटी बॉनस भी मिले इसी लक्षय की प्राप्ति के लिए मेरी सरकार निश्चित समय अब tiene को ध्यान में रखकर कार्याक कर रही है या सरकार इवं पशुपालकों के शुक परियास से संबब हो पाएगा परदेश के युवाओं में पशुपालन से संबंदित कोशल के विकास दिगम के माद्यम से ने कोशल परशिक्षन कारेकरम शुरू किये जाएंगे हिम गंगा योजना के अंतरकत मैं बर्श दो जार चोविस परचिस के दोरान कांगणा के ढगवार में 1.5 लाख लीटर पर दे की शमता वाले फुली ओटोमेटिड मिलक और मिलक प्रोडक्स प्लांट की स्तापना की गोशना करता हूँ इस प्लांट के लिए इस प्लांट के लिए भुमी अप्लोप करवा दी गई है तता इसकी शमता को बाद में बढ़ा कर तीन लाख लीटर पर डे कर दिया जाएगा इस प्लांट में अत्यादिनी तक्नीक से दूद का पॉडर बनाया जाएगा जिससे की मांग से अधिक दूद को लंबे समय तक प्रिजर्व करके रखा जा सके इसके अत्रिक धाई, खोया, घी, आइस्क्रीम, फ्लेवर्ड मिल्क, प्रोसेस्ट मिल्क चीज तता अन्यात बाद त्यार किया जाएगे इसके साथ ही यहां UHT अल्टरा हीट टेकनोलजी से पैकिंग की सुविदा भी उपलब्द होगी दत नगर मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट में 50,000 LPD की शमता का एक अत्रिक सेंतर चालू कर दिया जाएगा तदा बरतमान में, भविन जिलों में काम कर रहे, दूद सेंतरों के निमीनी करण को प्राथमिक्ता दी जाएगे उनना तदा हमीरपूर में भी आदुनिक तक्नीक से मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट स्टाविट किये जाएगे जिन पर लगबग 50 क्रोड पे व्याय किये जाएगे स्थानी वुआओं को किसानों को कुलेक्शन सेंटर से मिलक प्रोसेसिंग प्लांट तक दूद ले जाने के लिए 50% उपदान पर 200 रेफ्रिजेटर मिलक बैंस उपलब्द करवाई जाएगी यानि कि जब दूद की पैदाबार बढ़ेगी तो किसान कहां छोड़ेगा उसके लिए उन्हें जो रेफ्रिजेटर बैं होती है मिलक प्रोसेसिंग के लिए उपचास प्रतिशत पर उपलब्द करवाई जाएगी पशू पालकों को उत्तम नसल के पशू उपलब्द करवाने के उदेशे से मैं सोलन जिले के दार्ला घाड में कृत्रिम गर्माधान पर्शिक्षन के इंदर की स्ताफना करने की गोशना करता हूँ जिसकी सहता से कृत्रिम गर्वाधान पर्शिक्षन की सुविदा उपलब्द करवाई जाएगी विशेशग्या 25 किसकाओं द्वारा गंबीर पशू रोगों की सुविदा उपलब्द करवाने के लिए 44 मोवाईल बैटनरी बैंस किराए पर ली गई है या सेवा वर्श 2024 में पूरन रूप से अरम कर दी जाएगी परतेग बैन में एक बैटनरी डॉक्टर तथा एक फर्मसिस्ट तनात होगा पशू पालब्देश में कहीं से कहीं से भी टॉल फ्री फोन नंबर 1962 पर कॉल करके पशू के उपचार की सुविदा या पशू पालन से संबंदित अन्या जानकारी प्राप्त कर सकेंगे राष्टिया गोकूर मुशन के तैट उन्ना जिला के बसाल में डैनमार्क के तकनीकी सेहोग से 44 क्रोड की लागत से एक उतक्रिष्टा के अंदर स्ताफित किया जाएगा इसके लिए अवश्यक भूमी पशुपालन विवाग के नाम पर हस्तांतरित का हो चुकी है बदलते समय में पशुपालन विवाग के गठनात्मक धान्चे के पूनर गठन एबंपुनर सरचना की अवश्यकता है अथा विवागे योजनाओं के यूक्ति करन एबंपुनर गठन के लिए एक विस्त्रित योजना बनाई जाएगी जिसके लिए एक विशेश क्या स्मीती बनाई जाएगी मिलक फेडरेशन के माद्यम से नैशनल डैरी प्लान टू के अंतरगर परदेश में दूद की उत्पादकता को बढ़ाने के लिए एक बिस्तित कारिया योजना त्यार करके उसको इंप्लीमेंट किया जाएगा हमाचल परदेश भेडबकरी पालकों का भी परदेश है परदेश में आठ लाग भेडे तथा ग्यारा लाग बकरियां है बेडबकरियों के लिए FMD वैक्सिन डी वार्मिंग द्वाईया तथा अन्या द्वाईयों के लिए अलग से कोई प्राबदान नहीं है इसके लिए बाहर सरकार दोरा भी कोई प्राबदान नहीं किया गया है बेडबकरियों की अन्या बड़ी समस्याओं में डिपिंग ड्रेंचिंग की विवस्ता में सुधार उन कुटाई की विवस्ता में सुधार उनके परंपरागरत चरानों तदारास्तों का समाब्द होना बेड़ बक्री की उनके विपार में अंतर अस्टे विपार में आए बदलाब के कारण उनके ख्रीद मुलिया में भारी ग्रावट आई है मैं परदेश में बेड़ बक्रियों के लिए FMD वेक्सिनेशन शुरू करने तदा उनकी अन्य समस्यों के निदान के लिए एक नई योजना बेड़ बक्री पालक प्रोसान योजना अरम करने की घोशना करता हूँ इस योजना पर दस क्रोड रुपे की अत्रिक धंड़ाशी दी जाएगी जनकी जी नियाज परदेश में बढ़ते हुए बे सारा पश्यों की समस्या के निदान के लिए एक स्टेट लेवल टाक्स पोर्स का गठन किया जाएगा जो कि तीन महा के भीतर इन पश्यों को किसानों तथा स्थाने समुदाओं से परामार्श के बाद समीब के अभ्यारनों तथा गोशानों में रखने के लिए दिशा अनर्देश दिये जाएगे इसी के साथ गोवेरनों और तथा गोशालों के निर्मान तथा रख्रक्वाव से संबंदित सुझा भी दिये जाएंगे मैं निजी गोशंदों में अश्रित गोवश के लिए दिये जाने वाले अनुदान साससो रुपे प्रति गोवश प्रति महां से बढ़ा कर एक हजार दो सुर रुपेया करने की सहर्ष गोशना करता है जो निजी संस्तान गोशाला चलाते हैं उनके लिए हमने बारफ सुर रुपेया पर गाह या कोई सी पश्यूका कर दिया है क्रिशी शेक्तर के ले कुल 582 क्रोड रुपे पस्तावित है अध्यक्ष मोदे मैं हमाचल परदेश की आर्थकी में परदेश के बागवानों का एक बड़ा योगदान रहा है बागवानों की आए में वरिद्धी हमारी सरकार की प्राथमिक्ताउं में से एक है मैं दोजार चोबिस पच्चिस के दौरान बागवानी शेतर में तिन सो क्रोड रुपे की लाग़ से निमन विकास कारिया पूरे करने की गोजना करता हूँ 75 लगू संचाई योजनाओ का अंदिर्मान लगवग 1200 हेक्टेर शेतर में सब ट्रोपिकल फॉलों के हाई डेंसिटी ब्रिक्षों का रोपन कारिया किया जाएगा जिससे 80,000 किशक स्मों में के लगवग 6,500 किसान परिवार लावाननी भी तोंगे 12 क्रोड की लागत से एक बागवानी उत्करिष्टरता के अंदर की स्तापना की की जाएगी जो कि गुनवत्ता, कोशल, प्रियाटन तथा बिजार संबंदित सभी अविश्कताओं के लिए वन स्टॉप रिसोर्स सेंटर के रोम में कारिया करेगा राज्जा के सब ट्रॉपिकल शित्रों में दो अत्याधुनिक फ्रूट प्रोसेसिंग यूनिर्स तावित किये जाएगे पांच क्रोड तुपे की लागत से अमरूद, निम्बू, तधा अन्या, सब ट्रॉपिकल फॉलोंग की बढ़ावा देने के लिए मडलेटरी, बड़ बूड बैंक्स के लिए होर्डेंशन ब्लॉग की स्तापना की जाएगी भागवान बाईयों के साथ चर्चा के बाद मैं घुजना करता हूँ 2024 के सेफ सीजन से लगना सेफ सीजन होगा युनिवर्सल कार्टन का परियोग आरम कर दिया जाएगा इस दिशा में अवशक दिशा नरदेश त्यार करने है तूर सचिव क्रिशी की देख्षता में दिसंबर 2013 में एक कमेटी का गठन किया जा चुका है परदेश में हाई रिटन फ्रूट जैसे की ड्रैगन फ्रूट अवशक दिशा नरदेश त्यार किये जाएंगे इससे परदेश के किसानों की आए में शिगर एवं निश्चित अब विद्धी होगी अड़क्स मोदे परदेश में प्रेटकों के बढ़ते विरुजान को देखते वे होटी कर्चर टूरिजम को बढ़ावा देने की अवशकता है परदेश में श्थित बड़े बाग तदा बागों के समो को गरामिन प्रेटन की दिष्टी से विक्सित करने के लिए गरामिन विकास विवाग उद्ध्यान विवाग तदा प्रेटन विवाग के माद्यम से मैं एक ठोस नीती का अनिधारंग किया जाएगा इस निती के अंतरकत इच्छिक बागवानों को अवश्चक ट्रेनिंग तता अन्य सहता अपलाउद करवाई जाएगी बागवानी के कुल 533 प्रोड पे पस्तावीत है अध्यक्ष मोदे परदेश के लगवग 13,000 मच्छवारों की आए बढ़ाने के उदेश से मैं निमंगोशना करता हूँ 20 हेक्टर शितर में ने मतस्य पालन तलाबों के निर्मान के लिए मच्छवारों को 80% उबदान पर आर्थिक साहता दी जाएगी यानि कि 100 वे में से 80 पे सरकार खच करेगी जीला हमीरपुर में सेंटर ओफ एक्सलेंस के रूम में एक ने कार फिश फारम की स्थापना की जाएगी नाला ग्रड शित फिश सीड फारम में 5 क्रोड की लागत से ब्रॉड बैंक की स्थापना की जाएगी परदेश के मच्छवारों को मोटर सैकल, थ्री मिलर तता आई बॉक्सिस उपदान पर उपलब्द करवाए जाएगे दस ने बायो फिश प्रोडक्शन तलाबों तता दस नहीं लगू बायो फिश प्रोडक्शन काईयों की स्थापना की जाएगे तीन नहीं फीड मिल्स की स्थापना की जाएगी दो बरफ सेंतरों की स्ताफना की जाएगी इसके अत्रिक परदेश के ठंडे शित्रों में निजी शित्रों में ट्रॉट मचली उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए 150 नई ट्रॉट मचली उत्पादने काईयां तदा दो नौई ट्रॉट हैक्सिस की स्ताफना की जाएगी अदक्ष मोदे ये सब जो चीजें हैं ये किसान की आए बढ़ाने के लिए हैं चाए प्रकृतिक खेती है चाए दूद के मुल्या बढ़ाने की बात है चाए फिश्री की बात है किसान और भागवान की आए बढ़े उस द्रिष्टे से सब को जोड़ा गया है इसके अत्रिक्त परदेश के ठंडे शित्र अदेक्समोदे गत वर्ष वहारी वर्षा के कारण अन्या संपत्यों के साथ साथ लारजी पावर होस को लगबग 658 क्रोड पे का नुपसान हुआ लारजी पावर होस के यूनिट नंबर वन को पूरी तरह से रिस्टोर कर दिया गया है तता अन्या दो यूनिटों को भी शिगर ही रिस्टोर कर दिया जाएगा लगबग 2000 क्रोड पे की लागत से कारेण विन्थ होने वाली हमाचल परदेश पावर सेक्टर ड्वालमेंट प्रोग्राम के लिए विश्व बंक के साथ लौन एग्रिमेंट साइन कर लिया गया है इसके माध्यम से स्मार्ट ग्रीट टेक्नोलजी की सहता से परदेश के 13 शहरों में 24 इंटू 7 पावर सप्लाई सुनिचित करने का कारेण शिगर अरम किया जाएगा मैं हमाचल परदेश को 2026 तक देश का पहला हरित उर्जा राज्या बनाने के अनुकरम में तदा परदेश में सोर उर्जा को बढ़ावा देने के लिए निमनित गोशनाए करता हूँ पेखु वाला स्थित 32 मेगावार्ट शम्ता वाले हमाचल के सबसे बड़े सोलर पावर प्रोजेक्ट का शिला नियास 2 दिसंबर 2023 में किया गया था मैं ऐसे मार्च 2024 तक के अन तक कमिशन करने की गोशना करता हूँ उन्ना में अग्रोश्टित 10 मेगावार्ट शम्ता वाले सोलर पावर प्रोजेक्ट जून 2024 तक बन कर त्यार कर दिया जाएगा उन्ना के बंजार में 5 मेगावार्ट शम्ता वाले सोलर पावर प्रोजेक्ट का स्टमबर 2024 तक लोका और प्रण कर दिया जाएगा राजीव गांधी स्टार्टप यूजना के अंतरगत निजी भूमी पर 45 प्रतिशत उपदान पर 100-500 किलो वाट तक के सोलर पैनल लगाने के कारे में गती लाई जाएगी इस यूजना के अंतरगत प्रदमचन में कुल 100 मेगाबाड, 100 शमता का ध्वन स्मुचित किया जाएगा निजी भूमी पर स्तापित होने वाले सोर उर्जा प्रियुजना का पंजी करन पूरे वर्ष के लिए खुला रखा जाएगा जिससे 100 मेगाबाड, 100 शमता का ध्वन शिगर संपन हो पाएगा परदेश के बाल, एवं बालिका आश्रम तता प्रिद आश्रम और राजीव गांधी मोडर डे बोर्डिंग स्कूल में ग्रेड से जुड़े रूप टॉप सोलर प्लांट और वाटर हीटिंग सिस्टम स्तापित किये जाएगे सभी सरकारी भमलों के कनेक्टिंग लोड के कम से कम 20 प्रतिशीत की अपूर्ती ग्रेड से जुड़े रूप टॉप सोलर प्लांट के माध्यम से चरण बर तरीके से करना अनुवारिया किया जाएगा सोलन, पालंपूर धर और धरमशाला नगर निगमों में सभी ग्रेलूप वोपताओं को एन्मेशी प्राप्त करने के लिए ने भमन में सोलर वाटर हीटिंग सिस्टम लगाना अनुवारिया किया जाएगा तथा इन निगमों में स्तित सरकारी भमनों की च्छतों पर चरण बर तरीके से सोलर प्रांट लगाने होंगे उन्ना, कांगणा, सोलन, सिमावर, मंडी और शिम्ला जिला में 501 मेगाबाट की शम्तावाले 500 पारक और 2,012 मेगाबाट की शम्तावाले 100 उर्जा पर युजनाय स्तापित करने का कार्या अरम किया जाएगा लगब एक 1885 क्रोड की लागत से परदेश में रिवैंप्ड डिस्टिबिशन सेक्टर स्कीम्स के माध्यम से एग्रिगेट टेकनिकल एंड कमर्शल लॉसिज को कम करने के लिए एक विस्तित कार्या युजना का कार्या मैंट किया जाएगा इससे बिजली पूर्ती की गुनवर्ता के साथ साथ डिस्टिबिशन सेक्टर की फानेशल सस्टेनेविल्टी भी बढ़ेगी बिजली उतबादन के साथ साथ एक efficient transmission and distribution network होना समय के अविश्कता है ताकि नाकेवल परदेश की जनता की विजली को मांग को पूरा किया जा सके बलकि सर प्रस उतबादन को उची समय पर अन्या राज्यों को भी पहुँचाया जा सके इसको और सद्रिड करने के लिए 2024 के लिए 96 क्रोड रुपे की लागर से 4 transmission lines तथा 290 क्रोड की लागर से 6 extra high voltage पूरे सब्स्टेशन पूरे किये जाएंगे परदेश में स्तित transmission assets को national grid से central transmission utility system के माध्यम से जोड़ा जाएगा इसके नियंतरन monitoring के लिए कुन्यार में मंडरे joint control center तथा कांगडा के धेन में सब्स्टेशन के लिए के निर्मान का कारया 2024 में पूरा कर लिया जाएगा इससे transmission lines के शिगर रख रखाब की भी में विस्विदा होगी अदक्ष मोदे कांगडा जिलो को प्रदेश की प्रेटन राजदानी बनाने की घोशना पिछले बजट में की गई थी इसी करम में साथ जिलाई 2023 को कांगडा के गगल होई अड़े के विस्तार के लिए सेक्षन 11 के अंतरगत अदिसुचना जारी कर दी गई है इसके लिए भी हैबिलीटेशन और रिस सेटिल्मेंट प्लान को शिगर ही अंती रूम दे दिया जाएगा और भू अदि गिरिण कारया अरम कर दिया जाएगा इसके अतरिक वेबकोस लिंकिट द्वारा त्यार कीगी मंडी वाई अड़े की डी पियार का प्रिक्षन किया जा रहा है प्रदेश में कुल 16 प्रस्तावित हैलिपोर्ट में से प्रधम चरण में 9 हैलिपोर्ट क्रमशा मीरपूर में जसकोट कांगडा में रककड और पालंपूर चंबा में सुल्तानपूर कुलू में अलू ग्रॉंड मनाली में अलू ग्रॉंड मनाली गिनौर में शार्बो तता उतांपूर और पालंपूर का अपस्टेकल लिमिटेशन सर्वे हो चुका है और इनकी DPR शिगर ही बनकर त्यार हो जाएगी रकड़ और पालंपूर का आर्किटेक्चिर डिजाइन प्राप्त हो चुका है तेरा क्रोड पे प्रती हलेपूर की लागज से रकड़ पालंपूर रिकांप्यो चंबा में हलेपूर का निर्मान कार्या अरहम किया जाएगा दूसरे चरण में चंबा के पांगी, होली, ब्लासपुर के और सिर्मोर के धारक रहाई, धार क्यारी, शिमला के शांशलदार, उन्ना के जनकौर, तदा सोलन के गला नाग में हैली पॉर्ड निर्मित के जाएंगे इसके लिए बार सरकार के माद्यम से 25 लिम्टेट से अवश्यक सहता ली जाएगी, प्रेटन विकास के लिए प्रतिवक्ता की दिशा में बढ़ते वे स्वधेश दर्शन दो के अंतरगर, पॉंग डैम के विकास और प्रबंदन के लिए एक मास्टर प्लान त्यार किया गया ह इसके साथ ही निमन पांच टूरिस्ट डेस्टिनेशन को प्रेटन के दिश्टी से विक्सित किया जाएगा, लॉल्स पिती में चंदरताल, काज़ा और तांदी, किनौर में रक्षम और नाको चांगो खाब, मैं कुपरी के नजदीक हसन गाटी के मश्यूर प्रेटिक स्कल करता हूँ, प्रेटिकों को प्रवास के दोरान बहतर सुगदाएं परदान करने के देशा से, प्रदेश में सबी होमस्टेज, यूनिट को हमाचल प्रदेश टूरिजम डॉल्मेंट एंड रेजिस्टेशन एक्ट के अधिन लाया जाएगा, जिससे इसके संचाले में अबचार के लिए अवश्यक सुविधाओं की विवस्ता करनी होगी, मैं डाक्टर रादा क्रिशन मेडिकल करूलिज हमीरपुर में सो क्रोड की लागस से स्टेट ऑफ दी आर्ट फेसिलिटीज के साथ स्टेट करसर इस्टिचूट की स्ताफना करने की गोशना करता हूँ, इंडिया कॉंसिलों मेडिकल रिसर्च की सहता से परदेश में बढ़ते कैंसर के रोग्यों के कारनों का पता भी लगाया जाएगा, कैंसर पीडित मरीजों को परदेश में ही कीमो थेफी तदा पैलेटीब केर की सुविदा परदान करने के लिए जिलाफ हस्पितालों तदा चाइनी अदर्स रस्ते के अंदरों पर कैंसर डेए केर सेंटर्स की स्ताफना की जाएगी, इनके अंदरों में कीमो थेफी ले रहे हैं सभी मरीजों के लिए बैट्स का परदान करत होगा, तता कीमो थेफी दवाओं को राज्या वश्चक दवा सुची में समलित किया जाएगा, ताकि मरीजों को कीमो थेफी के लिए अधिक पैसे ब्याएना करना पड़े, इन्दरा गांदी मेडिकल कॉली शिमना में कैंसर पीडित रोग्यों के अडवांस रेडियो थ्रैपी तक्नीक से उपचार के लिए 21 क्रोड की लागत से एक लीनियर एक्सिलेटर मेशीन स्ताफित की जाएगी, पिछले बजट में गोशित 79 अदर्स रस्ता के अंदरों पर कार्या विमीन चर्णों में हैं, तता इनमें से अधिकाश का कार्या 2425 में पूरा कर लिया जाएगा, इसी बज़ मंचीनरी और एक्क्यूमेंट की विस्ता करने के लिए एक रोड़ बेप्रती के अंदर बुलब्द करवाए जाएगे, पिछले कई बर्षों से पीजी आई सेटलाइट सेंटर उन्ना में चल रहे सभी कार्यों को गती देने के लिए हमारी सरकार दुवारा प्रयास किये जा रहे हैं, हमारी सरकार दुबारा किये गे प्रयासों से, पिछले कई वर्षों से लंबित environmental clearance दिलवाईगी, इसमें शुरू किये गे, सभी कालें को प्रात्मिक्ता पर पूरा किया जाएगा, प्रात्म चरण में मैं परदेश के 53 स्वस्ते संस्तानों में hospital management information service की स्थापना की जाएगी, इस से मरीजों को उनके digital record के अदार पर बेहतर सुविदाय राप्त हो पाई गी, इस करम में रगवक 57 लाग प्रदेश वासियों का health card ID बनाया जा चुका है, भारत health का account ID बनाया जा चुका है, तता शिकर इस सभी प्रदेश वासियों का आभा ID बना दिया जाएगा, यानि क सभी जो प्रदेश वासी है, 75 लाग के अबादी में, हमारे 57 लाग के जो अबादी के लोग है, उनका digital record बनाया जा चुका है, और जल्दी ही इसको 75 लाग के अबादी को बना दिया जाएगा, डाक्टर रजिंदर परशाद में, गवर्मेंट मेडिकल कॉलेज टांडा और क सापित किये जाएंगे, परदेश के जिस स्वस्तानों में, एक्सरे की सुविदा नहीं है, वहां के निवास्यों की सुविदा के ने प्राइवेट ट्रैक्टिशनर के माद्यम से या सुविदा परदान की जाएगी, शेर इस वार कम है, आपी सुविदा दो, दोजार चब्विस के अंतक परदेश जिने में सुविदाओं से एक इंटेग्रिटिड पब्लिक हैल्ट ट्लैब की स्ताफना की जाएगी, पिछले बजट में घोशित, नहान, चमबा और हमिरपुर में नेक नर्सिंग कॉलेजों में निर्मान कारिया अरहम किया जाएगा, इसके साथ ही डाक्टर जिन्दर परशाद मेडिकल कॉलेज टांडा में जनर्र नर्सिंग एंड मीड़ वाइफ स्कूल को नर्सिंग कॉलेज में स्तान उंतरत किया जाएगा, बद्दी ब्रोटी वाला नालागड प्रमानु पॉंटा और उन्ना द्योगिक शेत्रों में कारेलत प्रवासी कामगरों की हैल्थ स्क्रीनिंग के लिए एक गेस्ट वर्कर स्क्रीनिंग प्रोजेक्ट आरम किया जाएगा, पिछली सबी सरकारों ने परदेश बास्यों के कलियान के लिए बहुत सी योजने आरम की है, ऐसी योजनाओं में से हिमकेर तता सारा 2019 में शुरू की गई और इनका लाभ भी जन सादन तक पहुंचा है, किन्तों इन से संबंदित, एमपेरिकल डेटा के अनलिसिस के अधार के बाद, इनके कारेवन में कुछ स्ट्रक्चल तता उपरेशनल समस्या हैं हुजा कर हुई है, इन में से प्रमुक्स मस्या है कि कन्वरजन्स और टेक्नॉलजी की अप्लिकेशन के अबाब में कुछ योजनाओं में डुप्लिकेशन हो रही है, मैं राष्टे स्टर के डोमेन एक्सपर्ट की सहता से इन कम्यों को दूर करके कुछ अबश्चक सुधार करने की गोशना करता हूँ, ताकि जुरूरत पर लोगों को उची समय पर इन युजनाओं का लाम मिल सके, तब तक इन दोनों युजनाओं का करेमें यतावत होता रहेगा, स्वाश्टे शेत्र में खुल 3,415 क्रोड पे पस्ताबी थे, अजक्ष मोदे, भारत के प्रतम परदान मंति पंड़े जवाला नहरू का मानना था, कि आज के बच्चे कल का भारत बनाएंगे, जिस तरह से हम उनका पालन पोशन करेंगे, वही देश का भविश्या तै करेगा, या कथन आज के समय मैं और भी महत्तपुन हो गया है, क्योंकि आज पूरी दुनिया में तकनीक के कान जो परिवत्तन आ रहे हैं, उनकी गती और उनका प्रवाव जीवन के हर शेत्तर पर पढ़ रहा है, तेजी से बदिलती इस नई दुनिया में एक अनिश्यत मिविश्या के लिए बच्चों को त्यार करने में शिक्षा विवस्ता का अंत्यम्त मत्तपुन योगदान रहेगा, यह वश्यक है कि हमारी शिक्षा विवस्ता समावेशी, समानता पूरण, फ्यूचर ओरिंटिड नई तकनीक के प्रतिस सजग और भारतिया जीवन मुल्यों के प्रतिस स्वेधन शीलो, हमें प्रात्मिक स्थर्प्र से लेकर विश्यवद्यला स्थर्प्त के स्वेधनिक मुल्यों के आत्म साथ करने के लिए एक अनुकूल वातावन का निर्मान करना होगा, भारत के सभीदान में हम भारत के लोगों ने अपने लिए एक संपूरन प्रवुत संपन समाजबादी पत्निर पेक्ष लोगतांतरमिक गंडराज्या का अधेश्या तै किया है हमारी शिक्षा में बस्ता का अधेश्या इस पावन भावना के अनुप ब्रविंता में एक्ता एवं भोरंगी भारत के निर्माण के लिए बच्चों को त्यार करना है मेरी सरकार चाहती है कि हमाचल प्रदेश के बच्चे सविदान की मूर भावना के अनुप एक स्वस्त जीवन दिष्टी विक्सित करें तता मूर भूश शाक्षर्ता तता संच्या ग्यान से लेकर कृतिम आर्टिविशल इंटरीजेंस के प्रियोग तक हर फोशर में सर्वशेष्ट बने इस लक्षा की प्राप्ति के लिए हमने शिक्षा के शेत्र में ब्यापक सुधार अरंब किये है अरंबिक प्रात्मिक अरंबिक तता उस शिक्षा संस्तानों में उपलब संसाधनों का सांजा प्रियोग आज की अविश्टा है इस दिरिश्टी से परदेश में कलस्टर प्रणाली अरंब की गई है इसके साकारत्मक परिणाम आ रहे हैं तता इसे और अधिक सद्रिट किया जाएगा है इस संस्तानों में उचित गुनवत्ता और साइज के क्लासरूम, स्मार्ट क्लासरूम, डिज्ट स्मार्ट बोर्ड्स, ओडियो विजिल, टीचिंग एड्स, लर्निंग सॉप्ट्वेर, प्रोपर सिटिंग अरेज़्मेंट्स, फुल स्टेंथ ऑप टीचर्स, प्लेगराउ क्लीन ट्वालेट के साथ साथ अन्या सभी सुपधायव लगत करवाए जाएगी, आज के ग्लोबल विश्व में यह अनवारिया शर्त है कि गरामिंट शेतरों के बच्चे भी विश्व की नमीनतम तक्नीक से घर बैठे जुड़े, जुड़ सके, तता आने वाले समय में द दर्शाते हैं कि भाषा सिखने का सबसे अच्चा समय बारा वरश की आयू तक होता है, अता पहली कक्षा से ही अंग्रेजी माद्यों का विकल्प समय की मांग है, इसे इंडिया से परदेश के सभी बच्चों को और विशेश रूप से गौंग के बच्चों को लाब होगा, गास्टिया सिखनेती के अंग्रूप परदेश में स्कूल इस तर पर पाक्स प्लस थी प्लस थी प्लस प्लस प्लोर शिक्चा पनाली लागू की जाएगी है, जिस से जिसमें तीन साग का प्री स्कूल बाल बाटिका पाथे करम भी शामिल होगा, परदेश में अभी छे नर्सरी टीचर निफ्ट किये जाएंगे, पात्तर आंगनवारी कारेकरताओं को भी नर्सरी धैवक बनने का अफसर दिया जाएगा, और इसके लिए उन्हें ब्रिज गोर्ष भी करवाया जाएगा, इस विवस्ता को सुचारू रूप से लागू करने के लिए पहली कक्ष परवेश के लिए करमशा तीन, चार और पांच बर्ष की निउन्तम आयू सीमा तै की गई है, पुरे प्रदेश में शिक्षा संस्तानों को चारनवत तेके से पूरा निधारित मापडंडों के नुसार इस्टिशूशन ओब एक्सिलेंस के रूम में विक्सित किया जाएग बर्ष दोजार चोबिस पच्चिस में आर्सो पचास शिक्षा संस्तानों को आई ओई बनाए जाने का लक्षा रखा गया है, जिन में से प्रया 500 प्रैमरी स्कूल, 100 हाई स्कूल, 200 सीने स्केंडी स्कूल और 50 डिगरी कॉलिश शामिल है, इन संस्तानों में अध्यापकों के सबी सप्रित पदों को भरने के सासा स्मार्ड कासरूम तता अन्या सुविधाएं उबलद करवाई जाएगी, निरधारित माप डंडों के अधार पर इन संस्तानों का प्रियोडिक मिल्यांकन किया जाएगा, परदेश के सबी स्कूलों और कॉलिज के प्रिंसिपल, अबलि कॉलिज लीडर्शिप परशिक्षन शुरू किया जाएगा, स्कूल और समाज के बेतर त्याल में के लिए तता समुदायक भागेदारी बढ़ाने के लिए अपना बदैलिया, मेरा बदैलिया, मेरा समान यूजना अरम करने का निन्ना लिया गया है, इसमें जहां एक और और इच्चुक व्यक्तियों द्वारा निशुख शिक्षा परदान किये जाने की विवस्ता भी की जाएगी, यानि कि कोई भी बदैक है, वो एक स्कूल को गोल ले सकता है, और अधिकारी में, परतेक उबमंडन में, उबमंडन अधिकारियों को सभी प्रेमरी स्कूलों का महीने में एक दिन बारी बारी से निवायर रूप से रिवीव मीटिंग का आयोजन करना होगा, इस बैटक में उस कूल में ना केवल बदैर थी, बलकि ध्यापकों की परफॉर्मेंस का भी रिवीव किया जाएगा, अभी भापकों के साथ भी इस बैटक में संबाद किया ज इसके लिए अवश्चक दिशा नर्देश जारी कर दिये गए हैं, परदेश के सभी शिक्षा संस्तानों की वाश्चिक रैंकिंग और उनके लिए परफॉर्मेस बेस्ट ग्रांट की विवस्ता की शुरूआत की जाएगी, इस सारी विवस्ता को ओनलाइन पोर्टल के माद करते हुए गुणात्मक शिक्षा पर विशेश ध्यान किंदित किया जा रहा है, अभी तक लिएगे निर्डों में वर्ष में कुल अध्यापंद बस बढ़ाना, खेल एमन सांस्कृति गतिवीद्यों का निश्चित समय तैय करना, शिष्कों के गैर शिक्षन कारियों में निर्टर कभी करना, मिड़े मील में रिकॉर्ड की उपचारिकार्तरों को पुरा करना शामिल है, अध्यापकों को विद्याले में बहुंद निर्मान कारियों से अलाग रखने के निर्देश जारी कर दिये गए है, एक ही सूचना को बार बार मगाय जाने की प्रता पर लो जादी गई है, यहाँ भी देखा गया है कि आम तोर पर हर स्कूल का एक अध्यापक लगबक नियमत रूप से डाक लेकर स्कूल से अनुपस्तिक रहता था, इस विवस्ता पर भी पूरन त्यार रोक लगा दी गई है, अध्यापकों और बच्चों में अपने विद्याले क प्रति सम्मान का भाव उत्मनों, इसके लिए विद्याले को अभी भावकों के साथ मिलकर बच्चों के लिए अपनी पसंद की बर्दी चुनने का अधिकार भी दिया गया है, अगामी वश में शिक्षा में बेहतरी के लिए प्रात्मिक स्तर से विश्य विद्याले स्तर की प्रक्रिया, सरचना और नियम वली का पूरान प्रिक्षन करके अवश्क, बदलाब और विवस्ता परिवर्तन किया जाएगा, शेर है ये पुद्दू अभी तो अपनी मंजिल पाना बाकी है, अभी तो इरादों का इंत्हान बाकी है, अभी तो तोली है मुठी भर, जमी, जमी, अभी तोलना आस्मान बाकी है, यह अभी चोड़ा, अभी तो चोड़ा, आपके नी दहरा हो गए है, अभी तो इसका ओपरा आ राएका, विपक्षिरी दहरा हो गए है, पढ़ने पढ़ने की संस्क्रिती के विकास के लिए, यह जो बजट है, यह आतम निर्वर्प, हमाचल और युवा, जो पीड़ी है, उनके भीष्ये की शिक्षा परणानी में महत्तपुन बद्राव है, इसको आप अराम से समझेए और पढ़िया, आप भी महसूस करेंगे यह महत्तपुन बद्राव आज के 40 साल की विवस्ता परिवर्ट में जो लिए है, पढ़ने पढ़ाने की संस्क्रिती के विकास के लिए, परदेश में, बर्ष 2024 में, पढ़ों माचल के नाम से, एक व्यापत जन अभियान अरंब किया जाएगा, इन अभियानों में विद्य सिक्षा संस्तानों में समान्या पाठकों और विशेश रूप से युवाओं के लिए रेडी इंगरूम बनाए जाएंगे, तथा इनी सिक्षा संस्तानों के पुस्तकालियों के चलाने में आम जनकी भागीदारी को सुनुश्चित किया जाएगा, मैं परतेग जिला, बे उ पुबमंडल मुख्यालिया और 25 पर एक अधुनिक्तम सुविदा सहित पुस्तकालिया तथा वाचनालिया बनाने की गोश्चना करता हूँ पंचायस्तर पर या कार्या चर्णबत तरीके से पूरा किया जाएगा, प्रथम चर्ण में 25 पर 493 पुस्तकालियों का निर्मान करके, इनमें पुस्तके तथा अन्या सुविदाये पर दान की जाएगी, जिस पर 88 क्लोड पे ब्याये किये जाएगे, शिक्षास्तर में इसी तरह से पर देश में स्टेट इंस्टिट ऑफ एजूकेशनल मनेजमेंट एंड ट्रेनिंग का पुना गठन करके, इसे क्रियाश्यल किया जाएगा, जिन स्तानों पर चात्रों और चात्रों के लिए अलग अलग स्कूल अत्वा महावधियालया चल रहे हैं, स्तानिया निवासियों की मांग पर अविश्कता अनुसार उन दोलों को मिलाकर एक कोईजूकेशनल शेष्षनिक संस्तान चलाने की शुरूआत की जाएगी, इससे चात्र वे चात्रों के शेष्षनिक विकास के सा साथ उनका मनोवग्यानिक विकास होगा, तता व्यक्तितब उबरेगा, इसके साथ ही जिन शेत्रों में तीन से पांच किलो मिटर के जारे में कोई प्रात्मिक शिक्षा विद्यालया ना हो, वहाँ के बच्चों को नद्दी के स्कूल तक लाने और वापिस घर छोड़ने क की विवस्ता सरकार द्वारा की जाएगी। बच्चों को पीने के लिए साप पानी मिले, इसके लिए परदेश में अपी अवियान चलाया जाएगा, तता सरकारी स्कूलों के आठ लाग पचास हजार से अधिक बच्चों के लिए मैं एक सुरक्षित एवन स्वच पानी की बोतल उप्रब्द करवाने की घोशना करता ह परदेश में पढ़ाय जारे परठ्चय करम का सवधैनिक मुल्यों के परिपेक्ष में पुना मुल्यांकन किया जाएगा, इससे परदेश की समरित सांस्कृतिक विरासत का समय वेश भी किया जाएगा, इसके लिए पाच्वी कक्षा से हमाचल के इतियास एवन संस्कृती, पार्थिय सवधान, सुरस्त्य, बेसिक हाईजिन तता अन्या समान्या ज्यान के विशों पर अनिवार्या रूप से पार्थिया करम अरंब किया जाएगा, सभी विद्यालों में खेलों तता वियाम के लिए प्रति दिन कम से कम एक पिरेड अनिवार्या किया जाएगा, सहता समो को मिड़े मिल के अंतरगत भोजर बनाने और प्रोसने में भागी दारी के लिए प्रोसाइग किया जाएगा, नैशनल असेस्मेंट एंड एक्रिडेशन कौंसिल नैक उशिक्षा में परदेश की स्तिति को जांचने एवं इस से किये जारे प्रयासों को आंकने का है एक चामाद्या में जारे 24-25 में नैक एक्रिडेशन के लिए परदेश के सभी पात्तर कौलेजिभं द्वारा अपनी दावेदारी प्रस्तुत की जाएगी 2024,25 के लिए परदेश सरकार द्वारा बारज सरकार को भी टोशम के लिए समगर शिक्षा भीयान के तैत 1,052 कुरोड रपे तता स्टार प्रॉजेट के तैत 400 कुरोड रपे का पिस्ताब भिजवाया गया है इसके अतरिक पियम उश्या के तैत एक जार कुट रुट रुपे का पस्ताब तथफीय अम शीरी के टहर चार्सों सनत्तित क्लोड रुट का नुनार का पस्ताब भी बार्श सरकार के विचारा दिनने हैं मुझे अशा है कि बार्श सरकार इन पस्ताबों को शिघर स्वक्रिती परदान करेंगी पिछली सरकार ने परदेश में तीन स्थानों पर अटल अदाश विद्यालिया बनाने अरम किये थे मेरी सरकार इन्हें पूरा करने के लिए ना केवल अवश्यक धंदाशी अप्लब्द करवाएगी बलकि इन्हें क्रियाशील भी करेगी राजीव गांदी मोडर डे बोर्डिंग स्कूल तथा एक अटल अदाश विद्यालियों के लिए करमचारियों का एक विशेश कैडर बनाया जाएगा तथा इन्हें अंतरास्ट्य मानकों पर उतकृष्ट सिक्षा संस्तानों के रूम में विक्षित किया जाएगा मैं प्रतम चरण में परदेश में दस राजीव गांदी डे बोर्डिंग स्कूल करमचा लाडू नगरोटा बगवा कांगणा अमलैड भोरण स्विमनाई फतेपूर पांच ओर का निर्माण अरम करने की गोशना करता हूँ पांच ओर के नाम नहीं लिखे है शिक्षत हितर में कुल 9560 क्रोड पे परस्तावित है अधाक्ष मोदे परदेश के युवाओं को रोजगार एबन सुरोजगार अफसर के लिए त्यार करने के लिए करने के उदेश्य से मार्केट डिमांड के रूप पर शिक्षन दिया जाना वशक है मैं इसी उपकरम में निमन गोशना करता हूँ राजिव गांधी राजिया राजकिय इंजिनिरिंग कोली नगर उटा बगवा में कम्प्यूटर साइंस और इंजिनिरिंग आर्टी विशल इंटेलिजन्स और डाटा साइंस में डीप बी टैक और डिप्रोमा कोर्स शुरू किया जाएगा राजकिय बहुट तकनिकी सुंदन नगर में कम्प्यूटर साइंस और इंजिनिरिंग आर्टी विशल इंटेलिजन्स और आट बिचिन नर्निंग में डिप्रोमा कोर्स शुरू किया जाएगा राजकिया बहुत तकनिकी हमीरपूर्ट तथा तल्माड में Computer Engineering and IOT में डिप्लोमा कोर्स शुरू किया जाएगा अटल व्यारी बाचपई राजके Engineering College प्रकृति नगर कोर्टखाई में Civil Engineering के BTEC और डिप्लोमा कोर्स अरंब किया जाएगे राजकिया बहुत तकनिकी जुन्डोर में अरंबिक सत्तर दोजार चोबीस से कख्षाई अरंब कर दी जाएगी जो बेसी कोर्स होंगे अच्छे जो आप बूलेंगे श्राम विवा की डवन एमाइस पोर्टम पर अभी तक 448 इंप्लायर्स को जोड़ा जा चुका है इसमें नीजी शेत्र के और और इंप्लायर्स को जोड़ा जाएगा तदा इसके माध्यम से 2024 में 110 से कैंपस इंटिव्यू यूजित किये जाएंगे शेत्र के कामगारों को हितों को ध्यान में रखते वे 2024 के अंत तक इस शेत्र के 20,87,000 कामगारों को पंजी गृत करने का लक्षा रखा गया है इसके अत्रिक श्रम में रोजगार विवा की रोजगार पंजी करन पोर्टल को Common Service Center के साथ भी लिंक किया जाएगा लोग मिश्टर केंदर है वहां भी अप्लाइमेंट कोई व्यक्ति अपना नाम रिजिस्टर करवा सकेगा तकनीकी शिक्षा शेत्र में खुल 330 क्रोड रपे पस्तावीत है अधक्ष मोदे बर्तमान में प्रिद्दावस्ता, बिद्वा, एकलनारी, दिव्यान, कुष्ट रोगी तथा ट्रांसजेंडर पेंशन के साथ लाग चुरासी हजार लाव आरतियों के लिए लगवग 1260 क्रोड रपे व्याय किये जा रहे है 2024 में 40,000 ने पात्तर लाव आरतियों को इस योजना में समलित किया जाएगा जिस पर लगवग 70 क्रोड रपे अत्रिक व्याय किये जाएंगे अधक्ष मोदे, पर्देश में अभी तक दिव्यान जनों की उस शिक्षा के लिए कोई भी शिक्षा संस्तान उपलब नहीं है मैं पर्देश में दिव्यान जनों की उस शिक्षा के लिए कंडा घाट में एक सेंटर ओफ एक्सलेंस फोर एक्जुकेशन फोर ओफ दिव्यान जनों की स्तावना करने की घुशना करता हूँ इस केंडर में जिरो से 27 बर्श की आईउ के दिव्यान बच्चों के लिए अवासिय सुविधाएं, खेल मैदान तता सभी अन्य सुविधाएं पर दान की जाएगी जिन पातर दिव्यान बच्चों के लिए रहने की सुविधाव फलब नहीं होगी उन्हें रहने के लिए कराय के लिए आर्थिक सहता दी जाएगी परदेश के युवाओं को रास्टर निर्मान की और ले जाने के उदेश्य से राज्यस्तर पर सभी सुविधाओं से कंड़ागाट में एक अदर्ष नशा निवारन के इंदर की स्ताफना की जाएगी सुरस्ते कंडर अथवा सिवल हॉस्पिटल इस कंडर के आसपास हो जिस से जिसमें अन्या सुविधाओं के साथ संबंधित प्रामश की सुविधाओं भी फ्लवद होगी प्रदेश के युवाओं की तता अन्या हित्तारकों की जागरुपता के लिए एक ब्याफक अभिहान चबाया जाएगा उममंडल स्तर से लेकर राज्या स्तर तक की अधिकारियों की भागेदारी से एक अफेक्टिव मॉनिटरिंग एन रिपोर्टिंग सिस्टम की स्ताफना की जाएगी अभी नशा निवारन के अंदर तो बहुत है लेकिन हो मकानों में बंद कमरों में चल रहे है तो किसी की नशे की अगर कर लट को छुटा चुटाना है तो उसके लिए थोड़ा ओपन स्पेस विचे खेलने की सुविदा भी हो तो पहला हमाचल परदेश का नशा निर्मान क के अंदर जो निर्मान के अंदर है अदमी सुविदाओं से लेस इसको हम यहां हमाचल परदेश में मिलाने जा रहे है हमारी सरकार सदा सी प्रितिंशिल रही है मैं एक नहीं है उजना मुख्यमंति सुख अरोग्या उजना अरम करने की गोजना करता हूँ इसके अंतरगत परदेश में सतर बर्ज से आधीक आयू के सबी एवं एसे क्रिशकों एवं विद्धों जो की आय करना दे रहे हूँ अत्वा कोई पैंचन ना ले रहे हूँ को मुफ्त किस्सा सुविदा दी जाएगी इसके साथ ही मैं मुफ्त मैं इसके साथ ही मैं एक नहीं योजना मुख्यमंति सुख सुख्षा योजना अरम करने की भी गोशना करता हूँ इसके साथ इसके अंतरगरत परदेश में सभी विद्वाओं के 27 साल तक की आयू वाले बच्चे जिनकी सभी स्रोतों से बार्शी काये जित्री भी विद्वाओं है एक नहीं जिनकी सभी विद्वाओं के 27 साल तक की आयू वाले बच्चे जिनकी सभी स्रोतों से बार्शी काये एक लाख रपे से कम हो कि शिक्षा पर होने वाले सभी बाला भ्याओं परदेश सरकार बहान करेगी इन बच्चों को Medical College, Engineering College, NIT, IIM, IIT, Nursing, Graduation, Post-Graduation पाठ्यक्रमों में परवेश मिलने पर या सुविधा परदान की जाएगी इसके अत्रिक बिद्वा, निराशित, तलागशुदा और अक्षंग, माता पिता के सभी पातर बच्चों के आड़ी घाते में ठारा वर्ष की आयू तक एक हजार प्या प्रतिमा दिया जाएगा इसके साथ ही सभी पातर महिनाओं के स्वस्ते अभीमा का बाशिक प्रियों भी राज्या सरकार द्वारा बहन किया जाएगा इस पर लगबग 41 क्रोड प्या त्रिक ब्याय के जाएगे यानि कि जिन विद्वाओं की 22 रोतों से एक लाख स्प्रे से कम है उनके सभी बच्चों को हमाचल परदेश सरकार फ्री एजूकेशन देगी और थारा वर्ष से कम बच्चों वालों को एक हजार प्रतिमा उनकी आड़ी में जमा कराए जाएगा दुनिया में कुछी लोग बदलाव लाते हैं बाकी सब तो जिन्दगी गुजार कर चले जाते हैं सुमाजिक सुनक्षा हित्तु चलाई जारी बविन योज्णों को लावर्थियों समय तक पहुंचने के लिए हमारी सरकार क्रित्रसं कलप है मैं यहां भी गोशना करता हूँ कि जिला विकास समीती की बैड़क समय पर ना आने यह रियक्शन कोई नहीं हुआ आपके अनुरोध पर था यह शेर आपके अनुरोध पर था यह जिला विकास समीती की बैड़क समय पर ना होने पाउक्त को इन योजनाओं के अंतरकत भविन लावर्थियों को देजहने वाले लाव़ों को स्वकृत करने की शक्तियां दी जाएगी। ऐसी परस्तिती में दीगी सुकृतियों पर जिला कल्यान स्मिती की होने वाली अगामी बैटक में अनिवार्या रूप से अनुमोधन प्राप्त करना होगा। बैटा मेनेजमेंट, मशीन लर्निंग, साइबर स्क्यूर्टी, ओटो कैट इत्यादी ने कुर्सिस को समनिच किया जाएगा ताकि इस कारेकरम के अंतरगर पर शिक्षित लावर्थियों को उचित रोजगार प्राप थो सके। तुरुलत प्रवाव से राशन, LPG, गैस कुनेक्षन तदा स्लिंडर बिना किसी दाम के उपलब्द करवाएगे। हमारी सरकारदवारा की गई या छोटी सी सहता पिडित परिवारों के लिए संकट के समय एक बड़ा सारा बनी। राशन डिपों के माध्यम से Food Safety and Standard Authority of India के मान डंडों के नुसार बिटामीन A और D से 40 वाइट सरस्तों का तेल और रिफाइन तेल दिया जा रहा है। अभी तक या तेल उपभुगतां को राशन डिपों से सिमित मात्रा में ही उपलवद होता है। शादी विवात यहार बैने समारों में उपभुगतां को या तेल खुले बजार से उचे दामों पर खिरना पड़ता है। मैं गोशना करता हूँ कि एक अपरेल दो जार चौबी से सवी उपभुगता अपने अवश्कता के नुसार राशन डिपों से या तेल प्राप्त कर सकेंगे। इससे राज्यक की महिनाओं को लगवग सो क्रोड रुपे का लाम मिलेगा। पब्लिक इस्टिभिशन सिस्टम को और सद्रिट बनाने के लिए इंटेगरेटीड मैंजमेंट ऑफ पब्लिक इस्टिभिशन सिस्टम को अपग्रेड किया जाएगा। तता वन नेशन वन राशन कार्ड के अंतरगत नैशनल पोर्टविल्टी को और सद्रिड किया जाएगा इससे नैशनल फूर्ट स्क्योर्टी एक्ट के प्रवदानों के नुसार राशन वित्रों को पारदाश्ची बनाने में सहता मिलेंगे इसी के अंतरगत वैप अधारित के वाईसी का प्रवदान किया जाएगा जिससे इंटरस्टेट पोर्टविल्टी के तहट लावर्थियों को इस योजना से लाव किसी वी राज्या में मिल सकेंगे मिलों से अवंटित आटे की गौदाम बार निगानी भी सुनिचित की जाएगी खाद्या उपदान के लिए फुल दो सो क्रोड रुपे से अधिक व्याय किया जाएगे अध्यक्ष मोदे पिछले वर्ष परते एक व्लॉग में निर्मित किये जारे प्लास्टिक बेस मिनेजमेंट यूनिट्स को दो जार चोबिस पच्चिस में उपरेशनलाइज कर दिया जाएगा इसके उपरेशन में बैकवर्ड और फॉर्वर्ड लिंके सुनिचित की जाएगी ताकि इनका लाब और अन्या शेत्रों ततस्मिदाय को भी मिल सके सभी जिलों में एक मोडल पंचायत के लक्षय को पूरा करने के बाद इस मोडल को कनवर्जन्स के माद्यम से अन्या पंचायतों में चन्वत धंग से रेप्लिकेट किया जाएगा परदेश के ग्रामिट शेत्रों को स्वच बनाने के देशा से दो जार चोविस पच्चिस में पांच हजार अत्रिक गों को ओडी एफ प्लस ओपन डिफेक्शन फ्री प्लस डिक्लेर करने का लक्षय रखा गया है इसके अत्रिक्त भूमी उप्रुपता के अधाल पर कम से कम चार साइट पर फेकल स्लज मेंजमेंट प्लांट स्ताफिक किये जाएगे दो जार चौबिस पच्चिस में ग्रामनी शेत्रों में एक जार स्वाय स्वहता स्मूब बनाने का लक्षय रखा गया है इन स्मूब को लगवग 32 क्रोड पे के अधाशी के रूम में रिवाल्विंग फंड तता कॉम्मिनटी इन्वेस्मेंट फंड के रूम में देने के साथ साने लगवग 50 क्रोड पे का रिंड देने का भी लक्षय रखा गया है स्वहता स्मूब पर लगवग 100 क्रोड पे ब्याय करे जाएंगे सभी पंचायतों के एकाउंट्स ए ग्राम्स वराज सोब्वेस्ट एप्लिकेशन से जोड दिये जाएंगे इसके माद्यां से सभी पंचायतों के संसाथन तता व्याय की मोनिटरिंग के लिए इस पनाली को और सद्रिट किया जाएगा दोजार चोबिस पच्चिस में पंचायती राज संस्तानों के लिए 352 क्रोड पे 155 वित्यों की स्पार्शों के अनुरूब तथा 448 क्रोड पे छटे राज्जब बित्यों की स्पार्शों के अधार पर व्याय किया जाएंगे पूरग की यूपिय सरकार्दवारा रहम किया गया मात्मा गांदी ग्रामिंड रोजगार गंटी एक मंडरेगा ग्रामिंड रोजगारों के लिए एक बरदान साविक हुआ है मन्रेगा कामकार इसके माध्यम से गरामिट शेत्रों में रोजगार प्राप्त करने के साथ पब्लिक एसेट्स बनाने का कारया भी कर रहे है मैं मन्रेगा कामकारों की ध्याड़ी जो गों में मन्रेगा के ध्याड़ी है पिछली बार 16 बढ़ाई थी मैं मंड्रेगा कामगारों की ध्याड़ी बर्तमान में 240 रुपे से बढ़ा कर तिन सो रुपे करने की घोचना करते हूँ पूरे साथ रुपे बढ़ाएं इस परकार सरकार मंड्रेगा कामगारों को 60 रुपे प्रती दिन अपने संदानों देगी अब शेर सुमने इस पर रुपना हो अगर तो सो भाने जाना हो तो रस्ते बड़े है बना अगर रुपना है तो योजना लागो करनी ना हो तो भाने बहुत है हमाचर परदेश में यहां एक इत्यासिक ब्रिदी है जो कि आज से पहले नहीं की गई है इस ब्रिदी से गरामिन अर्थ बिवस्ता को अब ही समझाता हूँ हमाचर परदेश में यहां एक इत्यासिक ब्रिदी है जो कि आज से पहले नहीं की गई इस ब्रिदी से गरामिन अर्थ बिवस्ता को आतन निर्वर्ता की और ले जाने में गती मिली गई इसी के साथ जो मन्रेगा में काम करने वाली महिलाएं होती है इसी के साथ ऐसी विदवा एकल बेसारा दिव्यांग महिला मन्रेगा कामगार जिनकी बारशिक आए डाई लाक रपे से कम हो तता बर्ष में सो दिन की मजदूरी पूरी कर्च की हो को मकान बनाने के लिए तीन साथ रुपे तक की सायता दी जाएगे वशर्त है या सायता किसी और कारेकरम के अंतरकत प्राप्तन हो यानि कि साथ रुपे भी बढ़ाए जो होगी डाई लाज से कम विदवा है उसको तीन लाज रुपे सायता दी जाएगे मैं पंचाती रास रस्ताओं के प्रतिनिजिय मान दे मिलेगा उपाद्यक जिला परिशत को तीन लाजार प्रतिमा मान दे मिलेगा उपाद्यक जिला परिशत को तीन लाजार प्रतिमा मान दे मिलेगा उपाद्यक जिला परिशत को तेरा जार प्रतिमा मान दे मिलेगा उपाद्यक जिला परिशत को तीन लाजार प्रतिम चोदा सो रुपया बढ़ोतरी के साथ चरासी सो रुपया प्रतिमा मांदे मिलेगा। चरासी सो रुपया बढ़ोतरी के साथ साथ सो पचास रुपया प्रतिमा मांदे मिलेगा। का नक्षा इस पोर्टल पर अपलोड करने के बाद कोई भी कमी पा जाती है तो अवेदक उसे ओंलाइन दे करी अवश्यक दस्ता पर जमा करवा पाएंगे। इसी पोर्टल के मादम से प्राइबेट प्रोफिशनल्स पांसो बर्ग मीटर तक के अवासे नक्षे की अनुमती भी दे पाएंगे। मेस्तानिया नगर लिकाओं के प्रतिनी दियों को प्रति मां दिये जाने वाले मां दे को निवन परकार से बढ़ाने के सहर घुशना करता हूं। पानी भी लेता हूं ना। बोकल पोर्ट सुख जाती है तो थोड़ा। एमेलों से तो काड़ के दे रहा हूं। एमेलों से ही काड़ के आ रही है। महापोर्ट नगर निकम को चार जार पे ब्रति मां दें मिलेगा। उपमामवो और नगर निगम को तीन हजार ब्रोत्री के साथ अठारा हजार प्रतिमा मान दे मिलेगा कॉंसलर नगर निगम को चोदा सो रुपे ब्रोत्री के साथ चुरासी सो रुपे प्रतिमा मान दे मिलेगा अध्यक्ष नगर परिशद को 17,000 रुपे ब्रोत्री के साथ 10,200 रुपे प्रतिमा मान दे मिलेगा उपध्यक्ष नगर परिशद को 14,000 रुपे ब्रोत्री के साथ 84,000 रुपे प्रतिमा मान दे मिलेगा उपरदान अगर पंचायद को ग्यारा सो रुपे बढ़ोती के साथ च्छासट सो रुपे प्रतिमा मान दे मिलेगा सदस्या अगर पंचायद को साथ सो रुपे बढ़ोती के साथ ब्याली सो रुपे प्रतिमा मान दे मिलेगा चाहरी शेत्रों में हम डेमोग्रेसी के सभी इस्टिटूशन को मजबूत करना चाहते हैं हम उसको कमजोर नहीं करने चाहरी शेत्रों में चाहरी शेत्रों में कच्रा परबंदन को और सचारू टूप से चलाने के लिए तदो उस पर निग्रानी के लिए राज्या विकास ने देशल्या में एक परियावन सेल की स्थापना की जाएगी शेयरी निकायों के कार्या में सुधार तथा आम चंता की सुभिदा के लिए शेयरी निकायों की कार्या परबंदन को डिजिटालाईज किया जाएगा इसके लिए राज्यस्तर पर एक स्थेट प्रोजेक्ट मोनिटरिंग यूनिटी की स्थापना की जाएगी जो कि एक्सपर्स के माद्यम से शेयरी निकायों की कार्या परबंदन को ओन लाइन प्लानिंग, इंप्लिमेटेशन्स, मोनिटरिंग तथा रिपोर्टिंग में साइक सिद्ध होगी इसी पहले के अंतरगर शेयरी निकायों के अकौंट को डिजिटाइज किया जाएगा GISA की सहता से सभी शेयरी निकायों में परिसम परतियों की GISA मैपिंग की जाएगी दक्षमोदे मैं बार्मिकी समाज के भाईयों तथा कामगारों के लिए अवास निर्माण में सहता के लिए नहीं योजना महारिशी बार्मिकी कामगार ये अवास योजना अरम करने की गोशना करता हूँ रमैंड के रच्षिता महारिशी बार्मिकी जी थे मैं आज उनके नाम से महारिशी बार्मिकी कामगार अवास योजना अरम करने की गोशना करता हूँ अभी अभी राम मंद्री भी बना तो इसके अंतरगत बाल में की समाज के ऐसे स्पाई करमचारी जिनकी वार्शी काई डाई लाक रपे से कम हो तता उनके पास अपना घर नाओ को घर बनाने के लिए तीन लाक रपे की आर्थिक सहता दी ज़ए मैं मुख्यमंत्री विद्वा एवं एकलनारी अभास योजना के अंतरगत ऐसे सभी लावर्थियों जिनकी वार्शी काई डाई लाक रपे से कम हो को ग्रे निर्मान के लिए दी जारी डेड़ लाक रपे की राशी को बढ़ा कर तीन लाक रपे करने की दोशना कर दी जितने कि जितने विद्वाएं ह principal को गनाने के लिए जो लेल लाक रपे की राशी मुख्यमंत्री की द्वारा हमें शुरू की है उसमें उनको घर मनाने के लिए तीन लाक रपे की राशी दी जाएगी और उनकी आएकी सिमा भी हमने तैय कि है कि धाई लाग से कम होनी चाहिए सुनो असर है ये हमारी दस्तकों को जहां दिवार थी दर हो गया हमारी सकाने ने रास्ते बनाए है बदलते समय के मताबिक काम शुरू किया बादाओं को खतम कर दिया जहां दिवार नजर आती थी आपको वहाँ दरवाजा बन गया अच्छा बादाओं को खतम झालते सकते बनाए है अच्छा बादाओं को खतमा बनाए है मेरे तो आप मेरे तो आप शुप चिंतक है अचा सुनो तो नगर निकम धर्वशाला सोलनो शिम्ला नगर मेरे तो शुप चंतक सब्सक्रादा बीपन परवार जी है सत्ती जी है रंदीर जी है बिकरम जी है सब बीजे भी तो पराणे उनिस्टी के साथ है नगर निकम शिप धर्वशाला सुलनो शिम्ला नगर परशन नाला गाड़ परमाणू में एकनोमिकली विकर सेक्शन्स से सम्मंदित ऐसे विक्तियों को मकानों मटित किये जाएंगे जिनकी वार्शी काये तिन लाथ रपे से कम हो पातरता मान बंडों को पूरा करने वाले अनुसुची जाती अनुसुची जन जाती ओविसी वरक तता बिद्वाएं निराशित महि दिवियांगों को प्राद्मिक्ता दी जाएगे अदक्ष मोदे परदेश के गरामिन शेत्रों में जल जीवन मीशन तता एंडीवी और एडीवी के माध्यम से विवीन परियोजनों के अंतरगत पेजल सुविधाय परदान की जा रही है दोजार चोबिस पच्चिस में किन 24 तता हिशन डेवल्मेंट बैंक के माध्यम से 186 पेजल योजना कालेवन के प्रिमिन चन्म पर है तता इने 23 समय सिमा के भीतर ही पूरा कर लिया जाएगा इन दोनों के माध्यम से 20,663 परिवार पार्शली कवर्ड स्कीम से लावन भी तो होंगे तता 69,282 परिवार कोड़ कोड़ सुथा बोकल कोड़ सुथी है रहा शहरी शेत्रों में पेजल योजनावा पूर्ती में सुधार के देश्या से मैं 2024 के लिए निमन गोशनाय करता हूं चार शहरों क्रमशा जवाली, हमीरपूर, बैजनात, पपरोला तता नेरचोग में 135 लीटर्स पर केविटा पर डे की शम्ता वाली पेजल योजनावा का काम पूरा कर लिया जाएगा इसी परकार, अंब और भूंतर के लिए 33 क्रोड की लागत से पेजल योजनाओ के कारेवेन को गती दी जाएगी और प्रयास रहेगा कि 2024 के अंग तक इसका कारेवा पूरा कर लिया जाएगा 112 क्रोड की लागत से नहान, अर्की, निर्मंड, पालमपूर, जुगिंदर मेगर के लिए पेजल सुधार योजनाओ का कारेवे शीगर अरम कर दिया जाएगा मेरे पिछले बजट में गोशित 24 इंटू 7 पेजल योजनाओ के कारेवेन की दिशा में, रामपूर में बार नमबर 6 और 7 नाला गड़ चमबा में में पेजल योजनाओ का कारेवा अरम कर दिया गया है तता अन्या नोश आरम में इन कारेवें को शीगर अरम करने के प्रयास किया जा रहे है हमाचन प्रदेश में पेजल की गुनवत्ता सुधारने की दिशा में मेरे द्वारा कीगी गोशनों को पूरा किया गया है ततास्तानिय महिलाओं की भागेदारी से विलेज बाटर एंड सैनिटेशन कमिटीज का गठन करने के बाद महिलाओं को परशिक्षित किया जा चुका है अब तक 69 टेस्टिंग लाइब स्तापीत की जा चुकी है जिन में से 62 की एक्रिडेशन नैशनल एक्रिडेशन बोर्ड पर टेस्टिंग एंड कैलिविरेशन द्वारा की जा चुकी है 2024 में इस विवस्ता को और सद्रिड किया जाएगा ताकि परदेश की जनता को स्वच एवन किटानू रहे पेजल उपलब्द हो सके पिछले बजट में घोशित S.O.P. के मुसार पेजल यूजनाओं तता S.T.P. में U.B. सिस्टम लगाने के लिए 37 साइट्स की पेचान की गई है जहां जल स्रूतों में जातों कंटेमिनेशन है या इसकी संभावना है इन साइट्स पर शुद पेजल उपलब्द करवाने के उदेश्य से U.B. सिस्टम लगाने के लिए वश्यक कदम उठाए जाएंगे गगरेट, डेलोजी, च्वाडी, रवालसर, भोटा, संतोगड, बैजनात, पपरोला और नेच्रोक में सिवरेट परियोजनों पर चल रहे कारयां को गती दी जाएगी तदा हमें 2024-25 में पूरा करने के प्रयास किये जाएगे राजगार, बंजार, चुपाल, नेरबा, तदा, शापूर में सिवरेट परियोजनों के निर्मान का कारया दोजार 24-25 में पूरा किया जाएगा उबरूत के अत्रिक नवार द्वारा सिक्रिट सूला ग्रामिंग शेत्रों में सिवरेज प्रयूजनों के निर्मान के कारिया को 2024 में भी अवार्ड कर दिया जाएगा ए ए एफडी 12817 क्रोड रुपे की लाग़ से सिक्रिट प्रेजनों के अंतरगत मनाली पालंपोर नहान करसोग तता बलासपूर के लिए सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांट वाटर वेज ट्रीटमेंट प्लांट और मनाली के लिए इस पेजल योजना सिक्रिट की गई है इन में से मनाली सिवरेज नेटवर्क का कारिया प्रग्रिती पर है तताशेश कारिया को शिगर यह रंब कर दिया जाएगा शेर बहुत आगे है पर सुनाएं को उसा आप सुन लेगा हम आपको परशानी तो करने आएं इस तिनसो अस्ती क्रूड रपे की लागे से चोधा सर्वेस माइनर इरिगेशन स्कीम का कारिया विविन चर्मनों में है इन में फिट नहीं बैठो ना जब फिट बैठेगा तब हो जाएं इन योजनों के माद्यों से लगवग 9,700 एक्टेर का CCA उपलत करवाए जाएगा परदान मंत्री किशी संचाई योजना के अंतरगत स्कृत इन योजनों को बारसर कार दोरा जारी धंडराशी के अधार पर गती दी जाएगी परधान मंतरी कीशी संचाई यूजना के अंतरगत सुक्रित चार यूजनों में से लाबरंग, गार्डन, कुलॉमनी तदपू के लिए सुक्रित यूजना को पूरा करने के लिए लगवग त्रेफन लागती राशी ट्राइबर डॉल्मेट प्रोग्राम से उपलवत करवा द परधान मंतरी कीशी संचाई यूजना एक्सलेटेड इंटेगरेशन बेनिफिट प्रोग्राम के अंतरगत फंडिंग के लिए अनुशासित किया गया है, इसके दिर्मान से 4,025 सेक्टरियों का CCA उपलवद होगा, तता इसके साथ ही 8.88 मेगवड जल विदूत उतपाद होगा, इस परियोजना पर राज्जा सरकार द्वारा अपने संसादनों से लगवड 290 क्रोड रुपे का ब्याई किया जाच चुका है, कि अंदर द्वारा जंदराशी के धनराशी के अधार पर इस परियोजना के कारेवन को गती दी जाएगी, जल शक्ती के लिए कुल 3350 क इमार कारे शुरू किया गया, तदा बहुत ही कम समय में सभी मुख्या सरक के ट्राफिक के लिए खोल दी गई, छोटी सी अब्दी में ठारा वैली वीच एवन 27 रोबे जुलों की सहता से शतिके सड़कों को भाल किया गया, मैं इस सदन के माध्यम से ऐसे सभी चुनेवे प जन प्रतिन निदियों, तथा सरकारी अधिकारियों, एवं करमचालियों का, जिन्नों ने दिनराथ परदेश की जनता के साथ खड़े होकर भाली का काम किया, दिल से धन्यावाद करता हूँ रेलवे तथा जल परिवान के अवाम में परदेश को एक मजबूस सड़क नटबक की अवश्कता है, पिछले लगवक 53 वर्ष के कारेकाल में परदेश में बहुत सी नई सड़के बनी, तथा हमके माध्यम से बहुत से गौन जुड़े बातमान में 40,703 किलो मेटर मोटर योग्या सड़के, 34,55 किलो मेटर पक्की सड़के, तथा 2,473 फूल है, कुल 3,615 ग्राम पंचायतों में से 3,560 ग्राम पंचायतों को मोटर योग्या आत्वा जीप योग्या सड़कों से जोड़ा चाच चुका है, 6 बच्ची बच्चायतों में से 10 और पंचायतों को 2024 पंचायतों में मोटर योग्या सड़क से जोड़ दिया जाएगा, हमारी सरकार द्वारा प्रदान मंत्री ग्रामिर सड़क योजना थी, के अंतरगत 2683 किलो मेटर लंबी 254 सड़कों के लिए 2643 क्रोड रपे की सुक्रि अब ग्रेडीशन होगी, 325 किलो मेटर न्य सड़कों का निरमाण, 8 फिलों का निरमाण 15 अबस्तियों को सड़कों से जोड़ा जाएगा, इसी परकार प्रदान मंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतरगर, 825 किलो मेटर लंबी सड़के पे 8 पिलों का निरमाण किया हमारी सरकार द्वारा दोजार चोविस पच्चिस में एक सो पंद्रा किनोमेटर लंबे रास्टिय उच्मारग पर शेसो कतिस क्रोड़ परे के ब्याई से तेरा पुलों से 19 कारे को पूरा करने का लक्षा रखा गया है इसके अत्रिक 4490 क्रोड़ की लाग़ से रास्टिय उच्मारगों को टू लेन अथवा फूर लेन करने के लिए एक परस्ताफ के अंदर सरकार को बेजा जाएगा इन में से रास्टिय उच्च राजमारग पर प्रमुक कारया निमलिकत है 500 क्रोड़ की लाग़ से सैंज लूरी ओट 750 क्रोड़ की लाग़ से सैंज लूरी ओट रास्टिय उच्मारग पर पर पुलों का निमलिकत है लगबद 2000 क्रोड़ की लाग़ से रुविन कारया अगामी वर्ष के दोरान नवाड के माध्यम से RIDF के अंतरगर 205 क्लोमेटर लंबी ने सड़के 305 क्लोमेटर सड़कों पर क्रोस डेमेज 425 क्लोमेटर लंबी सड़कों की टारिंग तता 25 पुलों का निर्मान किया अगामी वर्ष के अंतरगर 25 सड़कों का निर्मान का रिया दोजार 24 25 में पूरा किया जाएगा जिया मानिकरन सड़क पर वर्षा से हुए नुक्सान का मुरमत का रिया शाहपूर सुनता च्वाडी मारका उन्यान व्यास नदी पर टेरेस तता स्थाना को जुडने वाले का निर्मान वागचल मेरे बड़सर सड़क का नियान पुडोगा त्यूंडी में स्वान नदी पर फूल का निर्मान अदक्ष मौदे परयावन सड़क्षन तता लागत को कम करने की दिरिश्टी से दोजार 24 25 में 230 किलो मेटर लंबी सड़कों पर प्लास्टिक बेस का इस् सर्दियों में इन सड़कों पर बरबना जम सके और संभावी दुर्गड़ना को टारा जान ना जा सके आगे आपके लेक्षेगे दर्द दर्द हो तो दवावी मुम्किन है दर्द हो तो दवावी मुम्किन है बैंड की क्या दवा करे कोई अब बैंड में वेले में रोगए आपको हर चीज का ब्याय मुझाता है अधेक्ष मोदे परेवान सरक्षन अभी एक और ढूंडूगा ना अधेक्ष मोदे परेवान सरक्षन और लागत को कम करने लागत को कम दोजार चोविस पच्चीज हुए महारी सरकारद्वारा निमलित सटकों तता संबंदित निर्माण कारिये किये जाएंगे 860 किलो मेटर लंबी कुल सटकों का निर्माण 1067 किलो मेटर लंबी सटकों का निर्माण 1055 के 40 गोंगो सटकों से जोड़ा जाना सटको एम पुलों के लिए कुल चार हजार तिनसो स्तारा क्लोड पे पस्तावित है दक्षमोदें बजार की बदरती परस्तित्यों को देखते वे 2019 में अधिक सुचित द्योगिक नवेश निती में बदराब करना आती है वशक है जिससे भावी नवेशकों को कम से कम समय में में इससे निवेशक और अधिक निवेश करने के लिए प्रसाइट होंगे हमारी सरकार 2024 25 में बदरती पस्तित्यों को देखते वे एक नई अधियोगी पुरसान बेनिवेश निती 2024 लाएगी परदेश के युवाओं के लिए द्योगिक शेत्र में स्वरोजगार की अन्गन अधिक संभाना है युवाओं को इस और प्रसाइट करने के लिए की अवश्कता है इसके लिए मैं 2024 25 में एक निती 2024 लाने की घोशना करता हूं इस निती के अंतरगत इन्वेशन के लिए तता महिलाओं को स्टार्टप वेंचर हितु विशेश प्रसान का प्रदान किया जा है मेरी सरकार का प्रियास है इस शेत्र को सर्वर्तन एको सिस्टम प्रदान करना है प्छले साव की आवदा के दворान मेरी सरकार द्वारा बड़े पेमाने पर राली करनी कार्य करने के लिए अवश्क संसाधन जुटाने के देश marvelous से लेक्री की डियूटी की दर बढ़ाई अब जब स्तिती में सुधार हुआ है मैं गोशना करता हूं कि बड़ी वी लेक्टिसिटी उन बुगतों द्वारा देन नहीं होगी जिने हमाचर परदेश द्योगी की निती 2019 के प्रवधानों के नुसार सुविक्यारिया अब्दी की सिम्माक्ति तक लेक्टिसिटी सुप से कई कदम उठाए है दश परस्तों से भी अधिक पुरानी परदेश की खनन नीती में कुछ बदलाब किये जाने है वशक है मैं गोशना करता हूं कि परदेश में हमाचर परदेश माइन्स और मिनरल्स पॉलसी 2024 लाए जाएगी जिसके मुख्या देशिया अवैद ख जिवाओं के लिए अलग मांदंट त्या किये जाएंगे इन मांदंटों में द्योगिक शेत्रों में द्योगों की संक्या तता किसम के अधार पर केमिकल्स बिजली तता अन्या कानों से लगने वाली आग से निपडने के लिए अलग लग एसोपी तता केमिकल शेत्र का पश्देश के संसादनों तता स्वरोजगार सुर्जन में बहुत बड़ा योगदान है इस शेत्र में अवश्यक मूलूत सुधाय निवेशकों तता कामगार दोनों के लिए वश्यक है मैं इस शेत्र में 70 क्रोड रुबे की लागत से शित्रपु से जगात खाना त पर इवेकल चार्जिंग स्टेशन के साथ साथ इंडियनवाल कार्पोरेशन लिम्टेट ततराज्या विदिद पूर्ड की साज़ेदारी के साथ अन्या 13 पटोर पंपो पर इवेकल चार्जिंग स्टेशन को पूरण डूप से काराशील्ड किया जाएगा इसके अत्रिक 55 अन्या सरकारी शेतरों के इवेकल चार्जिंग स्टेशन को कारेशील्ड कर दिया जाएगा दो जार्टेश चोबिस में कीगी एक्चार टीसी की डीजल बसों को लेक्टिकल बसों बसिस से चरन बद करम में बदलने की घोशना के बाद अब तक एक्चार टीसी के बेडे में 110 अलेक्टिकल बसिस और 50 अलेक्टिकल टैक्सिस हो गई है इसी प्रती बंता को आगे बढ़ाते में मैं गोशना करता हूँ कि 2024 में 327 अत्रिक डीजल बसिस को अलेक्टिकल बसिस से बद्रा जाएगा इस पहल में जन सहवैक्ता सुनिशित करने के लिए शुराती चरन में मा प्रतेग विधान सावा शेत्र में पांच रूटों पर इवेस्ट चलाने के लिए प्राथ्यमिक्ता मांगी गई है राजीव गंदी स्रोजगा स्टार्ट अप यूजना के अंतरकात 2024 में 40 परितिशत उपदान पर इटेक्सि चलाने के लिए 10,000 परमिट दिये जाएंगे 2024 में बन विवा, HRTC, HPTDC, GAD के अलिजीवल वहान इवीकर में बदर दिये जाएंगे धार्मिक्स तानों के लिए बसे चलाने है तो प्रतम दर्शन स्रेवा का विस्तार किया जाएगा प्रतम चरण में श्री यूद्यादान के दर्शन के लिए बबिन स्तानों से बसे जाएगा बस 2024 में बैंस, बहान, स्क्रैप निती के अंतरगर परदेश में विकल स्क्रैप, स्क्रैपिंग सस्लिटी सेंटर की स्तापना की जाएगी जिससे परदेश के सभी 12 जिरों को इसकी सुविधा मिल सके मैं गोशना करता हूँ कि 2024 में आटोमेटिड टेस्टिंग सेंटर के मादम से सभी भानों की फिटनेस अनवारिया कर दी जाएगी ताकि भानों को फिट डिकलेर करने में मानवे गल्ती ना हो परवाएन निमों की लंगना पाए जाने पर ऑनलाइन चलान के लिए विवाग्या अधिकारियों को ई चलान एंड एप्योएस मशीन उप्लाउद करवाए जाएगी सभी परवाएन बैलेज पर ओटोमेटिक नंबर प्लेट रिकोगिनिशन क्लोज सरकर टेलिविजन कैमरास की सुविदा अप्लाउद करवाए जाएगी जिससे कर चोरी को समाथ किया जा सके और सरकार को अत्रिक संसादन प्राप्त हो सके इस परनाली की सहता से ट्रैफिक को भी स्चारू रूप से संचालित करने में सहता मिलेगी 272 क्लोड की लागत से नेचर पार्क महल तथा बिजली महादब के बीच हाई विलीड अनियूटी मोडल पर एक 3.2 किलोमेटर लंबे रूपे का निर्मान कारिया अरहम किया जाएगा इस रूपे पर होने वाले लाप का 50% अंश रज्जा सरकार को प्राप्त होगा लगवग 54 क्लोड की लागत से निर्मित किये जारे बगला मुकी रूपे को हाली में आई आपदा के कान वारी नुक्सान हुआ था जिसके कान इसकी स्टेबलाइजेशन के लिए 5 क्लोड पे से अधिकी राशी व्याई की गियी है मैं सहर्ष गुषना करता हूं किसका निर्मान कारिया पूरा करके इसी वाशी प्रदेश की जंता को समर्पित कर दिया जाएगा हमारी सरकार प्रदेश के लोगों तदब रिटकों की सुविदा के लिए कालका से परमानू तक की ब्रोड गेज डेल लैंड बिचाने के लिए बाहर सरकार से अंडरोद करेगी इसके साथ ही जेजो से पोलियों तक की रेल लैन बिचाने के लिए भी बाहर सरकार से अनरोध किया जाएगा इसके बिचने से परदेश में बंडरे बल ड्रग फर्मा पार्क तक रेल यातात की सुविदा अपलब्द हो जाएगी 2024 में इन दोनों रेल लैनों के सर्वे पर लगबक 10 क्रोड वेव ब्याय होने का अनुमान है अध्यक्स मौदे परदेश में एको टूरिजम को बढ़ावा देने के देशा से त्रेल में एको टूरिजम साइट को मेनेजमेंट एंड अप्रेशन के लिए चर्णबर तरीके से आउट्सोर्स किया जाएगा परदम चर्णबर 13 एको टूरिजम साइट को आउट्सोर्स करने के लिए RFP को अंतिय रूप दे दिया गया है तता दोजार 24 पच्चिस में इन सभी साइट को आउट्सोर्स कर दिया जाएगा हमारी सरकार दौरा कीगी पहल के बाद मानवे सर्वच नियाले दौरा वरकिंग प्लांस के अधार पर क्यार की सिल्वी कल्चर वैलिंग की अनुमती परदान की गई है इससे नाकेबर सानी लोगों के आई में बिर्दी होगी बलकि उनको खैर के पेड़ कारने के बाद और अधिक पेड़ लगाने की प्रेड़ना भी मिलेगी दोजाब चौबिस परचिस में दस फोरस डिविजनों में लगवक तेरा जार खैर के पेड़ कारने की जो नातियार की गई है इससे परदेश के राज़स्व में भी मृद्धी होगी मानिया नियाल्या के इस निन्ने से प्रेड़ित होकर हमारी सरकार चील के पेड़ कारने की अनुमती के लिए भी याचिकादार करेगी इससे अत्रिक राज़स्व प्राप्त होने के साथ साथ एको सिस्टम सर्विसिस की गुर्णपता भी होगी हरित हमाचल की दिशा में एक कदम आगे बढाते हुए उपनगरिया और शहरी शेत्रों में ग्रीन हमाचल बायो डैवरस्टी पार्क नेचर पार्क लीवर साथ पार्क स्ताफित के जाएगे इन पार्कों को एको फ्रेंडी मटीरिस के प्योग से डिजाइन और विक्सित किया जागा इस तर्श्टिप के माद्यम से मक्स एट को भी भार किया जाएगा अधैक्ष मौदे मैं बनों से संबंदी सभी अपरेशनों को बीट लैबर को सुनुचित करने के लिए परदेश की सभी दोजार कासर फोरस्ट वीट में एक एक बन मुक्त्र नुक्त करने की घुजना करता हूँ इनकी नुक्ति की परकरिया दोजार 24-25 में पूरी कर ले जाएगी कम्टिज की सहता से बनों के परबंदर में इन बन मुक्त्रों की आहम भूमिका हो दी इसी के साथ मैं 24-25 में बन विवाग में फॉरेस्ट गार्ज के सो रिक पदों को भरने की भी गोजना करता हूँ बन विवाग के कुल 834 कुल रपेपर स्तावीता है अदेक्ष मौदे परदेश के ग्रामी शेत्रों के समग विकास तता उसे ग्रीन बनाने के लिए मैं मुख्य मंत्री हरित विकास शात्रविती योजना हराम करने की गोजना करता हूँ इस योजना के अंतरगात अगले चार वर्षों में परतेग विदान सवा चनाव शेत्र में दो ग्राम गाउन चैनित किये जाएंगे तता राज्य के साइस पोस्ट ग्रेजूर्ट तता इंजिनिरिंग ग्रेजूर्ट को उन गोव में जालवाईयों परिबरतन और पर्यावन सरेक्षन पर अनुसांधान के लिए दो साल तक चात्र विती दी जाएगे हाली में आई बारी वर्षा और जलवाईयों में निरंतर आरे बिदलाव के द्रिश्टी गर्थ दो जार चोविस पच्चिस से जिरास्तर पर इंचिनोतियों से जुटने के लिए कार्याय योजना त्यार करने का काम अरम किया जाएगा पंचायस तर पर जलवाईयों परिवर्थन कार्याय योजना कार्यमिन की जाएगे दो जार चोविस पच्चिस में पर्यावन बन और जलवाईयों पर बनतर मंतराल्या बाहर सरकार तदागिज के सियोग से क्रिशी और बाग्मानी शेत्र पर बदलती जलवाईयों के विप्रित परभारों को कम करने के उदेश्चा से इन शेत्रों में एक नीड एसेस्मेंट स्टडी की शुरू की जाएगी जो हमारे आपदा ही उसकी स्टडी के लिए एक प्रोग्राम शुरू किया गया परदेश म के जियोग्राफिकल इंडिकेशन को बढ़ावा देने के लिए एक योजना आरम की जाएगी जिसके माद्यम से कुमर्शल प्रोडक्स की जियाई टैगिंग की जाएगी ताकि उतबादों को रास्टे तरास्टे बजार में अपने उतबादों को उचित मिल्या मिल सके अध पेटा एनिलिटिक्स की सहता से एविडेल स्पेस निती नजान के लिए एक वरग फ्लान बनाकर इस दिशा में शुरुआत की जाएगी ओनाइन से पहले से उपलब ओनाइन नागिक सेवाओं को और प्रभावी दंसे प्रदेश वासियों तक पहुंचने के लिए एक मोवा प्रभावी बनाने के लिए विवागों को रिपोर्टिंग मनेजमेंट पोर्टों के साथ जोड़ा जाएगा ताकि विवागों से प्राप्त नमेंतन जानकारी के अधार पर उचित समय पर उचित निन्या ले सके मुख्या मत्री सेवा संकलफ हेल्प लाइन में आर्टी विशल इंटेलिजेंस का प्रियोग किया जाएगा ताकि प्राप्त शिक्यातों का कम से कम समय में निवारन हो सके गत वाश विक्सित कियेगे डीवीटी पोर्टल को नैशनल डीवीटी पोर्टल के साथ चोड़ा जाएगा जिससे दोनों पोर्टलों की सुचना को साजा किया जाए इसको द्वारा कियेंगे 5G क्रेक्टिविटी के लिए ओनलाइन वेदनों के साथ निव्टे आ रहे है तू राइट और वे पोर्टल को अवर्शक्सन साधनों से इत अपडेट किया जाएगा स्टेट डेटा सेंटर की अपग्रेडिशन का कार्या अगास 2024 तक कुरा कर लिया जाएगा इससे अप्लेट डेटा और अन्या सुचना की स्ट्ट्शा के लिए निमिन तो पाए किया जाएगे हिम परिवार रेजिस्टर के सबल कारेवन के बाद वविन नागरिक सेवाओं को इसके साथ एकिकिरित किया जाएगा ताकि परदेश बास्यों को वविन सेवाओं का लाप कम से कम समय में मिल सके कोई भी नागरिक किसी भी समय जमीन से समंदित रिकोर्ड की प्रतियां डाउनलेड कर सकेगा इस पोर्टल पर यूपी आई डेविट कार्ड क्रेडिट कार्ड एदियादी के माद्यम से सुब्लक भुकतान की सुबदा भी उपलाप्त करवाई जाएगी मेग चार्ज के अंतरगात किसान क्रेडिट कार्ड रिन रेने के लिए सभी प्रक्रिया ओनलाइन पूरी करने का प्रफदान किया जाएगा इसके माद्यम से बैंको अथ्वा वित्या संस्तानों तता तिसील कारेयों में बार बार चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे सभी अपचार कायता है इसी एकिकरित मोडियल के माद्यम से पूरी करके बहुत कम समय में रेन्स फक्रित किया जाएगा संपत्ती पंजी करन पक्रिया को और सब बनाने के देश fruitful से स्टैम्प ड्यूटी पंजी करन शुलक तथा अन्या परवारों को ओन्लाइन बुख्तान में इड़ पंजी करन मोडियूल के माद्यमसे अरंकिया जाएगा इसी तरह मेर मियूटीशन मूडूल के उप्योग से और लेयर मियूटीशन के सुविदा भी परदान की जाएगी बहुत से बूल अबलेखों का वर्नन कथी शब्दों में अफलबता है इन बूल अबलेखों का अनुबास सुविदान के अनुसुची आर्ट में सुची बद्विविन भाशों में करवाने का कार्या शिगर क्विया जाएगा अदक्ष मोदे मेरे दवारा पिछले बज़न में अत्रिक भोशित अत्रिक संसादन जुटाने के पायं के अनुकरम में मैं निमन भोशनाएं करता हूँ करदाताओं की सुच्धाओं के लिए बैड तता अन्यकरों के बुक्तान के लिए 2024-25 में एक मुबाइल आप की सुरुआत की जाएगी इस आप के मादिम से करदाता ओन लाइन कर बुक्तान कर संगे परदेश मस्तिक महत्तपुर्न अद्योगित एवं विपारिक के अंदरों पर भुमिन करदातों से फिर बैक लेने तता उन्हें पेश आने आरे इस मस्याओं की जानकारी लेने के अदेशे से करदाता संबाद अभियान अरम किया जाएगा इससे परदेश की कर एवं आपकारी पर नाली को और सर्वल तता पारदर्शी बनाने में सहता मिलेगी देश मोदे 2014 में 50 Brewer की लागत से शहरी शेतर में से पर पुली स्टेशनों के परांगर्ण तता अथवा स्टेशन के असपास उसमे कारzlichया पुली स्थाब के लिए बादर्शी act पर दान करने के निमन कारे किया जाएगा दक्षमोदे पिछले बहुत समय से पुलिस कर्मियों की डाइट मनी में कोई विद्धी नहीं की यही है। पुलिस कर्मियों लावंधी भी तोंगे इससे सोला क्रोड पर प्रतिवर्ष अधिक राइट मनी मनती है। देने तता उसे विद्धो करने की परक्रिया में पारदश्ता लाने के देशा से हमाचल परदेश फायर फाइटिंग सर्विस रूल अधिसूचीत किये जाएंगे। मैं दोजार चोविस पच्चिस में कांगडा के चंगर बडो में सब फायर स्टेशन मंडी के कोटली में तदा लट बडोर में फायर पोस्ट कोलने तदा ठ्योक्स्ति फायर पोस्ट को सब फायर स्टेशन में उन्यन करने की गोशना करता हूँ। इसके अत्रिक निर्मन, पुनियार, उबादेश, कोटखाई, छोटा बंगाल कदा कांगडा के चुवार गाटी में अगनी शमनिकाईयां खोलने की भी मैं घोशना करता हूं। स्वर्ण पदक प्राप्द करने पर पुर्षकर राशी को तीन क्रोड रुपे से बढ़ा कर पांच क्रोड रुपेया, रज़त पदक के लिए दो क्रोड रुपे से बढ़ा कर तीन क्रोड रुपेया, तता कांसे पदक के लिए एक क्रोड से बढ़ा कर दो क्रोड रुपेया पचास लाग रुपे से बढ़ा कर चार क्रोड रुपया तज़त पदक के लिए तीस लाग रुपे से बढ़ा कर धाई क्रोड रुपया तदक कास्या पदक के लिए बीस लाग रुपे से बढ़ा कर डेड़ क्रोड रुपया करने की गोश्मा करते हैं कॉमन वेल्थ खेलों में व्यक्तिकस पर्दा में स्वर्ण पदक प्राप करने पर पुरुसकार राशी को 50 लाख रुपे से बढ़ा कर 3 क्रोड रुपेया, रज़त पदक के लिए 30 लाख रुपे से बढ़ा कर 2 क्रोड रुपेया, तदा कांसे पदक के लिए 20 लाख रुपे से बढ़ा कर एक रोड़ पैक किया जा लेगा। टीम्स बर्दाओं में बुजेता हमाचरी खराड़ी को प्रपदक के अधार पर उप्रोग पुरुसका राशी में से परतिरिक खराड़ी को परती निदीतब के अनुपाद में ब्राबर रिशी राशी दी जाएगी। जैसे क कोई ये राशी जो एशेव खेंड की कुष्टी में जितकर आएगी। उसी अनुपाद के दार पर इसी वर्ष इन खेंड के जो हमारे एशन गेंज में चाहे कोमन वेल्थ खेंड में जितकर हैं उनको इसी वर्ष उपलवद खुरुआ दी जाएगी। राज्या से बाहर, हमारे बच्चे कई बार राज्या से बाहर जाते हैं, राज्या से बाहर 200 किलोमेटर की दूरी तक केल्स परदों में भाग लेने वाले, जो गौर्मेंट स्कूल, गौर हमारे स्कूलों के बच्चे हैं, कॉलिज के बच्चे हैं, सब बाहर जाते हैं, हम जब जाते थे छोटे होते तो हम भी देखते थे तो भाग लेने के लिए खलाडियों को एसी थी टायर कराया दिया जाएगा कता 200 किलोमेटर से अधिक यानि कि दिल्ली से अधिक दूरी के स्थानों पर जाना है तो 200 किलोमेटर से अधिक दूरी के स्थानों पर जाने के लिए केर फेर दिया जाएगा सरकारी विवागों में 29 खिलाडियों को विविन पदों पर तीन प्रतिशन खेल कोटा के अंतर का सम्रित बर्थमान 43 खेलों की संख्या को बढ़ाया जाएगा मैं जो हमाचर परदे में स्कूल गेम्स होती है कॉलिज गेम्स होती है, इंटर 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 गेम्स होती है इस सपरकार की इंटर गेम्स होती है इन सब प्रकार की खेलों में डायट मनी बहुत कम बिलती है मैं विमिस्तर की प्रतिस्वर्दा के लिए खलाडियों को दी जाने वाली डायट मनी में बढ़ोत्री करने के बाद निमन की गोशना करता हूँ परांबिक शिक्षास्तर के खलाडियों को परदेश में होने वाली खेलों में भाग लेने पर जब वो जोनल में जाते हैं प्रेमिस कुर के डाइसो रुपया प्रति दिन दिये जाएंगे अन्या सभी खलाडियों को परदेश में होने वाली खेलों में भाग लेने पर समान रूप से 500 रुपया प्रतीन दिन दिये जाएंगे। परदेश के खेल होस्ट्रों में रहने वाले सवी ख्राड़ी को उप्रूपत के नुसार 500 रुपया मिलते हैं तथा उनकी डाइट मनी को 400 रुपया की डाइट मनी दी जाएगी। अध्यक्ष मोरे मैं 2024 में निमन खेल परिस्रों के निर्मान कारिया अराम करने की गोशना करता हूँ। प्रेडी नदान में इंडोर भहुदिश्या खेल परिसर का निर्मान कुसुंटी में इंडोर भहुदिश्या खेल परिसर का निर्मान जैसिकपूर में इंडोर भहुदिश्या खेल परिसर का निर्मान डली पाइपास में इंडोर भहुदिश्या खेल परिसर का निर्मान अद्यक्ष मोदे, हमाचरपरदेश को फिलम की शूटिंग के लिए एक फेवरेट डेस्टिनेशन बनाने के अदेश्या से 2024-25 से हमाचरपरदेश फिलम पॉल्सी 2024 का कारेवन किया जाएगा इसके तहित रजिस्टर पर एक फिलम डॉल्मेंट कॉंसिल का गठन किया जाएगा तता सुचना एवन जंसर पर विवाग में फिलम फेसिलियेशन सेल की स्थापना की जाएगी फिलमों की शुटिंग के लिए ओनलाइन अवेदन ततानमोती प्रदान करने के लिए वेब पॉर्टल की स्थावना की जाएगी सरकारी योजनाओं तता विकास नितियों को प्रभावी रूप से बभीन वेब चैनल्स, निूज वेब साइट्स, सोशल मीडिया इंफ्विन्स के माद्यम से परसारित एवर परचारित करने के लिए डिजिटल मीडिया पॉल्सी दो जार चोबिस का कारेमान किया जाएगा सरकारी कारेकरमों तता कारेकरमों से सम्वति सुचना को हिम सुचना कोश डेटा हैट के माद्यम से संकलित किया जाएगा जिसकी की परकाशन के लिए तता प्रैस में देने योगे सुचना को तुरूंत ही प्राप करके प्रैस नोटा था लेग प्रिंट किया जा सके हज़क्ष मोदे हमारी सरकार यूद तता शांती के समय में परदेश के लगवग तीन लाग भूत बूरु सैनिकों सेवारत सैनिकों यूद विद्वान एवन शोर्या पुरुसकार बजेतों द्वारा की गई सेवा तता उनके बलिदान के लिए उनकी स्दाय बरिनी रहेगी मैं गोशना करता हूँ कि साट बर्ष से अधिक आयू के ऐसे भूजबूरु सैनिकों जिनकों और कोई पेंशन नहीं मिलती है को मिलने वाली आर्थिक सहता की राशी को तीन हजार पे से बढ़ा कर पांच हजार पे प्रतिमास कर दिया जाएगा हमारी सरकार दो जार चोबिस पच्चिस में सुनिश्चित करेगी कि विवहिन विवागों में पूरव सैनिकों के लिए आराक्षिक पंदरा प्रतिशत पदों को प्रात्मिक्ता के दार पर भरा जाए अदक्समोदे मेरे पिछले बजट में गोशित प्रात्मिक क्रिशी सहकारी सेवाओं की किम्प्यूटराजेशन के अनकुरम में इन यह सरकारी बैंकों सहकारतिया विवाग तता रास्तिया डाटा बेस से जुड़ने का कार्या प्रग्रिती पर है तता इसे समय स्विमा दो जास्ताइस तक पूरा कर लिया जाएगा इस दिशा में आगे बढ़ते हुए सभी सहकारी सबाओं का ओनलाइन पंजी कर्म किया जाएगा है परदेश के ब्रभिन विवागों में कार्या प्रकर्स कही विकास योजनों के कार्यामन में एहम भूमिका निवारे है इन सभी के मानदे की ब्रीदी के लिए मैं निमलित गोशायक करता हूँ अंगनवाडी कार्या करता को 500 रुपे की ब्रोत्री के साथ अब 10,000 प्रामांसिक मानदे मिलेगा मिन्दी अंगनवाडी कार्या करता को 400 रुपे की ब्रोत्री के साथ अब 7,000 प्रामांदे मिलेगा आशा वर्कर को 300 रुपे की ब्रोत्री के साथ 5500 रुपे प्रतिमा मांदे मिलेगा सितलाई ध्यापकों के मांदन में 500 रुपे ब्रोत्री की जाएगी मिड़े मील वर्कर्स को 500 रुपे ब्रोत्री के साथ 4500 रुपे प्रतिमा मिलेंगे वाटर कैरियर शिक्षा विवाग को 600 रपे ब्रोत्री के साथ 5,000 पर प्रति मा मिलेंगे जल रक्षक को 300 रपे ब्रोत्री के साथ 5,000 पर प्रति मा मिलेंगे जल शक्ती विवाग के मल्टी पर वरकस को 600 रपे ब्रोत्री के साथ 5,000 पर प्रति मा मिलेंगे राजस्व चोकिदार को 300 रपे ब्रोत्री के साथ 58 सुर्प्य प्रतिमा मिलेगा राजस्व लंबरदार को 500 रपे ब्रोत्री के साथ 42 सुर्प्य प्रतिमा मिलेंगे SMC धापों के मांदेरे में 900 रपे प्रतिमा ब्रोत्री की जाएगी आइटी टीचर को उननी सुर्पे प्रतिमाम रोती की जाएगी S.P.O.S. को पांसुर्पे प्रतिमाम रोती की जाएगी परते एक वश्की भांती मानिय बजायकों के साथ हुई बैटकों के दौरान सामने आइस जावों के दार पर मैं निमन गोशनाएं करता हूँ पानी पिलेता हूँ पुलानी की मीटिंग नहीं शेयर सैट नहीं बैटरे सीच में न तुम्हारा क्या है तुम्हारा क्या है तुम्हे तो सिर्फ ग्यान देना है हमारी सोचों हमें हिम्तान देना है पुर्देख्ष बर्ष की भांती मान्य विधायकों के साथ भी बैठकों के दरा सामने आई सुजावों के दार पर मैं निमन गोशनाएं करता हूँ शिमला विधांसवा चनावी शेतर शहरी शेतर होने के कारण नवाड के RID के अंतरगत विधायक प्रात्मिक्ता योजनाव की स्वक्रीति होयतू पातर नहीं है यहीं समस्या ध्रमशाला मंडी सोलन तदा पालंपूर नगर निगों में पढ़ने वाले विधांसवा चनाव शेतरों में भी आने वाली है मैं इन पाच्चो शहरी विधांसवा चनाव शेतरों के लिए नैशनल हॉसिंग बैंक के माद्यम से अर्वन इंफरस्टक्चर ड्वल्वन फंड के अंतरगात इन शहरी शेतरों की बिधायक प्रात्मिक्ता योजनाओं को सुकृत करने की गोशना करता हूँ जो नगर निगम के दारे में शिम्ला में तो काफी सालों से कोई इंफरस्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट का पैसा नहीं मिलता था पर चार और नगर निगम बनके उनके दारा भी इंफरस्ट्रक्चर के दारे में नहीं आते थे तो हम उनकी जो इंफरस्ट्रक्चर जो हुए हमारी सरकार के विवस्ता परिवर्तन के संकल के अनुकुरम में में बित्यावस 2024 से बिधायक प्रात्मिक्ताओं के स्वरूब में भी परिवर्तन करने की घुशना करता हूँ अब मामिय बिधायकों द्वारा सडकों, पुलों, पेजल, योजनएं, अथ्वा, लग्यू संचाई योजनओं की तीन वास्तिक नई स्कीमों की प्रात्मिक्ताओं दी जाएगी इसके अत्रिक उप्रोक्त में से एक प्रात्मिक्ता किसी भी पूरम निर्मित स्कीम के रख रखाब से संबंदित दी जा सकेगी पांच भी प्रात्मिक्ता HRTC के बर्तमान डूट पर लेक्टिकल बस चलाने तता वश्चक चार्जिंग स्टेशन से संबंदित होगी ओवर हेड बीजली की तारों तथा अधोरे मुख्यमंत्री लोग वबनों का निर्मान कार्या पूरा करने के लिए विधायक शेत्र विकास निदी योजना के अंतरकर परवधान कर दिया गया है इसके अतरिक मुख्यमंत्री आवास योजना के दिशन निदेश के अनरू यदि मानियब धायक किसी वी श्रेड़ी के लावार्थी के आवास बनाने के लिए अनुशन्शा करना चाहे तो वो इस निदी से कर पाएंगे इसी के साथ वधायक प्राग मित्ता के वित्या पोशन की बर्तमान स्रीमा को 20 क्रोड पे बढ़ा कर 175 क्रोड पे से 195 क्रोड पे करने की ने गुशना को जाए परदेश को हरित विकास के रास्ते पर आगे बढ़ाने के लिए 20 क्रोड पे की बड़ी विराशी में से प्रात्मिकताएं अलेक्टिकल बसी चलाने तता चार्जिंग स्टेशन से संबंदित होगी बड़ायक इच्छा निदी को तेरा लाग रुपे से कम करकर मैं खतम करने की घुशना करते हैं कि अच्छा निदी को तेरा लाग रुपे से बढ़ा कर जो औरों को दिया विसी से काट के तो दिया विद्वाओं को दिया अच्छा निदी को तेरा लाग रुपे से बढ़ा कर चोदा लाग पर प्रति विदान सवा शेत्त कर दिया जाएगा अच्छा निदी के अंतरगर प्रति विदान सवा शेत्तर राशी को दो क्रोड से गढ़ा कर अच्छा नहीं गलत पड़िया दो क्रोड दस लाग रुपे से बढ़ा कर दो क्रोड बिस लाग रुपे कर दिया जाएगा अडेक्ष मोदे पुंजी गत कारे को शुरू करने के लिए जन प्रति निदियों के पास बहुत अधिक मांग रहती है जो कि उपलब बितिय संसादनों से कहीं अधिक है इस प्रक्रिया में हर साल नए कारे शुरू होते है जबकि पहले से चलरे कारे संसादनों की कमी के कान रुख जाते हैं सभी निवाचित प्रतिन दिदियों से मेरी इस बात से सहमत होंगे कि चलरे कारे को प्रात्मिक्ता देने की जूरत है मैं गुशना कर रहा हूं कि चलरे कारे को पूरा करने के लिए 2024 में कम से कम एक हजार क्रोड रुपया खर्च किया जाएगा और उन कारें पर जोड़ दिया जाएगा जो पूरा होने के कृरीब है राज्य के इतियास में या पहली बार हुआ है कि चल रहे कारें को पूरा करने को मत्तब दिया जाएगा प्रदेश के विकास में सरकारी करमचारी और पैंशनर्स की मट्थपून योगदान को समस्ती है उनके बड़े वे बेतन के एरियेस के बुक्तार के लिए हमारी सरकार स्वेधन शील है करमचारी वे फैंशनर्स बहनों और भाईयों को भी बरत्मान सरकार को पराणी सरकार से मिली विकट वित्यस्तिति की जानकारी है जितने में सरकारी करमचारी है रोज जाते हैं अधिकारी है पैंचनल होगी है माचल के आर्थिक स्थिति की उनको जानकारी है जश्कों से माचल सरकार पंजाब सरकार के बेतर मानों का अनुसरन करती आई है अभी तक पंजाब सरकारदवारा अपने करमचारी और पैंशनर्स के एरियर का बुक्तार नहीं किया गया है कटिन भितियस सित्तिती के बावजूद मैं निमलित गोशना करता हूँ सभी करमचारी और पैंशनस के बेतन तता पैंशनस से संबंदित एरियस का भुकतान चरण बर धंग से एक मार्च दो जार चोविश से शुरू कर दिया जाएगा एक जनबरी दो जार सोला से कतिस दिसंबर दो जार इकी के बीच रिटैर हुए करमचारियों की लीव एनकैश्मेंट और ग्रेचुटी से संबंदित एरियस का भुकतान चरण बर धंग से एक मार्च जो दस दिन बाद खतम हो रहा है दो जार चोविश से शुरू कर दिया जा कि एक अप्रेयर दो जार चोविश से चार प्रतिशत के दग की दर से महांगाई बत्ते की किश्च जारी कर दी जाएगी इस पर लगवर पांसो असी क्रोड पर प्रतिवर्श ब्याय किये जाएंगे प्रदेश के करमचारी अभी तक अपने सेवाकार के अंक में केवल एक आल इंडिया लीव ट्रेवल कंशेशन ले सकते थे मलब तीस सार नोकरी कर ली पच्छी सार नोकरी कर ली एक इवार लटी सी की सुविदा मिलती थी मुझे यह घुशना करते हुए परसंता हो रही है कि एक अप्रैल दो जार चोविश के बाद परदेश के का करमचारी अप कम से कम दो बार एल टी सी की सुविदा ले पाएंगे ध्याडी दारों को 25 पर बढ़ोतरी के साथ 400 रप्रति दिन ध्याडी मिलेगे आउट्सोर्स करमचारियों को अब नियूंतम 12,000 पर प्रतिमा मिलेंगे पंचायत बैटनेरी एस्ट्रेंट को मिलने वाले 7,000 पर प्रति किया जाएगा हमारी सरकार का दिट बिश्वास है कि करमचारियों के सेहोग से परदेश की वित्यस्तिति में शिगर ही सुधार लाया जाएगा यह हमारे जो हमने राज़स्व प्राप्त किया है उसको बंटा है एक साथ में जो बिवस्था परिवर्तन किया इसके हिसाब से हम ये जो हमें अधिक राज़स्व आया वो हम करमचारी प्रदेश की किसाद मेहलाओं युवाओं सबको बंट रहे हैं देफ्ष मोँदे अब मैं 2023 के स्रुशूदित अनुमाईनों पर आता हूँ बश्ष 2023 के स्रुशूदित अनुमाईनों के अनुसाद कुल राजस्व प्राप्तियां 40,446 क्रोड रुपे है 2023-24 के संशोधित अनुमानों के नुसाद कुल राजस्व ब्याव 45,940 क्रोड रुपे हरने का नुमान है 2023-24 के संशोधित अनुमानों के नुसाद 5,480 क्रोड रुपे का राजस्व डेफिसित अनुमानित है बर्ष दो जार चोविस पच्चिस में राजस्व प्राप्तियां 42,153 क्रोड रहने का अनुमान है तता कुल राजस्व ब्याए 40,667 क्रोड रुपे अनुमानित है इस परकार कुल राजस्व गटा घाटा 4,514 क्रोड रुपे अनुमानित है राजकिय कोशिय घाटा 10,774 क्रोड रुपे अनुमानित है जो की परदेश के सकल घ्रेल उतबाद का 4,75 प्रतिशत है दोजार 24,25 के बजट के अनुसार प्रतिश सो रुपे ब्याए में से बेतन पर 25 रुपे, पैंशन पर 17 रुपे, ब्याज अदाइगी पर 11 रुपे, रिण अदाइगी पर 9 रुपे, 12 संस्तामों के लिए ग्रांट पर 10 रुपे, जबकि 26 रुपे पुंजी गत कारें उन सह अन्य गतिवी दियों पर व्याए किया जाएंगे, अगले वर्ष के बजट का पुर्ण विवरन इस मानिय सदन में प्रस्तित किया रहे हैं, बिस्तित बजट प्रदस्तामें दस्तावेजों में उपलब्द है, इसके लावा, एफरम, बी-म स्टेट्मेंट भी बजट के सा बता हूँ, धन्यावाद, मुक्या बिन्दू तो क्या है, धन्यावाद जाएंगे, तता उतबाद को सरकार्दवारा ही ख्री लिया जाएगा, हम चरन बद तरीके से किसान परिवारों को दूसे एक निश्ची ताय अर्जित करने में सक्षम बनाने के लक्षे की और बढ़ रहे हैं, ताकि हम चुनाब से पूरे, ताकि हम चुनाब से पूरब कियेगे वादों को पूरा कर सके, दोजार चब्विस पच्चिस में इस पर लगवग एक सो पचास क्रोड़ फे की अतिक प्राशी ब्याय की जाएगी, जिस से इस बिवस्ता को त्यार करने में सहता मिलेगी, हमारचल परदेश मिलक फेडरेशन दूथ उतपादन सुसाइटियों द्वारा लीग, सुसाइटियों से एक्रिकल्चर प्रोड्यूस मार्किट टुमिट्टी द्वारा लीगी मार्किट फीस रिवर्स करने में बहुत समय लग इस से इन सुसाइटियों का बहुत सारा पैसा कमिट्टी के पास काभी समय तक पढ़ा रहता है, मैं गोशना करता हूँ कि एक अप्रेल दो जार चोबिस से दुगद उतपादन सुसाइटियों से एपी एमसी द्वारा लीग जाना वाली फीस मार्क की जाएगी, इस से इन स मिले, इसी लक्षे की प्राप्ति के लिए मेरी सरकार निश्चित समय अब्दी को ध्यान में रख कारया कर रही है, यह सरकार एवन परशुपालकों के सुक परियार से संबब हो पारेगा, परदेश के युवाओं में परशुपालन से संबंदित कोशर के विकास दिगम के म के अंतरकर मैं बर्ष 2024 के दुरान कांगडा के धगवार में 1.5 लाख लीटर पर दे की शमता वाले फुली ओटोमेटिड मिलक एंड मिलक प्रोडक्स प्लांट की स्तापना की गोशना करता हूँ इस प्लांट के लिए इस प्लांट के लिए भूमी अप्लोप करवा दी गई है तता इसकी शमता को बाद में भढ़ा कर तीन लाख लीटर पर डे कर दिया जाएगा इस प्लांट में अधिक दूद को लंबे समय तक प्रिजर्व करके रखा जा सके इसके अतरिक धाई, खोया, घी, आइस्क्रीम, फ्लेवर्ड मिलक, प्रोसेस्ट मिलक चीज तता अन्यात बाद त्यार किया जाएंगे इसके साथ ही यहां UHT, अल्टरा हीट टेकनोलजी से पैकिंग की सुविदा भी उपलब्ध होगे दत नगर मिलक प्रोसेसिंग प्लांट में 50,000 LPD की शमता का एक अत्रिक सेंतर चालू कर दिया जाएगा तदा बर्तमान में भविन जिलों में काम कर रहे दूद सरियंतरों के निमीनी करन को प्राथमित का दी जाएगे उन्ना तदा हमीरपुर में भी आदुनित तक्नीक से मिलक प्रोसेसिंग प्लांट स्तावित किये जाएगे जिन पर लगबग पचास क्रोड पे व्याय किये जाएगे सानिय वुआओं को किसानों को कॉलेक्शन सेंटर से मिलक प्रोसेसिंग प्लांट तक दूद दे जाने के लिए पचास प्रतिशत उप्दान पर दो सो रेफिजेटर मिलक बैंस उपलब करवाई जाएगी जिन जो जब दूद की पैदाबार बढ़ेगी तो किसान कहां छोड़ेगा उसके लिए उन्हें जो रेफिजेटर बैंस होती है मिलक प्रोसेसिंग के लिए वो पचास प्रतिशत पर उपलब करवाई जाएगी पशू पालकों को उत्तम नसल के पशू उपलब करवाने के देश्य से मैं सोलंज ले के दार्ला घाड में कृत्रिम गर्माधान पर्शिक्षन के इंदर की स्तापना करने की गोशना करता हूँ जिसकी सहता से कृत्रिम गर्माधान पर्शिक्षन के सुविदा उपलब करवाई जाएगी विशेशग्या पचुश किसकाओं द्वारा गंबीर पशू रोगों की सुविदा उपलब करवाने के लिए 44 मोबाइल बैटनरी बैंस कराये पर ली गई है या सेवा वर्श 2024 में पूरन रूप से अरम कर दी जाएगी परतेग बैन में एक बैटनरी डॉक्टर तता एक फार्मसिस्ट तनात होगा पशू पालब परदेश में कहीं से कहीं से भी टॉल फ्री फोन नंबर 1962 पर कॉल करके पशों के उप्चार की सुविदा या पशू पालब से संबंदित अन्या जानकारी राप्त कर सकेगे राष्ट्या गोकूर मुशन के तहत उन्ना जिला के बसार में डैन्मार्क के तक्निकी सेहोग से च्वालीस क्रोड की लागत से एक उत्कृष्टता के अंदर स्ताफित किया जाएगा इसके लिए अवशक भूमी पशुपालन विवाग के नाम पर हस्तांतरित का हो चुकी है बतलते समय में पशुपालन विवाग के संगाठनात्मक धांचे के पुनर गठन एवन पुनर सरचना की भी अवशकता है अता बिभागे योजनाओं के युक्ति करण एवरं विभागे ढ़ांचे के पुनर गठन के लिए एक विस्तिरित योजना बनाई जाएगी जिसके लिए एक विशेष्य क्यासमिती बनाई जाएगी मिलक फेडरेशन के माध्यम से नैशनल डैरी प्लान टू के अंतरगर परदेश में दूद की उत्पार्दक्ता को बढ़ाने के लिए एक बिस्त्रित कारिया यूजना त्यार करके उसको इंप्लिमेंट किया जाएगा हमाचर परदेश बेड़ बकरी पालकों का भी परदेश है परदेश में 8 लाग धेडे तदा 11 लाग बकरियां है बेड़ बकरियों के लिए FMD वेक्षिन डिवार्मिंग दवाईया तता अन्या दवाईयों के लिए अलग से कोई प्राफधार नहीं है इसके लिए बाल सरकार अज़ाद वारा भी कोई प्रहदान नहीं किया गया है, बेडबाकरी पालकों की अन्या बड़ी समस्चाओं में डिपिंग डेंचिंग की विवस्ता में शुदार, उनको टाय की विवस्ता में सुदार, उनके परणबरागत, चरानों तता रास्तों का समाब्त होना, बेडब करने तदा उन की अन्य समस्यों के निदान के लिए एक नई यूजना बेड़ बकरी पालक प्रोसान यूजना अरम करने की घोशना करता हूं इस यूजना पर दस क्रोड रुपे की अत्रिक धंडाशी दी जाएगी जनकी जीनियाज परदेश में बढ़ते हुए बे सारा पश की समस्या के निदान के लिए एक स्टेट लेवर टाक्स पोर्स का गठन किया जाएगा जो कि तीन महा के भीतर इन पश्यों को किसानों तथा स्थाने समुदाओं से परामार्श के बाद स्मीप के गोव अभ्यारनों तथा गोशानों में रखने के लिए दिशा अनर्देश के दिये जाएंगे इसी के साथ गोव अभेरनों और तथा गोशालों के निर्माण तथा रख्रखवाब से संबंदित सुझा भी दिये जाएंगे मैं निजी गोवस अंदों में अश्रित गोवश के लिए दिये जाने वाले अनुदान 700 रुपे प्रती गोवश प्रती महां से बढ़ा कर 1200 रुपे करने की सहाश गोशना करता है जो निजी संस्तान गोवश अलाच राते हैं उनके लिए हमने 1200 रुपे पर गाह या कोई सी पशुका कर दिया है क्रिशी शेक्तर के लिए कुल 582 क्रोड रुपे पस्ताबित है अध्यक्ष मोदे मैं माचल परदेश की आर्थकी में परदेश के बागवानों का एक बड़ा योगदान रहा है बागवानों की आय में विद्धी हमारी सरकार की परात्मिक ताउम से में से एक है मैं दो जार चोबिस पच्चिस के दोरान बागवानी शेतर में 300 प्रोड रुपे की लागर से निमन विकास कार्या पूरे करने की गोजना करता हूँ 75 लगू संचाई योजनों का निर्मान लगबग 1200 हेक्टेर शेतर में सब ट्रोपिकल फोलों के हाई डेंसिटी विक्षों का रोपन कार्या किया जाएगा जिससे 80,000 किशक स्मों में के लगबग 6,500 किसान परिवार लावानी भीत होंगे 12 क्रोड की लागत से एक बागवानी उत्कृष्टरता के अंदर की स्तापना की की जाएगी जो कि गुनवत्ता, कोशल, प्रेटान तता बजार संबंदित सभी अविश्टाओं के लिए वन स्टॉप रिसोर्स सेंटर के रूम में कार्या करेगा राज्जा के सब ट्रॉपिकल शेत्रों में दो अत्यादुनिक फ्रूट प्रोसेसिंग यूर्णस तावित किये जाएगे पांस क्रोड तुपे की लागत से अमरूद, निम्बू तधा अन्या सब ट्रॉपिकल फोलों की बढ़ावा देने के लिए मडल ट्रींस, बर्ड बूड बैंक्स के लिए होडेंशन ब्लॉग की स्थापना की जाएगी भागवान बाईयों के साथ चर्चा के बाद मैं घुजना करता हूँ 2024 के सेफ सीजन से, जो अगरा सेफ सीजन होगा, यूनिवर्सल कार्टन का परियोग आरहम कर दिया जाएगा इस दिशा में अब अशक दिशा नरदेश त्यार करने हैं तो, सचिव क्रिशी की देक्षता में दिसंबर 2013 में एक कमेटी का कटन किया जा चुका है परदेश में हाई रिटर्न फूर्ट जैसे की ड्रेगन फूर्ट, अवाकोडा, बलूबेरी, मैको, डामिया, नट, इतियादी के उत्वादन को बढ़ावा देने के लिए डाक्टर वाईयस परमार बागवानी एवं बानकी विश्व दियला के साथ मिलकर अवशक दिशाद नर्देश त्यार किये जाएंगे इससे परदेश के किसानों की आए में शिगर एवं निश्चित अब वृद्धी होगी अडाक्ष मोदे परदेश में पर्टकों के बढ़ते विश्व दियान विवाग तथा प्रेटर विवाग के माद्याम से में एक ठोस नीती का निधारन किया जाएगा इस नीदी के अंतरगत इच्छिक बागवानों को अवश्यक ट्रेनिंग तथा अन्य सहता अपनोद करवाई जाएगी बागवानी के कुल 530 प्रोड़ पे पस्तावीत है अध्यक्ष मोदे परदेश के लगवग 13,000 मच्छवारों की आए बढ़ाने के अदेश से मैं निमन गुचना करता हूँ 20 हेक्टर शेतर में ने मतस्य पालन तलाबों के निर्मान के लिए मच्छवारों को 80 प्रतिशत उबदान पर आर्थिक साहता दी जाएगी यनि कि सौर में में से 80 पे सरकार खच करेगी जीला हमिर्पुर में सेंटर ओफ एक्सलेंस के रूम में एक ने कार फिश फारम की स्ताफना की जाएगी नाला गर्ड स्टिक फिश सीड फारम में पाच क्रोड की लागत से ब्रॉड बैंक की स्ताफना की जाएगी परदेश के मच्वारों को मोटर सेकल, थ्री विलर तथा आई बॉक्सिस उपदान पर उपलब्द करवाए जाएगे दस ने बायो फिश प्रोडक्शन तलाबों तथा दस नहीं लगू बायो फिश प्रोडक्शन काईयों की स्ताफना की जाएगी तीन नई फीर्ड मिल्स की स्ताफना की जाएगी, दो वरफ सेंतरों की स्ताफना की जाएगी इसके अतरिक परदेश के ठंडे शित्रों में, निजी शित्रों में ट्रौड मच्वादन को बढ़ावा देने के लिए एक सो पचास नई ट्रॉट मचली उत्वादनिक आईयां तता दो नौई ट्रॉट हैच्छिस की स्तापना की जाएगी अद्यक्ष मोदे ये सब जो चीजें हैं ये किसान की आय बढ़ाने के लिए है चाहे प्रकृतिक खेती है चाहे दूद के मुल्दया बढ़ाने की बात है चाहे फिश्री की बात है किसान और बागवान की आय बढ़े उस दिरिश्टी से सब को जोड़ा गया है इसके अत्रिक्त परदेश के ठंडे शित्र अद्यक्ष मोदे गर्त बर्ष भारी बर्षा के कारण अन्या संपत्यों के साथ साथ लारजी पावर होस को लगवग 658 क्रोड पे का नुकसान हुआ लारजी पावर होस के यूनिट नंबर वन को पूरी तरह से रिस्टोर कर दिया गया है तथा अन्या दो यूनिटों को भी शिगर ही रिस्टोर कर दिया जाएगा लगवग 2000 क्रोड पे की लागत से कारेणमेंट होने वाली हमाचल परदेश पावर सेक्टर ड्वालमेंट प्रोग्राम के लिए विश्चर बेंक के साथ लौन एग्रिमेंट साइन कर लिया गया है इसके माध्यम से स्मार्ट ग्रीट टेक्नोलजी की साहता से परदेश के 13 शहरों में 24 इंटू 7 पावर सप्लाई सुनिशित करने का कारिया शिगर अरम किया जाएगा मैं हमाचल परदेश को 2026 तक देश का पहला हरित उर्जा राज्या बनाने के अनुकरम में तदा परदेश में सोर उर्जा को बढ़ावा देने के लिए निमनित गोशनाई करता हूँ पेखु वाला स्तित 32 मेगावार शमता वाले हमाचल के सबसे बड़े सोलर पावर प्रोजेक्ट का शिला नयास 2 दसंबर 2023 में किया गया था मैंसे मार्च 2024 तक के अन तक कमिशन करने की गोशना करता हूँ उन्ना में अग्रोज तित 10 मेगावाट शमता वाले सोलर पावर प्रोजेक्ट जून 2024 तक बन कर त्यार कर दिया जाएगा उन्ना के बन्जार में 5 मेगावाट शमता वाले सोलर पावर प्रोजेक्ट का स्तंबर 2024 तक लोका आरपन कर दिया जाएगा राजीव गांधी स्टार्ट अप योजना के अंतरगत निजी भूमी पर 45 प्रतिशत उपदान पर 100 से 500 किलो वाट तक के सोलर प्रोजेक्ट नगाने के कारह में गती लाई जाएगी इस योजना के अंतरगत प्रदमचन में कुल 100 मेगाबाट सोलर शमता का धोन स्मिचित किया जाएगा निजी भूमी पर स्तापित होने वाले सोर उर्जा प्रियोजना का पंजीकर्म पुरे वर्ष के लिए खुला रखा जाएगा जिससे 100 मेगाबाट सोर शमता का धोन स्मिचित संपन हो पाएगा परदेश के बाल एवं बालिका आश्रम तता ब्रिद आश्रम और राजीव गांधी मोडर डे बोर्डिंग स्कूल में ग्रेड से जुड़े रूप टॉप सोलर प्लांट और वाटर हीटिंग सिस्टम स्तापित किये जाएगे सबी सरकारी भमलों के कनेक्टिंग लोड के कम से कम 20% की अपूर्ती ग्रेड से जुड़े रूप टॉप सोलर प्लांट के माद्यम से चरण बरत्री के से करना अनुवारिया किया जाएगा सोलन, पालंपूर, धर और धरमशाला, नगर निगमों में सभी ग्रेलूप प्लोपताओं को एमेस्वी प्लाप्त करने के लिए ने भमल में सोलर वाटर हीटिंग सिस्टम लगाना अनुवारिया किया जाएगा इन निगमों में स्तित सरकारी भमनों की छतों पर चरण बत्रीके से सोलर प्रांट लगाने होंगे उनना कांगरा, सोलन, सिमावर, मंडी और शिम्राजिणा में 501 मेगाबार्ट की शम्तावाले 500 पारक और 2,012 मेगाबार्ट की शम्तावाले 100 उर्जार परियुजनाय स्तापित करने का कार्या अरंब किया जाएगा लगब एक 1885 क्रोड की लागत से परदेश में रिवैंट डिस्टिबिशन सेक्टर स्कीम्स के माद्यम से अग्रिगेट टेकनिकल एंड कमर्शिल लॉसिस को कम करने के लिए एक विश्तित कार्या यूजना का कार्यामेंट किया जाएगा इससे बिजली पूर्ती की गुनवर्ता के साथ साथ डिस्टिबिशन सेक्टर की फानेशल सस्टेनेविल्टी भी बढ़ेगी बिजली उतबादन के साथ साथ एक efficient transmission and distribution network होना समय के अविश्कता है ताकि नाकेवल परदेश की जनता की बिजली को मांग को पूरा किया जा सके बलकि सर प्लस उतबादन को उची समय पर अन्या राज्यों को भी पहँचाया जा सके इसको और सद्रिड करने के लिए 2024 के लिए 96 क्रोड रुपे की लागर से 4 transmission lines तथा 290 क्रोड की लागर से 6 extra high voltage पूरे सब्स्टेशन पूरे किये जाएंगे प्रदेश में स्तित transmission assets को national grid से central transmission utility system के माद्यम से जोड़ा जाएगा इसकी नियंतरन monitoring के लिए कुनिहार में बनरे joint control center तथा कांगडा के धेन में सब station के लिए के निर्मान का कारिया 2024 में पूरा कर लिया जाएगा इससे transmission lines के शिगर रख रखकाव की में 20 विदा होगी पिछले बजट में की गई थी इसी करम में साथ जलाई दोज और 23 को कांगडा के गगल हवाई अड़े के विस्तार के लिए section 11 के अंतरकत अधिसुचना जारी कर दी गई है इसके लिए rehabilitation और resettlement plan को शिगर यह अंती रूम दे दिया जाएगा और भू अधि ग्रियन का रहा अरम कर दिया जाएगा इसके अत्रिक बैपकोस ग्रिम्टिड द्वारा त्यार की की मंडी वाई अड़े की डी पी आर का प्रिक्शन किया जा रहा है प्रदेश में कुल 16 परस्ताबित हली पोर्ट में से प्रतम चरन में 9 हली पोर्ट स्क रमशा मीरपूर में जसकोट कांगड़ा में रककट और पालमपूर चंबा में सुलकानपूर कुलू में अलूग्रोंड मनाली में में बिनवार में शारभो तदा लौस्पिती में जिस्पाश सिसू और अ सिद किया जाएंगे इन नो हलिपोर्ट हलिपोर्ट की फिजिविल्टी स्टडी रिपोर्ट्स प्राप्थ हो चुकी है रकड सुलतामपूर और पालंपूर का अबस्टेकल लिमिटेशन सर्वे हो चुका है और इनकी डी पी आर शिगर ही बनकर त्यार हो जाएगी रकड और पालंपूर का आर्किटेक्टियल डिजाइन प्राप्त हो चुका है तेरा क्रोड पे प्रती हेलिपोर्ट की लागत से रकड़ पालंपूर रिकांपियो चंबा में हेलिपोर्ट का निर्मान कारिया अरहम किया जाएगा दूसरे चंबा के पांगी होली ब्लासपुर के और सिर प्रतानाग में हेलिपोर्ट निर्मित के जाएगे इसके लिए बार सरकार के माद्यम से पवन हंस लिम्टेट से अवशक सहता ली जाएगी प्रेटन विकास के लिए प्रतिवत्ता की दिशामें बढ़ते वे स्वधेश दर्शन दो के अंतरगत पॉंग डैम के विकास और प्रबंदन के लिए एक मास्टर प्लान त्यार किया गया है इसके साथ ही निमल पांच टूरिस्ट जस्टिनेशन को प्रेटन के दिश्टिस से विक्सित किया जाएगा लॉल्स्विती में चंदरताल काजा और तांदी किनौर में रक्षम और नाको चांगो खाब वै कुफरी के नजदीक हसन गाटी के मशूर प्रेटिक स्काइवाक ब्रीश के निमान करने की सहर्श कोशना करता हूँ प्रेटिकों को प्रवास के दोरान बहतर सुविदाएं परदान करने के देशा से प्रदेश में सभी होम स्टेज्स यूनिट को हमाचल प्रदेश टूरिजम डॉल्मेंट एंड रेजिस्टेशन एक्ट के अधिन लाया जाएगा जिससे इसके संचाले में सुधार और गु प्रदेश के लिए अवश्यक सुधाओं की विवस्ता करनी होगी मैं डाप्टर रादा क्रिशन मेडिकल करॉलेज हमीरपुर में सो करोड की लागस से स्टेट ऑफ दी आर्ट फेसलिटीज के साथ स्टेट कैंसर इस्टिचूट की स्ताफना करने की गोचना करता हूँ इंडिया कॉंसीलों मेडिकल रिसर्च की सहता से परदेश में बढ़ते कैंसर के रोगियों के कारनों का पता भी लगाया जाएगा कैंसर पीडित मरीजों को परदेश में ही कीमो थेफी तदा पैलेटीब केर की सुविदा परदान करने के लिए जिलाफ हस्पितालों तदा चाइनी अदर्स वस्ते के अंदरों पर कैंसर डे केर सेंटर्स की स्ताफना की जाएगी इनके अंदरों में कीमो थेफी लेने सभी मरीजों के लिए बैट्स का परदान करत होगा तता कीमो थेफी दवाओं को राज्या वश्यक दवा सुची में समनित किया जाएगा ताकि मरीजों को कीमो थेफी के लिए अधिक पैसे ब्याएना करना पड़े इंद्रा गांदी मेडिकल कॉली शिम्ना में कैंसर पीवित रोग्यों के अडवांस रेडियो थ्रैपी तकनीक से उपचार के लिए 21 क्रोड की लागर से एक लीनियर एक्सिलेटर मिशीन स्ताफित की जाएगी पिछले बजट में गोशित 69 अदर्स वस्ता केंदरों पर कार्या विविन चर्णों में हैं तता इनमे से अधिकाश का कार्या 2425 में पूरा कर लिया जाएगा इसी बाश मिशीनरी और एक्क्यूमेंट की विस्ता करने के लिए एक रोड़ पे प्रती के अंदर बुलब्द करवाए जाएगे पिछले कई बर्षों से पीजी आई सेटलाइट सेंटर उन्ना में चल रहे सभी कार्यों को गती देने के लिए हमारी सरकार द्वारा प्रयास किये जा रहे है हमारी सरकार दुवारा किये गे प्रयासों से पिछले कई वर्षों से लंबित अन्वायर्मेंटल क्लियरंस दिलवाएगी इसमें शुरू किये गे सभी कालें को प्रात्मिक्ता पर पूरा किया जाएगा प्रात्म चरण में मैं परदेश के 53 स्वस्ते संस्तानों में ऑस्पिटल मनेजमेंट इन्फोर्मेशन सर्विस की स्ताफना की जाएगी इससे मरीजों को उनके डिजिटल रिकॉर्ड के अधार पर बेतर सुविदाय प्रात्त हो पाएगी इस करम में रगवक 57 लाग प्रदेशवासियों का हेल्थ कार्ड आईडी बनाया जा चुका है भारत हेल्थ का अकॉंट आईडी बनाया जा चुका है तता शिकर इस सभी प्रदेशवासियों को आभा आईडी बना दिया जाएगा यानि कि सभी जो प्रदेश वासी है 75 लाग की अबादी में हमारे 57 लाग के जो अबादी के लोग हैं उनका डिजिटल रिकॉर्ड बनाया जा चुका है और जल्दी ही इसको 75 लाग की अबादी को बना दिया जाएगा डाक्टर रजिंदर परशाद में गवर्मेंट मेडिकल कॉलिज टांडा और कमना नहरू हास्पिटर शिमला में गबजाश शिशुम में इस्तान पान को प्रोसाइद करने के लिए शिक्षा तथा जच्चा के लिए लोकेशन मरेजमेंट सेंटर स्ताफित किये जाएंगे परदेश के जिस स्वस्तानों में एक्सरे की सुविदा नहीं हुआ के निवास्चों की सुविदा के लिए प्राइविट ट्रैक्टिशनर के माद्यम से या सुविदा परदान की जाएदी शेर इस वार कमने आपी सुना दो दोजार चब्विश के अंतक परदेश जिले में सुविदाओं से एक इंटेग्रेटिड पबलिक हैल्प लैब की स्ताफना की जाएगी पिछले बजट में घोशित, नहान, चमबा और हमिरपुर में नेक नर्सिंग कॉलेजों में निर्मान कारिया अरहम किया जाएगा इसके साथ ही डाक्तर रजिंदर परशाद मेडिकल कॉलेज टांडा में जनर्र नर्सिंग एंड मीडवाइब स्कूल को नर्सिंग कॉलेज में स्तान उंतरत किया जाएगा बद्दी ब्रोटी वाला नालागड परमानू पॉंटा और उन्ना द्योगिक शेत्रों में कारेलक प्रबासी कामगारों की हेल्थ सक्रीनिंग के लिए एक गेस्ट वर्कर स्क्रीनिंग प्रोजेक्ट आरम किया जाएगा पिछली सबी सरकारों ने परदेश बास्यूक के कलियान के लिए बहुत सी योजने अरम की है ऐसी योजनाओं में से हिमकेर तता सारा 2019 में शुरू की गई और इनका लाभी जन सादन तक पहुँचा है किन्तों इन से संबंदिक एमपेरिकल डेटा के अनलिसिस के अधार के बाद इनके कारेवन में कुछ स्ट्रक्चल तता अपरेशनल समस्या हैं उजाकर हुई है इन में से प्रमुक्स मस्या है कि कन्वरजन्स और टेक्नोलोजी की अप्लिकेशन के अबाब में कुछ योजनाओं में डुप्लिकेशन हो रही है मैं रास्टे स्टर के डोमेन एक्सपर्ट की सहता से इन कम्यों को दूर करके कुछ अबश्चक सुधार करने की गुशना करता हूँ ताकि जुर्ट बन लगों को उची समय पर इन योजनाओं का लाब मिल सके तब तक इन दोनों योजनाओं का करेमें यताबत होता रहेगा स्वाश्टे शेत्र में कुल 3,45 क्रोड पे पस्ताबी थै अजक्ष मोदे भारत के प्रतम परदान मंतिर पंड़े जवाला नहरू का मानना था कि आज के बच्चे कल का भारत बनाएंगे जिस तरह से हम उनका पालन पोशन करेंगे वही देश का भविश्या तै करेगा या कथन आज के समय मैं और भी महत्तपुर्ण हो गया है क्योंकि आज पूरी दुनिया में तकनीक के कान जो परिवत्तन आ रहे हैं उनकी गती और उनका प्रभाव जीवन के हर शेत्तर पर पढ़ रहा है तेजी से बदिलती इस नई दुनिया में एक अनिशित विश्या के लिए बच्चों को त्यार करने में शिक्षा विवस्ता का अंत्यंत मत्तपुन योगदान रहेगा यह वश्यक है कि हमारी शिक्षा विवस्ता समावेशी समानता पूरण फ्यूचर ओरिंटीड नई तकनीक के प्रतिस सजग और भारतिया जीवन मुल्यों के प्रतिस स्वेधंशी लो हमें प्रात्मिक स्थर्पस से लेकर विश्यवेद्यला स्थर्पत के सवेधानिक मुल्यों के आतम साथ करने के लिए एक अनुकूल वातावन का निर्मान करना होगा बारत के सभीदान में हम बारत के लोगों ने अपने लिए एक संपूरन प्रभुत संपन समाजबादी पत्निरपेक्ष लोगतांतरमिक गंडराज्या का अदेश्या तै किया है हमारी शिक्षा में बस्ता का अदेश्या इस पावन भावना के अनुप ब्रभिन्ता में एक्ता एवं भहुरंगी भारत के निर्मान के लिए बच्चों को त्यार करना है मेरी सरकार चाहती है कि हमार्चल प्रदेश के बच्चे सविदान की मूल भावना के अनुप एक स्वस्त जीवन दिष्टी विक्षित करे तता मूर्भू शाक्षर्ता तता संख्या ग्यान से लेकर कृतिम आर्टिविशल इंटेलिजेंस के प्रयोग तक हर कोर्शल में सर्वशेष्ट बने इस लक्षा की प्राप्ति के लिए हमने शिक्षा के शेत्र में ब्यापक सुधार अरंब किये है आरंबिक प्रात्मिक आरंबिक तता उशिक्षा संस्तानों में उपलब संसाधनों का सांजा प्रयोग आज की अविश्कता है इस दिरिश्टी से परदेश में कलस्कर परनाली आरंब की गये है इसके साकारत्मक परिणाम आ रहे हैं तता इसे और अधिक सद्रिट किया जाएगा है। इन सस्तानों में उचित गुनवत्ता और साइज के क्लासरूम, स्मार्ट क्लासरूम, स्मार्ट बोर्स, ओडियो विजिल, टीचिंग एड्स, लर्निंग सॉप्ट्वेर, प्रॉपर सीटिंग अरेजमेंट्स, फुल इंतम तक्नीक से घर बैठे जुड़े, जुड़ सके, तता आने वाले समय में दुनिया में कहीं भी अपनी शम्ता के दार पर रोजगार एवं स्वरोजगार प्राप्त कर सके। इसलिए हमने पहली कक्षा से ही अंग्रेजी माध्यम का विकल्प दिया है। वहीं शोध या सबी बच्चों को और विशेश रूप से गौंगे बच्चों को लाब होगा। राष्टिया शिक्षा निति के अनुरूप परदेश में स्कूल इस्थर पर पार्थ प्लस थी प्लस थी प्लस प्लावर शिक्षा परणनाली लागू की जाएगी जिस से जिसमें तीन सार का प्रिस्कूल बाल बाटिका पाठे करम भी शामिल होगा परदेश में अभी छे हाजार से अधिक प्रात्मिक पाठ्चानों में प्रिस्कूल चलाए जा रहे हैं इस विवस्ता को सद्रिड करने के लिए अगामी वितिया वर्ष में छे हजार नरस्री टीचर निप्ट किये जा इस विवस्ता को सचारू रूप से लागू करने के लिए पहली कक्षा में परवेश के लिए राष्ट्या शिक्त्या निति के नुसार कम से कम छे वर्ष की आयू तै की गई है और प्री प्रेमरी की तीन कक्षा में परवेश के लिए करम शार तीन, चार और पांच वर्ष क नियुन्तम आयू सीमा तै की गई है। पुरे प्रदेश में शिक्षा संस्तानों को चारनवत तेके से पूरों निर्दारित मापडंडों के नुसार इस्टिशूशन ऑफ एक्सिलेंस के रूम में विक्सित किया जाएगा। बर्श दोजार चोबिस पच्चिस में आट सो पचास डिगरी कॉलिज शामिल है। इन संस्तानों में अध्यापकों के सभी सकृत पदों को भरने के सासार स्मार्ट क्लासरूम तता अन्य सुविधाएं उबलद करवाई जाएगी। निर्धारित मापडंडों के अधाल पर इन संस्तानों का प्रियोडिक मिल्यंकन किया परदेश के सभी स्कूलों और कॉलिज के प्रिंसिपल अबलिक हैडमास्टर शिक्षा के शेतर में अबश्क नितरतब परदान कर सके। इसके लिए स्कूल अबलिक कॉलिज लीडर्शिप परशिक्षन शुरुक किया जाएगा। श्कूल और समाज के बीतर ते आलमेल के ल सबी बिधायक ततक सबी एक एक शिक्षा सर्स्तान को गोद लेंगे, वहीं दूसरी हो समधायको स्कूलों से जोड़ा जाएगा, इसमें पातर एवर इच्छुक व्यक्तियों दोरा निशुख शिक्षा परदान किये जाने की विवस्ता भी की जाएगी, यानि कि कोई भी बि मंदल में, उब मंदल अधिकालियों को सभी प्रेमरी स्कूलों का महीने में एक दिन बारी बारी से निवायर रूप से रिव्यू मीटिंग का अयोजन करना होगा, इस बैटक में उस स्कूल में ना केबल बदैर थी, बलकि ध्यापकों की परफॉर्मेंस का भी रिव्यू कि अभी भाबकों के साथ भी इस बैटक में संबाद किया जाएगा, इसी बैटक में स्कूल के रखरकाब के बारे में भी उचे निन्या लिया जाएगा, इसके लिए अवश्यक दिशा नर्देश जारी कर दिये गए हैं, परदेश के सभी शिक्षा संस्तानों की वाश्चिक और उनके लिए परफॉर्मेस बेस्ट ग्रांड की विवस्ता की शुरुआत की जाएगी, इस सारी विवस्ता को ओनलाइन पोर्टल के माद्यम से विश्चित किया जाएगा, तता इसे आम जनता तता अभी भाबकों से भी साजा किया जाएगा, इसके लिए एक वेबसेट बनाई जाएगी, शिक्षा शेत्र में व्याफ़क सुधार करते हुए गुनात्मक शिक्षा पर विशेश ध्यान केंद्रित किया जा रहा है, अभी तक लिए गे निर्डों में वर्ष में कुल अध्यापन दबस बढ़ाना, खेल एमन सांस्कृतिक गतिवीदों का अध्यापकों को विद्याले में बहुत निर्मान कारें से अलग रखने के निर्देश जारी कर दिये गए है, एक ही सुचना को बार-बार मगाए जाने की प्रता पर लोक रोक लगा दी गई है, यह भी देखा गया है कि आम तोर पर हर स्कूल का एक अध्यापक लगबक नि अध्यापकों बच्चों में अपने विद्याले के प्रति सम्मान का भाव उत्मनों, इसके लिए विद्याले को अभी बावकों के साथ मिलकर बच्चों के लिए अपनी पसंद की बर्दी चुनने का दिकार भी दिया गया है, अगामी बश में शिक्षा में बहत्री के प्रात्मिक स्तर से विश्यवद्यालेस्तर की प्रक्रिया, सरचना और नियामवली का पूरन प्रिक्षन करके अवश्चक, बजलाप और विवस्ता परिवर्तन किया जाएगा, शेर है यह खुदू अबी तो अबी तो अपनी मंजिल पाना बाकी है अबी तो इरादों का इंत्यान बाकी है अबी तो तोली है मुठी भर, जमीन, जामीन अबी तोलना आस्मान बाकी है यह अबी चोड़ा आपनी नीद हराब हो गई है पढ़ने पढ़ाने के संस्कृती के विकास के लिए यह जो बजट है यह आतम निर्वर्प, हमाचल और युवा जो पीड़ी है उनके भविश्य की शिक्षा परदानी में मत्तपन बद्राव है इसको आप अराम सिर्फ समझीया और पढ़िया आप भी महसूस करेंगे यह मत्तपन बद्राव आज के 40 सान की विवस्ता परिवर्ट में जरूरी है पढ़ने पढ़ाने की संस्कृति के विकास के लिए परदेश में बर्ष 2024 में पढ़ो हमाचल के नाम से एक व्यापत जन अभियान अरंप किया जाएगा इन अभियानों में विद्यालाओं के साथ सा ग्रामिन एवन शैरी जन सुन्वदाय को भी जोड़ा जाएगा इस अभियान के तैट परदेश के 500 शिक्षा संस्तानों में समान्या पाठकों और विशेश रूप से युवाओं के लिए रेडिंग रूम बनाए जाएगे तथा इनी शिक्षा संस्तानों के पुस्तकाल्या के चलाने में आम जन की भागी दारी को सुनुश्चित किया जाएगा मैं परतेग जिला वे उबमल्डल मुख्याल्या और पंचैस्तर पर एक अधुनिक्तम सुविदा सहित पुस्तकाल्या तथा वाचनाल्या बनाने की गोजना करता हूँ पंचैस्तर पर या कार्या चर्णबत तरीके से पूरा क्या जाएगा प्रथम चरण में पंचैस्तर पर 493 पुस्तकाल्याओं का अनिर्मान करके इन में पुस्तके तता अन्या सुविदाय पर दान की जाएगी जिस पर 88 क्रोड पे ब्याय किये जाएगे शिक्षास्तर में सुधार लाने में परशिक्षी तद्यापकों का मुख्या युगदान है अधा अधियापकों के प्रिक्षिक्षन को और अधिक रिजाट औरेंटेट बनाने के लिए इस्टिक इस्टिचूट ओफ एजुकेशन ट्रेनिंग डाइट तता स्टेट कॉंसि Institute of Educational Management and Training का पुना गठन करके इसे क्रियाशिल किया जाएगा जिन स्थानों पर चात्रों और चात्रों के लिए अलग अलग स्कूल अत्वा महावजया लाइच कर रहे हैं उनका मनोवग्यानिक विकास होगा तता व्यक्तितब उबरेगा इसके साथ ही जिन शेत्रों में तीन से पांच किलोमेटर के दारे में कोई प्रात्मिक शिक्षा विद्यालया ना हो वहाँ के बच्चों को नदी के स्कूल तक लाने और बापिस घर छोड़ने की विवस्ता सर अधैक्ष मोदे एक अर्मान के अनुसार जल रही त्रोगों से प्रतिवस्त भारत को 49 अरब 70 क्रोड रुपे का नुक्सान उठाना पड़ता है भारत के दो त्याई जिले पानी की कमी से जुज रहे हैं बच्चों को पीने के लिए साथ पानी मिले इसके लिए प्रदेश में अपी अभियान चलाए जाएगा तता सरकारी स्कूलों के आठ लाग पचास हजार से अधिक बच्चों के लिए मैं एक सुरक्षित एवन स्वच पानी की बोतल उप्लब्द करवाने की घोशना करता हूँ प्रदेश में पढ़ाय जारे पाठ्यक्रम का समधैनिक मुल्यों के परिपेक्ष में पुना मुल्यांकन किया जाएगा इससे प्रदेश की समरित सांस्कृतिक बिरासत का समवेश भी किया जाएगा इसके लिए पाठ्वी कक्षा से हमाचल के इतियास एवन संस्कृति, भार्तियस सविधान, सुरस्त्य, बेसिक हाईजिन तता अन्या समान्या ग्यान के विशों पर अनिवालिया रूप से पाठ्यक्रम अरंब किया जाएगा सभी विद्यालों में खेलों तता व्याम के लिए प्रति दिन कम से कम एक पिरेड अनुवाया किया जाएगा वशिक्ता अनुसार फिजिकल एजुकेशन टीचर की नुक्ति को परात्मिक्ता दी जाएगी पांसो बच्चों से अधिक वाले स्कूलों में स्वैस सहता समो को मिड़े मिल के अंतरगत भोजर बनाने और प्रोसने में भागी दारी के लिए प्रोसाहित किया जाएगा नैशनल असेस्मेंट एंड एक्रीडेशन कोंसिल नैक उस शिक्षा में परदेश की स्थिति को जांचने एवं इससे किये जारे प्रयासों को वांकने का एक अच्छा माद्यम है 2024-25 में नैक एक्रीडेशन के लिए परदेश के सभी पात्तर कॉलेजों दौरा अपनी दावेदारी प्रस्तुत की जाएगी 2024-25 के लिए परदेश सरकार दौरा बाहर सरकार को भीत वोशन के लिए समगर शिक्षा भियान के ताह एक 1052 क्रोड रपे तदा स्टार प्रजेट के तहट 400 क्रोड रपे का प्रस्ताव भिजवाया गया है इसके अतरिक पिम उशा के तहएद एक जार कौरोड रुपे का पस्ताव तथा पिम शिरी के तहएद 430 कौरोड रुपे का नुदान का पस्ताव भी भारत सरकार के विचारा देने है मुझे आशा है कि भार सरकार इन प्रस्तावों को शिगर स्वक्रिती परदान करेगी पिछली सरकार ने परदेश में तीन स्थानों पर अटल अदाश विद्याल्या बनाने अरम किये थे मेरी सरकार इने पूरा करने के लिए ना केवल अवश्यक घंदाशी अप्लब करवाएगी बलकि इने क्रियाशील भी करेगी राजीव गांदी मोडर डे बोर्डिंग स्कूल तथा एक अटल अदस विद्यालों के लिए करमचारियों का एक विशेश कैडर बनाया जाएगा तथा इने अंतरास्टिय मानकों पर उतकृष्ट सिक्षा संस्तानों के रूम में विक्षित किया जाएगा मैं प्रथम चरण में परदेश में दस राजीव गांदी डे बोर्डिंग स्कूल करमचा लाडू नगनोटा बगवा कांगणा अमलैड बोरंज संगनाई फतेपूर पांच और कांदर्मान अरम करने की गोशना करता हूँ पांच और के नाम नहीं लिखे हैं शिक्षा थित्र में कुल 9560 क्रोड में पस्तावित है अजक्ष मोदे परदेश के युवाँ को रोजगार एबन सुरोजगार अफसर के लिए त्यार करने के लिए करने के अदेश्य से मार्केट दिमांड के अरूप पर शिक्षन दिया जाना वशक है मैं इसी उपकरम में निमन गोशना करता हूँ राजी बांदी राजिया राजकिय इंजिनियरिंग कौली नगर उटा बगवा में कम्प्यूटर साइंस और इंजिनिरिंग आर्टीविशल इंटेलिजेंस और डाटा साइंस में डीब बीट एक और डिप्रोमा को शुरू किया जाएगा राजकिय बहुत तक्निकी सुन्दर नगर में Computer Science and Engineering, Artificial Intelligence and Machine Learning में डिप्लोमा कोर्स शुरू किया जाएगा राजकिय बहुत तक्निकी हमीरपूर तथा तल्वार में Computer Engineering and IOT में डिप्लोमा कोर्स शुरू किया जाएगा राजकिय बहुत तक्निकी जुन्दोर में अरंबिक सतर दोजार चोबिस से कख्षाय अरंब कर दी जाएगी जो बेसिक कोर्स होंगे अच्छे जो आप बोलेंगे श्राम बिवा की मिस पोर्टल पर अभी तक चारसो अर्टालिस एंप्लायर्स को जोड़ा जा चुका है इसमें नीजी शेत्र के और और एंप्लायर्स को जोड़ा जाएगा तदा इसके माध्यम से दोजार चोबिस पच्चिस में एकसो से केंपस इंटिव्यू यूजित किये जाएंगे संगेटित शेत्र के कामगारों को हितों को ध्यान में रखते वे दोजार चोबिस के अंत तक इस शेत्र के 20,87,000 कामगारों को पंजी गृत करने का लक्षा रखा गया है इसके अत्रिक श्रम में रोजगार विवा की रोजगार पंजी करन पोटल को कॉमन सर्विस सेंटर के साथ भी लिंक किया जाएगा ताकि प्रदेश के युवा इन केंदरों के माध्यम से पंजी गरन करवा सकेगा यानि कि कि एक्चेंज के लाबा लोग मिश्तर केंदर है वहां भी एक्चेंज कोई व्यक्ति अपना नाम रिजिस्टर करवा सकेगा तक्निकी शिक्षा शित्र में खुल 330 क्रोड रपे प्रस्तावीत है अधक्ष मोदे बरतमान में प्रिद्धावस्ता, बिद्वा, एकलनारी, दिव्यांग, कुष्ट रोगी तथा ट्रांसजेंडर पेंशन के 7,84,000 लावार्थियों के लिए लगवग 1,260 क्रोड रपे व्य इस योजना में समलित किया जाएगा, जिस पर लगवग 70 क्रोड पे अत्रिक व्याय के जाएगे, अधक्ष मोदे परदेश में अभी तक दिव्यांग जनों की उच शिक्षा के लिए कोई भी शिक्षा स्रस्तान उपलग नहीं है, मैं परदेश में दिव्यांग जनों की उ पुशना करता हूँ, इस्टीचूट ओफ और फोर चेडरन बिज स्पैशल डिस अविल्टीज को भी इस केंदर से में स्थान अंत्रित किया जाएगा, इस केंदर में 0-27 बरश की आई-उ के दिव्यांग बच्चों के लिए अवासिये सुविधाएं, खेल मैदान तता सभ अन्या सुविधाएं परदान की जाएगी, जिन पातर दिव्यांग बच्चों के लिए रहने की सुविधा अपलब नहीं होगी, उन्हें रहने के लिए कराय के लिए आर्थिक सहता दी जाएगी, परदेश के युवाओं को रास्टर निर्मान की और ले जाने के उदेश् राज्यस्तर पर सभी सुविधाओं से कंडा घाठ में एक अदर्ष नशा निवारन के इंदर की स्तावना की जाएगी, इस के इंदर में पुस्तकालिया, जिम, इंडोर तथा आउडोर खेलो त्यादी की सुविधा देने के साथ साथ यहाँ भी सुनिशित किया जाएगा, कि यहाँ के इंदर सरक से जुड़ा हो, तदा कोई समुदायक स्विधा के इंदराथवा, सिवल हॉस्पिटल इस के इंदर के आज पास हो, जिसमें अन्या सुविधाओं के साथ संबंदित प्रामश की सुविधा भी फ्लवद होगी, परदेश के युवाओं की, तदा अन सिस्टम की स्ताफना की जाएगी, अभी नशा निवारन के इंदर तो बहुत है, लेकिन वो मकानों में बंद कमरों में चल रहे है, तो किसी की नशे की अगर को लट को छुटाना है, तो उसके लिए थोड़ा ओपन स्पेस वीचे खेलने की सुविधा भी हो, तो पहला परदेश में स्वास्ते सेवाओं का व्यापक विस्तार हुआ है, ताथा इसके मादन स्परदेश के सभी वर्गों को समय पर उची सुविधा पर जाने के लिए हमारी सरकार सदा सी प्रतिन शिल रही है, मैं एक नहीं हो जना, मुख्यमंति सुख अरोग्या युजना अरम क करने की गोजना करता हूँ, इसके अंतरगत परदेश में सतर वर्ग से आधीक आयू के सभी एवन ऐसे क्रिशकों एवन बिद्धों जो की आय करना दे रहे हूँ, अत्वा कोई पैंचन ना ले रहे हूँ, वो मुफ्त चिकिस्सा सुविधा दी जाएगी, इसके साथ ही मैं मुफ्त मैं इसके साथ ही मैं एक नहीं योजना मुख्या मंत्री सुख सुख्षा योजना अरम करने की भी गोशना करता हूँ, इसके साथ, इसके अंतरगत परदेश में सभी विद्धों, परदेश में ऐसी सभी विद्धों के 27 साल तक की आयू वाले बच्चे, जिनकी सभी स्रोतों से बार्शिक आए, एक लाग हपे से कम हो, कि शिक्षा पर होने वाले सभी बाला भ्याय परदेश सरकार बहान करेगी, इन बच्चों को मेडिकल कॉलिज, इंजिनिरिंग कॉलिज, एनाईटी, आईईएम, आईईएटी, नर्सिंग, ग्रेजिशन, पोस्ट ग्रेजिशन, पाठ्या क्रमों में परवेश मिलने पर या सुविधा परदान की जाएगी, इसके अत्रिक्त, बिद्वा, निराशित, तलाकशुदा और अक्षम, माता पीता के सभी पातर बच्चों के आड़ी घाते में ठारा वर्ष की आईउ तक एक हजार प्या प्रतिमा दिया जाएगा, इसके साथ ही सभी पातर महनाओं के स्व दुनिस रोतों से एक लाक स्प्रे से कम है, उनके सवी बच्चों को हमाचल प्रदेश सरकार फ्री एजुकेशन देगी और ठारा वर्ष से कम बच्चों वालों को एक हजार प्रतिमा उनकी आड़ी में जमा कराए जाएगा दुनिया में कुछी लोग बदलाव लाते हैं, दुनिया में कुछी लोग बदलाव लाते हैं, बाकी सब तो जिन्दगी बुजार कर चले जाते हैं समाजिक शुनक्षा हित्तु चलाई जारी बुवीन योजनों को लावर्थियों तक समय तक पहुंचने के लिए हमारी सरकार क्रितसं कलप है मैं यहां भी गोशना करता हूँ कि जिला विकास मिती की बैटक समय पर ना आने तो नहीं बोलोगे शुनना हैं आप को आगए काफी जिबास भी इंदक समय पर ना होने ना होने के स्थिति में संबंदित जिलाओं के उपयुक्त को इन योज्राओं के अंतरकत बविन लाव अर्थियों को दिये जाने वाले लावों को स्वकृत करने की शक्तियां दी जाएगी ऐसी परस्तिती में दीगी सुकृतियों पर जिला कलियान स्मिती की होने वाली एकामी बैठक में अनिवारिया रूप से अनुमोधन प्राप्त करना होगा अनुसुची जाती जन जाती तथा अन्या पिछडे भर्गों से संबंदित लावार्थियों के लिए चलाए जारे Post Graduate Diploma in Computer Application कोर्सिस में बजार मांग के अनुरूप GST, Tally, Artificial Intelligence, Data Management, Machine Learning, Cyber Security, Auto Care इत्यादी ने कोर्सिस को सम्नित किया जाएगा ताकि इस कारे करम के अंतरगर पर्षिक्षित लावार्थियों को उचीत रोजगार प्राप्त हो सके समाजिक स्रुक्षा, महिला, प्वाल, एवं अन्या पिछडे वर्गों के कल्यान के लिए कुल 2457 क्रोड रपे परस्तावित है अधरक्ष मोदे अत्यादिक बर्षा से आई आपदा के चलते हमारी सरकार ने द्वारा आपदा परभावित परिवारों के लिए तुरूंत परभाव से राशन, LPG, गैस कोनेक्षन तदा स्रिंडर बिना किसी दाम के उपलब्द करवाएगे हमारी सरकार द्वारा की यह चोटी सी सहता पिडित परिवारों के लिए संकर के समय एक बड़ा सारा बनी राशन डिपों के माद्यम से Food Safety and Standard Authority of India के मान डंडों के नुसार बिटामीन A और D से 40 वाइट सरस्तों का तेल और रिफाइंट तेल दिया जा रहा है अभी तक या तेल उपभोगतां को राशन डिपों से सिमित मात्रा में में ही उपलवद होता है शादी विवात यहार बैने समारों में उपभोगतां को या तेल खुले बजार से उचे दामों पर खिरना पड़ता है मैं गोशना करता हूँ कि एक अपरेल दो जार चौबी से सभी उपभोगता अपने अवश्कता के नुसार राशन डिपों से या तेल प्राप्त कर सकेंगे इससे राज्यक की महलाओं को लगवग सो क्रोड रुपे का लाम मिलेगा पपलिक डिस्टिविशन सिस्टम को और सद्रिट बनाने के लिए इंटेगरेटिड मिनेजमेंट और पपलिक डिस्टिविशन सिस्टम को अपग्रेड किया जाएगा त 거야 one nation one राशन कार्ड के अंतरकाओ नेशनल पोर्टेविञुटी को और सद्रिट किया जाएगा इसे नाशनल भूर्ट स्क्योर्टी एक्ट के प्रवदानों के नुसार राशन वित्रन को पारदाश्ची बनाने में सहता मिलेंगे इसी के अंतरकर बैपदारित केम आईसी का प्रवदान किया जाएगा जिससे इंटरस्टेट पॉर्टिमिल्टी के तहट लावर्थियों को इस योजना से लाव किसी वी राज्या में मिल सकेंगे मिलों से अवंटित आटे की गोदाम बार निगाने में सुनुचित की जाएगी खाद्या उपदान के लेख फुल दो सो क्रोड रुपे से अधिक व्याय किया जाएगे अध्यक्ष मोदे पिछले वस्ट प्रते एक ब्लॉग में निर्मित किये जारे प्लास्टिक बेस मिलेजमेंट यूनिट्स को दो जार चोबिस पच्चिस में उप्रेशनलाइज कर दिया जाएगा इसके उप्रेशन्स में बैकवर्ड और फॉर्वर्ड लिंके सुनीचित की जाएगी ताकि इनका लाब और अन्या शेत्रों ततसमधाय को भी मिल सके सभी जिलों में एक मोडल पंचायत के लक्षय को पूरा करने के बाद इस मोडल को कनवर्जन्स के माद्यम से अन्या पंचायतों में चन्बत धंग से रेप्लिकेट किया जाएगा परदेश के ग्रामिट शेत्रों को स्वच बनाने के देशा से दो जार चोबिस पच्चिस में पांच हजार अत्रिक गों को ODF प्लस ओपन डिफेक्शन 3 प्लस डिक्लेर करने का लक्षा रखा गया है इसके अत्रिक्त भूमी उप्रुपता के अधार पर कम से कम चार साइट पर फेकल स्लज मेंजमेंट प्लांट स्तावित किये जाएगे दो जार चोबिस पच्चिस में गरामनी शित्रों में एक जार स्माय स्वेता स्मूव बनाने का लक्षा रखा गया है इन स्मूव को लगवा 32 क्रोड प्रे के अधाशी के रूम में रिवाल्विंग फंड तथा कम्मूनेटी इंवेस्मेंट फंड के रूम में देने के सासा ने लगवा 50 क्रोड प्रे का रिंड देने का भी लक्षा रखा गया है स्मूव पर लगवा 100 क्रोड प्रे ब्याय करिए जाएंगे सभी पंचायतों के एकाउंट्स इगराम स्वाराज 32 एप्लिकेशन से जोड दिये जाएंगे इसके माद्यां से सभी पंचायतों के संसादन तता ब्याय की मोनिटरिंग के लिए इस पनाली को और सद्रिट किया जाएगा 2425 में पंचायती राज संस्तानों के लिए 352 क्रोड पे 15 में वित्यों की स्पार्शों के अन्रूब तता 408 क्रोड पे छड़े राज्य वित्यों की स्पार्शों के अधार पर व्याय के जाएंगे पूरव की यूपिये सरकार दवारा रहम किया गया मात्मा गांदी ग्रामिन रोजगार ग्रंटी एक मन्रेगा ग्रामिन रोजगारों के लिए एक बरदान साविक हुआ है मन्रेगा कामकार इसके माद्यम से ग्रामिन शेत्रों में रोजगार प्रॉप करने के साथ पबलिक एसेट्स बनाने का कारया भी कर रहे है मैं मन्रेगा कामकारों की ध्याड़ी जो गौं में मन्रेगा के ध्याड़ी है पिछली वार सोला बढ़ाई थी मैं मन्रेगा कामकारों की ध्याड़ी बरतमान में दो सो चालिस रुपे से बढ़ा कर तिन सो रुपे करने की गोज़ना करता पूरे 60 रपे बढ़ाए इस परकार सरकार मंड़ेगा कामगरों को 60 रपे प्रती दिन अपने संदानोर देगी अब शेर सुम्देश पर रुकना हो अगर तो सो भाने जाना हो तो रस्ते बढ़े है अगर रुकना है तो योजना लागू करनी ना हो तो भाने बहुत है हमने 300 रुपया हमाचल परदेश में यहां एक इत्यासिक ब्रिदी है जो कि आज से पहले नहीं की गई है इस ब्रिदी से गरामिन अर्थ बिवस्ता को अब ही समझाता हूँ हमाचल परदेश में यहां एक इत्यासिक ब्रिदी है जो कि आज से पहले नहीं की गई इस ब्रिदी से गरामिन अर्थ बिवस्ता को आतम निर्वर्ता की और ले जाने में गती मिली गई इसी के साथ जो मन्रेगा में काम करने वाली मैलाई होती है इसी के साथ ऐसी विदवा एकल बेसारा दिव्यांग मैला मन्रेगा कामगार जिनकी बार्षिक आए डाई लाख रपे से कम हो तता बर्ष में सो दिन की मजदूरी पूरी कर्च की हो को मकाल बनाने के लिए तीन लाज रपे तक की सहता दी जाएगे वह शर्त है या सहता किसी और कारेकरम के अंतरकर प्राफ्त नो यानि कि साठ पे भी बढ़ाए जो होगी धाई लाज से कम विद्वा यह उसको तीन लाज रपे सहता दी जाएगे मैं परचाती रास रस्ताओं के प्रतिनिजियों का मान दें बढ़ाने की सहर्ष निमन गोशनाएं करता हूँ अद्यक्ष जिला परिशद को चार हजार बढ़ोत्री के साथ चोबिस हजार पे प्रतिमां मानने मिलेगा उपाद्यक जिला परिशद को तीन हजार ब्रोत्री के साथ अठारा हजार परतिमा मानने मिलेगा सदस्या जिला परिशद को 1300 अर्प प्रति मांदे मिलेगा अद्यक्ष्ज पंचायसमीती को 1900 अर्प प्रति मांदे मिलेगा सदस्या पंचायद समीती को बारा सो रपेया ब्रोत्री के साथ बातर सो रपेया प्रतिमा मांदे मिलेगा ग्रामिन विकास इवन पंचैती राज के लिए कुल 2356 क्रोड पर पस्तावित है हदेक्ष मोरे 2024 पच्चिस से घर बनाने के लिए नक्षों के सुत्रिती ओटो DCR के माद्यम से एक सिंगल पोर्टल पर परदान की जाएगी यदि घर का नक्षा इस पोर्टल पर अप्लोड करने के बाद कोई भी कमी पाजाती है तो अवेदक उसे ओन लाइन देकर ही अवश्चक दस्ता बे जमा करवा पाएंगे इसी पोर्टल के माद्यम से प्राइबेट प्रोफिशनल्स पांसो बरंग मीटर तक के आवासे नक्षें की अन्मती भी दे पाएंगे मैं अस्तानिया मैं अस्तानिया नगर्द काव के प्रतिनी दियों को प्रतिमा दिये जाने वाले मां दे को निवल परकार से बढ़ाने के सहर्च घुशना करता हूं पानी बिलेता हूं ना बोकल कोड सुख जाती है तो थोड़ा हमेलों से तो काड़ के दे रहो हूं हमेलों से ही काड़ के आ रही है महापोर नगर निगम को चार हजार पे बड़त्री के साथ 24,000 पे प्रतिमा मान दे मिलेगा महापोर नगर निगम को तीन हजार प्रतिमा मान दे मिलेगा कौंसलर नगर निगम को चोदा सो रपे बड़त्री के साथ 24,000 पे प्रतिमा मान दे मिलेगा अद्यक्ष नगर परिशद को 17 सो रपे बढ़ोत्री के साथ 10,200 रपे प्रतिमा मान दे मिलेगा उपद्यक्ष नगर परिशद को 14 सो रपे बढ़ोत्री के साथ 84 सो रपे प्रतिमा मान दे मिलेगा पार्शद नगर परिशद को 700 रपे बड़ोत्री के साथ 42 रपे प्रतिमा मान दे मिलेगा परधान नगर पंचायद को 14 रपे बड़ोत्री के साथ 84 रपे प्रतिमा मान दे मिलेगा चाहरी शेत्रों में हम डेमोक्रेसी के सभी इस्टिटूशन को मजबूत करना चाहते हैं हम उसको कमजोर नहीं करना है चाहरी शेत्रों में नहीं MLO से तो काट कर दे रहां इनको शेहरी शेत्रों में कच्रा पर बंदन को और सचारू तूप से चलाने के लिए तो उस पर निग्रानी के लिए राज्या विकास नदेर शल्याम पे एक परियावन सेर्की स्थापना की जाएगी शेहरी निकायों के कारह में सुधार तथा आम चंता की सुविदा के लिए शेहरी निकायों की कारह पर नाली को डिजिटालाईज किया जाएगा इसके लिए राज्यस्तर पर एक स्थेट प्रोजेक्ट मोनिटरिंग इनुटिक की स्थापना की जाएगी जो कि एक्सपर्ट के माध्यम से शेहरी निकायों की कारह पर नाली को ओन लाइन प्लानिंग इंप्लिमेटेशन्स मोनिटरिंग तथा रिपोर्टिंग में सायक सिद्ध होगे इसी के अंतरगार शेहरी निकायों के अकाउंट को डिजिटाइज किया जाएगा एजी सेहक की सहटा से सबीष रिकायों में परिसिट्तियों की जी आइइस मैपिंग की जाएगी दक्षमोदे मैं बालमे की समाच के भाईउं तथा कामगारों के लिए अवास निर्मान में सहटा के लिए नहीं योजना महरेशी बाल में की कामगार अवास योजना अरम करने की गोशना करता हूँ रमैंड के रक्षिता महरेशी बाल में की जिते मैं आज उनके नाम से महरेशी बाल में की कामगार अवास योजना अरम करने की गोशना करता हूँ अभी अभी राममंद्री भी मुना तो इसके अंतरगत बाल में की समाज के ऐसे स्पाई करमचारी जिनकी वार्शी काई ढाई लाक रुपे से कम हो तता उनके पास अपना घर नाओ को घर बनाने के लिए तीन लाक रुपे की आर्थिक साहता दी जाएगे। आर्शी काई ढाई लाक रुपे से कम हो को घर नर्मान के लिए दी जारी गेड़ लाक रुपे की राशी को बढ़ा कर तीन लाक रुपे करने की दोशना करते हैं। कम होनी चाहिए अब जादा है कि अब आप कि अब आप कि अब आप अब असर है ये हमारी दस्तों को आप दस्तों को आप जहां दिवारती दर हो गया हमारी सकाने नहीं रास्ते मनाए हैं 22 समय के मताबिक काम शुरू किया बादाओं को खतम कर दिया जहां दिवार नजर आती थी आपको वहां दरवाचा बन गया अच्छा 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 करें कि अचार सुनों नए नगर निगम धरव्शाला सोलनों शिम्ला नगर मेरे तो शुप चंतक सबस्यादा बीपन परवार जी है सत्य जी है रंदीर जी है बिकरम जी है सब बीजे भी तो पराणे उम्निस्टी के साती है नगर निगम शिक धरव्शाला सोलनों शिम्ला नगर परशन नादा गाड़ा परमाणू में एकनोमिकली विकर सेक्शन्स से सम्मंदित ऐसे विक्तियों को मकानों मटित किये जाएंगे जिनकी वार्शिक आए तिन लाठ रपे से कमों पातरता मान नंडों को पूरा करने वाले अनुसुची जाती अनुसुची जन जाती ओविसी वरग तथा बिध्वाए निराशित म इंतरगत पेजल सुविधाय परदान की जा रही है दोजार चोबिस पच्चिस में किनौर चंबा और लौल बेस्पीति में 39 क्रोड की लागत से चार एंटी फीज पेजल पर योजना को पूरा करने का रख्षया रखा गया है न्यू डवल्मेंट बैंक के माद्यम से 24 तता इस्टन डवल्मेंट बैंक के माद्यम से 186 पेजर योजना के कारेवन के प्रमिन चर्ण पर है तता इन्हें तैस समय सिमय के भीतर ही पूरा कर लिया जाएगा इन दोनों के माद्यम से 20,663 परिवार पाशली कवर्ड स्कीम से लावन भीत होंगे तता 69,282 परिवार कोड़ कोड़ सुथा, बोकल कोड़ सुथी है, शहरी शेत्रों में पेजर योजनावा पूर्ती में सुधार के देश्या से मैं 2024-25 के लिए निमन गोशनाय करता हूं, चार शहरों क्रमशा, जवारी, हमीरपूर, बैजनात, पपरोला तता नेर्चोग में 135 लीटर्स पर क्यपिटा पर डे की शमता वाली पेजर योजनाओं का काम पूरा कर लिया जाएगा, इसी परकार, हम बोर भुंतर के लिए 33 क्रोड की लागत से पेजर योजनाओं के कार पूरा कर लिया जाए, 112 क्रोड की लागत से नहान, अर्की, निर्मंड, पालमपूर, जुगिंदर मेगर के लिए पेजर सुधार योजनाओं का कारिया अरम कर दिया जाएगा, मेरे पिछले बचट में गोशित 34 इन्टु 7 पेजर योजनाओं के कारिया अरम कर दिया गया ह तदा अन्या नो शारम में इन कारियों को शिगर अरम करने के प्रयास किये जा रहे हैं, हमाचर परदेश में पेजर की गुनवत्ता सुधारने की दिशा में मेरे द्वारा कीगी गोशनों को पूरा किया गया है, तदा स्तानिय महलाओं की भागेदारी से विलेज बाटर ए परदेश की जनता को स्वच एवन किटानू रहे पेजल उपलब्द हो सके, पिछले बजट में गोशित SOP के मुसार पेजल योजनों तथा STP में UB सिस्टम लगाने के लिए 37 साइट्स की पेचान की गई है, जहां जल्स रुतों में या तो Contamination है या इसकी संभावना है, इन साइट्स पर शुद पेजल उपलब्द करवाने के उदेश्य से UB सिस्टम लगाने के लिए वश्यक कदम उठाए जाएंगे गगरे, डेलोजी, च्वाडी, इरवालसर, भोटा, संतोगड, बैजनात, पपरोला और नेच्रोक में सिवरेत पर्योजनों पर चलवे कारयां को गती दी जाएगी तदा हमें दो जार चोवीस पच्चिस में पूरा करने के प्रयास किया जाएंगे राजगाड बंजार, चुपाल, नेरबा, तदा शापूर में सिवरेत पर्योजनों के निर्मान का कारया दो जार चोवीस पच्चिस में पूरा किया जाएगा उपरूत के अत्रिक नवार द्वारा सिफित 16 ग्रामिन शेत्रों में सिवरेज परियुजनों के निर्मान के कारिया को 2024 में भी अवार्ड कर दिया जाएगा ए ए एफबी द्वारा 817 क्रोड रपे की लागए से सिफित परियुजनों के अंतरगत मनाली पौनपूर नहान करसोग तता बलासपूर के लिए सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांट वाटर वेज ट्रीटमेंट प्लांट और मनाली के लिए इस पेजल यूजना सिफित की गई है इन में से मनाली सिफिरेज नेटवर्क का कारिया प्रग्रिती पर है तताशेश कारिया को शिगर यह रंब कर दिया जाएगा शेयर बहुत आगे है पर सुनाएं को उसा आप सुन लेगा हम आपको परशानी तो करने आए इस तिन सो असी क्रूडबे की लागे से 14 सर्वेस माइनर इरिगेशन स्कीम का कारिया विविन चर्णों में है इन में फिट नहीं बैठ ना जब फिट बैठेगा तब आप लिए इन योजनों के मादिव से लगवग 9,708 का CCA उपलब्द करवाए जाएगा परदान मंतरी किशी संचाई योजना के अंतरगर सुकृत इन योजनों को बारसर कारद वारा जारी धंड़ाशी के अधार पर गती दी जाएगी परधान मंतरी क्रिशी संचाई योजना के अंतगर सुक्रित चार योजनों में से लाबरंग, गार्डन, कुलोमनी तदपू के लिए सुक्रित योजना को पूरा करने के लिए लगवग त्रेपन लाग की राशी ट्राइबर डॉल्मेंट प्रोग्राम से उपलवत करवा दी प्रोग्राम के अंतरगर फंडिंग के लिए अनुशासित किया किया गया है इसके दिर्मान से चार हजार पच्छी सेक्टरियों का सीसीय उपलवध होगा तता इसके साथ ही एक पॉइंट अठासी मेगवार्ट जल विजूत इतपाद नहोंगा इस परियोजनों पर राज़ा सरकार द्वारा अपने संसादनों से लगवग 290 क्रोड रुपे का ब्याय किया जाच चुका है कि अंदर द्वारा जंधराशी के अधार पर इस परियोजना के कारेमन को गती दी जाएगी जल शक्ती के लिए कुल 3365 ट्रोर पे परस्तावित है अधक्ष मोदे मांसुन आपदा के चलते पर देश में सड़कों ततपूलों के व्यापक नुक्सान पहुंचा हमारी सरकार द्वारा बिना समय गवाए रात और पुनर में मान कारिया शुरू किया गया तता बहुत ही कम समय में सभी मुख्य सड़के ट्राफिक के लिए खोल दी गई छोटी सी अबदी में ठारा वैली व्रीच एवं 27 रोबे जुलों की सहता से शतिके सड़कों को भाल किया गया मैं सदन के माद्यम से ऐसे सभी चुनेवे जन परतिन निदियों तता सरकारी अधिकारियों एवं करमचारियों का जिनोंने दिनराथ परदेश की जनता के साथ खड़े होकर बहाली का काम किया दिल से धन्यावाद करता हूँ रेलबे तदा जल परिमान के अवाम में परदेश को एक मजबूस सड़क नडबर की अवश्कता है पिछले लगवक 53 वर्ष के कार्यकार में परदेश में बहुत सी नई सड़के बनी तथा उनके माद्यम से बहुत से गौन जुडे बातमान में 40,703 किलो मेटर मोटर योग्या सड़के 34,55 किलो मेटर पक्की सड़के तथा 2,470 पुल है कुल 3,615 ग्राम पंचायतों में से 3,570 ग्राम पंचायतों को मोटर योग्या आत्वा जीप योग्या सड़कें से जोड़ा जाच चुका है 6 बची बच्चायतों में से 10 और पंचायतों को 2,024 पच्चिस में मोटर योग्या सड़क से जोड़ दिया जाएगा हमारी सरकार द्वारा प्रदानमंत्री ग्रामिट सरक योजना थी के अंतरगत 2683 किलोमेटर लंबी 254 सडकों के लिए 2600 तरदाली क्रोड रपे की सुकृति प्रात की गई है इसी योजना के अंतरगत 2425 में निम्लित कारिया पूर्ण किये जाएंगे 500 किलोमेटर लंबी सडकों की अपग्रेडिशन होगी 325 किलोमेटर ने सडकों का निर्मान 8 किलों का निर्मान अंदराबस्तियों को सडकों से जोड़ा जाएगा इसी परकार परदान मंत्री ग्राम सडक योजना के अंतरगर 825 किलोमेटर लंबी सडके में 8 पूरों का निर्मान किया जाएगा इसके अत्रिक परदाम मत्री ग्रामिट सड़क योजना वन एवन टू के अंतरगत 150 किलोमेटर लंबी सड़कों में क्रॉस ड्रेनेश की सुविदा परदाम की जागी है। पर लेंट करने के लिए एक परस्ताब के अंदर सरकार को बेजा जाएगा। इन में से राष्ट्य उच्राजमारिक पर प्रमुक खारया निमलिक थे। 250 क्रोड की लागत से विविन रास्टे उच मार्गों पर पुलों का निर्मान लगबाद 2000 क्रोड पे की लागत से विविन का रहा है। वर्ष के दोरान नवार के माध्यम से आर आई डी एफ के अंतरगत 205 किलोमेटर लंबी ने सडके 305 किलोमेटर सडकों पर क्रोस डेमेज 425 किलोमेटर लंबी सडकों की टारिंग तता 25 पुलों का निर्मान किया जाएगा। सेंटर रोड्स इंफरस्टेक्शन फंड के अंतरगत 25 सडकों का निर्मान का रहा दोजार 24 25 में पूरा किया जाएगा। पुलोमेटर लंबी सडकों पर प्लास्टिक बेस का इस्तेमार किया जाएगा। इसके अत्रीक अधिकुंचाई वाली सडकों पर कैल्शियन कोलोरइड और ब्राइन स्लूश्टियों का प्रियोग किया जाएगा। ताकि सर्दियों में इन सड़कों पर वरबना जम सके और संभावित दुरबड़ना को टारा जा सके अब कि अब दर्द हो तो दवा भी मुमकिन है दर्द हो तो दवा भी मुमकिन है बेंट की क्या दवा करे कोई अब हर चीज का बैंट हो जाता है अध्यक्ष मोध्य परेवान सरेक्षन अभी यह कोई ढूलूगा ना अध्यक्ष मोध्य परेवान सरेक्षन और लागत को कम करने लागत को कम 2024 पच्चिस हुए महारीश सरकार्दवारा निमलित सडकों तता संबन्दित निर्माण कारिये के जाएंगे 860 किलो मीटर लंबी कुल सडकों का निर्माण, 1067 किलो मीटर लंबी सडकों पर क्रोस द्रेनेज, 1075 किलो मीटर लंबी सडकों पर मैटलिंग और टारिंग, 57 पूलों का निर्माण, 10 पंचायतों के 40 गोंकों सडकों से जोड़ा जाना सड़कों पुलों के लिए कुल 4,317 प्रोड पे पस्तावीत है दक्षमोदें बजार की बज़ती परस्तित्यों को देखते वे 2019 में अधिव सुचित द्योगिक नवेश निक्ति में बदलाब करना अतिय बश्चक है जिससे भावी निवेशकों को कम से कम समय में सबी स्कृतिया एक ही बिड़ो के मात्यां से मिल जाए इसमें इससे निवेशक और अधिक निवेश करने के लिए परसाइट होंगे हमारी सरकार 2024-2025 में बदलती पस्तित्यों को देखते वे एक नई अधियोगी परसाइट करने के लिए की अवशकता है इसके लिए मैं 2024-2025 में एक नई स्टार्टप निवेशक लाने की गोशना करता हूँ इस निती के अंतरगत इनोवेशन के लिए तता महिलाओं को स्टार्टप वेंचर हितु विशेश परसान का प्रवदान किया जाएगा महिलाओं द्वारा शुरू किये लिए स्टार्टप को एक वर्ष के लिए अधिकतम 4 लाग रपेते की साहता दी जाएगी द्योग शेतर राज्जा के विकास में बहुत बड़ा योगदान देता है मेरी सरकार का प्रयास है इस शेतर को सर्वत्तम एकोसिस्टम पर दान करना है पिछले साव की आवदा के दोरान मेरी सरकार द्वारा बड़े पेमाने पर भाली करने कार्या करने के लिए अवशक संसाधन जुटाने के देशा से लेक्टिसिटी ड्यूटी की दर बढ़ाई थी अब जब स्तीती में सुधार हुआ है मैं गोशना करता हूँ कि बड़ी वी लेक्टिसिटी उन बुगतान द्वारा देश नहीं होगी मैं गोशना करता हूँ कि पर देश में हमाचर पर देश माइन जरने के प्रभावी रूप से कई कदम उठाए है से दोजार चौबिस लाए जाएगी जिसके मुख्या देशिया अवैद खनन पर रोग तथा विज्ञानिंग खनन के माद्यां से पर देश के राजस्ट में बृद्धी करना होगा पर देश के दोगिक शेत्रों में विभीन कादनों से आग से होने वाली दुर्भणनाओं से निपडने के लिए अगनी शमन सेवाओं के लिए अलग मांदंड त्या किये जाएंगे इन मांदंडों में दोगिक शेत्रों में दोग्बों की संक्या तता किसम के धारपर केमिकल्स, बिजली तता अन्याकानों से लगने वाली आग से निपडने के लिए अलग अलग सोपी तता केमिकल प्रोटेक्शन सूर्ट, फॉर्म, कमपॉर्ञ्ट टेंक, ड्राय केमिकल अन्याप पुर्णों और स्मंगरी का प्रवधान किया जाएगा। बद्दी ब्लोटी वाला नालागड द्योगिक शेत्र का पच्देश के संसादनों तता स्वरोजगार सुर्जन में बहुत बड़ा योगदान है। इस शेत्र में अवश्यक मूरूथ सुधाय निवेशकों तथा कामगार दोनों के लिए वश्यक है। मैं इस शेत्र में सत्तर क्रोड रुपे की लागश से शेत्रपुल से जगाद खानना तक सड़क बनाने की गोशना करता हूँ या सड़क मेडिकल डिवाइस पार्ग धेरा राज्या विदित्बूर्ड की साजेधारी के साथ अन्या 13 पट्रॉल पॉमपों पर यीवीकल चारजिंग स्टेशन को पूरण डूप से कारा शील्ड किया जाएगा। इसके 55 अन्या सरकारी शेतरों के इविकल चार्जिस स्टेशन को करेशीर कर दिया जाएगा 2023 में कीगी HRTC की डीजल बसों को लेक्टिकल बसों बसी से चरण बद करम में बदलने की गोशना के बार अब तक HRTC के बेड़े में 110 अलेक्टिकल बसीज और 50 अलेक्टिकल टेक्सिज हो गई है इसी प्रती बंता को आगे बढ़ाते में मैं गोशना करता हूँ कि 2024 में 327 अत्रिक डीजल बसीज को अलेक्टिकल बसीज से बद्रा जाएगा इस पहल में जन्स हवैकता सुलिशित करने के लिए शुराती चरण में माने विधायकों को परतेविधान सावा शेतर में पांच रूटों पर इवेस्ट चलाने के लिए प्राथिमिक्ता मांगी गई है राजीव गांदी स्रोजगा स्टार्ट अप यूजना के अंतरकात दोजार चोबिस पच्चिस में चालिस परितिशत उपदान पर इटैक्सी चलाने के लिए दस हजार परमिट दिये जाएंगे दस हजार जो इडिजल इंजन पट्रॉल वाली गाड़िया हैं उनको इटैक्सी चलाने के लिए 40% सब्सिटी पर इटैक्सी दिये जाएंगे मैं गोचना करता हूँ कि 2024 में बन विवा, HRTC, HPTDC, GAD के एलिजिवल भान इवीकर में बदर दिये जाएंगे दार्मिक स्थालों के लिए बसे चलाने है तो प्रतम दर्शन स्रेवा का विस्तार किया जाएगा प्रतम शर्म में श्री इरुद्या धाम के दर्शन के लिए भविन स्थानों से बसे चलाई गई है 2024 में कुछ अर्तिरिक संस्तानों में इस बस सेवा को चलाया जाएगा बस 2024 में बैंस वहान सक्रैप निती के अंतरगत परदेश में विकल सक्रैप स्क्रैपिंग सेस्लिटी सेंटर की स्तापना की जाएगी जिससे परदेश के सभी 12 जिरों को इसकी सुविधा मिल सके मैं गोशना करता हूँ कि 2024 में आटोमेटिट टेस्टिंग सेंटर के मादम से सभी बहानों की फिटनेस अनवारिया कर दी जाएगी ताकि बहानों को फिट टिकलेर करने में मानमे गल्ती ना हो परवहन निमों की लंगना पाए जाने पर ऑनलाइन चलान के लिए विवागया अधिकारियों को एचलान एड एप्योएस मेशीन उपलवद करवाई जाएगी सबी परवहन वेरियस पर ओटोमेटिक नंबर प्लेट रिकोगनिशन लोज सरकार टेलिविजन कैमरास की सुविदा अप्लवद करवाई जाएगी जिससे कर चोरी को समाप्त किया जा सके और सरकार को अत्रिक संसादन प्राप्त हो सके इस पुनाली की सहता से ट्रैफिक को भी सचारू रूप से संचालित करने में सहता मिलेगी 272 क्रोड की लागत से नेचर फार्म होल तथा बिजली महादब के बीच हाईब्रीड अनियूटी मोडल पर एक 3.2 किलोमेटर लंबे रूपए का निर्मान कारिया अरहम किया जाएगा इस रूपए पर होने वाले लाप का 50% अर्श राज्या सरकार को प्राप्त होगा लगबत 54 क्रोड की लागत से निर्मित किये जारे बगला मुकी रूपए को हाली में आई आपदा के कान वारी नुक्सान हुआ था जिसके कान इसकी स्टेबलाइजेशन के लिए 5 क्रोड रुपे से अधिकी राजी व्याई की गीए है मैं सहच भुषना करता हूं किसका निर्मान कारिया पूरा करके इसी वार्शी प्रदेश की जंता को समर्पीत कर दिया जाएगा हमारी सरकार प्रदेश के लोगों तदब रिटकों की सुविदा के लिए कारका से परमानू तक की ब्रोड गेज रेल लैन बिचाने के लिए बाहर सरकार से अंरोध करेगी इसके साथ ही जेजों से पोलियों तक की रेल लैन बिचाने के लिए भी बाद सरकार से अनरोध किया जाएगा इसके बिचने से परदेश में बंडरे बल ड्रग फर्मा पार्क तक रेल यातात की सुविदा अपलब दो जाएगी 2024 में इन दोनों रेल लैनों के सर्वे पर लगवक 10 क्रोड वे ब्याय होने का अनुमान है अदेक्स मौदे परदेश में एको टूरिजम को बढ़ावा देने के देशा से तरहन में एको टूरिजम साइट को मिनेजमेंट एड एपैरेशन के लिए चरनबत तरीके से आउट्सोर्स किया जाएगा परदम चरनबे 13 एको टूरिजम साइट को आउट्सोर्स करने के लिए RFP को अंति रूप दे दिया गया है तता दो जार चौबिस पच्चिस में इन सभी साइट्स को आउंसोस कर दिया जाएगा हमारी सरकार द्वारा कीगी पहल के बाद मानवे सरोच नियाले द्वारा वरकिंग प्लांस के अधार पर खैर की सिल्वी कल्चर फैलिंग की अनुमती परदान की गई है इससे ना केवस्तानी लोगों के आई में बिद्धी होगी बलकि उनको खैर के पेड़ कारने के बाद और अधिक पेड़ लगाने की प्रेड़ना भी मिलेगी दोजाव 24.25 में दस फोरस डिविजनों में लगवक 13,000 खैर के पेड़ कारने की युणना तियार की गई है इससे परदेश के राज़ास्व में मृद्धी होगी मानिया नियाला के इस निन्ने से प्रेड़ित होकर हमारी सरकार चील के पेड़ काड़ने की अनमतिक के लिए भी याचिकादार करेगी इससे अत्रिक राजयस्व प्राप्त होने के साथ साथ एको सिस्टम सर्विसिस की गुर्णपता भी होगी हरित हमाचल की दिशां में एक कदम आगे बढाते वे उपनगरिया और शहरी शेत्रों में ग्रीन हमाचल वायो डैवरस्टी पार्क नेचर पार्क स्रिवर साइड पार्क स्तापित के जाएगे इन पार्कों को एको फ्रेंडी मिटीर्स के प्योग से डिजाइन और विक्सित किया जाएगा इस तर्शिप के माद्यम से मक्स एट को भी भार किया जाएगा अजैक्ष मोदे मैं बनों से संबंदी सभी अप्रेशनों को बीट लैबर पर सुनुचित करने के लिए परदेश की सभी दोजार कासर फोरस्ट बीट में एक एक बन मिक्तिर निक्त करने की गोशना करता हूँ इनकी निक्ति की प्रक्रिया दोजार चोवीस पच्चिस में पूरी कर ली जाएगी कॉम्निटीज की सहता से बनों के परबंदन में इन बन मक्तिरों की आहम भूमिका हो दी इसी के साथ मैं 2024 में बन विवाग में फॉरेस्ट गार्ज के सो रिक पदों को भरने की भी गोजना करता हूं बन विवाग के कुल 834 कुल रपे पर स्तावीता है अध्यक्ष मोदे परदेश के ग्रामिट शेत्रों के समग विकास तता उसे ग्रीन बनाने के लिए मैं मुख्य मंतरी हरित विकास शात्रविती योजना अराम करने की गोजना करता हूं इस योजना के अंतरगात अगरे चार वर्षों में परतेग विदान सवा चुनाव शेत्र में दो ग्राम गाउन चैनित किये जाएंगे तता राज्य के साइन्स पोस्ट ग्रेजूट तता इंजिनिरियंग ग्रेजूट को उन गोव में जालवाईयों परिवर्टन और परयावन सरेक्षन पर अनुसर धान के लिए दो साल तक छात्र प्रिती दी जाएगे हाली में आई भारी वर्षा और जर्वाईयों में दिरंतर आवे बदलाव के दिश्टी गर्द 2024-25 से जिरास्तर पर इंचिनोतियों से निपने के लिए कार्याययोजना त्यार करने का काम अरम किया जाएगा 25 तर पर जर्वाईयों परिवर्तन कार्याययोजना कार्यायों की जाएगे 2024-25 में परियावन बन और जर्वाईयों पर बनतर मंतरालया बाहर सरकार दागिज के सेयोग से क्रिशी और बागवानी शेत्र पर बदलती जल्वाईयों के बिप्रित परभारों को कम करने के देश्चा से इन शेत्रों में एक नीड असेस्मेंट स्टडी की शुरू की जाएगी जो हमारे आपदा ही उसकी स्टडी के लिए एक प्रोग्राम शुरू किया गया परदेश मे अवैय तता अनसाइंटिविक मानिंग को रोकने के दिश्चे से एक जी आईस बेस्ट आयप अरम की जाएगी जिसकी साहता से परदेश में हो रही मानिंग गती वीडियों की रील टाइम निग्रानी की जाएगी परदेश में जियोग्राफिकल इंडिकेशन को बड़ावा मिल सके अधक्ष मोदे परदेश में गुवर्नेस को और पारदाशीर प्रभावी बनाने के दिश्चा में मैं दोजार चौबिस पच्चिस में के दरान निमन कदम उठाने की गोशना करता हूँ परदेश में आर्टीपिशन इंटेलिजन्स के साथ साथ डाटा एनिलिटिक सेवाँ को और परभावी दंसे परदेश वासियों तक पहुंचने के लिए एक मॉवाइल एप अरम किया जाएगा हमाचर परदेश सच्चिवालिया निदेशालिया सभी डीसी परदेश कारेलिया और दोसु त्रेपन फिर्ड कारेलों में ई ऑफिस का सबल कारेलियन करने क इस बाद इसके मादम से सभी कारेलों में इस्तक्षर की सुविदा के साथ साथ इडिस्पैच की सुविदा भी परदान की जाएगी सीम डैश्बूर्ड को और प्रभावी बनाने के लिए विविन विवागों को रिपोर्टिंग मनेजमेंट पोर्टों के साथ जोड़ा जाएगा ताकि विवागों से प्राप्त मिंतन जानकारी के अदार पर उचित समय पर उचित निन्या ले सके मुख्या मंत्री सेवा संकल फैल्पलाइन में आर्टी विशल इंटेलिजेंस का प्रियोग किया जाएगा ताकि प्राप्त शकायतों का कम से कम समय में निवारन हो सके गत वाष्ट विक्सित कियेंगे डीवीटी पोर्टल को नैशनल डीवीटी पोर्टल के साथ चोड़ा जाएगा जिससे दोनों पोर्टलों की सुचना को साजा के जाए निविश को द्वारा कियेंगे 5G कुलेक्टिविटी के लिए ओनाइन वेदनों के साथ निप्टे आ रहे है तू राइट और वे पोर्टल को अवशक्सन साधनों से इत अपडेट किया जाएगा स्टेट डेटा सेंटर की अपग्रेडेशन का कार्या गास 2024 तक पूरा कर लिया जाएगा इससे अप्लेट डेटा और अन्या सुचना की स्रक्षा के लिए निमिंतम पाई के जाएगे हिम परिवारेजिस्टर के सबल कारेवन के बाद वविन नागरिक सेवाओं को इसके साथ एकिकिरित किया जाएगा ताकि परदेश बास्यों को वविन सेवाओं का लाब कम से कम समय मिल सके एक सुच अजैक्ष मौदे दोजार चौबिस पच्चे से मेग जवामंदी के अंतरगत कोई भी नागरिक किसी भी समय जमीन से समंदित रिकोर्ड की प्रतियां डाउनलेड कर सकेगा इस पोर्टल पर यूपी आई डेविट कार्ड क्रेडिट कार्ड ये दिया दी के माद्यम से सुखर सुर्थ भुकतान की सुविदा भी उपलब्त करवाई जाएगी बेग चार्ज के अंतरगत किसान क्रेडिट कार्ड रिन रेने के लिए सभी प्रक्रिया ओनलाइन पूरी करने का प्रफदान किया जाएगा इसके माद्यम से बैंको अत्वा बितिया संस्तानों तता तिसील कार्यों में बार बार चक्र नहीं लगाने पड़ेंगे सभी अपचार रिकायता है इसी एकिकरित मोडियर के माद्यम से पूरी करके बहुत कंग समय में रिन्स प्रक्रित किया जाएगा समपत्ती पंजी करन पक्रिया को और सब बनाने के देश्यत से स्टैम्प जूटी पंजी करन शुलक तत्हा अन्या परवारों को उनलाइन बुकतान मेग पंजी करन मोडियूर के माद्यम से अरम किया जाएगा इसी तरह मेड म्यूटीशन म्यूडूर के प्योग से ओनल्यान म्यूटीशन की सुगदा भी परदान की जाएगी बहुत से बूल अबलेखों का वर्नम कठी शब्दों में अफलबता है इन बूल अबलेखों का अनुबास समयान के अनुसुची आर्ट में सुची बद्धुमिन भाशों में करवाने का कार्या शिगर कुया जाएगा अद्रक्ष मोदे मेरे द्वारा पिछले बज़न में अत्रिक गोशित अत्रिक संशादन जुटाने के अपायं के अनुक्रम में मैं निमन भोशनाएं करता हूँ करदाताओं की सुचाओं के लिए बैट तता अन्यकरों के बुक्तान के लिए 2024 में एक मुबाइल आप की सुरुवाद की जाएगी इस एप के मादिम से करदाता ओनलाइन कर बुक्तान कर संगे परदेश में स्थित महत्तपुन अद्योगित एवं विपारिक केंद्रों पर भुमिन करदातों से फीड़ बैक लेने तता उन्हें पेश आने आरे इस मस्याँ की जानकारी लेने के अदेश्य से करदाता संबाद अभियां अरंप किया जाएगा इससे परदेश की कर एम आपकारी पर नाली को और सरनल तता पारदर्शी बनाने में सहता मिलेगी अदेश्मोदे 2024-25 में 50 प्रोड की लागत से शेहरी शेतर मिस्तित पुलिस स्टेशनों के परंगन तता अथवा स्टेशन के असपास उसमे कारिया पुलिस स्थाब के लिए वास्य सुविदा पर दान करने के निमन कारिया किया जाएगा दक्षमोदे पिछले बहुत समय से पुलिस कर्मियों की डायट मनी में कोई प्रिज़ी नहीं की यही है। पुलिस कर्मियों लावन्ति भी तोंगे इससे सोला क्रोड बे प्रतिवर्ष अधिक राया होगा। देने तता उसे बिड्रो करने के परक्रिया में पारदश्ता लाने के देशा से हमाचल परदेश फायर फाइटिंग सर्विस रूज अधिसूचित किये जाएंगे। मैं 2425 में क कांगडा के चंगर बडो में सब फायर स्टेशन मंडी के कोटली में तथा लट बडो में फायर फोस्ट को सब फायर स्टेशन में उन्नियान करने की गोशना करता हूं। इसके अत्रिक निर्मंड, कुनियार, उबादेश, कोटखाई, छोटा बंगाल तता कांगड़ा के चुवार गाटी में अगनी शमने काईयां खोलने की भी मैं गोशना करता हूँ। परदेश के युवाओं को खेलों में बढ़चर कर भाग लेने के लिए प्रोसाइद करने के देशा से 2024 में एक नए खेल निती लाए जाएगी। इसके अंतरगर मैं सहर्ष निमन गोशना करता हूँ। अलंपिक खेलों में व्यक्ति गत्स बर्दा में स्वन पदक प्राप्द करने पर पुर्सकर राशी को तीन क्रोड रुपे से बढ़ा कर पांच क्रोड रुपेया। रज़त पदक के लिए दो क्रोड रुपे से बढ़ा कर तीन क्रोड रुपेया। तता कांसेया पदक के लिए 1 रोड से बढ़ा कर 2 को रूड रुपीय की जाएगा एशन केलों में व्यक्तिकत सब्ने हमें पदने प्रहाप्त करने वाले पर पुरसकार राशी को 50 लाद से बढ़ा कर जो एशन केलों में पचास लाग रुपे से बढाकर चार क्रोड रुपिया तदक आसेया पदक के लिए 20 लाख रुपे से बढाकर देड़ क्रोड रुपिया करने की गोशना करती है कॉमन वेल्ट खेमों खेलों में व्यक्तिकस पर्दा में स्मर्ण पदक प्राप करने पर पुरुसकार राशी को 50 लाख रुपे से बढ़ा कर 3 करोड रुपेया रजक पदक के लिए 30 लाख रुपे से बढ़ा कर 2 क्रोड रुपेया तदा कांसे पदक के लिए 20 लाख रुपे से बढ़ा कर एक क्रोड रुपेया किया जा लेगा टीम्स परदाओं में बजेता हमाचली खराड़ी को प्रपदक के अधार पर उप्रोक पुरुसका राशी में से परतेक खराड़ी को परती निदीतब के अनुपाद में ब्राबर राशी दी जाएगी जैसे कि हमारी बेटियां भी एशिन खेल के आई उसमें तीन बेटियां या चार बेटियां हमारी स्लेक्टो कर जाती है तो अनुपाद के इन साथ से दो बेटियां बाहर की होती है तो उनको ये राशी जो एशियर खेल की कुष्टी में जित कराएगी उसी अनुपाद के दा स아र जाते हैं רाज्जा से बाहर 200 किलोमेटर की दूरी तक केल सकार्दों में भाग लेने वाले जो गौर्ड्मिलों में सकोल उ goddamn ऑर हमारे स्कोलों के बक्चे सूरी के स्तानों पर जाने के लिए एर फेर दिया जाएगा सरकारी विवागों में उत्विस्ट खिलाडियों को विविन पदों पर तीन प्रतिशर खेल कोटा के अंतरगा सम्नित बर्थमान तरतालीस खेलों की संख्या को बढ़ाया जाएगा मैं जो हमाचल पर दे में स्कूल गेम्स होती है कॉलिज गेम्स होती है इंटर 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 गेम्स होती है इस सब परकार की इंटर गेम्स होती है इस सब परकार की खेलों में डायट मनी बहुत काम मिलती है मैं भुमिस्तर की प्रतिसवर्दा के लिए खलाडियों को दी जाने वाली डाइट मनी में बडोतरी करने के बाद निमन की गोशना करता हूँ परांबित शिक्षास्तर के खलाडियों को परदेश में होने वाली खेलों में भाग लेने पर जब वो जोनल में जाते हैं प्रहमिस्कूर के डाइसो रुपया प्रति दिन दिये जाएंगे अन्या सभी खलाडियों को परदेश में होने वाली खेलों में भाग लेने पर 400 रुपया प्रती दिन दिया जाएगे सभी खलाडियों को परदेश से होने वाली खेलों में भाग लेने के लिए इंटर उनिवर्श्टी नैशनल गेम से भाग लेने के लिए समान रूप से 500 रुपया प्रतिन दिम दिये जाएंगे परदेश के खेल होस्टलों में रहने वाले सभी ख्राडी को उपरूपत के अनुसाद 2500 रुपया मिलते हैं तथा उनकी डाइट मनी को 400 रुपया की डाइट मनी दी जाएगी अध्यक्ष मोरे मैं 2024 में निमन खेल परिश्टों के निर्मान कारिया अरम करने की गोशना करता हूँ हमिर्पुर में आधनिक सुविदाओं से युक्त एक इंडोर स्टेडियम का निर्मान उन्ना के पोजाओं में इंडोर स्टेडियम का निर्मान मनारी बंदरोन में एक इंडोर स्टेडियम का निर्मान रैंक में स्पिमिंग पूल सुविदा के साथ इंडोर स्टेडियम का निर्मान क्रेडि नदान में इंडोर भहुदिश्या खेल परिसर का निर्माण कुसुंती में इंडोर भहुदिश्या खेल परिसर का निर्माण जैसिकपूर में इंडोर भहुदिश्या खेल परिसर का निर्माण डली पाइपास में इंडोर वह उदिशा खेर परिसर का निर्माणा अध्यक्ष मोदे हमाचर परदेश को फिलम की शूटिंग के लिए एक फेवरेट डेस्टिनेशन बनाने के अध्यक्ष से 2024-2025 से हमाचर परदेश फिलम पॉलसी 2024 का कारेवरन किया जाएगा इसके तहित रजिस्टर पर एक फिलम डॉल्मेंट कॉंसिल का गठन किया जाएगा तता सुचना एवन जनसर पर विवाग में फिलम फैसिलियेशन सेल की स्थापना की जाएगी फिलमों की शुटिंग के लिए ओनलाइन अवेदन ततानमोती पर दान करने के लिए वेब पोर्टल की स्थावना की जाएगी सरकारी योजनां तता विकास नितियों को परभावी रूप से भविन वेब चैनल्स, न्यूज वेब साइट्स, सोचल मीडिया इंट्विन्स के माद्यम से परसारित एवन परचारित करने के लिए डिजिटल मीडिया पॉल्सी दो जार चोबिस का कारेमान किया जाएगा सरकारी कारेकरमों तता कारेकरमों से समवति सुचना को हिम सुचना कोष्ट डेटा हैट के माद्यम से संकलित किया जाएगा जिसकी की फरकाशन के लिए तता प्रेस में देने योगे सुचना को तुरूंत ही प्राप करके प्रेस नोटा था लेग प्रिंट किया जा सके अद्रक्ष मोदे हमारी सरकार यूद तता शांती के समय प्रदेश के लगवग मैं गोशना करता हूँ कि साथ बर्ष से अधिकायू के ऐसे भूद बूद सैनिको जिनको और कोई पेंचन नहीं मिलती है को मिलने वाली आर्थिक सहता की राशी को तीन हजार पे से बढ़ाकर पांच हजार पे प्रतिमास कर दिया जाएगा हमारी सरकार 2024 में सुनिश्चित करेगी कि विवागों में पूरव सैनिकों के लिए आराक्षिक 15 प्रतिशत पदों को प्रात्मिक्ता क्रेधार पर भरा जाए अदक्स मोदे मेरे पिछले बजट में गोशित प्रात्मिक क्रिशी सहकारी सेवाओं की किम्प्यूटराजेशन के अनकुरम में इन यह सरकारी बैंकों सहकारित्या विवाग तता रास्टिया डाटा बेस से जोड़ने का कार्या प्रग्रति पर है तता इसे 23 समय स्वीमा दो जास्ताइस तक पूरा कर लिया जाएगा इस दिशा में आगे बढ़ते हुए सभी सहकारी सभाओं का ओनलाइन पंजी कर्म किया जा रहा है परदेश के ब्रविन विवागों में कार्या प्रकर्स कही विकास योजनों के कार्यावन में आहम भूमी का निभा रहे हैं इन सभी के मानदे की व्रिदी के लिए मैं निमलित गोशनाय करता हूं अंगनवाडी कार्या करता को पांसर रुपे की ब्रोत्री के साथ अब दस हजार प्रया मानदे मिलेगा मिन्नी अंगनवाडी कार्या करता को चासर रुपे की ब्रोत्री के साथ अब साथ हजार प्रया मिलेंगे सिप्लाई ध्यापकों के मांदन में 500 रुपे ब्रोत्री की जाएगी मिडे मील वर्कस को 500 रुपे ब्रोत्री के साथ 4500 रुपे प्रतिमा मिलेंगे वाटर कैरियर शिक्षा विवाग को 600 रुपे ब्रोत्री के साथ 5000 रुपे प्रतिमा मिलेंगे जल रक्षब को 300 रुपे ब्रोत्री के साथ 500 रुपे प्रतिमा मिलेंगे जल शक्ती व्राग के मल्टी पर वरकर्ष को 600 रुपे ब्रोत्री के साथ 5000 रुपे प्रतिमा मिलेंगे पैरा फीटर तदा पंप अपरेटर को 300 रुपे ब्रोत्री के साथ 300 रुपे प्रतिमा मिलेंगे पंचायत चोकिदार को 1000 रुपे की ब्रोत्री के साथ 8000 रुपे प्रतिमा मिलेंगे राजस्व चोकिदार को 300 रुपे ब्रोत्री के साथ 500 रुपे प्रतिमा मिलेगा राजस्व लंबरदार को 500 रुपे ब्रोत्री के साथ 42 रुपे प्रतिमा मिलेंगे SMC धापों के मान देरे में 1900 रुपे प्रतिमा ब्रोत्री की जाएगे R.T. टीचर को 1900 रुपे प्रतिमा ब्रोत्री की जाएगे S.P. उसको 500 रुपे प्रतिमा ब्रोत्री की जाएगे प्लानिक की मीटिंग में है शेयर सैटनी बैटरे स्पीच में ना तुम्हारा क्या है तुम्हारा क्या है तुम्हें तो सिर्फ ग्यान देना है हमारी सोचों हमें हिम्तान देना है तो सही आगया है पुर्देख्ष बर्ष की मांती मानने विधायकों के साथ विप्लाठकों के दरान सामने आए सुजाबों के दार पर मैं निमन गोशनाए करता हूँ शिम्रा विधांसवा चनाबी शेतर शहरी शेतर होने के कारण नवाड के आराई डीव के अंतरगत विधायक प्रात्मिक्ता योजनाओं की सुकृतियों पातर नहीं है यही समस्या ध्रमशाला मंडी सोलन तथा पालंपूर नगर निगों में पढ़ने वाले विधांसवा चनाब शेतरों में भी आने वाली है मैं इन पाच्चो शहरी विधांसवा चनाब शेतरों के लिए नैशनल होसिंग बैंक के माद्यम से अर्बन इंफरस्ट्रक्चर ड्वर्मन फंड के अंतरगार इन शहरी शेतरों की विधायक प्रात्मिक्ता योजनाओं को सुकृत करने की गोशना करता हूँ मतलब जो नगर निगम के दारे में शिम्ला में तो काफी सालों से कोई इंफरस्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट का पैसा नहीं मिलता था पर चार और नगर निगम बनके उनके दारा भी इंफरस्ट्रक्चर के दारे में नहीं आते थे तो हम उनकी जो इंफरस्ट्रक्चर जो ह अनुकुरम में मैं वित्या वर्ष दोजार चोविस पच्चिस से बिधाय प्रात्मिक्ताओं के स्वरूब में भी परिवर्तन करने की गूशना करता हूं। अब मांगे विधाय को द्वारा सडको, पुलो, पेजल, योजनाएं, अथ्वा, लग्यू, संचाई, योजनाओं की तीन वास्त्मिक नई स्किमों की प्रात्मिक्ताओं दी जाएगी। इसे लोग भवनों का निर्मान कारे पूरा करने के लिए विधायक शेत्र विकास निदी योजना के अंतरगर प्रवधान कर दिया गया है। इसके अत्रिक्त मुक्यमत्री आवास योजनाओं के दिशाने देश के अनरूप, यदि मानिया भव्धायक कि सीवी श्रेडी के लावार्थी के आवास बनाने के लिए हनुशन्शा करना चाहे तो वह इस निदी से कर पाएंगे। इसी के साथ बढ़ायक प्राद मिक्ता के वितिया पोशन की बर्तमन सीमा को 20 क्रोड रुपे बढ़ा कर 175 क्रोड रुपे से 195 क्रोड रुपे करने की निदेशना चाहे तो प्रदेश को हरित विकास के रास्ते पर आगे बढ़ाने के लिए 20 क्रोड रुपे की बड़ी विराशी में से प्राद मिक्ताएं अलेक्टिकल बसी चलाने तता चार्जिंग स्टेशन से संबन्दित होगी। बड़ायक इच्छा निदी को तेरा लाग रुपे से कम करकर मैं खत्म करने की घुचना करते हैं अलेक्टिकल बड़ायक इच्छा निदी को तेरा लाग रुपे से बढ़ा कर जो और उनको दिया विशी से काटे के तो दिया बड़ायक इच्छा निदी को तेरा लाग रुपे से बढ़ा कर चोदा लाग रुपे प्रति विधान सवा शेत्तर कर दिया जाएगा बड़ायक शेत्तर विकास निदी के अंतरगात प्रति विधान सवा शेत्तर राशी को दो क्रोड से गठा कर अच्छा नहीं गलत पड़ रहे हैं दो क्रोड दस लाख रुपे से बढ़ा कर दो क्रोड बीस लाख रुपे कर दिया जाएगा अदेक्ष मोदे पुंजिगत कारे को शुरू करने के लिए जन प्रति निदियों के पास बहुत अधिक मांग रहती है जो कि उपलब वितिय संसादनों से कहीं अधिक है इस प्रक्रिया में हर साल नए कारे शुरू होते है जब कि पहले से हैं चल रहे कारे संसादनों की कमी के कान रूप जाते हैं सबी निर्वाचित प्रदिन दिदियों से मेरी इस बात से सहमत होंगे कि चल रहे दोरे कारें को प्रात्मिक्ता देने की जूरत है। कि चल रहे कारें को पूरा करने के लिए 2425 में कम से कम 1000 क्रोड रुपया खर्च किया जाएगा और उन कारें को जोड़ दिया जाएगा जो पूरा होने के करीब है। कौरें हमारी सरकार परदेश के विकास में सरकारी करमचारी और पेंशनर्स की मत्तपुन योगदान को सबचती है। उने के बड़े हुए बेतन के एरिज एरियस के बुक्तान के लिए हमारी सरकार स्वेधनश्छील है। करमचारी वे पेंशनर्स बहनों और भाईयों को भी बर्तमान सरकार को पराणी सरकार से मिली विगट वित्यस्तिति की जानकारी जितने भी सरकारी करमचारी है रोज त्रहते है अधिकारी है पेंशन भोगी है माचल के आर्थिक स्तिति की उनको जानकारी है जश्कों से माचल सरकार पंजाब सरकार के बेतनमानों का अनुसरन करती आई है अभी तक पंजाब सरकार द्वारा अपने करमचारी और पैंशनर्स के एरियर का बुखतार नहीं किया गया है कठिन वितिय सित्तिती के बाबजूत मैं निमलित गोशना करता हूँ सभी करमचारी और पैंशनर्स के बेतन तदा पैंशनर्स से संबंदित एरियर का बुखतान चरण बन धंग से एक मार्च दोजार चोविश से शुरू कर दिया जाएगा एक जनवरी दोजार सोला से कतिस दिसंबर दोजार इकी के बीच रिटैर हुए करमचारीों की लीव एनकैश्मेंट और ग्रेचुटी से संबंदित एरियर्स का बुखतान चरण बन धंग से एक मार्च जो दस दिन बाद खतम हो रहा है दोजार चोविश से शुरू कर दिय जाएगा मैं यहाँ भी घुजना करता हूं कि एक अपरेल दोजार चोविश से चार प्रतिशत के दकी दर से महंगाई बत्ते की किश्च जारी कर दी जाएगी इस पर लगवर पांसो असी क्रोड पर प्रतिवर्श ब्याय किये जाएंगे प्रदेश के करमचारी अभी तक सेवा काल के अंत में केवल एक वार All India League Travel Concession LTC ले सकते थे मलब 30 सान नोकरी कर ली 25 सान नोकरी कर ली 40 सान नोकरी कर ली एक वार LTC की सुविदा मिलती थी मुझे यहाँ घुशना करते हुए परसंता हो रही है कि 1 अपरेल 2024 के बाद परदेश के करमचारी अपने सेवा काल में कम से कम दो बार LTC की सुविदा ले पाएंगे ध्याड़ी जारों को 25 पे बढ़ोतरी के साथ 400 रुप्रति दिन ध्याड़ी मिलेगे आउट्सोर्स करमचारियों को अब नियूंतम 12,000 पे प्रति मा मिलेंगे पंचैत बैटनेरी एस्टेंट को मिलने वाले 7,000 पे प्रति मा क को बढ़ा कर 7,500 रुप्या किया जाएगा हमारी सरकार का देड़ पिश्वास है कि करमचारियों के सेहोग से परदेश की वित्यस्किति में शिगर ही सुधार लाय जाएगा यह हमारे जो हमने राज़स्षव प्राप्त किया ऊसको बनटा है एक सार में जो बिवस्ता परिवर्टन किया उसके रिसाब से हम यह जो हमने अदिक राज़स्वाइब वो हम करमचारी प्रदेश की कसार महिलाओं युवाओं सबको बनट रहे हैं देक्ष मोदे, अब मैं 2023-24 के स्षोधित अनुमानों पर आता हूँ, बस 2023-24 के स्षोधित अनुमानों के अनुसार कुल राजस्व प्राप्तियां 40,440 क्रोड रुपे है, 2023 के संशोधित अनुमानों के नुसार कुल राजस्व ब्याव 45,946 क्रोड रुपे हम रहने का नुमान है 2023 के संशोधित अनुमानों के नुसार 5,480 क्रोड रुपे का राजस्व डेफिसित अनुमानित है अदक्ष मोदे मैं वर्ष दो जार चोविस पच्चिस के लिए 58,446 क्रोड रुटे का बजट प्रस्तुत कर रहा हूँ वर्ष दो जार चोविस पच्चिस में राजस्व परापतियां 42,153 क्रोड रहने का अनुमान है तता कुल राजसब व्याई चालीस हजार चेशाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचा पर 25 रपे, पैंशन पर 17 रपे, ब्याज अदाइगी पर 11 रपे, रिन अदाइगी पर 9 रपे, 21 संस्तानों के लिए गरांट पर 10 रपे, जबकि 26 रपे पुंजी गत कारें उन से इत अन्य गती विदियों पर व्याई किये जाएंगे. अगले वर्ष के बजट का पूरण विवरण इस मानिय सदन में परस्तुत किये जा रहे हैं, बिस्तित बजट ब्रदस्तावेजों में उपलब्द है, इसके लावा एफरम बीम स्टेट्मेंट भी बजट के साथ परस्तुत की जा रही है, अदेक्ष मौदे इस बजट दन्यावाद जाएंगा, तता उतपाद को सरकारदवारा ही ख्री लिया जाएगा, हम चरनबद त्रीके से किसान परिवारों को दूसरे एक निश्ची ताय अर्जित करने में सत्षम बनाने के लक्षे की और बढ़ रहे हैं, ताकि हम चुनाब से पूरे, ताकि हम चुनाब से पूरब कियेगे वादों को पूरा कर सके, दोजार चब्विस पच्चिस में इस पर लगवग एक सो पचास करोड़ बे की अतिक राशी ब्याय की जाएगी, जिस से इस विवस्ता को त्यार करने में सहिता मिलेगी, हमाचल परदेश मिलक फेडरेशन दूथ उतपादन सुसाइटियों द्वारा लीग, सुसाइटियों से एग्रिकल्चर प्रोड्यूस मार्किट टुमेट्टी द्वारा लीगी मार्किट फीस रिवर्स करने में बहुत समय लग जाता है, इस से इन सुसाइटियों का बहुत सारा पैसा किमेट्टी के पास काभी समय तक पढ़ा रहता है, मैं गोशना करता हूँ कि एग अपरेश दूजार चोबिस से दुगद उतपादन सुसाइटियों से एपी एमसी द्वारा लीजाने वाली फीस माफ की जाएगी, इस से इन स इसी लक्षे की प्राप्ति के लिए मेरी सरकार निश्चित समय अब्दी को ध्यान में रखकर कारयात कर रही है, यह सरकार एवन पशुपार्ण के सुख परियास से संबब हो पाएगा, परदेश के युवाओं में पशुपार्ण से संबंदित कोशर के विकास दिश्या से हमाचर परदेश कोशर विकास निगम के माद्यम से नए कोशर परशिक्षन कारेकरम शुरू किये जाएंगे हिम गंगा योजना के अंतरगर मैं बर्ष दोजार चोविस परचिस के दुरान कांगणा के धगवार में 1.5 लाख लीटर पर दे की शमता वाले फुली ओटोमेटिड मिलक एंड मिलक प्रोडक्स प्लांट की स्तापना की घोशना करता हूँ इस प्लांट के लिए भुमी अप्लोड करवा दी गई है तता इसकी शमता को बाद में बढ़ा कर तीन लाख लीटर पर डे कर दिया जाएगा इस प्लांट पे अत्यादिनी तक्नीक से दूद का पॉडर बनाया जाएगा जिसकी की मांग से अधिक दूद को लंबे समय तक प्रिजर्व करके रखा जा सके इसके अत्रिक धाई, खोया, घी, आइस्क्रीम, फ्लेवर्ड मिल्क, प्रोसेस्ट मिल्क चीज तता नयात पाद त्यार किये जाएगे इसके साथ ही यहां UHT, अल्टरा हीट टेकनोलजी से पैकिंग की सुविधा भी उबलोग्द होगी दत नगर मिल्क प्रोसेसिंग प्रांट में 50,000 LPD की शमता का एक अत्रिक सेंतर चालू कर दिया जाएगा तदा बरतमान में, भविन जिलों में काम कर रहे, दूद सरियंतरों के निमिर्नी करण को प्राथमित्ता दी जाएगे उना त至 हमीरपूर में भी आदुनिक त टक्नीक से मिलक प्रोसेसिंग प्रांट स्थाबिट किये जाएगे जिन पर लगबग 50 क्रोड पे व्याए किये जाएगे सानी वुआं को किसानों को कुलेक्शन सेंटर से मिलक प्रोसेसिंग प्रांट तक दूद दे जाने के लिए 50 प्रतिशत उपदान पर 200 रेफ्रिजेटर मिलक बैंस उपलब करवाई जाएगी जब दूद की पैदाबार बढ़ेगी तो किसान कहां छोड़ेगा उसके लिए उन्हें जो रेफ्रिजेटर बैं होती है मिलक प्रोसेसिंग के लिए उपचास प्रतिशत पर उपलब्द करवाई जाएगी पशु पालकों को उत्तम नसल के पशु उपलब्द करवाने के देशत से मैं सोलंग जिले के दारणागाड में कृत्रिम गर्माधान पर्शिक्षन के इंदर की स्तापना करने की गोशना करता हूँ जिसकी सहता से कृत्रिम गर्वाधान पर्शिक्षन की सुविदा उपलब्द करवाई जाएगी विशेशग्या 25 किसकाओं द्वारा गंबीर पशु रोगों की सुविदा उपलब्द करवाने के लिए 44 मोबाइल बैटनरी बैंस कराए पर ली गई है या सेवा वर्श 2024 में पूरन रूप से अरम कर दी जाएगी परतेग बैल में एक बैटनरी डॉक्टर तथा एक फार्मसिस्ट तनात होगा पशु पालब्द परदेश में कहीं से कहीं से भी टॉल फ्री वोन नंबर 1962 पर कॉल करके पर्शों के उप्चार की सुविदा या पर्शु पालब्द से संबंदित अन्या जानकारी राप्त कर सकेंगे राष्टिया गोकूर मुशन के तैट उन्ना जिला के बसाल में डैनमार्क के तक्निकी सेहोग से च्वालीस क्रोड की लागत से एक उत्कृष्ट ता केंदर स्ताफित किया जाएगा इसके लिए अवशक भूमी पशुपालन विवाग के नाम पर हस्तांतरित का हो चुकी है बध़ते समयं में पशुपालन विवा के संगाठनात्मक ढांचे के पुनर गठन एवन पुनर सरचना की भी अवरशक्ता है अताब विवागे योजनाओं के युक्ति करण एवन विवागे धांचे के पुनर गठन के लिए एक विस्तित योजना बनाई जाएगी जिसके लिए एक विशेशिक यसमीती बनाई जाएगी मिलक फेडरेशन के माध्यम से नैशनल डैरी प्लान टू के अंतरगर परदेश में दूद की उत्पादक्ता को बढ़ाने के लिए एक विस्तित कारिया योजना त्यार करके उसको इंप्लिमेंट किया जाएगा हमाचल परदेश बेडबकरी पालकों का भी परदेश है परदेश में 8 लाग धेडे तथा 11 लाग बकरियां है बेडबकरियों के लिए FMD वैक्सिन दिवार्मिंग दवाईयां तथा अन्या दवाईयों के लिए अलग से कोई प्राबदार नहीं है इसके लिए बाल सरकार द वस्ता में सुधार उनके परदेश में बेडबकरियों के लिए FMD वैक्सिनेशन शुरू करने तदा उनकी अन्या समस्यों के लिए एक नई योजना बेडबकरी पालक प्रोसान योजना अरम करने की घोशना करता हूं इस योजना पर दस क्रोड रुपे की अत्रिक धंडाशी दी जाएगी जनकी जी नियाज परदेश में बढ़ते हुए बे सारा पश्यों की समस्या के निदान के लिए एक स्टेट लेवल टाक्स पोस्ट का अगशन किया जाएगा जो कि तीन महा के भीतर इन पश्यों को किसानों तथास्ताने समुदाओं से परामार्श के बाद स्मीप के अभ्यारनों तथा गोशानों में रखने के लिए दिशा अंदर देश दिये जाएगे इसी के साथ गोवर्णों और गोशानों के निर्माण तथा रखरकवाव से संबंदित सुझा भी दिये जाएगे मैं निजी गोवर्णों में अश्रित गोवर्ण के लिए दिये जाने वाले अनुदान 700 रुपे प्रती गोवर्ण प्रती महां से बढ़ा कर 1200 रुपे करने की सहश गोशना करता है जो निजी संस्तान दो शालाच राते हैं उनके लिए हमने 1200 रुपे पर गाय या कोई सी पशुका कर लिया है क्रिशी शेक्तर के लिए एक बुल 582 क्रोड रुपे पस्तावित है अदेक्ष मोदे मैं हमाचल परदेश की आर्थकी में परदेश के बागवानों का एक बड़ा योगदाम रहा है बागवानों की आय में विद्धी हमारी सरकार की परात्मिक ताउम में से एक है मैं 2024 के दौरान बागवानी शेतर में 300 प्रोड रुपे की लाग़ से निमन विकास कारिया पूरे करने की गोजना करता हूँ 75 लगू संचाई योजनों का अंदिर्मान लगवग 1200 हेक्टेर शेतर में सब ट्रोपिकल फोलों के हाई डेंसिटी विक्षों का रूपन कारिया किया जाएगा जिससे 80,000 किशक स्मों में के लगवग 6,500 किसान परिवार लावानी बीत होंगे 12 क्रोड की लागत से एक बागवानी उत्कृष्टरता के अंदर की स्तापना की की जाएगी जो कि गुनवत्ता, कोशल, परियाटन तथा बजार संबंदित सभी अविश्कताओं के लिए वन स्ट्रोप रिसोर्स सेंटर के रूम में कारिया करेगा राज्जा के सब ट्रोपिकल शेत्रों में दो अत्यादुनिक फ्रूट प्रोसेसिंग यूर्रस तावित किये जाएगे पांस क्रोड क्रूपे की लागत से अमरूद, निम्बू तधा अन्या सब ट्रोपिकल फोलों की बढ़ावा देने के लिए मडल ट्रीज, बर्ड बूड बैंक्स के लिए फोर्डेंशन व्लॉप की स्थापना की जाएगी भागवान भाईयों के साथ चर्चा के बाद मैं घुजना करता हूँ 2024 के सेफ सीजन से, जो अगला सेफ सीजन होगा, यूनिवर्सल कार्टन का परियोग आरहम कर दिया जाएगा इस दिशा में अवशक दिशा नरदेश त्यार करने है तो, सची प्रिशी की देख्षता में दिसंबर 2013 में एक कमेटी का कटन किया जा चुका है परदेश में हाई रिटरन फ्रूट जैसे की ड्रैगन फ्रूट, अवशक दिशा नरदेश त्यार किये जाएंगे इससे परदेश के किसानों की आए में शिगर एवं निश्चित अब वरिद्धी होगी अड़क्स मोदे, परदेश में प्रेटकों के बढ़ते हुए रुजान को देखते हुए होटी कर्चर टूरिजम को बढ़ावा देने की अवशकता है परदेश में स्तित बड़े बाग तदा बागों के सुमों को गरामिन प्रेटन की दिष्टी से विक्सित करने के लिए गरामिन विकास विवाग, उद्यान विवाग तदा प्रेटन विवाग के माद्यम से में एक ठोस नीती का निधारन किया जाएगा इस नीती के अंतरकत इच्छिक बागोंनों को अवशक ट्रेनिंग तथा अन्य सहता अपनौद करवाई जाएगी बागोंने के कुल 535 प्रोड़ पे पस्तावित है अदेश मोदें परदेश के लगवग 13,000 मच्छिक बढ़ाने के अदेश से मैं निमन गुच्छना करता हूँ 20 हेक्टर शित्तर में ने मतस्य पालन तलावों के निर्मान के लिए मच्छिक बागों को 80% उबदान पर आर्थिक साहता दी जाएगी यानि कि सोरव में से 80 पे सरकार खच करेंगी जीला हमिर्पूर में सेंटर ऑफ एक्सेलेंस के रूम में एक ने कार फिश फारम की स्टाफना की जाएगी नाला गार्ड शिक फिश सीड फारम में पाच करोड की लाग़श से ब्रॉड बैक की स्टाफना की जाएगी परदेश के मचवारों को मोटर सैकल, थ्री विलर तता आई बॉक्सिस उपदान पर उपलब्द करवाए जाएंगे दस ने बायो फ्लॉक फिश प्रोडक्शन तलाबों तता दस नहीं लगू बायो फ्लॉक फिश प्रोडक्शन काईयों के स्थापना की जाएगे तीन नई फीर्ड मिल्स की स्थापना की जाएगी, दो बरफ सेंतरों की स्थापना की जाएगी इस के अतरिक परदेश के ठंडे शित्रों में, निजी शित्रों में ट्रॉट मचली उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए एक सो पचास नई ट्रॉट मचली उत्वादनिक आईयां तता दो नोई ट्रॉट हैच्छिस की स्तापना की जाएगी अधर्ष मोदे ये सब चो चीजें हैं ये किसान की आए बढ़ाने के लिए हैं चाहे प्रकृतिक खेती है चाहे दूद के मुल्या बढ़ाने की बात है चा और बागवान की आए बढ़े उस दिरिश्टी से सब को जोड़ा गया है इसके अत्रिक्त परदेश के ठंडे शित्र अधर्ष मोदे गर्त बर्ष भारी बर्षा के करण अन्या संपत्यों के साथ साथ लारजी पावर होस को लगवग 658 क्रोड पे का नुक्सान हुआ प्ले की लागत से कारेंविन्त होने वाली हमाचल परदेश पावर सेक्टर ड्वालमेंट प्रोग्राम के लिए विश्ट बेंक के साथ लौन एग्रिमेंट साइन कर लिया गया है इसके माध्यम से स्मार्ट ग्रीट टेक्नोलजी की साहता से परदेश के 13 शहरों में 24 हरित उर्जा राज्या बनाने के अनुकरम में तदा परदेश में सोर उर्जा को बढ़ावा देने के लिए निम्लिक्त गोशनाएं करता हूँ पेखु वाला स्थिक्त 32 मेगावार्ट शम्ता वाले हमाचल के सबसे बड़े सोलर पावर प्रोजेक्ट का शिलानियास दो दिसंबर 2023 में किया गया था मैंसे मार्च 2024 तक के अन तक कमिशन करने की गोशना करता हूँ उन्ना में अग्लोर स्थिक्त 10 मेगावार्ट शम्ता वाले सोलर पावर प्रोजेक्ट जून 2024 तक बन कर त्यार कर दिया जाएगा उन्ना के बंजाल में 5 मेगावार्ट शम्ता वाले सोलर पावर प्रोजेक्ट का स्थमबर 2024 तक लोका आरप्रण कर दिया जाएगा राजीब गांधी स्टार्टप योजना के अंतरगत निजी भूमी पर 45% उपदान पर 100-500 किलो वाट तक के सोलर पैनल लगाने के कार्या में गती लाई जाएगी इस योजना के अंतरगत प्रधमचन में कुल 100 मेगावाट सोलो शम्ता का धोन स्नुचित किया जाएगा निजी भूमी पर स्तापित होने वाले सोर उर्जब प्रियोजना का पंजी करन पूरे वर्ष के लिए खुला रखा जाएगा जिससे 100 मेगावाट सोर शम्ता का धोन शिगर संपन हो पाएगा परदेश के बाल एवं बालिका आश्रम तता प्रिद आश्रम और राजीव गांधी मोडर डे बोर्डिंग स्कूल में ग्रेड से जुड़े रूफ टॉप सोलर प्लांट और वाटर हीटिंग सिस्टम स्तापिक किये जाएगे सबी सरकारी भमलों के कनेक्टिंग लोड के कम से कम 20% की उपूर्ती ग्रेड से जुड़े रूफ टॉप सोलर प्लांट के माद्यम से चरण बर तरीके से करना अनुवारिया किया जाएगा सोलन, पालंपूर, धर और धरमशाला, नगर निगमों में सभी ग्रेलूप वोपताओं को एनल सुड राप्त करने के लिए ने भमोन में सोलर वाटर हीटिंग सिस्टम लगाना अनुवाया किया जाएगा तथा इन निगमों में स्तित सरकारी भमनों की छतों पर चरण बर तरीके से सोलर प्रांट लगाने होंगे उन्ना, कांगडा, सोलन, सिमवर, मंडी और शिमला जिडा में 501 मेगाबाट की शमता वाले 500 पारक और 2,012 मेगाबाट की शमता वाले 100 उर्जा पर युजनाय स्तापित करने का कार्या अरम किया जाएगा लगब एक 1885 क्रोड की लागत से परदेश में रिवैंट डिस्टिबिशन सेक्टर स्कीम्स के मद्यम से एग्रिगेट टेक्निकल एंड कमर्शल लॉसिस को कम करने के लिए एक विस्तित कार्या युजना का कार्यामन किया जाएगा इससे बिजली पूर्ती की गुनवर्ता के साथ साथ डिस्टिबिशन सेक्टर की फानेशल सस्टेनेविल्टी भी बढ़ेगी बिजली उतबादन के साथ साथ एक efficient transmission and distribution network होना समय के अविश्कता है ताकि नाकेवल परदेश की जनता की बिजली को मांग को पूरा किया जा सके बलकि सर प्लस उतबादन को उची समय पर अन्या राज्यों को भी पंचाया जा सके इसको और सद्रिड करने के लिए 2024 के लिए 96 क्रोड रुपे की लागत से 4 transmission lines तथा 290 क्रोड की लागत से 6 extra high voltage पूरे सब्स्टेशन पूरे किये जाएंगे परदेश में स्तित transmission assets को नेशनल भीर से सेंट्रल transmission utility system के माद्यम से जोड़ा जाएगा इसकी नियंतरन monitoring के लिए कुन्यार में बंडरे joint control center तथा कांगडा के धेन में सब station के लिए के निर्मान का कारया 2024 में पूरा कर लिया जाएगा इससे transmission lines के शिगर रख रखाव की भी में 20 विदा होगी अदक्ष मोदे कांगडा जिलो को प्रदेश की प्रेटन राजदानी बनाने की घोशना पिछले बजटने की गई थी इसी करम में साथ जलाई दोज और 23 को कांगडा के गगल होई अड़े के विस्तार के लिए section 11 के अंतरगत अधिसुचना जारी कर दी गई है इसके लिए rehabilitation और resettlement plan को शिगरी अंती रूम दे दिया जाएगा और भू अधि गिरिन कारया अरम कर दिया जाएगा इसके अत्रिक वेबकोस लिम्टीड द्वारा त्यार कीगी मंडी हवाई अड़े की डी पियार का friction किया जा रहा है परदेश में कुल 16 प्रस्तावित हैलिपोर्ट में से प्रतम चरण में 9 हैलिपोर्ट क्रमशा हमीरपूर में जसकोड कांगणा में रककड और पालंपूर चंबा में सुतानपूर कुलू में अलू ग्राउंड मनाली में अलू ग्राउंड मनाली गिनौर में शार्बो तता लौस्पिती में जिसपास सिसू और अंगरिक में विशित के जाएंगे इन नो हलिपोर्ट हलिपोर्ट की फिजिविटी स्टडी रिपोर्ट प्राप्त हो चुकी है रक्कड सुल्तांपूर और पालंपूर का अबस्टेकल लिमिटेशन सर्वेड हो चुका है और इनकी डीप आणपूर रिकांग कि चम्बा में हैलीपोर्ट का निर्मान कार्या अरम्प किया जाएगा दूसरे चर्ण में चमबा के पांगी होली ब्लासपूर और सिमोर के धारक रहाई'mभा के चांशघर धा के जनकोर तता सोलन के गलानाग में हैली पॉर्ड निर्वित के जाएंगे इसके लिए बाहर सरकार के माध्यम से पपन हंस लिम्टेड से अवश्यक सहता ली जाएगी प्रेटन विकास के लिए प्रतिवत्ता की दिशा में बढ़ते वे स्वधेश दर्शन दो के अंतरगर लॉल्स पीती में चंदरताल, काज़ा और तांदी, किनौर में रक्षम और नाको चांगो खाब मैं कुपरी के नजदीक हसन गाटी के मश्यूर प्रेटक स्कार पर स्काय वाक बिश्ट के निर्मान करने की सहर्श कोशना करता हूँ परेटकों को परदेश में परवास के दोरान बहतर सुविदाएं परदान करने के देशा से परदेश में सबी हॉम स्टेश यूनिट को हमाचर परदेश टूरिजम डॉल्मेंट एंड रेजिस्टेशन एक्ट के एधिम लाया जाएगा जिससे इसके संचाले में सुधार औ परदेश में परदेश में परदेश में परदेश में बढ़ते कैंसर के रोगियों के कारणों का पता भी लगाया जाएगा कैंसर पीडित मरीजों को परदेश में ही कीमो थेफी तदा पैलेटीब केर की सुधा परदान करने के लिए जिलाफ हस्पितालों तदा चाइनी अदस रस्ते के अंदरों पर कैंसर डे केर सेंटर्स की स्थाफना की जाएगी इनके अंदरों में कीमो थेफी ले रहे सभी मरीजों के लिए बैट्स का परदान करत होगा तता कीमो थेफी दवाओं को राज्या वश्चक दवा सुची में समलित किया जाएगा ताकि मरीजों को कीमो थेफी के लिए अधिक पैसे ब्याएना करना पड़े इंद्रा गांदी मेडिकल कॉली शिम्ला में कैंसर पीवित रोग्यों के अडवांस रेडियो थ्रैपी तकनीक से उपचार के लिए 21 क्रोड की लागत से एक लीनियर एक्सिलेटर मशीन स्ताफित की जाएगी पिछले बजट में गोशित 79 अधर्स रस्ता के अंदरों पर कार्या विमिन चर्णों में हैं तता इन में से अधिकाश का कार्या 2425 में पूरा कर लिया जाएगा इसी बाष मिंचीनरिय और एक्सिलेटर की विस्ता करने के लिए एक प्रोड पे प्रती के अंदर बुलब्द करवाए जाएगे पिछले कई बर्षों से पीजी आई सेटलाइट सेंटर उन्ना में चल रहे सभी कार्यों को गती देने के लिए हमारी सरकार द्वारा प्रयास किये जा रहे है हमारी सरकार द्वारा किये गे परियासों से पिछले कई वर्षों से लंबित environmental clearance दिलवाएगी इसमें शुरू किये गे सभी कारें को प्रात्मिक्ता पर पूरा किया जाएगा प्रात्म चरण में मैं परदेश के 53 स्वस्ते संस्तानों में hospital management information service की स्ताफना की जाएगी इस से मरीजों को उनके digital record के अदार पर बेतर सुविदाय प्राप्त हो पाईगी इस करम में रगवक 57 लाग प्रदेश वासियों का health card ID बनाया जा चुका है भारत health का account ID बनाया जा चुका है तता शिगर इस सभी प्रदेश वासियों का आभा ID बना दिया जाएगा यानि कि सभी जो प्रदेश वासी है 75 लाग के वादी में हमारे 57 लाग के जो अबादी के लोब हैं उनका digital record बनाया जा चुका है और जल्दी ही इसको 75 लाग के वादी को बना दिया जाएगा डाक्टर रजिंदर परशाद में गवर्मेंट मेडिकल कॉलिज टांडा और कमला नहलिव हास्पिटर शिमला में नबजाज शिशुम में इस्तन पान को प्रोसाइद करने के लिए शिक्षा तथा जच्चा के लिए लोकेशन मेरेजमेंट सेंटर स्काफित किये जाएंगे परदेश के जिस स्वस्तानों में एक्सरे की सुविदा नहीं हुआ के निवास्चों की सुविदा के लिए प्राइवेट ट्रैक्टिशनर के माद्यम से या सुविदा परदान की जाएदी शेर इस वर कम में आपी सुना दो दोजार चब्विस के अंतक परदेश जिले में सुविदाओं से एक इंटेग्रिटिड पब्लिक हेल्ट लैब की स्ताफना की जाएगी पिछले बजट में घोशित, नहान, चमबा और हमिरपुर में नेक नर्सिंग कॉलेजों में निर्मान कारिया अरहम किया जाएगा इसके साथ ही डर्टर रिजिंदर परशाद मेडिकल कॉलेज टांडा में जनर्र नर्सिंग एंड मीडवाइब स्कूल को नर्सिंग कॉलेज में स्थान उंतरत किया जाएगा बद्धी ब्रोटी वाला नालागड परमानु पॉंटा और उन्ना अद्योगिक शेत्रों में कारेलत प्रबासी कामगारों की हेल्थ सक्रीनिंग के लिए एक गैस्ट वर्कर स्क्रीनिंग प्रोजेक्ट आरम किया जाएगा पिछली सबी सरकारों ने परदेश वासियुक के कलियान के लिए बहुत सी योजनाएं अरम की है ऐसी योजनाओं में से हिमकेर तता सारा दो जार उन्निस में शुरू की गई और इनका लाभ विजन सादन तक पहुंचा है किन्तु इन से संबंदित एंपिरिकल डेटा के अनलिसिस के अधार के बाद इनके कारेमन में कुछ स्ट्रक्चल तता अपरेशनल समस्या हैं उजाकर हुई है इन में से प्रमुक्स मस्या है कि कन्वरजन्स और टेक्नोलोजी की अप्लिकेशन के अबाब में कुछ योजना में डुप्लिकेशन हो रही है मैं राष्टे स्टर के डोमेन एक्सपर्ट की सहता से इन कम्यों को दूर करके कुछ अबश्चक सुधार करने की गोशना करता हूँ ताकि जुर्ट बन लगों को उची समय पर इन युजनाओं का लाब मिल सके तब तक इन दोनों युजनाओं का करेमन यतावत होता रहेगा स्वश्चते शेत्र में कुल 3,415 क्रोड पे पस्तावी थे अधक्ष मौदे भारत के प्रतम परदान मंत्री पंड़े जवाला नहरू का मानना था कि आज के बच्चे कल का भारत बनाएंगे जिस तरह से हम उनका पालन पोशन करेंगे वही देश का विश्या तै करेगा या कथन आज के समय मैं और भी महत्तपुर्ण हो गया है क्योंकि आज पूरी दुनिया में तकनीक के कान जो परिवत्तन आ रहे हैं उनकी गती और उनका प्रवाव जीवन के हर शेत्तर पर पड़ रहा है तेजी से बदरती इस नई दुनिया में एक अनिश्यत मिविश्या के लिए बच्चों को त्यार करने में शिक्षा विवस्ता का अंत्यंत मत्तपुल योगदान रहेगा यह वश्यक है कि हमारी शिक्षा विवस्ता सवावेशी समानता पूरण फ्यूचर ओरेंटिड नई तकनीक के प्रती सजग और भारतिया जीवन मुल्यों के प्रती स्वेदंग शीलो हमें प्रात्मिक स्तर्पस से लेकर विश्यवद्याला स्तर्पत के सवेधैनिक मुल्यों के आतम साथ करने के लिए एक अनुकूल वातावन का निर्मान करना होगा बारत के सविधान में हम बारत के लोगों ने अपने लिए एक समपूरन प्रभुत समपन समाजबादी पत्मिरपेक्ष लोगतांतरमिक गंडराज्य का अदेश्या तै किया है हमारी शिक्षा विवस्ता का अदेश्या इस पावन भावना के अनुप विविन्ता में एकता एवं भहुरंगी भारत के निर्मान के लिए बच्चों को त्यार करना है मेरी सरकार चाहती है कि हमाचल प्रदेश के बच्चे सविदान की मूल भावना के अनुप एक स्वस्त जीवन दिष्टी विक्सित करें तता मूर्भू शाक्षर्ता तता संख्याग्यान से लेकर कृतिम आर्टिविशल इंटरीजेंस के प्रयोग तक हर खोशों में सर्वशेष्ट बने इस लक्षा की प्राप्ति के लिए हमने शिक्षा के छेत्र में ब्यापक सुधार अरंब किये है प्रात्मिक आरंबिक तता उस शिक्षा संस्तानों में उपलब संसाधनों का सांजा प्रयोग आज की अविश्टा है इस दिरिष्टी से परदेश में कलस्टर परणाली अरंब की गई है इसके साकारत्मक परिनाम आ रहे हैं तता इसे और अधिक सद्रिट किया जाएगा है अधिक से घर बैठे जुड़े जुड़ सके तता आने वाले समय में दुनिया में कहीं भी अपनी शम्ता के धार पर रोजगार एवं स्वरोजगार प्राप्त कर सके इसलिए हमने पहली कख्षा से ही अंग्रेजी माद्यम का विकल्प दिया है दुनिया स्पस्ट रूप से दर्शाते हैं कि भाषा सीखने का सबसे अच्छा समय बारा वर्ष की आयू तक होता है अता पहली कख्षा से ही अंग्रेजी माद्यम का विकल्प समय की मांगए इसे इंडिया से पर देश के सभी बच्चों को और विशेश रूप से गौंग क बच्चों को लाभ होगा रास्ट्या शिक्षा नेति के अमरूप पर देश में स्कूल इस्तर पर प्र प्र सिक्षा प्रहुर शिक्षा प्रनाली लागू की जाए डिये जिस से जिसमें तीन सार का प्री स्कूल बाल बाटिका पाठे क्रम भी शामिल होगा परदेश में अभी छे हाजार से अधिक प्रात्मिक पाठचालों में प्री स्कूल चलाए जा रहे हैं इस विवस्ता को सद्रिड करने के लिए अकामी वित्या वर्ष में छे हजार नर्सरी टीचर निप्त किये जाएंगे पात्तर अंगनवारी कार्यकरताओं को भी नर्सरी धावक बनने का अफसर दिया जाएगा और इसके लिए उन्हें ब्रिज गोर्ष भी करवाया जाएगा इस विवस्ता को सचारू रूप से लागू करने के लिए पहली कक्षा में परवेश के लिए राष्ट्या शिक्त्या निती के नुसर कम से कम छे वर्ष की आयू तै की गई है और प्री प्रेवरी की तीन कक्षा में परवेश के लिए करमशा तीन, चार और पांच बर्ष की नियूंतम आयू सीमा तै की गई है पुरे प्रदेश में शिक्षा संस्तानों को चारनवत तेके से पूरों निर्धारित माफडंडो के नुसर इस्टिशूशन ऑफ एक्सिलेंस के रूम में विच्सित किया जाएगा बर्ष दोजार चोबिस पच्चिस में आर्सो पचास शिक्षा संस्तानों को आई ओर यी बनाए जाने का लक्षा रख्था गया है जिन में से पांसो प्रेमरी स्कूल, सो हाई स्कूल, दोसो सीने स्केंडि स्कूलों पचास डिगरी कॉली शामिल रहे इन संस्तानों में अध्यापकों के सभी स्कूलों को बरने के साथ स्मार्ट कासरूम ततानिया सुविधाएं उबलद करवाई जाएगी निरधारित माप डंडों के अधाल पर इन संस्तानों का पिरियोडिक मिल्यांकन किया जाएगा परदेश के स्कूलों और कॉलेज के प्रिंसिपल अबलिक हेड़मास्ट शिक्षा के शेत्र में अवश्यक नेतरतब परदान कर सके इसके लिए स्कूल अबलिक कॉलेज लीडर्शिफ परशिक्षण शुरू किया जाएगा स्कूल और समाज के बेतर त्याल मेर के लिए तता समुदायक भागेदारी बढ़ाने के लिए अपना बदैलिया, मेरा बदैलिया, मेरा समान योजना अरम करने का निन्ना लिया गया है इसमें जहां एक और मुख्यमंत्री से लेकर खंड स्तरिया, अधिकारी तक सभी बदैयक तता तक सभी एक-एक शिक्षा स्रस्तान को गोद लेंगे वहीं दूसरीयों समधाय को स्कूलों से जोड़ा जाएगा इसमें पात्तर एवर इच्छुक व्यक्तियों दोरा निशुक शिक्षा परदान किये जाने की विवस्ता भी की जाएगी यानि कि कोई भी बदैयक है वो एक स्कूल को गोल ले सकता है और अधिकारी भी परतेक उबमंदल में उबमंदल अधिकारियों को सभी प्रैमरी स्कूलों का महीने में एक दिन बारी बारी से निवायर रूप से रिव्यू मीटिंग का अयोजन करना होगा इस बैटक में उस स्कूल में ना केवल बदैर थी बलकि ध्यापकों की परफॉर्मेंस का भी रिव्यू किया जाएगा अभी भापकों के साथ भी इस बैटक में संबाद किया जाएगा इसी बैटक में स्कूल के रख रखाब के बारे में भी उचिर निन्या लिया जाएगा। इसके लिए अवश्चक दिशा नर्देश जारी कर दिये गए हैं। परदेश के सभी शिक्षा संस्तानों की वार्शिक रैंकिंग और उनके लिए परफॉर्मेस बेस्ट ग्रांड की शुरुआत की जाएगे। इस सारी विवस्ता को ओनलाइन पोर्टल के माद्यम से विक्षित किया जाएगा। तता इसे आम जनता तता अभी भाबकों से भी साजा किया जाएगा। इसके लिए एक वेबसेट बनाई जाएगी। शिक्षा शित्र में व्यापक सुधार करते हुए गुनात्मक शिक्षा पर विशेश ध्यान किंदित किया जा रहा है। अभी तक लिए के निल्डों में वर्ष में कुल अध्यापंद बस बढ़ाना, खेल एमन सांस्कृतिक गतिवीदों का निश्चित समय तैय करना, शिष्कों के गैर शिक्षन कारियों में निरंतर कभी करना, मिड़े मील में रिकॉर्ड की अपचारिक कारताओं को पुरा करना शामिल है। कि आम तोर पर हर स्कूल का एक अध्यापक लगबक निवित रूप से डाक लेकर स्कूल से अनुपस्तिक रहता था, इस मिवस्ता पर भी पूरन त्यार रोक लगा दी गई है। कि अचना और नियावमवली का पूरन प्रिक्शन करके अवश्चक बद्राप और विवस्ता परिवर्तन किया जाएगा। कर अचना अनुपस्ता इस मिल्स राप्ने पीछता है। कर ऑने रापिखन इस मिल्स प्रिक्षण थपरी के रांग्टा कि ओूरने पूरने ओूरने मनमा ऊ्री के वाणटूरू कि अजगने टांचूर रणिको प्रियूट्नлять है। कि आए addresses once दाए है। अभी तो अपनी मंजिल पाना बाकी है अभी तो इरादों का इंत्यान बाकी है अभी तो तोली है मुठी भर जमीर जमीर अभी तोलना आस्मान बाकी है अभी तो अभी तो चोदा आपकी नीट हराव हो गई है पढ़ने पढ़ाने जिस संस्कृती के विकास के लिए यह जो बजट है यह आतम निर्वर्ब, हमाचल और युवा जो पीड़ी है उनके भीष्य की शिक्षा पर नाली में महत्तपन बद्राव है इसको आप अराम सिर्फ समझीया पढ़िया और आप भी महसूस करेंगे यह महत्तपन बद्राव आज के 40 सान की विवस्ता परिवर्ट में जो लिए है पढ़ने पढ़ाने की संस्कृति के विकास के लिए परदेश में बर्ष 2024 में पढ़ो माचल के नाम से एक व्यापत जन अभियान अरंग किया जाएगा इन अभियानों में विद्यलाओं के सासा ग्रामिन एवन शेहरी जन सुमगदाय को भी जोड़ा जाएगा इस अभियान के तैट परदेश के 500 शिक्षा संस्तानों में समान्या पाठकों और विशेश रूप से युवाओं के लिए रेडी इंगरूम बनाए जाएगे तथा इनी सिक्षा संस्तानों के पुस्तकाल्या के चलाने में आम जन की भागी दारी को सुनुश्चित किया जाएगा मैं परतेग जिला वे उबमंडल मुख्याल्या और पंचैस्तर पर एक आधुनिक्तम सुविदा सहित पुस्तकाल्या तथा वाचनाल्या बनाने की गोश्चना करता हूँ पंचैस्तर पर या कार्या चरणबत तरीके से पूरा किया जाएगा प्रत्रम चरणबे पंचैसतर पर 493 पुस्तकाल्या का निर्मान करके इनमें पुस्तके तथा अन्या सुविदाय पर दान की जाएगी जिस पर 88 क्रोड पे ब्याए के जाएगे शिक्षा स्तर में सुधार लाने में परशिक्षी तद्यापकों का मुक्चा युगदाने अता द्यापकों के प्रिक्षिक्षन को और अधिक रिजाट औरेंटिड बनाने के लिए जिस्टिक इस्टिचूट ऑफ एजुकेशन ट्रेनिंग डाइट तथा स्टेट चूट ऑफ एजुकेशनल मेनेजमेंट एंड ट्रेनिंग का पुना गठन करके इसे क्रियाशिल किया जाएगा जिन स्टानों पर चात्रों और चात्रों के लिए अलगलग स्कूल अत्वा महावधियाला चल रहे हैं स्टानिया निवासियों की मांग पर अविश्कता अनु विकास होगा तता प्यक्तितब उबरेगा इसके साथ ही जिन शेत्रों में तीन से पांच किलोमेटर के दारे में कोई प्रात्मिक शिक्षा विद्यालया ना हो वहाँ के बच्चों को नदी के स्कूल तक लाने और बापिस घर छोड़ने की विवस्ता सरकार द्वारा की जा अधेक्ष मोदे एक अर्मान के अनुसार जल रहीत रोगों से प्रतिवश भारत को 49 अरब 70 क्रोड़ रुपे का नुक्सान उठाना पड़ता है भारत के दो त्याई जिले पानी की कमी से जुज रहे हैं बच्चों को पीने के लिए साप पानी मिले इसके लिए परदेश में अपी अवियान चलाया जाएगा तता सरकारी स्कूलों के 8,50,000 से अधिक बच्चों के लिए मैं एक सुरक्षित एवन स्वच पानी की बोतल उ भुशना करता हूं। किया जाएगा सभी विद्यालों में खेलों तता भ्याम के लिए प्रति दिन कम से कम एक फिरेड अनुवाया किया जाएगा और शिक्ता अनुसार फिजिकल एजुकेशन टीचर की नुक्ति को परात्मिक्ता दी जाएगी। पांसो बच्चों से अधिक वाले स्कूलों में स्वैस सहता समो को मिड़े मीर के अमतरगत भोजर बनाने और प्रोसने में भागी दारी के लिए प्रोसाहित किया जाएगा। नैशनल असेस्मेंट एंड एक्रिडेशन कौंसिल नैक उस शिक्षा में परदेश की स्थिति को जांचने एवं इस से किये जारे प्रयासों को आंकने का एक अच्छा माध्यम है। 2024 में नैक एक्रिडेशन के लिए परदेश के सभी पात्तर कौलेजों दोरा अपनी दावेदारी प्रस्तुत की जाएगी। 470.000 रपे का नुदान का प्रस्ताव भी बारत सरकार के विचारा दिन है। मुझे आशा है कि बारत सरकार इन प्रस्तावों को शिगर स्वक्रिती परदान करेगी। पिछली सरकार ने परदेश में तीन स्तानों पर अटल अदाश विद्याल्या बनाने अरम किये थे। मेरी सरकार इने पूरा करने के लिए ना केवल अवर्शक घंदाशी अप्लब करवाएगी बलकि इने क्रियाशील भी करेगी। राजीव गांदी मोडर डे बोर्डिंग स्कूल तथा एक अटल अदाश विद्यालयों के लिए करमचारियों का एक विशेज कैडर बनाया जाएगा। तथा इन्हें अंतरास्ट्य मानकों पर उतकृष्ट सिक्षा संस्तानों के रूम में विक्षित किया जाएगा। मैं प्रतम चरण में परदेश में दस राजीव गांदी डे बोर्डिंग स्कूल करमचा लाडू, नगरोटा बगवा, कांगणा, अमलैड, भोरंज, संगनाई, फतेपूर, पांच और कानिर्मान अराम करने की गोशना करता हूँ। पांच और के नाम नहीं लिखे हैं। और इंजिनिरिंग, आर्टिविशल इंटेलिजन्स और डेटा साइंस में बीटेक और डिप्लोमा कोर्स शुरू किया जाएगा। राजकिय बहुत तक्निकी सुंदर नगर में Computer Science and Engineering, Artificial Intelligence and Machine Learning में डिप्लोमा कोर्स शुरू किया जाएगा। राजकिय जुन्दोर में अरंबिक सत्तर दोजार चोबीर से कक्षाय अरंब कर दी जाएगी। इसमें नीजी शेत्र के और और Employers को जोड़ा जाएगा। तदा इसके माध्यम से 2024-25 में 180C Campus Interview यूजित किये जाएगे। असंगेटी 26 के कामगारों को हितों को ध्यान में रखते वे 2024 के आन्त तक इस शेत्र के 20,87,000 कामगारों को पंजी गृत करने का लक्षा रखा गया है। इसके अत्रिक समयों रोजगार विवा की रोजगार पंजी करन पोर्टर को Common Service Center के साथ भी लिंक किया जाएगा ताकि परदेश के युवा इन किंद्रों के माध्यम से पंजी करन करवा सके। यानि कि एप्लाइमेंट एक्षेंज के लावा लोग मिश्टर किंदर है, वहां भी एप्लाइमेंट कोई व्यक्ति अपना नाम रिजिस्टर करवा सकेगा। तक्निकी शिक्षा शित्र में खुल 330 क्रोड रुपे पस्तावीत है, अधक्ष मोदे बरतमान में प्रिद्दावस्ता, बिद्वा, एकलनारी, दिव्यांग, कुष्ट रोगी तथा ट्रांसजेंडर पेंशन के 7,884 जार लावारतियों के लिए लगवग 1,260 क्रोड 2024 में 40,000 ने पातर लावारतियों को इस योजना में समलित किया जाएगा, जिस पर लगवग 70 क्रोड रुपे अत्रिक व्याय किये जाएंगे, अधक्ष मोदे, पर्देश में अभी तक दिव्यांग जनों की उस शिक्षा के लिए कोई भी शिक्षा सर्स्तान उपलब नहीं मैं पर्देश में दिव्यांग जनों की उस शिक्षा के लिए कंडा घाट में एक सेंटर ओफ एक्सलेंट फॉर एक्जुकेशन फॉर ओफ दिव्यांग जनों की स्तावना करने की घुशना करता हूँ इस केंडर में जिरो से 27 बरश की आयू के दिव्यांग बच्चों के लिए अवासिये सुविधाएं, खेल मैदान तता सभी अन्य सुविधाएं परदान की जाएगी जिन पातर दिव्यांग बच्चों के लिए रहने की सुविधा अपलब नहीं होगी, उन्हें रहने के लिए कराय के लिए आर्थिक सहता दी जाएगी परदेश के युवाओं को रास्टर निर्मान की और ले जाने के उदेश्य से राज्यस्तर पर सभी सुविधाओं से कंडा गाट में एक अदश नशा निवारन के इंदर की स्ताफना की जाएगी इस के अंदर में पुस्तकालिया, जिम, इंडोर तता आउडोर खेलो त्यादी की सुविधा देने के साथ यहाँ भी सुनिशित किया जाएगा कि यहाँ के इंदर सड़क से जुड़ा हो तता कोई समुदाएक सुष्टे के अंदर आथवा, सिवल हॉस्पिटल इस के अंद पक अभियान चिवाया जाएगा, उम अंडल स्तर से लेकर राज्या स्तर तक के अधिकारियों की भागेदाई से एक अफेक्टिव मॉनिटरिंग एंड रिपोर्टिंग सिस्टम की स्ताफना की जाएगी, अभी नशा निवारन के अंदर तो बहुत है, लेकिन हो मकानों में बंद कमरों में चल रहे है, तो किसी की नशे की अगर कर लट को छुटाना है, तो उसके लिए थोड़ा ओपन स्पेस वीचे खेलने की सुविदा भी हो, तो पहला हमाचल परदेश का नशा निर्मान के अंदर है, अदमी सुविदाओं से लेस, इसको हम यहां हमाचल परद परदेश के सभी वर्गों को समय पर उची सुविदा परचाने के लिए हमारी सरकार सदा सी प्रेतिंशिल रही है, मैं एक नहीं है उजना, मुख्या मंति सुख अरोग्या युजना अरम करने की गोजना करता हूँ, इसके अंतरगत, परदेश में सतर वर्ज से आधीक परदेश के लिए हमारी से प्रेतिंशिल रही है, मुख्या मंति सुख शुख शुख युजना अरम करने की भी गोजना करता हूँ, इसके अंतरगत, परदेश में सभी विद्वाओं, इसी सभी विद्वाओं के 27 सल तक या आयूँ वाले बच्चे, इसके अंतरगत, परदेश में सभी विद्वाओं के 27 साल तक की आयूँ वाले बच्चे, जिनकी सभी विद्वाओं से बार्शी काई, एक लाख पे से कम हो, कि शिक्षा पर होने वाले सभी बाला प्याय परदेश सरकार बहान करेगी, इन बच्चों को Medical College, Engineering College, NIT, IIM, IIT, Nursing, Graduation, Post Graduation, पाठ्या क्रमों में परवेश मिलने पर या सुविदा परदान की जाएगी, इसके अत्रिक्त, बिद्वा, निराशित, तलाग शुदा और अक्षम, माता पिता के सभी पात्र बच्चों के आड़ी घाते में, ठारा वर्ष की आयू तक एक हजार प्या प्रतिमा दिया जाएगा, इसके साथ ही सभी पात्र महनाओं के स्वस्त्य अभीमा का वाशिक प्रियों भी राज्या सरकार द्वारा बहन किया जाएगा, इस पर लगबग 41 क्रोड प्यात्रिक ब्याय के जाएगे, यानि कि जिन विद्वाओं की 20 सुरोतों से एक लाख स्प्रे से कम है, उनके सभी ब दुनिया में कुछी लोग बदलाव लाते हैं, दुनिया में कुछी लोग बदलाव लाते हैं, बाकी सब तो जिन्दगी गुजार कर चले जाते हैं सुमाजिक सुनक्षा हित्तु चलाई जारी बवीन योजनों को लावर्तियों तक समय तक पहुंचने के लिए हमारी सरकार्ती तसम कल्प है, मैं यहां भी गोशना करता हूं कि जिला विकास समीति की बैड़क समय पर नहाने जिला विकास समीति की बैड़क समय पर ना होने, अब तो आ गये काफी, जिला विकास समीति की बैड़क समय पर ना होने, ना होन पाने की स्कीति में, संबंदित जिलाओं के उपयुक्त को इन योजनाओं के अंतरगत बविन लाव अर्थियों को दे जाने वाले लावों को स्वक्रित करने की शक्तियां दी जाएगी, ऐसी परस्तिति में दीगी स्वक्रितियों पर जिला कल्याण समीति की होने वाली अगामी बैटग में अनिवार्या रूप से अनुमोधन प्राप्त करना होगा, अनुसुची जाती, जन जाती तथा अन्या पिछड़े भर्गों से संबंदित लावार्थियों के लिए चलाए जारे, पोस्ट ग्रेजुट डिप्लोमा इन कंप्यूटर अप्लिकेशन कोर्सिस में बजार मांके अनुरूप, जी एस्टी, टैली आर्टी, टैली आर्टी विशल इंटेलिजन, डैटा मनेज्मेंट, मशीन लर्निंग, साइबर स्क्यूर्टी, ओटो क्यार इत्यारी ने कुर्सिस को सम्निच किया जाएगा, ताकि इस कारेकरम के अंतरगर पर्शिक्षित लावर्थियों को उचीत रोजगार प्राप थो सके, समाजिक स्रुक्षा, महिला, पाल, एवं अन्या पिछले वर्गों के कल्यान के लिए, कुल 2457 क्रोड रपे परस्तावित है, अदक्ष मोदे, अत्यादिक बर्शा से आई आपदा के चलते हमारी सरकार ने द्वारा आपदा परभावित परिवारों के लिए, तुरूंत परभाव से राशन, LPG, गैस कुनेक्षन, तदा स्लिंडर बिना किसी दामके उपलब्द करवाएगे, हमारी सरकार द्वारा की यह चोटी सी सहता पिडित परिवारों के लिए संकर के समय एक बड़ा सारा बनी, राशन डिपों के माध्यम से, Food Safety and Standard Authority ऑफ इंडिया के मान डंडों के नसाथ, बिटामिन A और D से, 40 वाइट सरस्तों का तेल और रिफाइन तेल दिया जा रहा है, अ बोगतां को या तेल खुले बजार से उचे दामों पर खिरना पड़ता है, मैं गोशना करता हूं कि 1 अपरेल 2024 से सवी बोगता अपने अवश्कता के नुसार राशन डिपों से या तेल प्राप्त कर सकेंगे, इससे राज्यक की महलाओं को लगवग 100 क्रोड रुपे का ला नेशन वन राशन कार्ड के अंतरकत नैशनल पोर्टविल्टी को और सद्रिड किया जाएगा, इससे नैशनल फूर्स क्योटी एक्ट के प्राफदानों के नुसार राशन वित्रन को पारदाश्य बनाने में सहता मिलेंगे, इसी के अंतरकत बैपदारित के वाइसी का प्र निशित की जाएगी, खाद्या उपदान के लिए फुल दो सो क्रोड रुपे से अधिक व्याय किये जाएगे, अध्यक्ष मोदे, पिछले वस्ट परते एक ब्लॉग में निर्मित किये जारे प्लास्टिक बेस मिनेजमेंट यूनिट्स को दो जार चोबिस पच्चिस में उपरेशनलाइज कर दिया जाएगा, इसके उपरेशन्स में बैकवर्ड और फॉर्बर लिंके सुनीचित की जाएगी, ताकि इनका लाब और अन्या शेत्रों ततसमधाय को भी मिल सके, सभी जिलों में एक मोडल पंचायत के लक्षिया को पूरा करने के बाद, इस मोडल को कन्वर्जन्स के माद्यम से अन्या पंचायतों में चन्वक्त धंग से रेप्लिकेट किया जाएगा, प्रदेश के ग्रामिन शेत्रों को स्वच बनाने के देशा से दो जार चोविस पच्चिस में पांच हजार अत्रिक गों को O.D.F. प्लस ओपन डिफेक्शन फ्री प्लस डिक्लेर करने का लक्षय रखा गया है, इसके अत्रिक्त भूमी उप्रुपता के अधार पर कम से कम चार साइट पर फेकल स्लज मेंजमें प्लांट स्तावित किये जाएंगे, दो जार चोविस पच्चिस में गरामनी शेत्रों में एक जार स्माय स्वेता स्मू बनाने का ल अक्षय रखा गया है, स्वेता स्मू पर लगवा सो क्रोट रप्या ब्याय किने जाएंगे, सभी पंचायतों के अकौंट्स एग्राम स्वाराज सोट वेस्ट एप्लिकेशन से जोड़ दिये जाएंगे, इसके माद्यान से सभी पंचायतों इसके बादिया ससभी में पंचाइतों के संसादन तता ब्यायकी मोनिटरिंग के लिए इस पनाली को और सद्रिट किया जाएगा दोजार चोविस पच्चिस में पंचाइती राज संस्तानों के लिए 352 क्रोड पे पंदरे में वित्यों की स्पार्शों के अमरूब तता चारसो अर्टाली क्रोड पे छड़े राज्य वित्यों की स्पार्शों के अधार पर व्याय किया जाएंगे पूरव की यूपिय सरकार दोरा रहम किया गया मात्मा गांधी ग्रामिन रोजगार ग्रंटी एक्ट मन्रेगा ग्रामिन रोजगारों के लिए एक बरदान साविक हुआ है मन्रेगा कामकार इसके माद्यम से गरामिंट शेत्रों में रोजगार प्राप्त करने के साथ पबलिक एसेट्स बनाने का कारया भी कर रहे है मैं मन्रेगा कामकारों की ध्याड़ी जो गौह में मन्रेगा के ध्याड़ी है पिछली बार 16 बढाई थी मैं मंडरेगा कामगारों की ध्याड़ी बरतमान में 240 रुपे से बढ़ा कर तिन सो रुपे करने की घुजना करते हूँ पूरे 60 रुपे पढ़ाएं इस परकार सरकार मंडरेगा कामगारों को 60 रुपे प्रति दिन अपने संदानों देगी अब शेर सुने इस पर रुपना हो अगर तो सो भाने जाना हो तो रस्ते बड़े है अगर रुपना है तो योजना लागू करनी ना हो तो भाने बहुत है हमने 300 रुपे आप हमाचल परदेश में यहां एक इत्यासिक ब्रिदी है जो कि आज से पहले नहीं की गई है इस ब्रिदी से गरामी नर्थ बिवस्ता को अब ही समझाता हूँ हमाचल परदेश में यहां एक इत्यासिक ब्रिदी है जो कि आज से पहले नहीं की गई इस ब्रिदी से गरामी नर्थ बिवस्ता को आतम निर्वर्ता की ओर ले जाने में गती मिली गई इसी के साथ जो मनरेगा में काम करने वाली महिलाएं होती है इसी के साथ ऐसी विदवा एकल बेसारा दिव्यांग महिला मनरेगा कामगार जिनकी बारशिक आए डाई लाग रपे से कम हो तता बर्ष में सो दिन की मजदूरी पूरी कर चुकी हो को मकान बनाने के लिए तीन लाग रपे तक की सहता दी जाएगे वह शर्त है या सहता किसी और कारे करम के अंतरकर प्राप्त नहों यानि कि साथ रपे भी बढ़ाए जो होगी डाई लाज से कम विदवा या उसको तीन लाज रपे सहता दी जाएगे मैं पंचाती रासरस्ताओं के प्रतिनियों का मान बढ़ाने की सहर निमन गोशनाएं करता हूं अद्यक्ष जिला परिशद को चार अजार बढ़ोत्री के साथ चौबिस रजार पर प्रतिमा मानने मिलेगा उपाद्यक्ष जिला परिशद को तीन हजार बढ़ोत्री के साथ अठारा हजार पर प्रतिमा मानने मिलेगा सदस्या जिरा परिशद को 1300 रुपे प्रतिमान दे मिलेगा अध्याक्ष 95 समीती को 1400 रुपे प्रतिमान दे मिलेगा स्दस्य पंचायद स्मिती को बारा सो रपेया ब्रोतरी के साथ बतर सो रपेया प्रतिमा मानदे मिलेगा उप परदान ग्राम पंचायद को बारा सो रपेया ब्रोतरी के साथ बतर सो रपेया प्रतिमा मानदे मिलेगा सदस्या ग्राम पंचायत को 500 रुपे ब्रोत्री के साथ 750 रुपे प्रती ग्राम पंचायत बैठक हितु मांदे मिलेगा ग्रामीन विकास इवन पंचायती राज के लिए कुल 2356 क्रोड रुपे पस्तावित है अध्यक्ष मौरे 2425 से घर बनाने के लिए नक्षों की सुत्रिती ओटो DCR के मादें से एक सिंगल पोर्टल पर प्रदान की जाएगी यदि घर का नक्षा इस पोर्टल पर अपलोड करने के बाद कोई भी कमी पा जाती है तो अवेदक उसे ओन लाइन दे कर ही अवश्चक दस्तावे जमा करवा पाएंगे इसी पोर्टल के मादें से प्राइवेट प्रोफिशनल्स पांसो बर्ग मीटर तक के अवासिय नक्षे की अनुमती भी दे पाएंगे मैं स्तानिया मैं स्तानिया नगर्द काव के प्रतिनी दियों को प्रतिमा दिये जाने वाले मान दे को निविल परकार से बढ़ाने के सहर्श घुशना करता हूं पानी के लेता हूं ना बोकल पोर्ट सुख जाती है तो थोड़ा है मैंनों से तो काड़ के दे रहा हूं है मैंनों से ही काड़ के आ रही है महापोर नगर निगम को चार जार पे बड़ोति के साथ 24,000 पे प्रतिमा मान दे मिलेगा महापोर नगर निगम को 3,000 पे बड़ोति के साथ 18,000 पे प्रतिमा मान दे मिलेगा कॉंसलर नगर निगम को 14,000 पे बड़ोति के साथ 84,000 पे प्रतिमा मान दे मिलेगा अद्यक्ष नगर परिशद को 17,000 पे बड़ोति के साथ 10,200 पे प्रतिमा मान दे मिलेगा उपध्याक्ष नगर परिशद को 14 सो रपे ब्रोत्री के साथ 84 सो रपे प्रतिमा मान दे मिलेगा पार्शद नगर परिशद को 700 रपे ब्रोत्री के साथ 42 सो रपे प्रतिमा मान दे मिलेगा परदान नगर पंचायत को 14 सो रबे बरोती के साथ 84 सो रबे प्रतिमा मान दे मिलेगा उपरदान नगर पंचायत को 11 सो रबे बरोती के साथ 66 सो रबे प्रतिमा मान दे मिलेगा सदस्या नगर पंचायत को 700 रबे बरोती के साथ 42 सो रबे प्रतिमा मान दे मिलेगा गया एगुश Religion में हम डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी के सभी स्टीटूशन को मजबूत करना चाहते हैं हम इसको कमजोर नहीं करने इता कि आप तिया नए टो से दो काटकर दे रहा इस बन्य घुफ टूप से चलाने के लिएर तद उस पर निग्रामनी के लिए प्रियावन्ट सेल की स्थाफना की जाएगी शहरी निकायों के कार्या में सुधार तथा आमचंता की सुविदा के लिए शहरी निकायों की कार्या परनाली को डिजिटाइज किया जाएगा इसके लिए रज्यस्तर पर एक स्थेट प्रोजेक्ट मोनिटरिंग इनुट की स्थाफना की जाएगी जो कि एक्सपर्ट के माद्यम से शहरी निकायों की कार्या परनाली को ओनलाइन प्लानिंग, इंप्लिमेटेशन, मोनिटरिंग तथा रिपोर्टिंग में साइक सिद होगे इसी पहले के अंतरगाद शहरी निकायों में विभीन शुलक एवं टेक्स ओनलाइन कठे किये जा सकेंगे तथा विभीन सर्टिफिकेट एवं एवं एन उसी ओनलाइन जारी किया जा सकेंगे इसी के अंतरगाद शहरी निकायों के अकाउंट को डिजिटाइज किया जाएगा AGI, AGSAC की सहता से सभी शहरी निकायों में परिसंपरतियों की GIS मैपिंग की जाएगी तबक्ष मौदे, मैं बार्मिकी समाज के भाईयों तथा कामगारों के लिए आवास निर्मान में सहता के लिए नई योजना महरेशी बार्मिकी कामगार आवास योजना अरम करने की गोशना करता हूँ रमैंड के रच्षिता महारेशी बालमिकी जी थे मैं आज उनके नाम से महारेशी बालमिकी कामगार अवास चुजना अरहम करने की गोशना कर रहा हूँ अभी अभी राममंद्री भी हुना तो इसके अंतरगत बालमिकी समाज के ऐसे स्पाई करमचारी जिनकी वार्षी काई ढाई लाक रपे से कम हूँ तता उनके पास अपना घर नाओ को घर बनाने के लिए तीन लाक रपे की आर्थिक सैता दी जए मैं मुक्यमंत्री विद्वा एवं एकलनारी अवास चुजना के अंतरगत ऐसे सभी लावर्थियों जिनकी वार्षी काई ढाई लाक रपे से कम हो को ग्रियन निर्मान के लिए दी जारी डेड़ लाक रपे की राशी को बढ़ा कर तीन लाक रपे करने की दोशना कर दोशना जितने भी विद्वाएं हैं उनको घर बनाने के लिए जो डेड़ लाक रपे की राशी मुख्यमंत्री की द्वारा हमने शुरू की है उसमें उनको घर बनाने के लिए तीन लाक रपे की राशी दी जाएगी और उनकी आए की सिमा भी हमने तैक ही है कि ढाई लाक से कम होनी चाहिए सुनो असर है यह हमारी दस्तकों को जहां दिवार ती दर हो गया हमारी सरकार ने ने रास्ते बनाए हैं बतलते समय के मताबिक काम शुरू किया बादाओं को खतम कर दिया जहां दिवार नजर आती थी आपको महां दरवाजा बन गया अजय को आज़ा एक तानी आज़ाता है जाजाए जाजा बिक्रम जी यहां जो इसके दुराज़ा बना रहे हैं मेरे तो आप शुप चिंतर क्या है अच्छा सुनो नगर निगाम धरवशाला सोलनो शिम्ला नगर मेरे तो शुप चंतर सब्सक्रादा भीपन परवार जी है सत्ती जी है, रंदीर जी है, बिकरम जी है, सब है, बीजे भी तो पराणे उनिस्टी के साथी है नगर निगाम शिफ धरवशाला सोलनो शिम्ला नगर परशन नाला गाड़ और परमाणों में एकनोमिकली विकर सेक्शन्स से सम्मंदित ऐसे विक्तियों को मकानों वर्टित के जाएंगे जिनकी वार्शिक आए तिन लाथ रपे से कम हो, पातरता मान नंडों को पूरा करने वाले अनुसुची जाती, अनुसुची जन जाती ओवीजी वरग तता बिध्वाएं, निराशित, महिलाएं, दिवियांगों को प्रात्मिक्ता दी जाएगे अध्यक्ष मोदे परदेश के गरामिन शेत्रों में जल जीवन मीशन तता अंडीवी और एडीवी के माध्यम से विवीन परियोजनों के अंतरगत पेजल सुविधाय परदान की जा रही है दोजार चोबिस पच्चिस में किनौर चंबा और लौर बेस्पीती में उनतिस क्रोड की लागत से चार एंटी फ्रीज पेजल परियोजनों को पूरा करने का लक्षा रखा गया है न्यू डवल्मेंट बैंक के माद्यम से 24 तता इशन डवल्मेंट बैंक के माद्यम से 186 पेजल योजना के कारेमन के प्रिमिन चर्म पर है तता इन्हें तैस समय सिमय के भीतर ही पूरा कल लिया जाएगा इन देवनों के माद्यम से 20,663 परिवार पाशली कवर्ड स्कीम से लावन भीत होंगे तता 79,282 परिवार फंक्शनल हाउस होड़ टैप कुनेक्शन के से लावन भीत होंगे कोड कोड सुथा बोकल कोड सुथी है लाव शहरी शेत्रों में पेजल योजनाव पूर्ती में सुधार के देश्या से मैं 2024-25 के लिए निमन गोशनाय करता हूं चार शहरों क्रमशा जवाली, हमीरपूर, बैजनात, पपरोला तता नेर्चोग में 135 लीटर्स पर केपिटा पर डे की शमता वाली पेजल योजनाओं का काम पूरा कर लिया जाएगा इसी परकार अंब और भूंतर के लिए 33 क्रोड की लागत से पेजल योजनाओं के कार्यवेन को गती दी जाएगी और प्रयास रहेगा कि 2024-25 के अंग तक इसका कार्या पूरा कर लिया जाए 112 क्रोड की लागत से नहान, अर्की, निर्मंड, पालंपूर, जुगिंदर मेगर के लिए पेजल सुधार योजनाओं का कार्या शीगर अरम कर दिया जाएगा मेरे पिछले बज़ट में गोशित 24-7 पेजल योजनाओं के कार्यवेन की दिशा में रामपूर में बार नमबर 6 और 7 नाला गड़ चंबा में में पेजल योजनाओं का कार्या अरम कर दिया गया है तता अन्या नो शारव में इन कार्यों को शिगर अरम करने के प्रयास किये जा रहे है हमाचर परदेश में पेजर की गुनवत्ता सुधारने की दिशा में मेरे दवारा कीगी घुशनों को पूरा किया गया है तता स्तानिय महिलाओं की भागेदारी से विलेज बाटर एंड सैनिटेशन कुमिटीज का गठन करने के बाद महिलाओं को परशिक्षित किया जा चुका है अब तक 69 टेस्टिक लाइब स्तापित की जा सुकी है जिन में से 62 की एक्रिडेशन नैशनल एक्रिडेशन बोर्ड वर टेस्टिंग एंड कैलिवरेशन द्वारा की जा चुकी है 2024 में इस विवस्ता को और सद्रिड किया जाएगा ताकि परदेश की जनता को स्वच एवन किटानू रही पेजल उपलब्द हो सके पिछले बजट में गोशित S.O.P. के नुसार पेजल योजनों तथा S.T.P. में यूबी सिस्टम लगाने के लिए 37 साइट्स की पेचान की गई है जहां जल स्रोतों में या तो कंटेमिनेशन है या इसकी संभावना है इन साइट्स पर शुद पेजल उपलब्द करवाने के उदेशा से यूबी सिस्टम लगाने के लिए वश्यक कदम उठाए जाएंगे गगरेट, ढलोजी, च्वाडी, इर्वालसर, भोटा, संतोगर, बैजनात, पपरोला, नेच्रोक में सिवरेट परयोजनों पर चल रहे कारयां को गती दी जाएगी तदा उन्हें 2024-25 में पूरा करने के प्रयास किये जाएगे राजगर, बंजार, चुपाल, निर्बा, तदशापूर में सिवरेट परयोजनों के निर्मार्ण का कारया दोजार चल चल विस्वाड़ पच्चिस में पूरा किया जाएगा A.F.B. 12.817 क्रोड रपे की लागत से सिक्रित प्रेजनों के अंतरगत मनाली पालमपूर नहान करसोग तता बलासपूर के लिए सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांट वाटर वेज ट्रीटमेंट प्लांट और मनाली के लिए इस पेजल यूजना सुकूरित की गई है इन में से मनाली सिवरेज नेटवर का कार्या प्रग्रिती पर है तता शेश कार्या को शिगर यह रमब कर दिया जाएगा शेश बहुत आगे है पर सुनाएं को उसा आप सुन देगा हम आपको परशानी तो करने आए इस तिन सो असी क्रूड रुपे की लागे से चोधा सर्वेस माइनर इरिगेशन स्कीम का कार्या विविन चर्मनों में है इन में फिट नहीं बैट हो ना जब फिट बैटे का तब हो जाएगा इन योजनों के मादियों से लगवग 9,700 एक्टेर का CCA उपलवत करवाए जाएगा परधान मंत्री किशी संचाई योजना के अंतरगा सुकृत इन योजनों को बारसर कार द्वारा जारी धनराशी के अधार पर गती दी जाएगी परधान मंत्री किशी संचाई योजना के अंतरगा सुकृत चार योजनों में से लाबरंग, गार्डन, कुलॉनी तद अदपू के लिए सुकृत योजना को पूरा करने के लिए लगवग 33 लाग की राशी ट्राइवर डॉल्मर्ट प्रोग्राम से उपलवत करवा दी गई है चस 644 क्रोड पे की लागत से फिना सिंग भाव देश्या मद्यन सिचाई योजना को सची डिपार्टमेंट ऑफ वाटर रिसोर्सी रिवर ड्वालमेट अनकंगारी जूविनेशन की दक्षता में हुई स्क्रीनिंग कमेटे की बैटन में परधान मंत्री क्रीशे सिंचाई योजना अक्सलेटेड इंटेगरेट इरिगेशन बैनिफिट प्रोग्राम के अंतरकर फंडिंग के लिए अनुशाशित किया गया है इसके दिर्मान से 4,025 सेक्टरियों का CCA उपलब्द होगा तता इसके साथ ही 8.88 मेगवाट जल विदूत उतपाद नहोगा इस प्रियोजना के कारेवन को गती दी जाएगी जल शक्ती के लिए कुल 3,360 क्रोड पे परस्तावित है अदक्ष मोदे मांसुन आपदा के चलते पर देश में सड़कों ततरपूलों के उब्यापक नुक्सान पहुंचा हमारी सरकार दोरा बिना समय गवाए रात और पुनर मेमान कारेव शुरू किया गया तदा बहुत ही कम समय में सभी मुख्या सड़के ट्राफिक के लिए खोल दी गई छोटी सी अबदी में ठाला बैली व्रीच एवं 27 रोबे जुलों की सहता से शती के सड़कों को भाल किया गया मैं इस सदन के माद्यम से ऐसे सभी चुनेवे प्रजन प्रतिन निदियों तता सरकारी अधिकारियों एवं करमचारियों का जिन्नोंने दिनराथ प्रदेश की जनता के साथ खड़े होकर भाली का काम किया दिल से धन्यावाद करता हूँ रेलवे तता जल परिमान के अवाम में प्रदेश को एक मजबूस सड़क नटबक की अवश्कता है पिछले लगवक 53 वर्ष के कारेकाल में परदेश में बहुत सी नई सड़के बनी तता हमके माद्यम से बहुत से गौन जुडे बातमान में 40,703 किलो मेटर मोटर योग्या सड़के 34,55 किलो मेटर पकी सड़के तता 2,478 फुल है कुल 3,615 ग्राम पंचायतों में से 3,570 ग्राम पंचायतों को मोटर योग्या आत्वा जीप योग्या सड़कों से जोड़ा जाच चुका है 6,5 पंचायतों में से 10 और पंचायतों को 2,024,25 में मोटर योग्या सड़क से जोड़ दिया जाएगा हमारी सरकार दुवारा प्रदानमंत्री ग्रामिक सरक योजना थी के अंतरगत 2683 किलोमेटर लंबी 254 सरकों के लिए 2643 क्रोड रपे की सुकृति प्राथ की गई है इस योजना के अंतरगत 2425 में नेमलित कारे पूर्ण किया जाएंगे 500 किलोमेटर लंबी सरकों की अपग्रेडिशन होगी 325 किलोमेटर ने सरकों का निर्मान 8 किलों का निर्मान 15 बस्तियों को सरकों से जोड़ा जाएगा इसी परकार परदान मंतरी ग्राम सड़क योजना के अंतरगर 825 किलोमेटर लंबी सड़के में 8 पूरों का निर्मान किया जाएगा इसके अत्रिक परदानमंत्री ग्रामिट सड़क यूजना वन एवन टू के अंतरगत एक सो पचास किलोमेटर लंबी सड़कों में क्रोस ड्रेनेश की सुविदा परदान की जगी है। करने के लिए एक परस्ताफ के अंदर सरकार को बेजा जाएगा। इन में से राष्ट्य उच्राज मारिक पर प्रमुक कारिया निमलिक्त है। क्रोड की लागत से विमिन रास्टे उच मार्गों पर पुलों का निर्मान लगबाद दो जाल क्रोड पे की लागत से विमिन का रिया। अगामी वर्ष के दोरान नवाड के माध्यम से राइडियाफ के अंतरगत दो सो पांस किलोमेटर लंबी ने सडके तिन सो पांस किलोमेटर सडकों पर क्रोस डेमेज चार्स तो पच्चिस किलोमेटर लंबी सडकों की टारिंग तता पच्चिस पुलों का निर्मान किया जा जिया मानिकरन सड़क पर वर्षा से हुए नुक्सान का मुहमत कारिया शाहपूर सुनता च्वाडी मारका उन्यान व्यास नदी पर टेरेस तता स्थाना को जुडने वाले पूल का निर्माण गागचल मेरे बड़सर सड़क का उन्यान प्डोगा त्यूंडी में स्वान नद को कम करने की दिरिष्टी से दोजाच चोबिस पच्चिस में 230 किलो मेटर लंबी सड़कों पर प्लास्टिक बेस्ट का इस्तिमाल किया जाएगा इसके अधिक उंचाई वाली सड़कों पर कैल्शियम कोलोराइड और ब्राइन स्लूशन का प्रियोंग किया जाएगा ताकि स जर्दियों में इन सड़कों पर बरभ ना जम सके और संभावित दुरबड़ना को टारा जान ना जा सके यह आगे आपके लेख से दर्द दर्द हो तो दवा भी मुमकिन है दर्द हो तो दवा भी मुमकिन है बैंड की क्या दवा करे कोई अब बैंड में घ्ले में रोगा है आपको हर चीज का ब्याय मुरता है अधाक्ष मोदे परेवान सरक्षन अब यह एक और ढूंड़ोगा ना अधाक्ष मोदे परेवान सरक्षन और लागत को कम करने लागत को कम दोजार चोविस पच्चिस होए महारी सरकारद्वारा निमलित सडकों तता संबदित निर्मान कारिये किये जाएंगे 860 किलो मीटर लंबी कुल सडकों का निर्मान 117 किलो मीटर लंबी सडकों पर क्रॉस द्रेनेज 1075 किलो मीटर लंबी सटको और मेटरिंग एंटारीं 57 पूलों का अंगिरमान 10 पूलों के 40 गों को सटकों से जोड़ा जाना सटकों पूलों के लिए कुल 4,317 प्रोड पे पस्तावित है दक्षमोदे बजार की बदरती परस्तित्यों को देखते वे 2019 में अधिसुचित द्योगिक नवेशनिती में बदलाब करना आती वशक है जिससे भावी नवेशकों को कम से कम समय में सबी स्कृतिया एक ही बिड़ों के मात्यां से मिल जाए इससे नवेशक और अधिक नवेशक करने के लिए प्रोसाइट होंगे हमारी सरकार 2024 में बदलती पस्तित्यों को देखते वे एक नई अधियोगी पुरसान बेनिवेशनिती 2024 लाएगी परदेश के युवाओं के लिए द्योगिक शित्र में स्वरोजगार की अंगनित संभाना है युवाओं को इस और प्रोसाइट करने के लिए की अवश्कता है इसके लिए मैं 2024 में एक नई स्टार्टप निती 2024 लाने की गोशना करता हूँ इस निती के अंतरगत इनोवेशन के लिए तता महलाओं को स्टार्टप वेंचर हितु विशेश परोसान का प्रदान किया जाएगा महलाओं द्वारा शियेक शुरू किये स्टार्टप को एक वर्ष के लिए अधिक्तम 4 लाग रपेते की साहता दी जाएगी द्योग शेतर राज्जा के विकास में बहुत बड़ा योगदान देता है मेरी सरकार का प्रयास है इस शेतर को सर्वत्तम एकोसिस्टम पर दान करना है पिछले साल की आबदा के दोरान मेरी सरकार द्वारा बड़े पेमाने पर भाली करने कार्या करने के लिए अवशक संसाधन जुटाने के अदेशा से लेक्टिसिटी ड्यूटी की दर बढ़ाई थी अब जब स्तिती में सुधार हुआ है मैं गोशना करता हूँ कि बड़ी हुई लेक्टिसिटी उन बुगतों द्वारा देन नहीं होगी जिने हमाचर परदेश द्योगी की निती दो जार उन्निक के प्रवधानों के रुसार सुविक्यारिया अब्दी की सिम्माप्ती तक लेक्टिसिटी ड्यूटी का भुकतां करने में छूट दी गी है अदक्ष मौदे मैं परदेश में हो रहे हैं अबद खनन पर अंकुष लगाने के लिए हमारी सरकार द्वारा प्रवावी रूप से कई कदम उठाए है दक्ष परस्टों से भी अधिक परानी परदेश की खनन निती में कुछ बदलाब किये जाने हैं वाशक है कि परदेश में हमाचर परदेश माइन्स और मिनरल्स पॉल्सी दोजार चौबिस लाए जाएगी जिसके मुख्या देशिया अवैद खनन पर रोग तथा विग्यानिंग खनन के मादियों से परदेश के राजस में बिद्दी करना होगा परदेश के द्योगिक शेत्रों में विभीन कारणों से आग से होने वाली दुर्गंडाओं से निपडने के लिए अगनी शमन सिवाओं के लिए अलग मानदंड तया किये जाएंगे इन मानदंडों में द्योगिक शेत्रों में द्योगों की संख्या तता किसम के अधार पर केमिकल्स, बिजली तता अन्या कार्णों से लगने वाली आग से निपटने के लिए अलग लग S.O.P. तता केमिकल प्रोटेक्शन सूर, फॉर्म कंपोर्ट टेंग, ड्राइ केमिकल प सुधाय निबेशकों तता कामगार दोनों के लिए वश्क है, मैं इस शेत्र में 70 क्रोट रुपे की लागस से शेत्रों से जगाद खारना तक सड़क बनाने की गोशना करता हूं, या सड़क मेडिकल डिवाइस पार घेरा वालों को बद्दी द्योगी शेत्र से अजक्ष मोरे, 2024 में स्तारा पट्रोल पंपर पर इवेकल चार्जिंग स्टेशन के साथ साथ इंडियन वाल कार्पोरेशन लिमिटेट ततराज्या विदिद पूर्ड की साज़ेदारी के साथ अन्या तेरा पट्रोल पंपर इवेकल चार्जिंग स्टेशन को पूरन डूप से काराई शील्ड किया जाएगा इसके अतरिक 55 अन्या सरकारी शेतरों के इवीकल चार्जिस स्टेशन को काराई शील्ड कर दिया जाएगा 2023 में की गई है एक्चाइटिकल टेक्सिस हो गई है इसी प्रति बंता को आगे बढ़ाते हुए मैं गोशना करता हूँ कि 2024 में 327 अतरिक डिजल बसिज को अलेक्टिकल बसिज से बद्रा जाएगा इस पहल में जन सहवैक्ता सुलिशित करने के लिए शुराती चरण में माने विधायकों को परतेविधान सावा शेतर में पांच रूटों पर इवेस्ट चलाने के लिए प्राथ्यमिक्ता मांगी गई है राजीव गंदी स्रोजगा स्टार्ट अप यूजना के अंतरकार 2024-25 में 40% उपदान पर इटेक्सी चलाने के लिए 10,000 परमिट दिये जाएंगे 10,000 जो डिजल इंजन पर्ट्रॉल वाली गाड़िया हैं उनको इटेक्सी चलाने के लिए 40% सब्सिटी पर इटेक्सी दिये जाएंगे मैं गोशना करता हूँ कि 2024 में बंद भिवा, HRTC, HPTDC, GAD के अलिजीवल भान इवीकर में बदा दिये जाएंगे दार्मिक स्थालों के लिए बसे चलाने है तो प्रतम दर्शन सेवा का विस्तार किया जाएगा प्रतम शर्ण में श्री योद्या धाम के दर्शन के लिए भविन स्थानों से बसे चलाई गई है 2024 में कुछ अर्थिक संस्तानों में इस बस सेवा को चलाया जाएगा बर्ष 2024 में बैंस वहान सक्रैप निती के अंतरगत परदेश में विकल सक्रैप स्क्रैपिंग सेस्लिटी सेंटर की स्तापना की जाएगी जिससे परदेश के सभी 12 जिरों को इसकी सुविदा मिल सके मैं गोशना करता हूँ कि 2024 में आटोमेटिड टेस्टिंग सेंटर के मादम से सभी भानों की फिटनेस अनवारिया कर दी जाएगी ताकि भानों को फिट टिकलेर करने में मानवे गल्ती ना हो परवहन निमों की लंगना पाए जाने पर ऑनलाइन चलान के लिए विवाग्या अधिकारियों को ए चलान एन ए पियोएस मशीन उपलाद करवाई जाएगी सभी परवहन बैरियर्स पर ओटोमेटिक नंबर प्रेट रिकोगिनिशन क्लोज सरकर्ट टेलिविजन कैमरेस की सुविदा अपलाद करवाई जाएगी जिससे कर चोरी को समात किया जा सके और सरकार को अत्रिक संसादन प्राप्त हो सके इस पर नाली की सहता से ट्रैफिक को भी सचालू रूप से संचालित करने में सहता मिलेगी 272 क्लोड की लागर से नेचर पार्क मौल तथा बिजली महदब के बीच हाई विलीड अनियूटी मोडल पर एक 3.2 किलोमेटर लंबे रूपे का निर्मान कारिया अरम किया जाएगा इस रूपे पर होने वाले लाप का 50% अंश रज्या सरकार को प्राप्त होगा लगबग 54 क्लोड की लागर से निर्मित किये जारे बगला मुकी रूपे को हाली में आई अब्दा के काम वारी नुक्सान हुआ था जिसके काम इसकी स्टेबलाइजेशन के लिए 5 क्लोड पे से अधिकी लाशी व्याई की गी है मैं सहच भुजना करता हूँ किसका निर्मान कारिया पूरा करके इसी वार्शी प्रदेश की जंता को समर्पित कर दिया जाएगा हमारी सरकार प्रदेश के लोगों तदब रिटकों की सुविदा के लिए कारका से परमानू तक की ब्रोड गेज रे लैन बिचाने के लिए बाहर सरकार से अंरोध करेगी इसके साथ ही जेजो से पोलियों तक की रेल लैन बिचाने के लिए भी बहाद सरकार से अनरोध किया जाएगा इसके बिचने से परदेश में बंडरे बल्ड ड्रग फर्मा पार्क तक रेल यातात की सुविदा अपलब दो जाएगी 2024 में इन दोनों रेल लैनों के सर्वे पर लगवक 10 क्रोड वेव ब्याय होने का अनुमान है अदेक्स मौदे परदेश में एको टूरिजम को बढ़ावा देने के देशा से तरेल में एको टूरिजम साइट को मेनेज्मेंट एंड अपरेशन के लिए चर्णमत तरीके से आउट्सोर्स किया जाएगा परदम चर्णमें तेरा एको टूरिजम साइट को आउट्सोर्स करने के लिए RFP को अंतिय रूप दे दिया गया है तता 2024 में इन सभी साइट को आउट्सोर्स कर दिया जाएगा हमारी सरकार द्वारा कीगी पहल के बाद मानवे सर्वोच नियाले द्वारा वरकिंग प्रांस के अधार पर क्यार की सिल्वी कल्चर फैलिंग की अनुमती परदान की गई है इससे नाके बस्तानी लोगों के आई में ब्रिद्धी होगी बलकि उनको खैर के पेड़ कारने के बाद और अधिक पेड़ लगाने की प्रेड़ प्रेड़ना भी मिलेगी दोजार चोबिस परचिस में दस फॉरस डिविजनों में लगवग तेरह जार खैर के पेड़ कारने की जुजना तियार की गई है इससे परदेश के राज़स्व में मृद्धी होगी मानिया नेला के इस निन्ने से प्रेड़ित होकर हमारी सरकार चील के पेड़ कारने की अनुमति के लिए भी याचिकादार करेगी इससे अत्रिक राज़स्व प्राप्त होने के साथ साथ एको सिस्टम सर्विसिस की गुरुबता भी होगी हालित हमाचर की दिशा में एक कदम आगे बढाते हुए उपनगरिया और शहरी शेत्रों में ग्रीन हमाचर बायो डैवरस्टी पार्क नेचर पार्क स्रीवर साथ पार्क स्तापित के जाएगे इन पार्कों को एको फ्रेंडी मटीरिस के प्योग से डिजाइन और विक्सित किया जाएगा इस तरश्चित के माद्यां से मक्साइट को भी भार किया जाएगा अधैक्ष मौदे मैं बनों से संबंदी सभी अपरेशनों को बीट लैबर पर सुनुचित करने के लिए बन मंत्रों की आहिम भूमिका हो दी इसी के साथ मैं विदोजाट चोविस पचिस में बन विवाग में फॉरेस्ट गार्ज के सो रिक पदों को भनने की भी गोजना करता हूं बन विवाग के कुल आर्सो चोट कुल आर्सो चोंतिस क्रोड़ पर स्तावीत है अदेक्ष मोडे परदेश के ग्रामी शेत्रों के समग विकास तथा उसे ग्रीन बनाने के लिए मैं मुक्यमंत्री हरित विकास शाथतरविती योजना अराम करने की गोजना करता हूं इस योजना के अंतरगात अगरे चार वर्षों में परतेग विदान सवा चुनाब शेतर में दो ग्राम गौवण चैनित किये जाएंगे तता राज्या के साइंस पोस्ट ग्रेजुट तता इंजिनिरिंग ग्रेजुट को उन गौवण में जालवाईयों पर वरतन और योजना त्यार करने का काम अरंब किया जाएगा। जो हमारे अबदा ही उसकी स्टडी के रिए एक प्रोग्राम शुनुट किया गया। बिल्या मिल सके अधक्ष मोदे परदेश में गौवणनेस को और पारदर्शी और प्रभावी बनाने के दिशा में मैं दोजार चोबिस पच्चिस में के दरान निमन कदम उठाने की गोशना करता हूं। परदेश में आर्टीपिशन इंटेलिजन्स के साथ साथ डेटा एनिलिटिक्स की सहता से एविडेल्स बेस निती नजान के लिए एक वरग फ्लान बनाकर इस दिशा में शुरुआत की जाएगी। ओनाइन सेवा पूर्टल के माध्यम से पहले सेव फलाइन नागरिक सेवां को और प्रभावी डंसे परदेश वासियों तक पहुंचने के लिए एक मोवाइल एप अरम किया जाएगा। सब्सक्राइब को और प्रभावी बनाने के लिए विवागों को रिपोर्टिंग मनेजमेंट पोर्टो के साथ जोड़ा जाएगा। ताकि विवागों से प्राप्त मिंतन जानकारी के दाल पर उचित समय पर उचित निन्या ले सके मुख्या मत्री सेवा संकालफ हेल्प लाइन में आर्टी विशल इंटेलिजेंस का प्रियोग किया जाएगा ताकि प्राप्त शिकायतों का कम से कम समय में निवारण हो सके गतवाश विक्सित कियेगे डीवीटी पोर्टल को नेश्टन डीवीटी पोर्टल के साथ चोड़ा जाएगा जिससे दोनों पोर्टलों की सुचना को साजा किये जाए इसको द्वारा कियेंगे 5G क्लेक्टिविटी के लिए ओनाइन वेदनों के साथ निव्टे आ रहे हैं तू राइट और वे पोर्टल को अवश्चक्सर साधनों से इत अपडेट किया जाएगा स्टेट डेटा सेंटर की अपग्रेड़िशन का कार्या अगास 2014 तक पूरा कर लिया जाएगा इससे अप्लेट डेटा और अन्या सुचना की स्कुच्चा के लिए निमिंतम पाए किये जाएगे हिम परिवारेजिस्टर के सबल कारेवन के बाद वर्विन नागरिक सेवाओं को इसके साथ एकिकिरित किया जाएगा ताकि परदेश बास्यों को वर्विन सेवाओं का लाप कम से कम समय मिल सके एक सुच अजैक्ष मोदे दोजार चोबिस पच्चे से मेग जवामंदी के अंतरगत कोई भी नागरिक किसी भी समय जमीन से संबंदित रिकोर्ड की प्रतियां डाउनलेड कर सकेगा इस पोर्टल पर यूपी आई डेविट कार्ड क्रेडिट कार्ड यदियादी के मादियम से सुखर्ट बुक्तान की सुविदा भी उपलाप्त करवाई जाएगी बेक चार्ज के अंतरगत किसाम क्रेडिट कार्ड रिन रेने के लिए सभी प्रक्रिया ओनलाइन पूरी करने का प्रफदान किया जाएगा इसके मादियम से बैंकों अध्वाबितिय संस्तानों तता तिसील कारें उन्हें बार बार चक्कर नहीं लगाने पड़ेगी सभी अवचारिकायता हैं इसी एकिकरित मोडियम के मादियम से पूरी करके बहुत करूं समय में रेन्स प्रक्रित किया जाएगा संपत्ती पंजी करन पत्रिया को और सब्द बनाने के देशे से स्टैंप ड्यूटी पंजी करन शुलक तता अन्या परवारों को ओन्लाइन बुकतान मेग पंजी करन मोडियम से अरम किया जाएगा इसी तरह मेग म्यूटिशन म्यूडूर के प्योग से ओनलेन म्यूटिशन की सुविदा भी परदान की जाएगी बहुत से बूल अभलेखों का वर्णन कथी शब्दों में अफलबता है इन बूल अभलेखों का अनवास सुविदान के अनुसुची आर्ट में सुची बद्विविनी भाशों में करवाने का कार्या शिगर क्या जाएगा अदक्ष मोदे मेरे द्वारा पिछले वज़न में अत्रिक भोशित अत्रिक संशादन जुटाने के पायं के अनुकरम में मैं निमन भोशनाएं करता हूँ करदातों की सुच्चाओं के लिए बैड तता अन्यकरों के बुक्तान के लिए 2024-25 में एक मुबाइल आप की सुरुआत की जाएगी इस आप के मादिम से करदाता ओन लाइन कर बुक्तान कर संगे परदेश मस्तित महत्तपुर्म अध्योगित एवं बिपारिक के अंदरों पर भोविन करदातों से फीड़ बैक लेने तता उन्हें पेश आने और इस मस्याँ की जानकारी लेने के अधिश्य से करदाता संबाद अभियान अरम किया जाएगा इससे परदेश की कर एवं आपकारी पर नाली को और सर्वल तता पारदर्शी बनाने में सहता मिलेगी अध्यक्ष मोदे दो जार चोविस पच्चिस में पचास क्रोड़ की लागस से शहरी शेत्र मस्तित पुलिस टेश्टों के परंगर्ण परंगर्ण तता अत्वा स्टेशन के असपास उसमें कारिया पुलिस टाप के लिए वासिय सुविदा परदान करने के निमन कारिया किया जाए गया है दक्ष मोदे पिछले बहुत समय से पुलिस कर्मियों की डाइट मनी में कोई बिद्धी नहीं की गयी है मैं पुलिस कर्मियों की बरतमान में दी जारी 210 रुपे की डाइट मनी को लगवग 5 कुड़ां बढ़ा कर एक जार रुपे करने की सायर्श कोशना करता हूँ इस बरकार पुलिस कर्मियों को लगवग 9000 से अधिक प्रतिवर्श लाब होगा इससे लगवग 13000 पुलिस कर्मिय लावंधी भी तोंगे इससे 16 क्रोड पे प्रतिवर्श अधिक ब्यार होगा क्योंकि पुलिस वाले हर दिन आते थे कि उन्हें साथ रफे डाइट बनी बनती है हमने पांच गुना बढ़ा दी अगरे पांच अगरे पांच बर्शों में प्रदेश की एक प्रतिशत जनता को सिवल डिफेंस स्कीम के अंतर कर तलाया जाएगा या पहल प्राक्रिती आपदा किस्तिती में आपदा रायत कारों में बहुत साइक सिद्ध होगी अगनी शमल से संबंदित अन्योसी देने तथा उसे विड्रो करने के परक्रिया में पारदश्ता लाने के अदेशा से हमाचल प्रदेश फायर फाइटिंग सर्विस रूर अदिसूचीत किये जाएगे मैं दो जार चोविस पच्चिस में कांगडा के चंगर बडो में सब फायर स्टेशन मंडी के कोटली में तदा लट मडोर में फायर पोस्ट खोलने तदा ठ्योक्स्ति फायर पोस्ट को सब फायर स्टेशन में उन्यान करने की गोशना करता हूँ इसके अतरिक निर्मन, पुनियार, उबादेश, कोटखाई, छोटा बंगाल तदा कांगडा के चुवार गाटी में अगनी शमनिकाईयां खोलने की भी मैं घोशना करता हूँ प्रदेश के युवाओं को खेलों में बढ़चर कर भाग लेने के लिए प्रोसाइट करने के देश्या से दोजार चोविस पच्चिस में एक नई खेल निती लाए जाएगी इसके अंतरगर मैं सहर्ष निमन गोशना करता हूँ अलंपिक खेलों में व्यक्ति गत्स परदा में स्वर्ण पदक प्राप्त करने पर पुर्सकर राशी को तीन क्रोड रुपे से बढ़ाकर पांच क्रोड रुपेया पड़ा कर दो करोड़ के लिए दो करोड़ रुपे से बढ़ा कर तीन करोड रुप Pence कर अदिए लूप कर लिए एक् wild से बढ़ाकर दो करोड़ रुपिया क्या जाएगा एशन केलों में व्यक्तिकस वर्दा में स्वन पदक प्राप्त करने वाले पर पुर्सकार राशी को पचास लाख रुपे से बढ़ा कर जो एशन केलों में कॉमन वेल्ट खेलों में व्यक्तिकस परदा में स्मर्ण पदक प्राप करने पर पुरुसकार राशी को 50 लाग रुपे से बढ़ा कर 3 करोड रुपेया, रज़त पदक के लिए 30 लाग रुपे से बढ़ा कर 2 करोड रुपेया, तदा कांसे पदक के लिए 20 लाग रुपे से ब पदक के अधार पर उप्रोक पुरुसका राशी में से परतिरिक ख्राड़ी को परती निदीतप के अनुपाद में ब्राबर राशी दी जाएगी। केम में जितका है उनको इसी वर्ष उप्लाद गुरुआ दी जाएगी। तद्धा दोसो किलो मेटर से अधिक तो दोसो किलो मेटर से अधिक दूरी के स्कानों पर जाने के लिए एर फेर दिया जाएगा। सरकारी विवागों में 29 खिराडियों को विविन पदों पर 3 प्रतिशव खेल कोटा के अंतरगा सम्नित बर्तमान 43 खेलों की संख्या को बढ़ाया जाएगा मैं जो हमाचर परदे में स्कूल गेम्स होती है कॉलिज गेम्स होती है इंटर उनिस्टी होती है इंटर कॉलिज होती है इस सपरकार की इंटर गेम्स होती है इस सपरकार की खेलों में डायट मनी बहुत काम बिलती है मैं अब मिस्तर की प्रतिसवर्दा के लिए खिलाडियों को दीने दी जाने वाली डायट मनी में बड़ोतरी करने के बाद निमन की गोशना करता हूँ पारांबित शिक्षास्तर के खलाडियों को परदेश में होने वाली खेलों में भाग लेने पर जब वो जोनल में जाते हैं प्रेमिस कुर के डाइसो रुपया प्रती दिन दिये जाएंगे अन्या सभी खलाडियों को परदेश में होने वाली खेलों में भाग लेने पर चार सो रुपया प्रती दिन दिये जाएंगे सभी खलाडियों को परदेश से होने वाली खेलों में भाग लेने के लिए इंटर यूश्टी नैश्टल गेम से भाग लेने के लिए समान रूप से 500 रुपया प्रतीन दिन दिये जाएगे परदेश के खेल होस्टलों में रहने वाले सवी खराड़ी को उपरूपत के अनुसाद 2500 रुपया मिलते हैं तदा उनकी डाइट मनी को 400 रुपया की डाइट मनी दी जाएगी अजक्स मोरे मैं 2024 में निमन खेल परिश्टलों के अर्म करने की गोश्णा करता हूं हमिलपूर में आधुनिक सुवीदाओं से युक्त एक इंडोर स्टेडियम का निर्मान उन्ना के पुझाओं में इंडोर स्टेडियम का निर्मान रहन्क में स्विमिंग पूल सुविदा के साथ इंडोर स्टेडियम का निर्माण देरा में स्विमिंग पूल सुविदा के साथ इंडोर स्टेडियम का निर्माण क्रेडी नदान में इंडोर भहुदिशय खेल परिसर का निर्माण कुसुंटी में इंडोर भाउदिश्या खेल परिसर का निर्माण जैसिकपूर में इंडोर भाउदिश्या खेल परिसर का निर्माण डली बाई पास में इंडोर भाउदिश्या खेल परिसर का निर्माण अद्यक्ष मोदे हमाचन परदेश को फिलम की शूटिंग के लिए एक फेवरेट डेस्टिनेशन बनाने के अदेश्या से 2024-25 से हमाचन परदेश फिलम का कारेवन किया जाएगा इसके तैट राजियस्तर पर एक फिलम डॉल्मेंट कॉंसिल का गठन किया जाएगा तता सुचना एवन जंसरपर विहाग में फिलम फैसिलिएशन सेल्फ की स्तापना की जाएगी फिलमों की शूटिंग के लिए ओनलाइन अवेधन तता नमोती परदान करने के लिए वेब पोर्टल की स्तापना की जाएगी सरकारी योजना तता विकास नितियों को प्रभावी रूप से भविन वेब चैनल्स, न्यूज वेब साइट्स, सोशल मीडिया इंग्विन्स के माद्यम से परसारित एवन परचारित करने के लिए डिजिटल मीडिया पॉल्सी दो जार चोबिस का कार्यमाइन किया जाएगा के लिए तता प्रेस में देने जोगे सुचना को तुरूंत ही प्राप करके प्रेस नोटा था लेग प्रिंट किया जा सके अद्रक्ष मोदे हमारी सरकार यूद तता शांती के समय में परदेश के लगवक तीन लाग भूत बूर्ब सैनिकों सेवारत सैनिकों यूद विद्वान एवन सोर्या पुरुसकार बजेतों द्वारा की गई सेवाएं तता उनके बलिदान के लिए उनकी सिदाय बरिनी रहेगी मैं गोशना करता हूँ कि साट बर्ष से अधिक आयू के ऐसे भूत बूर्ब सैनिकों जिनकों और कोई पेंशन नहीं मिलती है को मिलने वाली आर्थिक साहता की राशी को तीन हजार पे से बढ़ा कर पांच हजार पे प्रतिमास कर दिया जाएगा हमारी सरकार दो जार चोबिस पच्चिस में सुनिश्चित करेगी कि विवहिन विवागों में पूर्व सैनिकों के लिए आरक्षिक पंद्रा प्रतिशत पदों को परात्मिक्ता कैदार पर भरा जाए अधाक्स मोदे मेरे पिछले बजट में गोशित प्रात्मिक क्रिशी सहकारी सेवाओं की किम्प्यूटराजेशन के अनकुरम में इन यह सरकारी बैंकों सहकारतिया विवाग तता रास्टिया डाटा बेस से जुड़ने का कार्या प्रग्रति पर है तता इसे 23 समय सीमा 2227 त कई विकास योजनों के कार्यामन में अहम भूमी का निवारे हैं इन सभी के मानदे की व्रिदी के लिए मैं निमित गोशाय करता हूं अंगनवाडी कार्या करता को 500 रुपे की ब्रोत्री के साथ अब 10,000 प्रोत्री के साथ अब 7,000 प्रोत्री के साथ अब 55,000 प्रोत्री मानदे मिलेगा सितलाई ध्यापकों के मानदन में 500 रुपे की जाएगी मिड़े मिल वरकस को 500 रुपे के साथ 45,000 प्रोत्री मा मिलेंगे Water Carrier शिक्षा विवाग को 600 रुपे के साथ 5,000 प्रोत्री मा मिलेंगे जल रक्षक को 300 रुपे ब्रोत्री के साथ 500 रुपे प्रतिमा मिलेंगे जल शक्ती व्राव के मल्टी पर वरकस को 600 रुपे ब्रोत्री के साथ 5000 रुपे प्रतिमा मिलेंगे पैरा फीटर तदा पंप अपरेटर को 300 रपे ब्रोत्री के साथ 300 रपे प्रतिमा मिलेंगे पंचायत चोकिदार को 1000 रपे की ब्रोत्री के साथ 8000 रपे प्रतिमा मिलेंगे राजस्व चोकिदार को 300 रपे ब्रोत्री के साथ 500 रपे प्रतिमा मिलेंगे राजस्व लंबरदार को 500 रपे ब्रोत्री के साथ 42 सो रपे प्रतिमा मिलेंगे SMC धापकों के मान देरे में 19 सो रपे प्रतिमा ब्रोत्री की जाएगे RT टीचर को 19 सो रपे प्रतिमा ब्रोत्री की जाएगे SP उसको 500 रपे प्रतिमा ब्रोत्री की जाएगे परते एक वर्ष की भांती मानिय बजायकों के साथ हुई बैटकों के दौरान सामने आए सुजाबों के दार पर मैं निमन गोशनाएं करता हूँ पानी भी जाता हूँ पुलानी की मिटिंग है तुम्हारा क्या है तुम्हारा क्या है तुम्हे तो सिर्फ ग्यान देना है हमारी सुचो हमें हिंतान देना है पुल्देश बर्ष के भानती मानने विधायकों के साथ वी बैठकों के दरान सामने आई सुजावों के दार पर मैं निमन गोचनाय करता हूँ शिमला विधांसवा चुनाबी शेतर शेहरी शेतर होने के कारण नवाड के आराई डीव के अंतरगर विधायक प्रात्मिक्ता योजनाओं की सुक्रीति होटू पातर नहीं है यही समस्या ध्रमशाला मंडी सोलन तदा पालंपूर नगर निगों में पढ़ने वाले विधांसवा चुनाब शेतरों में भी आने वाली है मैं इन पाल्चो शेहरी विधांसवा चुनाब शेतरों के लिए नैशनल हाॉसिंग बैंक के माद्यम से अर्बन इंफरस्ट्रक्चर ड्वल्मन फंड के अंतरगर इन शेहरी शेतरों की विधायक प्रात्मिक्ता योजनाओं को स्वक्रीत करने की गोशना करता हूँ मैं जो नगर निगम के दारे में शिम्ला में तो काफी सालों से कोई इंफरस्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट का पैसा नहीं मिलता था और चार और नगर निगम बन गे उनके दारा भी इंफरस्ट्रक्चर के दारे में नहीं आते थे तो हम उनकी जो इंफरस्ट्रक्चर जो कि अनुकुरम में मैं वित्य वर्ष दो जाज चोविस पच्चिस से विधायक प्रात्मिक्ताओं के स्वरूब में भी परिवर्तन करने की घूशना करता हूँ अब मानिय विधायकों द्वारा सडकों, पुलों, पेजल योजनाएं, अथ्वा, लगिव, संचाई योजनाओं की तीन वास्त्विक नई स्किमों की प्रात्मिक्ताओं दी जाएगी इसके अत्रिक्त वो प्रोक्त में से एक प्रात्मिक्ता किसी भी पूरम निर्मित स्कीम के रखरखाब से संबंदित दी जा सकेगी पांच भी प्रात्मिक्ता HRTC के बत्मान बूट पर लक्टिकल बस चलाने तथा वश्चक चार्जिंग स्टेशन से संबंदित होगी ओवर हेड बीजली की तारों तथा अधोरे मुख्यमंत्री लोक वबनों का अंदिर्मान कार्या पूरा करने के लिए विधायक शेत्र विगास निदी योजना के अंतरकर परवधान कर दिया गया है इसके अतरिक मुख्यमंत्री आवास योजना के दिशान निदेश के अनुरू यदि मानिया बिधायक किसी भी श्रेड़ी के लावार्थी के आवास बनाने के लिए अनुशन्शा करना चाहे तो वह इस निदी से कर पाएंगे इसी के साथ वधायक प्राग मिक्ता के वितिया पोशन की बर्तमान सीमा को 20 क्रोड पे बढ़ा कर 175 क्रोड पे से 195 क्रोड पे करने की ने गुशना जोड़ा परदेश को हरित विकास के रास्ते पर आगे बढ़ाने के लिए 20 क्रोड पे की बड़ी विराशी में से प्रात्मिक्ताएं अलेक्टिकल बसी चलाने तता चार्जिंग स्टेशन से सम्बंदित होगी वधायक इच्छा निदी को 13 मात पे से कम करकर मैं खतम कर मेरे की गोशना करते हुआ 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 है वधायक एच्छा निदी को 13 लाग रपे से बढ़ा कर जो औरों को दिया हुआ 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 है वधायक एच्छा निदी को 13 लाग रपे से बढ़ा कर 14 लाग रपे प्रति विधान सवा शेत्र कर दिया जाएगा अधायक शेत्र विकास निदी के अंतरगात प्रति विधान सवा शेत्र राशी को 2 क्रोड से घठा कर अच्छा नहीं गलत पढ़ रहा है पूजीगत कारे को शुरू करने के लिए जंग प्रति विधियों के पास बहुत आधिक मांग रहते हैं जो कि उपलब्ध बित्या संसादनों से कहीं अधिक है इस प्रक्रिया में हर साल नहे कारे शुरू होते है जबकि पहले से चलरे कारे संसादनों की कमी के कान डुख जाते हैं सबी निर्वाचित प्रति दिदियों से मेरी इस बात से सहमत होंगे कि चलरे कारे को प्राथमिक्ता देने की जूरत है मैं गोशना कर रहा हूँ कि चलरे कारे को पूरा करने के लिए 2024 में कम से कम एक हजार क्रोड रुपया खर्च किया जाएगा और उन कारें पर जोड दिया जाएगा जो पूरा होने के करीब है रज्य के इतिहास में यह पहली पार हुआ है कि चल रहे कारे को पूरा करने को मतब दिया जाएगे कोई पांच क्लूड ते के से पसा है कोई पुछ ताल साथ से मैं किया को दो क्रोड 5oured पार के सरकारे कर्मचारी और पैंस्टनर्स की मत्तभण यौगदान को समझति है bulka दो बेतन के एर्येस के बखतार के लिए हमारी सरकार सुवेधन अकारद्वारा अपने करमचारी और पैंशनर्स के एरियर का बुक्तार नहीं किया गया है। कथिन भितियस सितिती के बावजूत मैं निमलित गोशना करता हूँ। सभी करमचारी और पेंशन्स के बेतन तदा पेंशन्स से संबंदित एरियस का भुखतान चरण बर धंग से एक मार्च दोजार चोविश से शुरू कर दिया जाएगा। एक जनबरी दोजार सोला से कतिस दिसंबर दोजार इकी के बीच रिटार हुए करमचारियों की लीव एनकैश्मेंट और ग्रेचुटी से संबंदित एरियस का भुखतान चरण बर धंग से एक मार्च जो दस दिन बाद खतम हो रहा है दोजार चोविश से शुरू कर दिया ज की किश्च जारी कर दी जाएगी इस पर लगवर 580 क्रोड पर प्रतिवर्श ब्याय किये जाएंगे प्रदेश के करमचारी अभी तक अपने सेवाकाल के अंक में केवल एक वार आल इंडिया लीव ट्रेवर कंशेशन LTC ले सकते थे मलब 30 साल नोकरी कर ली 25 साल नोकरी कर ल मिलती थी मुझे यहां गुष्णा करते हुए परसंता हो रही है कि एक एप्रैल दो जार चोबिस के बाद प्रदेश के का करमचारी अपने सेवाकाल में कम से कम दो बार LTC की सुविदा ले पाएंगे ध्याडी जारों को 25 रपे बढ़ोती के साथ 400 रप्रती दिन ध्याडी मिलेगे आउट्सोर्स करमचारीयों को अब नियूंतम 12,000 प्रती मा मिलेंगे पंचायत बैटनेरी एस्टेंट को मिलने वाले 7,000 प्रती मा को बढ़ाकर 7,500 रप्रती मा किया जाएगा हमारी सरकार का दिड़ बिश्वास है कि करमचारीयों के सेहोग से परदेश की वित्यस्थिती में शिगर ही सुधार लाए जाएगा ये हमारे जो हमने गाजस्थ सब प्राप्त किया है उसको बांटा है एक साल में जो विवस्ता परिवर्तन किया उसके हिसाब से हम ये जो हमें अधिक राजसरब आया है वो हम करमचारी, परदेश की किसाद, महलाओं, युवाओं सब को बांट रहे हैं देश मोदे, अब मैं 2023-24 के स्रशोधित अनुमानों पर आता हूँ, बस 2023-24 के स्रशोधित अनुमानों के नुसाद, कुल राजसरब परातियां 40,440 क्रोड रपे है, बस 2023-24 के स्रशोधित अनुमानों के नुसाद, कुल राजसरब ब्याव 45,940 क्रोड रपे हरने का नुमान ह 2023 के संशोधित अनुमानों के अनुसाद 5,480 क्रोड रपे का राजस्व डेफिसित अनुमानित है अदक्ष मोदे मैं वर्ष 2024 के लिए 58,444 क्रोड रपे का बजट प्रस्तुत कर रहा हूँ वर्ष 2024 में राजस्व प्राप्तियम 42,153 क्रोड रहने का अनुमान है तता कुल राजस्व ब्याए 40,667 क्रोड रपे अनुमानित है इस परकाल कुल राजस्व गटा घाटा 4,514 क्रोड रपे अनुमानित है राजकिय खोशिय घाटा 10,774 क्रोड रपे अनुमानित है जो की परदेश के सकल ग्रेलूत बाद का 4.75 प्रतिशत है दोजार चोबिस पच्चिस के बजट के नुसार प्रतिश सो रपे ब्याए में से वेतन पर 25 रपे, पैंशन पर 17 रपे, ब्याज अदाइगी पर 11 रपे, रेन अदाइगी पर 9 पे, स्वैस संस्तानों के लिए गरांड पर 10 रपे, जबकि 26 रपे पुंचिंगत का रहे हैं, अगले बर्ष के बजट का पूरण विवरंड इस मानिय सदन में प्रस्तित किये जा रहे हैं, बिस्तित बजट ब्रदस्तावेजों में उपलब्द है, इसके लावा एफ रम, बीम स्टेट्मेंट मीं बजट के साथ प्रस्तित की जा रही है, अदेक्ष मोदे इस बजट अदिभाशन के मुख्या बंदू अनुद में दचाए गया है, अदेक्ष मोदे इसी के साथ, मै यहां बज़ट मानिय सदन के अन्मोधन के लिए प्रस्तुत करता हूँ धन्यावाद मुख्या बिंदू तो क्या है धन्यावाद जाएंग। किसान परिवारों को दूस से एक निश्ची ताय अर्जित करने में सक्षम बनाने के लक्षे की और बढ़ रहे हैं। ताकि हम चुनाब से पूरे ताकि हम चुनाब से पूरब कियेगे वादों को पूरा कर सके। दोजार चबुस्त पच्चिस में इस पर लगवग एक सो पचास करोड़ वे की अतिक राशी ब्याय की जाएगी जिससे इस विवस्ता को त्यार करने में साहता मिलेगी। हमाचल परदेश मिलक फेडरेशन दूत उतपादन सुसाइटियों द्वारा लीगी सुसाइटियों से एग्रिकल्चर प्रोड्यूस मार्किट कुमिट्टी द्वारा लीगी मार्किट फीस रिवर्स करने में बहुत समय लग जाता है। इससे इन सुसाइटियों का बहुत सारा पैसा किमिट्टी के पास काभी समय तक पढ़ा रहता है। मैं गोश्रा करता हूँ कि एक अप्रेश दो जार चोबिस से दुग्ध उतपादन सुसाइटियों से एपी एमसी द्वारा लीग जाना वाली फीस माफ की जाएगी। इससे इन सुसाइटियों को क्रोड़ों पेकार लाग पहुंचेगा। मेरा लक्षया किसानों और पश्यू पालकों को ना केबल दूद उतपाद को कोस्ट बेस प्राइस मिले बनकी क्वालिटी बॉनस भी मिले। इसी लक्षय की प्राप्ति के लिए मेरी सरकार निश्चित समय अब्दी को ध्यान में रख कार्याक कर रही है। यह सरकार एवन परशुपालकों के सुख परियाश से संबब हो पाएगा परदेश के युवाओं में परशुपालन से संबंदित कोशल के विकास निगम के माद्यां से ने कोशल परशिक्षन कारेकरम शुरू किये जाएंगे हिम गंगा योजना के अंतरकत में बर्श दोजार चोविस परचिस के दरान कांगणा के ढगवार में 1.5 लाख लीटर परदे की शमता वाले पुली ओटोमेटिड मिलक और मिलक प्रोडक्स प्रांट की स्तापना की गोशना करता हूँ इस प्लांट के लिए भूमी अप्रोप्त करवा दी गई है तता इसकी शमता को बाद में बढ़ा कर तीन लाख लीटर पर डे कर दिया जाएगा इस प्लांट में अधिक दूद को लंबे समय तक प्रिजर्व करके रखा जा सके इसके अतरिक धाई, खोया, घी, आइसक्रीम, फ्लेवर्ड मिलक, प्रोसेस्ट मिलक चीज ततान्यात वाद त्यार किया जाएंगे इसके साथी यहां UHT Ultra Heat Technology से पैकिंग की सुविधा भी उपलब्ध होगी दत नगर मिलक प्रोसेसिंग प्रांट में 50,000 LPD की शमता का एक अत्रिक सेंतर चालू कर दिया जाएगा तता बर्तमान में भविन जिलों में काम कर रहे दूद सेंतरों के निमीनी करण को प्राथमित्ता दी जाएगे उनना तता हमीरपुर में भी आदुनिक तक्नीक से मिलक प्रोसेसिंग प्लांट स्तावित किये जाएगे जिन पर लगवग पचास प्रोड पे व्याय किये जाएगे स्तानी वहाँ को किसानों को कॉलेक्शन सेंटर से मिलक प्रोसेसिंग प्लांट तक दूद दे जाने के लिए पचास प्रतिशत उपदान पर दो सो रेफ्रिजेटर मिलक बैंस उपलब करवाई जाएगी जब दूद की पैदाबार बढ़ेगी तो किसान कहां छोड़ेगा उसके लिए उन्हें जो रेफ्रिजेटर बैंस होती है मिलक प्रोसेसिंग के लिए उपचास प्रतिशत पर उपलब करवाई जाएगी पशु पालकों को उत्तम नसल के पशु उपलब करवाने के देशर से मैं सोलंग जिले के दारला घाड में कृत्रिम गर्माधान पर्शिक्षन के इंदर की स्तापना करने की गोशना करता हूँ जिसकी सहता से कृत्रिम गर्वाधान पर्शिक्षन के सुविदा उपलब करवाई जाएगी विशेशग्या पचुश किसका वारा गंबीर पशु रोगों की सुविदा उपलब करवाने के लिए 44 मोबाइल बैटनरी बैंस किराए पर ली गी है या सेवा वर्श 2024 में पूरन रूप से अरम कर दी जाएगी परतेग बैन में एक बैटनरी डॉक्टर तथा एक फार्मसिस्ट तनात होगा पशु पालब परदेश में कहीं से कहीं से भी टॉल फ्री फोन नंबर 1962 पर कॉल करके पर्शों के उप्चार की सुविदा या पर्शु पालब से संबंदित अन्या जानकारी राप्त कर सके गए राष्ट्या गोकुर मुशन के तहत उन्ना जिला के बसाल में डैन्मार्क के तक्निकी सेहोग से च्वालीस क्रोड की लागत से एक उत्कृष्टता के अंदर स्ताफित किया जाएगा इसके लिए अवशक भूमी पशुपालन विवाग के नाम पर हस्तांतरित का हो चुकी है बदलते समय में पशुपालन विवाग के संगाठनात्मक धांचे के पुनल गठन एवं पुनल सरचना की भी अवशकता है अता विवागे योजनाओं के युक्तिकरण इबन घांचे के पुनर गथन के लिए एक विस्त्रित योजना बनाई जाएगी, जिसके लिए एक विश्यश्यक्यास्मिती बनाई जाएगी मिलक फेडरेशन ये माध्यम से नैशनल डैरी प्लान टू के अंतरगर परदेश में दूद की उत्पादक्ता को बढ़ाने के लिए एक बिस्त्रित कारिया यूजना त्यार करके उसको इंप्लिमेंट किया जाएगा हमाचल परदेश बेड़ बकरी पालकों का भी परदेश है परदेश में 8 लाग धेड़े तथ 11 लाग बकरियां है बेड़ बकरियों के लिए FMD वेक्सिन डिवार्मिंग द्वाईयां तथा अन्या द्वाईयों के लिए अलग से कोई प्राबदान नहीं है इसके लिए बाल सर कारदवारा भी कोई प्राबदान नहीं किया गया है बेड़ बकरी पालकों की अन्या बड़ी समस्चाओं में डिपिंग ड्रैंचिंग की विवस्ता में सुधार उनकोटाई की विवस्ता में सुधार उनके परदेश में बेड़ बकरियों के लिए FMD वेक्सिनेशन उन की अन्या समस्चाओं के निदान के लिए एक नई योजना बेड़ बकरी पालक प्रोसान योजना अरम करने की घोचना करता हूँ इस योजना पर दस क्रोड रुपे की अत्रिक धंडाशी दी जाए लिए परदेश में बढ़ते हुए बेसारा पश्चों की समस्चा के निदान के लिए एक स्टेट लेवल टाक्स पोस्ट का गठन किया जाएगा जो कि तीन महा के भीतर इन पश्चों को किसानों तथा स्ताने समुदाओं से प्रामर्श के बाद समीब के अभ्यारनों तथा गोशानों में रखने के लिए दिशा अंदर देश दिये जाएगे इसी के साथ गोवेरनों और तथा गोशालों के निर्मान तथा रक्रक्वाव से संबंदित सुझा भी दिये जाएंगे मैं निजी गोशंद्रों में अश्रित गोवश के लिए दिये जाने वाले अनुदान साथ सो रुपे प्रति गोवश प्रति महां से बढ़ा कर एक हजार दो सुर रुपेया करने की सहर्ष गोशना करता है जो मीजी संस्तान गोश अला चराते हैं उनके लिए हमने बारत सुर रुपेया पर गाह या कोई सी पश्यू का कर लिया क्रिशी शेक्तर के लेक बुल पांसु ब्यासी क्रोड रुपे पस्तावित है अध्यक्ष मोदे मैं हमाचर परदेश की आर्थकी में परदेश के बागवानों का एक बड़ा योगदान रहा है बागवानों की आय में विद्धी हमारी सरकार की परात्मित ताउम से में से एक है मैं दो जार चोबिस पच्चिस के दोरान बागवानी शेतर में तिन सो क्रोड रुपे की लाग़ से निमन विकास कारिया पूरे करने की गोजना करता हूँ 75 लगू संचाई योजनों का निर्मान लगवग 1200 हेक्टेर शेतर में सब ट्रोपिकल फलों के हाई डेंसिटी विक्षों का रोपन कारिया किया जाएगा जिससे 80,000 किशक स्मोह में के लगवग 6,500 किसान परिवार लावानी बीत होंगे 12 क्रोड की लागत से एक बागवानी उत्कृष्टरता के अंदर की स्तापना की की जाएगी जो कि गुनवत्ता, कोशल, परियाटन तता बिजार संबंदित सभी अविश्कताओं के लिए वन स्टॉप रिसोर्स सेंटर के रूम में कारिया करेगा राज्जा के सब ट्रॉपिकल शेत्रों में दो अत्यादिमिक फ्रूट प्रोसेसिंग यूर्स तावित किये जाएगे पांच क्रोड क्रूपे की लागत से अमरूद, निम्बू तदा अन्या सब ट्रॉपिकल फलों की बढ़ावा देने के लिए मरेल ट्रींस, बड़ वूड बैंक्स के लिए फोर्डेंशन ब्लॉग की स्थापना की जाएगी भागवान भाईयों के साथ चर्चा के बाद मैं घुजना करता हूँ 2024 के सेफ सीजन से, जो अगला सेफ सीजन होगा, यह यूनिवर्सल कार्टन का परियोग आरहम कर दिया जाएगा इस दिशा में अवशक दिशा नरदेश त्यार करने है तो, सचिव क्रिशी की देख्षता में दिसंबर 2013 में एक कमेटी का कठन किया जा चुका है परदेश में हाई रिटरन फ्रूट जैसे की ड्रेगन फ्रूट, अवशक दिशा नरदेश त्यार किये जाएंगे इससे परदेश के किसानों की आए में शिगर एवं निश्चित अब वरिद्धी होगी अड़क्स मोदे परदेश में प्रेटकों के बढ़ते हुए रुजान को देखते हुए होटी कर्चर टूरिजम को बढ़ावा देने की अवश्कता है परदेश में स्तित बड़े बाग तदा बागों के सुमो को गरामिन प्रेटन की दिष्टी से विक्सित करने के लिए गरामिन विकास विवाग उद्यान विवाग तदा प्रेटन विवाग के माद्यम से मैं एक ठोस नीती का निधारन किया जाएगा इस नीती के अंतरगत इच्छिक बागवानों को अवश्क ट्रेनिंग तथा अन्य सहता अपनौद करवाई जाएगी बागवानी के कुल 530 प्रोड़ पे पस्तावीत है अदेश मोदें परदेश के लगवग 13,000 मच्छवारों की आए बढ़ाने के उदेश से मैं निमन गोचना करता हूँ 20 हेक्टर शित्र में ने मतस्य पालन तलाबों के निर्मान के लिए मच्छवारों को 80% उबदान पर आर्थिक सहता दी जाएगी यनि कि 100 में से 80 पे सरकार खच करेंगी जीला हमीरपुर में सेंटर ओफ एक्सलेंस के रूम में एक ने कार फिश फारम की स्ताफना की जाएगी नाला गलर्ड स्तिक फिश सीड फारम में 5 क्रोड की लागश से ब्रॉड बैंक की स्ताफना की जाएगी परदेश के मच्वारों को मोटर सैकल, थ्री विलर तता आई बॉक्सिस उपदान पर उपलब्द करवाए जाएगे दस ने बाया फिश प्रोडक्शन तलाबों तता दस नहीं लगू बाया फिश प्रोडक्शन काईयों के स्ताफना की जाएगी थिन नई फीड़् बिल्स की स्ताफना की जाएगी दो वरफ सेंतरों की स्ताफना की जाएगी इस के अतरिक परदेश के थंडे शित्रों में निजी शित्रों में ट्रॉड मचली उतपादन को बढ़ावां देने के लिए एक सो पचास नई ट्रॉट मचली उतपादने काईयां तता दो नौई ट्रॉट हैक्षिस की स्तापना की जाएगी अद्यक्ष मोदे ये सब चो चीजें हैं ये किसान की आय बढ़ाने के लिए हैं चाहे प्रकृतिक खेती है चाहे दूद के मुल्या बढ़ाने की बात है चाह नौद बागवान की आय बढ़े उस दिरिष्टी से सब को जोड़ा गया है इसके अत्रिक्त परदेश के ठंडे शित्र अधक्ष मोदे गर्थ भर्ष भारी बर्षा के करण अन्या संपत्यों के साथ साथ लार्जी पावर होस को लगवग 658 क्रोड पे का नुक्सान हुआ लार्जी पावर होस के यूनिट नंबर बन को पूरी तरह से रिस्टोर कर दिया गया है तता अन्या दो यूनिटों को भी शिगर ही रिस्टोर कर दिया जाएगा लगवग 2000 क्रोड पे की लागश से कारेंविंत होने वाली हमाचल परदेश पावर सेक्टर ड्वालमेट प् 24 इंटो 7 पावर सप्लाई सुनिश्चित करने का कार्या शिगर अरम किया जाएगा मैं हमाचल परदेश को 2026 तक देश का पहला हरित उर्जा राज्या बनाने के अनुकरम में तदा परदेश में सोर उर्जा को बढ़ावा देने के लिए निमनित गोचनाई करता हूँ पेखु वाला स्थिक्थ 32 मेगावार शम्ता वाले हमाचल के सबसे बड़े सोलर पावर प्रोजेक्ट का शिला नियास 2 दसंबर 2023 में किया गया था मैं से मार्च 2024 तक के अन तक कमिशन करने की गोशना करता हूँ उन्ना में अग्लोर स्थिक्थ 10 मेगावार शम्ता वाले सोलर पावर प्रोजेक्ट जून 2024 तक बन कर त्यार कर दिया जाएगा उन्ना के बंजाल में 5 मेगावार शम्ता वाले सोलर पावर प्रोजेक्ट का स्थमबर 2024 तक लोका और पन कर दिया जाएगा राजीब गांधी स्टार्टप योजना के अंतरगत निजी भूमी पर 45 प्रतिशत उपदान पर 100 से 500 किलो बार्ट तक के सोलर प्राइनल लगाने के कारे में गती लाई जाएगी इस योजना के अंतरगत प्रदम चर्ण में कुल 100 मेगावाट, सोलो शमता का ध्रोन स्नुचित किया जाएगा निजी भूमी पर स्तापित होने वाले सोर उर्जा प्रियोजनाव का पंजी कर्म पूरे वर्ष के लिए खुला रखा जाएगा जिससे 100 मेगावाट, सोर शमता का ध्रोन स्नुचित संपन हो पाएगा परदेश के बाल एवं बालिका आश्रम तता ब्रिद आश्रम और राजीव गांधी मोडर डे बोर्डिंग स्कूल में ग्रेड से जुड़े रूप टॉप सोलर प्लान्ट और वाटर हीटिंग सिस्टम स्तापित किये जाएगे सबी सरकारी भमलों के कनेक्टिंग लोड के कम से कम 20% कियो पूर्ती ग्रेड से जुड़े रूप टॉप सोलर प्लान्ट के माद्रम से चरण बत्री के से करना अनुवारिया किया जाएगा सोलन, पालंपूर धर और धरमशाला नगर निगमों में सभी ग्रेलू प्लोकताओं को एनलसुप राप्त करने के लिए ने भहुन में सोलर वाटर हीटिंग सिस्टम लगाना अनुवारिया किया जाएगा निगमों में स्तित्सरकारी भवनों की छटों पर चरण बत्रीके से सोलर प्रांट लगाने होगे उन्ना कांगरा, सोलन, सिमवा और, मंडी और शिमराजिना में 501 मेगाबाट की शमतावाले 501 पारक और 2,012 मेगाबाट की शमतावाले सोर उर्जार पर युजनाय स्तापित करने का कार्या अरंब किया जाएगा लगब एक हजार आसो प्रजासी क्रोड की लागत से परदेश में रिवैंट डिस्टिबुशन सेक्टर स्कीम के माध्यम से एग्रिगेट टेक्निकल एंड कमर्शिल लॉसिस को कम करने के लिए एक विश्तित कार्या युजना का कार्या मैंन किया जाएगा इससे बिजली पूर्ती की गुनबर्ता के साथ साथ डिस्टिबुशन सेक्टर की फानेशल सस्टेनेविल्टी भी बढ़ेगी विजली उत्बादन के साथ एक एफिशन्ट ट्रांस्बिशन एंड डिस्टिबुशन नेटबर्क होना समय के अविश्कता है ताकि नाकेवल परदेश की जनता की विजली को मान को पूरा किया जा सके बलकि सर्प्रस उत्बादन को उची समय पर अन्या राजियों को भी पंचाया जा सके इसको और सद्रिड करने के लिए 2024 के लिए 96 करोड रुपे की लागत से 4 ट्रांस्मिशन लाइन्स तता 290 करोड की लागत से 6 एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज पूरे सबस्टेशन पूरे किये जाएंगे परदेश में स्तित ट्रांस्मिशन एसेट्स को नेशनल ग्रिड से सेंटर ट्रांस्मिशन यूटिलिटी सिस्टम के माद्यम से जोड़ा जाएगा इसकी नियंतरन मोनेंटरिंग के लिए कुन्यार में बंगरे जुआइन कंट्रोल सेंटर तता कांगडा के धेन में सब स्टेशन के लिए के निर्मार का कारया 2024 में पूरा कर लिया जाएगा इससे ट्रांस्मिशन लैंस के शिगर रख रख रखाब की भी में भी सुविदा होगी अदक्ष मोदे कांगडा जिलो को प्रदेश की प्रेटन राजदानी बनाने की घोशना पिछले बजट में की गई थी इसी करम में 7 जलाई 2023 को कांगडा के गगल होई अड़े के विस्तार के लिए सेक्षन 11 के अंतरगत अधिसुचना जारी कर दी गई है इसके लिए रिहेविलिटेशन और रिस सेटिलमेंट प्लान को शिगर लियंती रूंट दे दिया जाएगा और भू अधि गिरिन कारया अरम कर दिया जाएगा इसके अतरिक्त वेबकोस लिम्टिट द्वारा त्यार कीगी मंडी हवाई अड़े की दी पियार का प्रिक्षन किया जा रहा है प्रदेश में कुल 16 परस्तावित हलिपोर्ट में से प्रतम चरण में 9 हलिपोर्ट क्रमशाह, मीरपूर में जसकोट, कांगणा में रककड और पालंपूर, चंबा में सुलकानपूर, कुलू में अलू ग्राउंड, मनाली, गिनौर में शार्बो, तता लौस्पिती में जिस पास, सिसू और अंगरिक में विक्सित के जाएंगे, इन नो हलिपोर्ट की feasibility study reports प्राप्त हो चुकी है, रककड सुर्तावपूर और पालंपूर का obstacle limitation survey हो चुका है, और इनकी DPR शिगर ही बनकर त्यार हो जाएगी, रककड और पालंपूर का architecture design प्राप्त हो चुका है, 13 क् प्रती हेलिपोर्ट की लागत से रककड पालंपूर रिकांप्यो चंबां में हेलिपोर्ट का निर्मान कार्या अरंप किया जाएगा, दूसरे चर्ण में चंबा के पांगी, होली, ब्लासपूर के और सिर्मावर के धारक रहाई, धार क्यारी, शिमला के शंशलदार, उनना के जनकौर, तदा सोनन के गला नाग में हेलिपोर्ट निर्मित के जाएगे, इसके लिए बाहर सरकार के माद्यम से पवन हंस लिंटेड से अवश्यक सहता ली जाएगे, प्रेटर विकास के लिए प्रतिवत्ता की दिशा में बढ़ते वे, स्वधेश दर्शन दो के अंतरक कौंग डैम के विकास और प्रबंदन के लिए एक मास्टर प्लान त्यार किया गया है, इसके साथ ही निमन पांच टूरिस्ट जस्टिनेशन को प्रेटन के दिश्टी से विक्सित किया जाएगा, लॉल्स पीती में चंदरताल, काज़ा और तांदी, किनौर में रक्षम और मुनाक को चांगो खाब, मैं कुपरी के नजदीक हसन गाटी के मश्यूर प्रेटिक स्कार पर स्काइवार्ट मिच के निर्मान करने की सहर्ष कोशना करता हूँ, प्रेटिकों को परदेश में परवास के दारान भेतर सुविदाएं परदान करने के अद्रिशा से, में सुधार और गुनवात्ता लाई जा सके, अद्रिक्ष मोदे, परदेश में कैंसर के बढ़ते में मरीजों की संख्या चिंता का विशे है, परदेश में कैंसर की रोग थांग तता उपचार के लिए अवश्यक सुविधाओं की विवस्ता करनी होगी, मैं डप्तर राद अक्रिशन मेडिकल कारूलिच हमीरपुर में सो क्रोड की लागस से स्टेट ऑफ दी आर्ट फेसिलिटीज के साथ स्टेट कैंसर इस्टिचूट की स्ताफना करने की गोचना करता हूँ, इंडिया कॉंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च की सहता से परदेश में बढ़ते कैंसर के र की सुवधा परदान करने, फैले एक्टीज की सुवधा परदान करने के लिए जिलाफ्स हस्पितालों तथा चायनी अदस वस्ते कंदरों पर कैंसर डे के सेंेंटर की स्टाफना की जाएगी, इन कंदरों में कीमृट्रैपी से लिए रहें, सभी मरीज्जों के लिए बैड का प्राबधान करत होगा तता कीमो थ्रैपी दवाओं को राज्या वश्यक दवा सुची में समनित किया जाएगा ताकि मरीजों को कीमो थ्रैपी के लिए अधिक पैसे ब्याएना करना पड़े इंद्रा गांदी मेडिकल कॉलीज शिमना में कैंसर पीड रोग्यों के अडवा स्वस्ता के अंदरों पर कारया विविन चल्नों में हैं तता इन में से अधिकाश का कारया 2024 25 में पूरा कर लिया जाएगा इसी बाश्यक्यू और एक्विम्मेंट की विस्ता करने के लिए एक रोड बेप्रतिके अंदर बुलब्ध करवाये जाएगे पिछले कई वर्षो से पिछले कई वर्षों से लंबित environmental clearance दिलवाएगी इसमें शुरू किये गए सभी कालियों को प्रात्मिक्ता पर पूरा किया जाएगा प्रात्म चरण में मैं पर्देश के 53 स्वस्ते संस्तानों में hospital management information service की स्तापना की जाएगी इससे मरीजों को उनके digital record के अदार पर बेतर सुविदाय प्राप्त हो पाईगी इस करम में लगवक 57 लाग प्रदेश वासियों का health card ID बनाया जा चुका है भारत health account ID बनाया जा चुका है तता शिकर इस सभी प्रदेश वासियों को आभा ID सभी प्रदेश वासियों का आभा ID बना दिया जाएगा यानि कि सभी जो डिजिटल रिकॉर्ड बनाया जा चुका है और जल्दी ही इसको 75 लाग की बादी को बना दिया जाएगा डाक्टर रजिंदर परशाद में गवर्मेट मेडिकल कॉलेज टांडा और कमला मेर्व हॉस्पिटर शिमला में नबजाश शिशूम मेया इस्तन पान को करने के लिए शिक्षा तफा जचा के लिए लोकेशन मेरेजमेंट सेंटर स्वापित किये जाएंगे परदेश के जिस वस्तन हों यहां कि निवास्यों कि सुवीदा के लए प्राईवेट ट्रेक्टिशनर के माद्थन से यह सुवीदा परदान की जाएगी कि शेर इस वार कम में है आप ये आप ये सुना दो आप दोजार चब्विस के अंतक पर्देश जिले में सोवेंगे तो आप आप दोजार चब्विक अंतक पर्देश जिले में समी टेस्ट उविदाओं से एक इंटेग्रिटिड पब्लिक हेल्प लैब की स्ताफना की जाएगी पिछले बजट में घोशित नहान चमबा और हमिरपुर में नेक नर्सिंग कॉलेजों में निर्मान कारिया अरहम किया जाएगा इसके साथ ही डाक्तर रजिंदर परशाद मेडिकल कॉलेज टांडा में जनर्र नर्सिंग एंड मीडवाइब स्कूर को नर्सिंग कॉलेज में स्थानुंतरत किया जाएगा बद्दी व्रोटी वाला नालागड परमानू पॉंटा और उन्ना द्योगिक शेत्रों में कारेलक्त प्रबासी कामगारों की हेल्ट सक्रीनिंग के लिए एक गेस्ट वर्कर सक्रीनिंग प्रोजेक्ट आरम किया जाएगा पिछली सभी सरकारों ने परदेश वासियों के कल्यान के लिए बहुत सी योजने अरम की है ऐसी योजनाओं में से हिमकेर तता सारा दो जार उन्निस में शुरू की गई और इनका लाभ भी जन सादन तक पहुंचा है किन्तों इन से सम्बंदित एंपरिकल डेटा के अनेलिसिस के अधार के बाद इनके कारेयों में कुछ स्ट्रक्चल तथा अपरेशनल समस्या हैं उजा कर हुई है इन में से प्रमुक्स मस्या है कि कन्वर्जन्स और टेक्नोलजी की अप्लिकेशन के अबाब में कुछ योजनाओं में डुप्लिकेशन हो रही है मैं राष्टे स्तर के डोमेन एक्सपर्ट की सहता से इन कम्यों को दूर करके कुछ अबश्चक सुधार करने की गोशना करता हूँ ताकि जुरुत्पन लंगों को उची समय पर इन योजनाओं का लाब मिल सके तब तक इन दोनों योजनाओं का करेमें यतावत होता रहेगा स्वश्चते शेत्र में कुल 3,415 क्रोड पे पस्ताबी थै अध्यक्ष मोदे भारत के प्रतम परदान मंतिर पंड़े जवाला नहरू का मानना था कि आज के बच्चे कल का भारत बनाएंगे जिस तरह से हम उनका पालन पोशन करेंगे वही देश का वविश्या तै करेगा या कथन आज के समय मैं और भी महत्वपुन हो गया है क्योंकि आज पूरी दुनिया में तकनीक के कान जो परिवत्तन आ रहे हैं उनकी गती और उनका प्रवाव जीवन के हर शेत्तर पर पढ़ रहा है तेजी से बतिलती इस नई दुनिया में एक अनिशित मिश्या के लिए बच्चों को त्यार करने में शिक्षा विवस्ता का अंत्यंत मत्तपुन योगदान रहेगा यह वश्यक है कि हमारी शिक्षा विवस्ता समावेशी समानतापुरण फ्यूचर ओरिंटीड नई तकनीक के प्रतिस सजग और भारतिया जीवन मुल्यों के प्रतिस स्वेदंग शीलो हमें प्रात्मिक स्थर्पस से लेकर विश्यविद्यल्य स्थर्थ के स्वेद्यानिक मुल्यों के आतम साथ करने के लिए एक अनुकूल वातववन का निर्मारण करना होगा भारत के सभीदान में हम भारत के लोगों ने अपने लिए एक संपूरन प्रभुत संपन समाजबादी पत्निरपेक्ष लोगतांतरमिक गंडराज्या का उदेश्या तै किया है भारत के लिए बच्चों को त्यार करना है मेरी सरकार चाहती है कि हमाचल प्रदेश के बच्चे सभीदान की मूर भावना के अनुरूप एक स्वस्थ जीवन दिष्टी विक्षित करें तता मूर भू शाक्षर्ता तता संख्याग्यान से लेकर कृति आर्टिविशल इंटेलिजेंस के प्रयोग तक हर कोशन में सर्वशेष्ट बने इस लक्षा की प्राप्ति के लिए हमने शिक्षा के शित्र में ब्यापक सुधार अरंब किये है आरंबिक प्रात्मिक आरंबिक तता उशिक्षा संस्तानों में उपलब संसरधनों का सांजा प्रयोग आज की अविश्कता है इस दिरिश्टी से प्रदेश में कलस्टर प्रणाली आरंब की गई है इसके साकारत्मक परिणाम आ रहे हैं तता इसे और अधिक सद्रिट किया जाएगा है। इन सस्तानों में उचित गुनवत्ता और साइज के क्लासरूम, स्मार्ट क्लासरूम, स्मार्ट बोर्ट, ओडियो विजिल, टीचिंग एड्स, लर्निंग सॉप्ट्वेर, प्रॉपर सीटिंग अरेजमेंट्स, फुल स्टें इम्तम तक्नीक से घर बैठे जुड़े, जुड़ सके, तता आने वाले समय में दुनिया में कहीं भी अपनी शम्ता के दार पर रोजगार एवं स्वरोजगार प्राप्त कर सके, इसलिए हमने पहली कक्षा से ही अंग्रेजी माद्यम का विकल्प दिया है, व्रमीर शोध य सबी बच्चों को और विशेश रूप से गौंग के बच्चों को लाब होगा, रास्ट्या शिक्षानीती के अनरूप परदेश में स्कूल इसतर पर पांच प्लस थी प्लस थी प्लस परओर शिक्षा परनाली लागू की जाएगी, जिससे जिसमें तीन सार का प्री स्कूल बाल बाटिका पार्थे करम भी शामिल होगा परदेश में अभी छे हजार से अधिक प्रात्मिक पार्चालों में प्रिस्कूल चलाई जा रहे हैं इस विवस्ता को सद्रिड करने के लिए अकामी वितिया वर्ष में छे हजार नर्सरी टीचर निफ्ट किये जाएंगे पात्तर अंगनवाडी कारेकरताओं को भी नर्सरी द्यवक बनने का अफसर दिया जाएगा और इसके लिए उन्हें ब्रिज कोर्ष भी करवाया जाएगा इस विवस्ता को सुचारू रूप से लागू करने के लिए पहली कक्षा में परवेश के लिए राष्ट्या शिक्त्र आयू सीमा तै की गई है पुरे प्रदेश में शिक्षा संस्तानों को चारनवत त्रिके से पूरों निर्दारित मावडंडों के नुसार इस्टिशूशन ओफ एक्सिलेंस के रूम में विश्चित किया जाएगा बर्ष दोजार चोबिस पच्चिस में आट सो पचास शिक् के इन संस्तानों में अध्यापकों के सभी सकृत पदों को भरने के साथ समार्ड कासरूम तथान्ने सुविधायं उपलत करवाई जाएगी निर्धारित मावडंडों के अधाल पर इन संस्तानों का पिरियोडिक नुल्यंकन किया जाएगा परदेश के सभी स्कूलों और एक हेड़मास्टर शिक्षा के शेतर में अवश्यक नेतरतब परदान कर सके इसके लिए स्कूल अबलिक कॉलिज लीडर्शिप पर शिक्षन शुरू किया जाएगा स्कूल और समाज के बेतर त्याल में लिए तता समुदायक भागेदारी बढ़ाने के लिए अपना बदैल् शिक्षा स्कूल और सम्धाय को स्कूलों से जोड़ा जाएगा इसमें पातर एवर इच्छुक व्यक्तियों दोरा निशुद शिक्षा परदान किये जाने की विवस्ता भी की जाएगी यानि कि कोई भी बदैक हो एक स्कूल को गोड़ ले सकता है और अधिकारी भी परतेक उब मंदल में उब मंदल अधिकारीों को सभी प्रैवरी स्कूलों का महीने में एक दिन बारी बारी से निवायर रूप से रिव्यू मीटिंग का अयोजन करना होगा इस बैटक में उस स्कूल में ना केबल बदैर थी बलकि अध्याबकों की परफॉर्मेंस का भी प्रदेश के सभी शिक्षा संस्तानों की वाशिक रैंकिंग और उनके लिए परफॉर्मेस बेस्ट ग्रांट की विवस्ता की शुरुआत की जाएगी इस सारी विवस्ता को ओनलाइन पोर्टल के माद्यम से विक्सित किया जाएगा तता इसे आम जनता तता अभी भाबकों से भी साजा किया जाएगा इसके लिए एक वेबसेट बनाई जाएगी शिक्षा शित्र में व्याफक सुधार करते हुए गुनात्मक शिक्षा पर विशेश ध्यान किंद्रित किया जा रहा है अभी तक लिएगे निंडों में वर्ष में पुल अध्यापंद बस बढ़ाना ख पुरा करना शामिल है अध्यापकों को विद्याले में बहुत निर्मान कारें से अलग रखने के निर्देश जारी कर दिये गए है एक ही सूचना को बार बार मगाए जाने की प्रता पर लोक रोक लगा दी गई है यहाँ भी देखा गया है कि आम तोर पर हर स्कूल पर का ए अध्यापक लगबग निमित रूप से डाक लेकर स्कूल से अनपस्तिक रहता था इस मिवस्ता पर भी पूरन तयार रोक लगा दी गई है अध्यापकों और बच्चों में अपने विद्याले के प्रतिस सम्मान का भाव उत्मन हो इसके लिए विद्याले को अभी भावकों के साथ मिलकर बच्चों के लिए अपनी पसंद की बर्दी चुनने का दिकार भी दिया गया है अगामी वश में शिक्षा में वेत्री के लिए प्रात्मिक स्तर से विश्य वैद्याले स्तर की प्रक्रियां सरचना और नियावंवली का पूरन प्रिक्शन करके अवश्यक और गामी वश्यक अगाए नियद्किल के मेंद्किल के लिए गया है इसे धन्यकोन गयSe अभी तो अभी तो अपनी मंजिल पाना बाकी है अभी तो इरादों का इंत्यान बाकी है अभी तो तोली है मुठी भर जमी जमी अभी तोलना आसमान बाकी है अभी तो अभी तो चोड़ा है अभी तो अभी तो चोड़ा है अभी तो पढ़ने पढ़ाने की सस्कृती के विकास के लिए यह जो बजट है यहां आतम निर्वर्व, हमाचल और युवा जो पीड़ी है उनके भविश्य की शिक्षा परणाने में महत्तपुन बद्राव है इसको आप अराम से समझीया पढ़िया आप भी महसूस करेंगे यह मत्तपुन बद्राव आज के 40 सान की विवस्ता परिवर्ट में जो लिए पढ़ने पढ़ाने की संस्कृति के विकास के लिए परदेश में बर्ष दो जार चोबिस में पढ़ो हमाचल के नाम से एक व्यापक जन अभियान अरंप किया जाएगा इन अभियानों में विद्यालाओं के सासा ग्रामिण एवं शेहरी जन सुनगदाय को भी जोड़ा जाएगा इस अभियान के तैट परदेश के 500 शिक्षा संस्तानों में समान्या पाठकों और विशेश रूप से युवाओं के लिए रेडिंग रूम बनाए जाएगे तथा इनी शिक्षा संस्तानों के पुस्तकाल्या के चलाने में आम जंकी वहागीदारी को सुनुश्चित किया जाएगा मैं परतेग जिला वे उबमंडल मुख्याल्या और 25 तर पर एक अधुनिक्त्रम सुविदा सेथ पुस्तकाल्या तथा वाचनाल्या बनाने की गोश्चना करता हूँ 25 तर पर या कार्या चर्णबत तरीके से पूरा किया जाएगा प्रथम चरण में 25 तर पर 493 पुस्तकाल्याओं का अनिर्मान करके इनमें पुस्तके तथा अन्या सुविदाय पर दान की जाएगी जिस पर 88 क्रोड पे बियाए किये जाएंगे शिक्षा स्तर में सुधार लाने में परशिक्षित अध्यापकों का मुक्चा योगदाने अता अध्यापकों के प्रिक्षिक्षिन को और अधिक रिजर्ट औरेंटेट बनाने के लिए जिस्टिक इस्टिचूट ऑफ एजुकेशन ट्रेनिंग डाइट तथा स्टेट कॉंसिल ऑफ एजुकेशनल रिसर्च के नियमों में बदलाव लाकर इन्हें और अधिक प्रमावी बनाया जाएगा इसी तरह से परदेश में स्टेट इस्टिचूट ऑफ एजुकेशनल मेनेजमेंट एंड ट्रेनिंग का पुना गठन करके इसे क्रियाशिल किया जिन स्टानों पर छात्रों और छात्रों के लिए अलगलग स्कूल अत्वा महावधियालया चल रहे हैं स्टानिय निवासियों की मांग पर अवश्कता अनुसार उन दोलों को मिलाकर एक को एजुकेशनल शेशनिक संस्तान चलाने की शुरुआत की जाएगी इससे छात्र वर छात्रों के शेशनिक विकास के साथ साथ उनका मनोविध्यानिक विकास होगा तता व्यक्तितब उबरेगा इसके साथ ही जिन शेत्रों में तीन से पांच किलोमेटर के दारे में कोई प्रात्मिक शिक्षा विद्यालया ना हो वहाँ के बच्चों को नदी के स्कूल तक लाने और वापिस घर छोड़ने की विवस्ता सरकार द्वारा की जाएगी अध्यक्ष मौदे एक अर्मान के अनुसार जल रहीत रोगों से प्रतिवश प्रतिवश भारत को 49 अर्म 70 प्रोड रुपे का नुक्सान उठाना पड़ता है भारत के दो त्याईजिले पानी की कमी से जुज रहे हैं बच्चों को पीने के लिए साप पानी मिले इसके लिए परदेश में अपी अब यहां चलाया जाएगा तता सरकारी स्कूलों के 8,50,000 से अधिक बच्चों के लिए मैं एक सुरक्षित एवन स्वच पानी की बोतल उप्रब्द करवाने की गोशना करता हूँ परदेश में पढ़ाय जारे परठ्यक्रम का समधैनिक मुल्यों के परिपेक्षय में पुना मुल्यांकन किया जाएगा इससे परदेश की समिद सांस्कृतिक बिरासत का समवेश भी किया जाएगा इसके लिए पांचमी कक्षा से हमाचल के इतियास, एवन संस्कृति, भार्तियस्विधान, सुरस्त्य, बेसिक हाईजिंग तता अन्या सुमान्या ग्यान के विशों पर अनिवार्या रूप से पाथ्या क्रम अरम किया जाएगा सभी विद्यालों में खेलों तता व्याम के लिए प्रति दिन कम से कम एक फिरेड अनुवार्या किया जाएगा वशिक्ता अनुसार फिजिकल एजुकेशन टीचर की निव्टि को परात्मिक्ता दी जाएगी पांसो बच्चों से अधिक वाले स्कूलों में स्वैस सहता समो को मिड़े मीर के अंतरगत भोजन बनाने और प्रोसने में भागी दारी के लिए प्रोसाहित किया जाएगा नैशनल असेस्मेंट एंड एक्रीडेशन कॉंसिल नैक उस शिक्षा में परदेश की स्तिति को जांचने एवं इससे किये जारे प्रयासों को आंकरे का एक अच्छा माद्यम है 2024-25 में नैक एक्रीडेशन के लिए परदेश के सभी पात्तर कॉलेजों द्वारा अपनी दावेदारी प्रस्तित की जाएगी 2024-25 के लिए परदेश सरकार द्वारा बार सरकार को बित वोशन के लिए समगर शिक्षा भियान के तैट 1052 क्रोड रपे तता स्टार प्रोजेट के तहट 400 क्रोड रपे का प्रस्ताव भिजवाया गया है इसके अत्रिक पियम उश्या के तहट एक जार क्रोड रुपे का पस्ताव तथा पियम शिरी के तहट चार सुस्टत्र क्रोड रुपे का नुदान का पस्ताव भी बारत सरकार के विचारा दिने है मुझे आशा है कि भार सरकार इन प्रस्तावों को शिगर स्वक्रिती परदान करेगी पिछली सरकार ने परदेश में तीन स्थानों पर अटल अदर्श विद्यालिया बनाने अरंप किये थे मेरी सरकार इने पुरा करने के लिए ना केवल अवश्यक धंदाशी अप्रद करवाएगी बलकि इने क्रिया शील भी करेगी राजीव गांदी मोडर डे बोर्डिंग स्कूल तथा एक अटल अदर्श विद्यालियों के लिए करमचारियों का एक विशेश कैडर बनाया जाएगा तथा इने अंतरास्ट्य मानकों पर उतकृष्ट सिक्षा संस्तानों के रूमें विक्सित किया जाएगा मैं प्रतम चरण में परदेश में दस राजीव गांदी डे बोर्डिंग स्कूल करमचा लाडू नगरोटा बगवा कांगडा अमलैड भोरण संगनाई फतेपूर पांच और का निर्मान अरम करने की गोशना करता हूँ पांच और के नाम नहीं लिखे है शिक्षा थित्र में कुल 9560 क्रोड रुपे पस्तावित है अजक्ष मोदे परदेश के युवाओं को रोजगार एबन सुरोजगार अफसर के लिए त्यार करने के लिए करने के अदेश्य से मार्केट डिमांड के अबरूप पर शिक्षन दिया जाना वशक है मैं इसी उत्रम में निवन गोशना करता हूँ राजीव गांदी राजिया राजकिय इंजिनियरिंग कॉली नगर उटा बगवाँ में कम्प्यूटर साइंस और इंजिनिरिंग आर्टिविशल इंटेलिजन्स और डेटा साइंस में डीप बी टैक और डिप्लोमा कोर्स शुरू किया जाएगे राजकिय बहुत तक्निकी सुन्दर नगर में कम्प्यूटर साइंस और इंजिनिरिंग आर्टिविशल इंटेलिजन्स और अट्र भ्यारी बाचपई राजकिय इंजिनिरिंग कॉलीज प्रकृति नगर कोटखाई में सिवल इंजिनिरिंग के बी टैक और डिप्लोमा कोर् के बहुतुक्निकी जुन्दोर में अरंबिक सतर दोजार चोबीर से कक्षाइब अरंग कर दी जाएगी बुजातों नाविस्तुर्ट जो बेसिक और सूंगे अच्छे जो आप बूलेंगे श्राम विवा की डवल एम एस माइस पोर्टन पर अभी तक चारसो अटालिस इंप्लायर्स को जोड़ा जा चुका है इसमें नीजी शेत्र के और और इंप्लायर्स को जोड़ा जाएगा तरदा इसके माध्यम से 2024-25 में 180 campus interview यूजित किये जाएंगे संगेटी शेत्र के कामगारों को हितों को ध्यान में रखते वे 2024 के अंत तक इस शेत्र के 20,87,000 कामगारों को पंजी गरित करने का लक्षा रखा गया है इसके अत्रिक श्रम में रोजगार विवाक की रोजगार पंजी करन पोर्टल को कॉमन सर्वीस सेंटर के साथ भी लिंक किया जाएगा ताकि परदेश के युवा इन किंद्रों के माध्यम से पंजी करवा सकेगा यानि कि एप्लाइमेंट एक्चेंज के लावा लोग मिश्तर किंदर है वहां भी एप्लाइमेंट कोई व्यक्ति अपना नाम रिजिस्टर करवा सकेगा तक्निकी शिक्षा शेतर में खुल 330 क्रोड रुपे पस्तावीत है अधक्ष मोदे बरतमान में प्रिद्दावस्ता बिद्वा एकलनारी दिव्यान कुष्ट रोगी तथा ट्रांसजेंडर पैंशन के 7,884,000 लावार्थियों के लिए लगवग 1,260 क्रोड रुपे व्याय किये जा रहे हैं दोजार 24 पचिस में 40,000 लावार्थियों को इस योजना में समलित किया जाएगा जिस पर लगवग 70 क्रोड रुपे अत्रिक व्याय किये जाएंगे अधक्ष मोदे परदेश में अभी तक परदेश में अभी तक दिव्यान जनों की उस शिक्षा के लिए क एग्जूकेशन फॉर औफ दिव्यान जनों की स्तावना करने की घुशना करता हूँ Institute of Four Children with Special Disabilities को भी इस के इंदर से में स्तानामत्रित किया जाएगा इस के इंदर में 0-27 बर्श की आईउ के दिव्यान बच्चों के लिए अवासिय सुविधाएं, खेल मैदान तता सभी अन्य सुविधाएं परदां की जाएगी जिन पातर दिव्यांग बच्चों के लिए रहने की सुविधा अपलब नहीं होगी उन्हें रहने के लिए कराय के लिए आर्थिक सहता दी जाएगी परदेश के युवाओं को रास्टर निर्मान की और ले जाने के उदेश्य से राज्यस्तर पर सभी सुविधाओं से कंड़ा गार्ट में एक अदश नशा निवारन के इंदर की स्ताफना की जाएगी इसके इंदर में पुस्तकालिया, जिम, इंडोर, तदा आउडोर, खेलो, त्यादी की सुविधा देने के साथ-साथ यहाँ भी सुनिशित किया जाएगा कि यहाँ के इंदर स्विधा से जुड़ा हो, तदा कोई समुधाएक स्विधा के इंदर आथवा, सिवल हॉस्पिटल इस के इंदर के आज पास हो, जिस से, जिसमें अन्या सुविधाओं के साथ-साथ संबंदित प्रामश की सुविधा भी फलब दोगी, परदेश के यु साफना की जाएगी, अभी नशा निवारन के इंदर तो बहुत है, लेकिन हो मकानों में बंद कमरों में चल रहे है, तो किसी की नशे की अगर कर लट को छुटाना है, तो उसके लिए थोड़ा ओपन स्पेस वीचे खेलने की सुविधा भी हो, तो पहला हमाचल परदेश का निर्वान के निर्वान के इंदर है, आदमी सुविधा हों से लेश को हम हमाचल परदेश में मिलाने जा रहे हैं, अधैक्ष मोदे हमाचल परदेश में स्वास्ते सिवाओं का ब्यापक विस्तार हुआ है, तासा इसके माद्यलशर परदेश के सभी वड़ों को समय पर करने की गोजना करता हूं इसके अंतरगत इसके अंतरगत परदेश में सत्तर वर्ष से आधीक आयू के सभी एवं एसे क्रिशकों एवं भृद्धों जो कि आय करना दे रहे हूं अत्वा कोई पैंचन ना ले रहे हूं को मुफ्त किस्सा सुविधा दी जाएगी इसके साथ ही मैं मुफ्त मैं इसके साथ ही मैं एक नहीं योजना मुख्या मंत्री सुख सुख्षा योजना अरम करने के भी गोशना करता हूं इसके साथ इसके अंतरगत परदेश में सभी विद्वाओं एसी सभी विद्वाओं के 27 साल तक की आयूँ वाले बच्चे जिनकी सभी स्रोतों से बार्शी काए एक लाख रपे से कम हो शिक्षा पर होने वाले सभी बाला ब्याय परदेश सरकार बहान करेगी इन बच्चों को Medical College, Engineering College, NID, IIM, IIT, Nursing, Graduation, Post-Graduation, पाठ्यक्रमों में परवेश मिलने पर या सुविधा परदान की जाएगी इसके अत्रिक्त, बिद्वा, निराशित, तलाग शुदा और अक्षम, माता पीता के सभी पातर बच्चों के आड़ी घाते में ठारा वर्ष की आयू तक एक हजार प्रतिमा दिया जाएगा, इसके साथ ही सभी पातर महनाओं के स्वस्त्य अभीमा का वाशिक प्रियों भी राज्या सरकार द्वारा बहन किया जाएगा इस पर लगबग 41 क्रोड प्रिया त्रिक ब्याय के जाएगे, यानि कि जिन विद्वाओं की प्रिविंस रोतों से एक लाख स्प्रे से कम है, उनके सभी बच्चों को हमाचल प्रदेश सरकार प्री एजूकेशन देगी और ठारा वर्ष से कम बच्चों वालों को एक हजार लोग बदलाव लाते हैं, बाकी सब तो जिन्दगी गुजार कर चले जाते हैं, सुमाजिक शुरक्षा इत्तु चलाई जारी बविन योजनों को लावर्थियों तक समय तक पहुंचने के लिए हमारी सरकार की तसंग कल्प है, मैं यहां भी गोशना करता हूँ, कि जिला व लिए हैं अभी गास्मिति की बैड़क समय पर ना होने की स्थिति में, समदित जिला के उपयूप्त को इन योजनों के अंतरगत बहुन लावर्थियों को दे जाने वाले लावों को स्वक्रिषक करने की शक्तियां दी जाएगी, ऐसी परेस्थितिए में दीगी, इस स्वक पर जिला कल्यान स्मीति की होने वाली एकामी बैटन में अनिवालया रूप से अनुमोधन प्राप्त करना होगा अनुसुची जाती जन जाती तर्था अंग्या पिछड़े बर्गों से संबंदित लावार्तियों के लिए चलाए जारे पोस्ट ग्रेज़ पोस्ट ग्रेज़ इत्यादी ने कुर्सिस को समनित किया जाएगा ताकि इस कारेकरम के अंतरगर परशिक्षित लावार्तियों को उचीत रोजगार प्राप्त हो सके समाजिक स्रुक्षा महिला फाल एवं अन्या पिछले वर्गों के कल्यान के लिए कुल 2457 क्रोड़ पे परस्तावित है अध जद एक बर्शा से आई आपदा के चलते हमारी सरकार ने द्वारा आपदा परभावित परिवारों के लिए तुरूंत परभाव से राशन, LPG, गैस कुनेक्षन तदा स्रिंडर बिना किसी दामके उपलब करवाएगे हमारी सरकार द्वारा की यह चोटी सी सहता पिडित प पर्सों का तेल और रिफाइंट तेल दिया जा रहा है अभी तक यह तक यह तेल उपभोगतां को राशन डिपो से सिमित मात्रा में में ही उपलब होता है शादी विवात यहार बैने समारों में उपभोगतां को या तेल खुले बजार से उचे दामों पर खिरना पड़ता है मैं घोशना करता हूं कि एक अपरेल दो जार चौबी से सभी उपभोगता अपने अवश्कता के नुसार राशन डिपो से या तेल प्राप्त कर सकेंग सिस्टम को अपग्रेड किया जाएगा तता वन नेशन वन राशन कार्ड के अंतरगत नैशनल पोर्टविल्टी को और सद्रिड किया जाएगा इससे नैशनल भूर्श क्योटी एक्ट के प्रवधानों के अनुसार राशन वित्रन को पारदाश्य बनाने में सहता मिलेंगे इसी के अंतरगत वैपदारित के वाईसी का प्रवधान किया जाएगा जिससे इंटरस्टेट पोर्टविल्टी के तहट लावर्थियों को इस योजना से लाव किसी वी रज्या में मिल सकेंगे मिलों से अवंटित आठे की गदाम बार निग्रानी भी सुनिचित की जाएगी खाद्या उपदान के लेख फुल दो सो क्रोड रुपे से अधिक व्याग किया जाएगे अधेक्ष मोदे पिछले वर्ष प्रतेक व्लॉग में निर्मित किये जारे प्लास्टिक बेस मिलेजमेंट यूनिट्स को दो जार चौबिस पच्चिस में उपरेशनलाइज कर दिया जाएगा इसके उपरेशन्स में बैकवर्ड और फॉर्वर्ड लिंके सुनिचित की जाएगी ताकि इनका लाब और अन्या शेत्रों ततस्मधाय को भी मिल सके सभी जिलों में एक मौडल पंचायत के लक्षय को पूरा करने के बाद इस मौडल को कल्वर्जन्स के माद्यम से अन्या पंचायतों में चल्मध धंग से रैप्लिकेट किया जाएगा प्रदेश के ग्रामिट शेत्रों को स्वच बनाने के देशा से दो जार चोविस पच्चिस में पांच हजार अत्रिक गों को ओडी एफ प्लस ओपन डिफेक्शन फ्री प्लस डिले करने का लक्षय रखा गया है इसके अत्रिक भूमी उप्रुपता के अधार पर कम से कम चार साइट पर फेकल स्लज मेंज में प्लांट स्तावित किये जाएंगे दो जार चोविस पच्चिस में गरामनी शेत्रों में एक जार स्मय स्वेता स्मूब बनाने का लक्षय रखा गया है इन स्मूब को लगवा 32 क्रोड पे के अधाशी के रूम में रिवॉल्विंग फंड तथा कॉमूनिटी इंवेस्मेंट फंड के रूम में देने के सासने लगवा 50 क्रोड पे का रिन देने का भी रक्षय रखा गया है स्वेता स्मूब पर लगवा 100 क्रोड पे ब्याय करे जाएंगे सभी पंचेतों के एकाउंट्स एगराम्स वराज सोब्वेस्ट अप्लीकेशन से जूड दिये जाएंगे इसके माद्यान से सभी पंचेतों इसके माधिया से सब्सक्राइब में पंचाइतों के संसादन तथा ब्यायकी मोनिटरिंग के लिए इस पनाली को और सद्रिट किया जाएगा दोजार चोविस पच्चिस में पंचाइती राज संस्तानों के लिए 352 क्रोड पे 15-20 वित्योग की स्पार्शों के अनुरूब तथा 448 क्रोड पे छटे राज्य वित्योग की स्पार्शों के अदार पर व्याय किया जाएंगे पूरव की यूपिय सरकार्द वारा रहम किया गया मात्मा गांदी ग्रामिन रोजगार ग्रंटी एक मनरेगा ग्रामिन रोजगारों के लिए एक बरदान साविक हुआ है मन्रेगा कामकार इसके माद्यम से ग्रामिट शित्रों में रोजगार प्राप्त करने के साथ पबलिक एसेट्स बनाने का कारया भी कर रहे है मैं मन्रेगा कामगारों की ध्याड़ी जो गों में मन्रेगा के ध्याड़ी है पिछली वार सोला बढ़ाई थी मैं मन्रेगा कामगारों की ध्याड़ी बर्तमान में 240 रुपे से बढ़ा कर तिन सु रुपे करने की गोचना चाहिए पूरे साट रुपे बढ़ा है इस परकार सरकार मन्रेगा कामगारों को चेटर रुपे प्रती दिन अपने संदानों से गी अब शेख सुमने इस पर रुपना हो अगर तो सो भाने जाना हो तो रस्ते बड़े है अगर रुपना है तो योजना लागू करनी ना हो तो भाने बहुत है हमने तिन सो रुपेया हमाचल पर्देश में या एक इत्यासिक ब्रिदी है जो कि आज से पहले नहीं की गई है इस ब्रिदी से गरामी नर्थ बिवस्ता को अभी समझाता हूं हमाचल पर्देश में या एक इत्यासिक ब्रिदी है जो कि आज से पहले नहीं की गई इस ब्रिदी से गरामी नर्थ बिवस्ता को आतम निर्वर्ता की और ने जाने में गती मिली गई इसी के साथ जो मनरेगा में काम करने वाली महिलाएं होती है इसी के साथ ऐसी विदवा एकल बेसारा दिव्यांग महिला मनरेगा कामगार जिनकी बारशिक आए डाई लाग रपे से कम हो तता बर्ष में सो दिन की मजदूरी पूरी कर्च चुकी हो को मकान बनाने के लिए त तीन लाज रुपे तक की सहता दी जाएगे वशर्त है या सहता किसी और कारेकरम के अंतरकार प्रातनों यानि कि साथ रुपे भी बढ़ाए जो होगी धाई लाज से कम विदवा या उसको तीन लाज रुपे सहता दी जाएगे मैं पंचाती राजस्रस्ताओं के प्रतिनिल प्रतिमा मानने मिलेगा। उपाद्यक जिलापरिशद को तीन हजार बढ़ात्री के साथ ऐठारा हजार पे प्रतिमा मानने मिलेगा। को चोदा हजार चोदा सो रुपे बढ़ोतरी के साथ चरासी सो रुपे प्रतिमा मांदे मिलेगा। सदस्या ग्राम पंचैत को रुपे बढ़ोतरी के साथ साथ सो पचास रुपे प्रतिमा मांदे मिलेगा। ग्रामिल विकास इवन पंचैती राज के लिए कुल 2356 क्रोड रुपे पस्तावीत है। हद्रक्ष मोरे 2425 से घर बनाने के लिए नक्षों के स्विक्रिती ओटो डिसी आर के मादें से एक सिंगल पोर्टल पर प्रदान की जाएगी। जहर का नक्षा इस पोर्टल पर अपलोड करने के बाद कोई भी कमी पा जाती है तो अवे दक उसे ओन लाइन देखकर ही अवश्क दस्ता पर जमा करवा पाएंगे। इसी पोर्टल के मादें से प्राइबेट प्रोफिशनल्स पांसो बरंग मीटर तक के आवासिये नक्षे की अन्मती भी दे पाएंगे। में अस्तानिया में अस्तानिया नगर्द काओं के प्रतिनीदियों को प्रतिमा दिये जाने वाले मान दे को निवल परकार से बढ़ाने के सहर्श भुशना करता हूं। पानी भी लेता हूं ना। बोकल कोड़ सुख जाती है तो थोड़ा अमेलों से तो काड़ के दे रहूं। अमेलों से ही काड़ के आ रही है। महापोर नगर निगम को चार हजार प्रतिमा मान दे मिलेगा। उपमापोर नगर निगम को तीन हजार प्रतिमा मान दे मिलेगा। कॉंसलर नगर निगम को चोदा सो रुपे प्रतिमा मान दे मिलेगा। अद्यक्ष नगर परिशद को स्तारा सो रुपे प्रतिमा मान दे मिलेगा। उपाद्यक्ष नगर परिशद को चोदा सोर पे ब्रोत्री के साथ चुरासी सोर पे प्रतिमा मान दे मिलेगा। चाहरी शेत्रों में हम डेमोक्रेसी के सभी इस्टिशूस को मजबूत करना चाहते हैं। हम इसको कमजोर नहीं करने हैं। शेहरी शेत्रों में नहीं MLO से तो काट कर दे रहां इनको। शेहरी शेत्रों में कच्रा परबंदन को और सचारू टूप से चलाने के लिए तता उस पर निग्रानी के लिए राज्या विकास नदेशलम में एक परियावन सेल की स्ताफना की जाएगी। इसके लिए राज्य श्तर पर एक स्थेट प्रोजेक्ट मोलेटरिंग इनुटि की स्ताफना की जाएगी। जो कि एक्सपर्स के माद्यम से शेरी निकाउंग की कारेपनाली को ओनलाइन प्लानिंग, इंप्लिमेटेशन्स, मोनिटरिंग तथा रिपोर्टिंग में सायक सिद्ध होगे इसी के अंतरगर शेरी निकाउंग के अकाउंट को डिजिटाइज किया जाएगा मैं बालमकी समाज के भाईयों तथा कामगारों के लिए अवास निर्माण में सहता के लिए नहीं योजना महारशी बालमकी कामगार या अवास योजना अरंब करने की गोशना करता हूं अर्मैंड के रक्षिता महारशी बालमकी जी थे मैं आज उनके नाम से महारशी बालमकी कामगार अवास योजना अरंब करने की गोशना करता हूं अभी अभी राममंद्री भी उना है तो इसके अंतरगत बालमकी समाज के ऐसे स्पाई करमचारी जिनकी वारशी काई ढाई लाक रपे से कम हूं तता उनके पास अपना घर नाओ को घर बनाने के लिए तीन लाक रपे की आर्थिक सहता दी जए मैं मुख्यमंत्री बिद्वा एवं एकलनारी अवास योजना के अंतरगत ऐसे सभी लावर्थि हूं जिनकी वारशी काई ढाई लाक रपे से कम हूं को घर निर्मान के लिए दी जारी डेड़ लाक रपे की राशी को बढ़ा कर तीन लाक रपे करने की गोशना करता हूं जितने भी विद्वाएं हैं उनको घर मनाने के लिए जो तैयि में मुख्यमंत्री की द्वारा नियुकल कि जए तीन लाक रपे के राशी दी जाएगी All और उनकी आय की सिमा भी हमने तैय कि है कि घाई लाग से कम होनी चाहिए सुनो असर है ये हमारी दस्तों को दस्तों को जहां दिवार ती दर हो गया हमारी सरकार ने नहीं रास्ते बनाए है 32 समय के मताबिक काम शुरू किया बादाओं को खतम कर दिया जहां दिवार नजर आती थी आपको वहाँ दर्वाजा बन गया अच्छा मेरे तो आप शुरू जिंता का है अच्छा सुनो जो नई नगर निगम धर्वशाला सोलनो श्रिम्ला नगर मेरे तो शुप्चंतक सभ्षाथ अब इपन परवाज जी है सत्ती जी है रंदीर जी है विक्रम जी है सब है बीजे भी तो पराणे उन्वेस्टी के साथ है नगर निगम शिफ धर्मशाला शिम्ला नगर परशन नाला गाड़ परमाणों में एकनोमिकली विकर सेक्शन्स से सम्मंदित ऐसे विक्तियों को मकानों मटित किये जाएंगे जिनकी वार्शी काई तीन लाग रपे से कमों पातरता मान नंडों को पूरा करने वाले अनुसुची जाती अनुसुची जन जाती ओविसी वरग तता विद्माए निराशित महिनाए दिवियांगों को प्रात्मिक्ता दी जाए अदक्ष मोदे परदेश के गरामिन शेत्रों में जल जीवन मिशन तता एंडीवी और एडीवी के माद्यम से विवीन परियोजनों के अंतरगत पेजल सुविधाय परदान की जारी है प्रिमिन चर्म पर है तता इन्हें तैस समय सिमय के भीतर ही पूरा कर लिया जाएगा इन दोनों के माद्यम से 20,663 परिवार पार्शली कवर्ड स्कीम से लावंद भी तो होंगे तता 69,282 परिवार फंक्शनल हाउस होल्ड टैप कनेक्शन किसे लावंद भी तो होंगे बोकल कोड सुपती है शहरी शेत्रों में पेजल योजनावापूर्ती में सुधार के अदेश्या से मैं 2024-25 के लिए निमन गोशनाय करता हूँ चार शहरों क्रमशा जवाली, हमीरपूर, बैजनात, पपरोला तता नेर्चोग में 135 लीटर्स पर केपिटा पर डे की शमता वाली पेजल योजनाओं का काम पूरा कर लिया जाएगा इसी परकार, हम बोर भूंतर के लिए 33 क्रोड की लागत से पेजल योजनाओं के कारेवेन को गती दी जाएगी और प्रयास रहेगा कि 2024 पच्चिस के अंग तक इसका कारेवे पूरा कर लिया जाए 112 क्रोड की लागत से नहान, अर्की, निर्मंड, पालंपूर, जुगिंदन मेगर के लिए पेजल सुधार योजनाओं का कारेवेन शीगर अरम कर दिया जाएगा मेरे पिछले बज़ड में गोशित 24-7 पेजल योजनाओं के कारेवेन की दिशा में रामपूर में वार नमबर 6 और 7 नालागण चंबा में में पेजल योजनाओं का कारेवा अरम कर दिया गया है तदा अन्या नो शारव में इन कारेवें को शीगर अरम करने के प्रयास किये जा रहे है हमाचन परदेश में पेजल की गुनबता सुधारने की दिशा में मेरे दवारा कीगी गोशनों को पूरा किया गया है तता स्तानिय महिलाओं की भागेदारी से विलेज बाटर एंड सैनिटेशन कुमिटीज का गठन करने के बाद महिलाओं को परशिक्षित किया जा चुका है अब तक 69 टेस्टिक लाइब स्तापीत की जा चुकी है जिन में से 62 की एक्रिडेशन नैशनल एक्रिडेशन बोर टेस्टिंग एंड कैलिगरेशन द्वारा की जा चुकी है 2024 में इस विवस्ता को और सद्रिड किया जाएगा ताकि परदेश की जनता को स्वच एवं किटानू रहे पेजल उपलब्द हो सके पिछले बजट में गोशित SOP के नुसार पेजल योजनों तता STP में UV सिस्टम लगाने के लिए 37 ऐसी साइट्स की पेचान की गई है जहां जल स्रोतों में या तो कंटेमिनेशन है या इसकी संभावना है इन साइट्स पर सुद पेजल उपलब्द करवाने के उदेशा से UV सिस्टम लगाने के लिए वश्चक कदम उठाए जाएंगे गगरेट, डेलोजी, चुवाडी, इरवालसर, भोटा, संतोगर, बैजनात, पपरोला और नेचोक में सिवरेट पर्योजनाओं पर चल रहे कारयां को गती दी जाएगी तदा हमें 2024-25 में पूरा करने के प्रयास किये जाएगे राजगार, बंजार, चुपाल, नेरबाता, दश्यापूर में सिवरेट पर्योजनाओं के निर्माण का कारया 2024-25 में पूरा किया जाएगा उबरूत के अत्रिक नवार्द वारा सिप्रिद 16 ग्रामिन शेत्रों में सिवरेट परिजना के निर्माण के कारे को 2024 में भी अवार्ट शेर बहुत आगे है पर सुनाएं कुल सा आप सुन देगा हम आपको परशानी तो करने हैं इस दिन सो असी कुलोडबे की लागे से 14 सर्पेस माइनल इर्रिगेशन स्कीम का कार्या विविन चर्णों में है इन में फिट नहीं बैठ ना जब फिट बैठेंगा तब हुआ है इन योजनों के मादें से लगवग 9708 का CCA उपलब्त करवाए जाएगा परधान मंतरी किशी संचाई योजना के अंतगर सुकृत इन योजनों को बार सरकार द्वारा जारी धंड़ाशी के अधार पर गती दी जाएगी परधान मंतरी किशी संचाई योजना के अंतगर सुकृत चार योजनों में से लाबरंग, गार्डन, कलॉनी तदपू के लिए सुकृत योजना को पूरा करने के लिए लगवग त्रेपन लाग की राशी ट्राइबल डॉल्मेंट प्रोग्राम से उपलवत करवा दी गी है चेसो च्रास चुतालिस क्रोड पे की लागत से फिना सिंग भाव देशिया मद्यम सिचाई योजना को सची डिपार्टमेंट ऑब वाटर रेसोर्से रिवर डिवर ड्वलमेंट अंगंगारी जूबिनेशन की दक्षता में हुई सक्रीनिंग कमेटे की बैटन में परधान मंत्री कीशिस इंचाई योजना एक्सलेटेड इंटेगरेट इरिगेशन बैनिफिट प्रोग्राम के अंतरकर फंडिंग के लिए अनुशासित किया गया किया गया है इसके निर्मान से चार हजार पच्चिस हेक्टरियों का सीसी उपलाब्द होगा तता इसके साथ ही एक पॉइंट अठासी मेगवार्ट जल विदूत इतपाद नहोंगा इस परियोजना के कारेमन को गती दी जाएगी जल शक्ती के लिए कुल 3350 क्रोड पे परस्तावित है अधक्ष मोदे मांसुल आपदा के चलते परदेश में सडकों तता पुलों के व्यापक नुक्सान पहुंचा हमारी सरकार द्वारा बिना समय गवाए रात और पुनर मेमान कारिया शुरू किया गया तता बहुत ही कम समय में सभी मुख्या सडके ट्राफिक के लिए खोल दी गई छोटी सी अबदी में ठारा वैली व्रीज एवन 27 रोब बे जुलों की सहता से शतिके सडकों को भाल किया गया मैं इस सदन के माद्यम से ऐसे सभी चुनेवे प्रजन प्रतिन निदियों तता सरकारी अधिकारियों एवन करमचारियों का जिन्नोंने दिनराथ परदेश की जनता के साथ खड़े होकर भाली का काम किया दिल से धन्यावाद करता हूं रेलवे तता जल प्रिवान के अवाम में प्रदेश को एक मजबूत सडक नटबर्क की अवश्कता है पिछले लगवक 53 वर्ष के कार्यकार में प्रदेश में बहुत सी नई सडके बनी तता उनके माद्यम से बहुत से गौन जुड़े बरतमान में 40703 किलो मेटर मोटर योग्या सडके, 345 किलो मेटर 20 अड़के तता 2430 फुल है कुल 3615 ग्राम पंचैतों में से 3530 ग्राम पंचैतों को मोटर योग्या अत्फवा जीप योग्या सडके से जोड़ा चाजच चुका है 6 बची बच्चायतों में से 10 और पंचायतों को 2024 में मोटर योग्या सड़क से जोड़ दिया जाएगा हमारी सरकार दुवारा परदानमंत्री ग्रामिट सड़क योजना थी के अंतरगत 2683 किलोमेटर लंबी 254 सड़कों के लिए 2643 क्रोड रपे की सुक्रिती प्राथ की गई है इस योजना के अंतरगत 2024 में निम्लित कारे पूर्ण किये जाएगे 500 किलोमेटर लंबी सड़कों की अब ग्रेडिशन होगी 305 किलोमेटर ने सड़कों का निर्मान, 8 किलों का निर्मान, 15 अबस्तियों को सड़कों से जोड़ा जाएगा इसी परकार परदानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतरगत 850 किलोमेटर लंबी सड़के में 8 किलों का निर्मान किया जाएगा इसके अत्रिक परदानमंत्री ग्रामिट सड़क योजना वन एवन टू के अंतरगत 150 किलोमेटर लंबी सड़कों में क्रॉस ड्रेनेश की सुविदा परदान की जगी है। करने के लिए एक परस्ताब के अंदर सरकार को बेजा जाएगा। इन में से राष्ट्य उच्छ राजमाय पर प्रमुक कारिया निम्लिक थे। क्रोड की लागत से विमिन रास्टे उचमार्गों पर पुलों का निर्मान लगबाद 2000 क्रोड पे की लागत से विमिन कारिया। अगामी वर्ष के दोरान नवाड के माध्यम से RIDF के अंतरगत 205 किलोमेटर नंबी ने सडके 305 किलोमेटर सडकों पर क्रोस डिमेज, 425 किलोमेटर नंबी सडकों की टैरिंग तता 25 पुलों का निर्मान किया जाएगा। सेंटर रोट्स इंफरस्टरक्शन फंड के अंतरगत निमल पांच सडकों का निर्मान कारिया, 2024-25 में पूरा किया जाएगा। जिया मानिकर्ण सडक पर वर्षा से हुए नुक्सान का मुहमत कारिया, शाहपूर सुन्ता च्वाडी मारक का निर्मान, ब्यास नदी पर टैरेस तता स्थाना को जुडने वाले पूल का निर्मान, बागचल मेरे बड़सर सडक का निर्मान, पडोगा त्यूंडी में स्व क्याक्शन कोलोराइड और ब्राहिन सुलूशन का प्रियोंग किया जाएगा, ताकि सर्दियों में इन सडकों पर भरवना जम सके और संभावित दुर्गणना को टैरा जान ना जा सके यह आगे आपके लेक्शन, दर्द हो तो दवा भी मुम्किन है, दर्द हो तो दवा भी मुम्किन है, बैंड की क्या दवा करे कोई, अब बैंड में बेंड में बेरे लोगा, आपको हर चीज का ब्राय मुरता है, अध्यक्ष मोदे पर्यवान सरक्षन, अभी एक और ढूंदूगा ना, अध्यक्ष मोदे पर्यवान सरक्षन और लागत को कम करने, लागत को कम, दोजार चोविस पच्चिज हुए महारी सरकारद्वारा निम्लित सडकों तता संबदित निर्मान कारिये किये जाएंगे, 860 किलो मीटर लंबी कुल सडकों का निर्मान, 1067 किलो मीटर लंबी सडकों पर क्रॉस द्रेनेज, 1075 किलो मीटर लंबी सडकों पर मैटरिंग और इंटारिंग, 57 पूलों का निर्मान 10 पिंचेतों के 40 गोंकों सडकों से जोड़ा जाना सडकों पूलों के लिए कुल 4,370 क्रोड रुपे परस्तावित है दक्षमोदें बजार की बदलती परस्तित्यों को देखते वे 2019 में अधिसुचित द्योगिक निवेशनिती में बदलाब करना आती वशक है जिससे भावी निवेशकों को कम से कम समय में सबी स्कृतिया एक ही बिड़ों के मादिन से मिल जाए इसमें इससे निवेशक और अधिक निवेशक करने के लिए परसाइट होंगे हमारी सरकार 2024 में बदलती पस्तित्यों को देखते हुए एक नई अधियोगी पुरसान वेशनिती 2024 लाएगी परदेश के युवाओं के लिए द्योगिक शेत्र में स्वरोजगा की अंगनित संभाना है युवाओं को इसे और पुरसाइट करने के लिए की अवश्कता है इसके लिए मैं 2024 में एक ने स्टार्टप निती 2024 लाने की गोशना करता हूँ इस निती के अंतरगत इन्योवेशन के लिए तता महिलाओं को स्टार्टप वेंचर हित्व विशेश परुसान का प्रदान किया जाएगा महिलाओं द्वारा शिरेक शुरू किये स्टार्टप को एक वर्ष के लिए अधिक्तम 4 लाक रपेते की साहता दी जाएगी द्योग शेतर राज्जा के विकास में बहुत बड़ा योगदान देता है मेरी सरकार का प्रियास है इस शेतर को स्वर्वत्तम एकोसिस्टम पर दान करना है पिछले साव के आवदा के दौरान मेरी सरकार द्वारा बड़े पेमाने पर भाली करने कार्या करने के लिए अवश्चत संसाधन जुटाने के देशा से लेक्टिसिटी ड्यूटी की दर बढ़ाई थी अब जब स्थिती में सुधार हुआ है मैं गोशना करता हूँ कि बड़ी वी लेक्टिसिटी उन बुगतों द्वारा देन नहीं होगी जिने हमाच्र परदेश द्योगिक निती दोजार उन्नीक के प्रवधानों के रुसार स्विकारिया अब्दी की सिम्माप्ती तक लेक् सब्सक्राबी रूप से कई कदम उठाए हैं दस परस्टों से भी अधित परानी परदेश की खनन नीती में कुछ बद्राब किये जाने वाशक है मैं गोशना करता हूं कि परदेश में हमाच्र परदेश माइन्स पालसी दोजार चौबिस लाए जाएगी जिसके मुख्या अधिया अवैद खनन पर रोग तथा विज्यानिंग खनन के माधियां से परदेश के राजस में विद्धी करना होगा परदेश के द्योगिक शेत्रों में विभीन कारणों से आग से होने वाली दुभणाओं से निप्टने के लिए अगनी शमन सेवाओं के लिए अलग मा केमिकल प्रोटेक्शन सूर, फॉर्म कंपोर्ट टेंक, ड्राय केमिकल पॉडर सहित, अन्याब पुर्णों और समंगरी का प्रवधान क्या जाएगा बद्धी ब्लोटी वाला नालागड द्योगिक शेत्र का पश्देश के संसादनों तता स्वरोजगार सुजन में बहुत या सड़क मेडिकल डिवाइस पार धेरावालों को बद्धी द्योगिक शेत्र से जोड़ेगी, अजक्ष मोरे, दो जार चोविश पक्चिस में, स्तारा पट्रोल पंपर पर इवेकल चार्जिंग स्टेशन के साथ साथ, इंडियन वाल कार्पोरेशन लिंटेट तथा चारा शीर कर दिया जाएगा, दो जार चोविश में की गिए एक्षाटिकल टैक्सिस की डिजल बसन को लैक्तिकल बसन से चरन बद्ध करम में बदने की गोश्णा के बाद, अब तक एक्षाटिकल बसन और पचास अलेक्टिकल टैक्सिस हो गई है, इसी प्रतिबंता को में जन्स रहवायकता सुनिश्चित करने के लिए शुराती चरण में माने विधायकों को प्रतेविक विधानसावा शेत्र में पांच रूटों पर ईवेस्ट चलाने के लिए प्राथ्यमिक्ता मांगी गई है राजीव गांधी राजीव गांधी स्वरोजगा स्टार्ट केंटर का दोजार चौबीस पच्चिस में 40% उपदान पर ईटैक्सी चलाने के लिए 10,000 परमिट दिये जाएंगे 10,000 जो इडिजर इंजन पट्रॉल वाली गाडिया हैं उनको ईटैक्सी चलाने के लिए 40% सबसिटी पर ईटैक्सी दिये जाएंगे मैं गोशना करता हूं क प्रत्रिक संस्तानों में इस बस सेवा को चलाया जाएगा बस दोजार चोविस पच्चिस में बैंस बहान सक्रैप निती के अंतरगत परदेश में विकल सक्रैप स्क्रैपिंग सेसलिटी सेंटर्स की स्तापना की जाएगी जिससे परदेश के सभी 12 जिरों को इसकी सुविदा मिल सके मैं गोशना करता हूँ कि दोजार चोविस पच्चिस में ऑटोमेटिट टेस्टिंग सेंटर के मादम से सभी भानों की फिटनेस अनवारिया कर दी जाएगी ताकि भानों को फिट टिकलेर करने में मानवेया गलती ना हो परिवहन निमों की लंगना पाए जाने पर ऑनलाइन चलान के लिए विवाद या अधिकारियों को ए चलान एंड एप्योस मेशीन उप्लाद करवाए जाएगी सभी परिवहन बेरियस पर ओटोमेटिक नंबर फ्लेट रिकोगिनिशन लो सरकर टेलिविजन कैमरास की सुविदा अप्लोड करवाए जाएगी जिससे कर चोरी को समात किया जा सके और सरकार को अत्रिक संसादन प्राप्त हो सके इस परनाली की सहता से ट्रैफिक को भी सचारू रूप से संचालित करने में सहता मिलेगी दो सो बत्तर क्रोड की लागत से नेचर पार्क महल तथा बिजली महादब के बीच हाई विरिड अनुटी मोडल पर एक तीन पॉइंट दो किलोमेटर लंबे रूपे का निर्मान कारिया अरम किया जाएगा इस रूपे पर होने वाले लाप का पचास प्रतिसफ़ आईश राज्जा सरकार को प्राप्त होगा लगबग 54 क्रोड की लागत से निर्मित किये जारे बगला मुकी रूपे को हाली में आई आपदा के कान वारी नुक्सान हुआ था जिसके कान इसकी स्टेबलाइजेशन के लिए पांच करोड रूपे से अधिकी राजी व्याई की गी है मैं सहर्ष गुष्णा करता हूँ किसका निर्मान कारिया पूरा करके इसी वार्शी प्रदेश की जंता को समझपीत कर दिया जाएगा हमारी सरकार प्रदेश के लोगों ततब रिटकों की सुविदा के लिए कालका से पर्मानु तक की ब्रोड गेज रे लैन बिचाने के लिए बाहर सरकार से अंरोध करेगी इसके साथी जेजों से पोलियों तक की रेल लैन बिचाने के लिए भी बहाँ सरक्राइब से अन्रोथ किया जाएगा इसके बिचने से परदेश में बंडरे बल्क ड्रग फर्मा पार्क तक रेल यातात की सुविदा अपलब्द हो जाएगी 2024 में इन दोनों रेल लैनों के सर्वे पर लगवक 10 क्रोड वेव ब्याय होने का अनुमान है अध्यक्स मौदे परदेश में एको टूरिजम को बढ़ावा देने के देशा से त्रेन में एको टूरिजम साइट को मिनेजमेंट एंड अपरेशन के लिए चर्मा तरीके से आउट्सोर्स किया जाएगा परदाम चर्ण में 13 एको टूरिजम साइट को आउट्सोर्स करने के लिए RFP को अंतिरूप दे दिया गया है तता 2024 में इन सबी साइट को आउट्सोर्स कर दिया जाएगा हमारी सरकार दौरा कीगी पहल के बाद मानवे सरवच नियाले दौरा वरकिंग प्लांस के अधार पर खैर की सिल्वी कल्चर फैलिंग की अनुमती परदान की गई है इससे ना के बस्तानी लोगों के आई में बृद्धी होगी बलकि उनको खैर के पेड़ कारने के बाद और अधिक पेड़ लगाने की प्रेड़ना भी मिलेगी 2024 में दस फोरस डुमिजनों में लगवक 13,000 खैर के पेड़ कारने की जोजना तियार की के लिए है इससे परदेश के राजस्व में भी बृद्धी होगी मानिया न्याला के इस निन्ने से प्रेड़ तोकर हमारी सरकार चील के पेड़ कारने की अनुमति के लिए भी याचिका दार करेगी इससे अतिक राजस्व प्राप्त होने के साथ साथ एको सिस्टम सर्विसिस की गुर्णपता भी होगी हरित हमाचल की दिशा में एक अगे बढाते हुए उपनगरिया और शहरी शेत्रों में ग्रीन हमाचल बायो डैवर्स्टी पार्क नेचर पार्क स्रीवर साथ पार्क सतापित के जाएगे इन पार्कों को एको फ्रेंडी मटीरियल्स के प्योग से डिजाइन और विक्सित किया जाएगा इस प्रश्टेट के माद्यम से मक्स एट को भी भाल किया जाएगा अदेक्ष मोदे मैं बनों से संबंदी सवी अपरेशनों को बीट लैबर पर सुनुचित करने के लिए परदेश की सभी दोजार कासर फोरस्ट बीट में एक एक बन मिक्तिर नुक्त करने की घुजना करता हूँ यक्ति की परकिया दोजार चौविस पच्यस में पूरी कर ली जाए गी कुम्योटीज की सहता से बनों के परवंदल में इन बन मत्रों की आहום भूमिका होगी इसी के साथ मैं 2024 में बन विवाग में फॉरेस्ट गार्ज के सो रिक पदों को भरने की भी गोजना करता हूँ बन विवाग के कुल 834 क्रोट रपे पर स्तावीता है अदेक्ष मोदे परदेश के ग्रामी शेत्रों के समग विकास तता उसे ग्रीन बनाने के लिए मैं मुक्य मंत्री हरित विकास शात्रविती योजना अराम करने की गोजना करता हूँ इस योजना के अंतरगात अगरे चार वर्षों में परतेक विधान सवा चनाव शेत्र में दो ग्राम गाउँ चैनित किये जाएंगे तता राज्य के सैंस पोस्ट ग्रेजूट्स तता इंजिनिरिंग ग्रेजूट्स को उन गोव में जालवाईयों परिबरतन और परयावन सरेक्षन पर अनुसरंधान के लिए दो साल तक चाथतर विती दी जाएगे हाली में आई बारी वर्षा और जर्वाईयों में दिरंतर आरे बिद्राव के देश्टी गर्थ दो जार चोविस पच्चिस से जिरास तर पर इंचिनोतियां से नुपने के लिए कारयाययों योजना त्यार करने का काम अरम किया जाएगा पंचाथतर पर जर्वाईयों परिवर्तन कारयाययों की जाएगे दो जार चोविस पच्चिस में परियावन बन और जर्वाईयों पर वर्तन मंत्रालया बाहर सरकार दागिज के सेयोग से क्रिशी और बागवानी शेत्र पर बदलती जलवाईयों के विप्रित परभारों को कम करने के देश्चे से इन शेत्रे में एक नीड असेस्मेंट स्टडी की शुरु की जाएगी जो आपदा ही उसकी स्टडी के रिए एक प्रोग्राम शुरु किया गया पृदेश में अवै इंडिकेशन को बढ़ावा देने के लिए एक योजना आरम की जाएगी जिसके मादियम से कुमर्शल प्रोडक्स की जी आई टैगिंग की जाएगी ताकि उतबादकों को रास्टे ततांता रास्टे बजार में अपने उतबादों को उचित मल्या मिल सके अधक्ष मोदे और पारदर्शीर प्रभावी बनाने के दिशा में मैं दोजार चोबिस पच्चिस में के दरान निमन कदम उठाने की गोजना करता हूं परदेश में आर्टी पिशल इंटेलिजन्स के साथ साथ डाटा एनिलिटिक्स की सहता से एविडेंस बेस निती दरान के लिए एक वर प्रभावी बनाने के लिए विवागों को रिपोर्टिंग मनेजमेंट पोर्टल के साथ जोड़ा जाएगा ताकि विवागों से प्राप्त मिंतन जानकारी के दाल पर उचित समय पर उचित निन्या ले सके मुख्या मत्री सेवा संकल फैल प्लाइन में आर्टी विशल इंटेलिजन्स का प्रियोग किया जाएगा ताकि प्राप्त शिकायतों का कम से कम समय में निवानन हो सके गत वाश विक्सित कियेंगे डीवीटी पोर्टल को नैश्टन डीवीटी पोर्टल के साथ चोड़ा जाएगा जिससे दोनों पोर्टलों की सुचना को साजा के जाए निवेश को द्वारा कियेंगे 5G क्रेक्टिविटी के लिए ओलाइन वेदनों के साथ निप्टे आ रहे हैं तू राइट ओवेग पोर्टल को अवर्शक्सर साधनों से इत अपडेट किया जाएगा स्टेट डेटर सेंटर की अपग्रेडिशन का कार्या गस 2024 तक पूरा कर लिया जाएगा इससे अप्लेट डेटर और